Hello everyone, a very good morning to all, this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains Magnet Brains, जहां पर आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं, बिल्कुल free of cost यानि कि Magnet Brains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी भी तरह का payment करने की या package लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्यों? क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है, quality education बिल्कुल free of cost So students, आज के इस session से, इस lecture से हम start करने वाले हैं class 10th physics का second chapter The Human Eye and the Colorful World Previous lecture में, previous video में हमने जो first chapter था, light, reflection and reflection वो हमने successfully finish किया है, बहुत सारे concepts, बहुत सारे topics हमने पढ़े हैं उन सभी concepts से related हमने बहुत सारे questions भी solve करे हैं, numerical solve करे हैं In fact, हमने NCRT की in-text questions और exercise को भी नहीं छोड़ा सब कुछ हमने वहाँ पे अच्छी तरीके से समझ लिया है अब भाई, जब हम अपना second chapter स्टार्ट करने वाले हैं, तो pattern तो हमारा वही रहेगा जो हमने first chapter में follow किया था मतलब कि सभी topics को हम बहुत detail में समझेंगे उन topics से related जो भी जिस भी तरह के जिस भी pattern के सवाल आते हैं, examinations में आपके उनको देखेंगे फिर इसके बाद में NCRT की in-text questions और exercise भी करेंगे हम तो pattern तो भाई हमारा सभी chapters में एक ही जसर हैने वाला है कि हम chapter में पूरे तरीकी से घोस जाएंगे, बिलकुल depth में जाएंगे और वापस कब निकलेंगे, जब सभी चीज़े समझ में आ जाएंगे तो सभी concepts और topics को समझने के बाद, question solve करने के बाद हम बाहर निकलेंगे chapter के अंदर से ठीक है? तो ये है एक बच्चो introductory video जहाँ पे मैं आपको बताने वाली हूँ कि जो हमारा chapter है, second chapter है physics का उसमें कौन-कौन से topics हैं जो हमें cover करने हैं, जो हमें पढ़ने हैं तो start करते हैं आज का हमारा lecture, तो भाई देखो, जो हमारा next lecture होगा, जो हमारा next session होगा उसमें हम discuss करेंगे हमारा first topic, the human eye ठीक है? भगवान ने हमको बड़ी सुंदर-सुंदर आखे दी हैं उन सुंदर आखों को हमें अब समझना होगा, पढ़ना होगा हमें पता है कि हम अपनी आखों से देख पाते हैं आईज हमारे लिए क्यों जरूरी है? क्योंकि अगर आईज नहीं होगी, तो फिर हम देख कैसे पाएंगे? है ना? तो सबसे पहले तो structure समझना होगा हमें human eye का फिर इसके बाद में eyes function कैसे करती है? याने कि जिस vision की हम बात कर रहे हैं कि आखें हमको vision में help करती हैं उस vision को हमें समझना होगा कि पूरी process चल कैसे रही है ठीक है? फिर इसके बाद में defects of vision and their correction देखो, vision की अगर हम बात करें तो eyes हमारे लिए बड़ी important होती है I know, vision में help करती हैं लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि इस vision में हो जाती है कुछ problem याने कि आखों में आ जाते हैं कुछ defects अब ये जो defects होते हैं बच्चों ये ऐसा नहीं है कि आप इन्हें कभी भी ठीक नहीं कर सकते हो बिल्कुल कर सकते हो तो आपके syllabus में केवल तीनी defects हैं एक है myopia, एक है hypermetropia और एक है presbiopia इन तीनों defects को हम पढ़ेंगे और फिर इसके बाद में इन defects को कैसे treat किया जा सकता है वो भी हम इन topics में समझेंगे तो भाई जो पहला lecture होगा बच्चों उसमें हम human eye का structure देखेंगे फिर इसके बाद में function देखेंगे इस topic में, इन topics में मैं आपको दो चीज़ें बताऊंगी कि आखिर क्यों हमको हमारे parents मना करते हैं कि TV को बहुत past से मत देखो, बहुत नस्दीक से मत देखो phone को बहुत देर तक बिलकुल इस तरह से आखों के सामने मत रखो अगर मैं आपसे पूछू कि अब आप लोग इनों 10th में आगे थोड़े बड़े हो गए आपको पता हुआ कि मैं में पापा क्यों मना करते हैं तो आप बोलोगे कि मैं उनका कहना है कि हमारी आखे खराब हो जाएंगी क्यों कराब हो जाएंगी क्योंकि आखों पे बहुत strain परता है जब हम बहुत पास थे नस्दीक से जादा देट के लिए TV देख ले या लैपटॉप चला ले, कंप्यूटर चला ले, फोन चला ले तो आखों पे बहुत strain परता है लेकिन मेरा सवाल ये है कि आखेर ये strain आता कहां से कहां से आ जाता है, ये strain की आसमान से टपकता है या फोन हमें दे देता है है ना, इस चैप्टर में अच्छी चीज यही है कि इसमें एक तो CDC बात है, इसमें numericals बड़े कम आते है आपके लिए तो ये हो गई एक पहला bonus point कि इसमें numericals कम है अभी अभी हम light, reflection, reflection पढ़के आ रहे हैं और उसमें कितने सारे जो है न numericals है इस चैप्टर में theory जादा है numericals कम है, theory जादा है और theory भी ऐसा नहीं है कि रट्टा मारना पड़े theory भी ऐसी है जो हम कभी न कभी अपनी life में daily life में उस theory के साथ relate जरूर करते है जैसे कि अभी मैंने आपको बोला कि पास से टीवी क्यों नहीं देखना है, phone क्यों नहीं चलाना है क्योंकि strain पढ़ता है आखों पे लेकिन ये strain कहां से आया है ये हम पढ़ेंगे इस chapter में इसकी theory में ठीक है, फिर इसके बाद में ये हम सबको पता है हमने कभी ने कभी अपनी life में जरूर ये experience किया observe कि आप अपने घर से बाहर निकले तेज धूप है बाहर तो जैसे आप बाहर निकलोगे आपकी आखे हो जाएंगे ऐसे छोटी सी अब बोलोगे कि मैं आखे और लेड़ आखे चोटी आखे कैसे हो सकती है अरे बिल्कुल हो सकती है कितनी भी चोटी आखे क्यों ना हो जैसे ही कड़ा धूप में हम पहुंचते हैं हमारे आखे बिल्कुल जैसे छोटी छोटी हो जाती है क्यों हो जाती है तो आप बनोगे कि मैं light बहुत जादा परती है sunlight बहुत तेज होती है brightness हमारी आखे बरदाश नहीं कर सकती इसलिए हमारी आखे छोटी हो जाती है बिल्कुल सही बात है लेकिन ये आखे छोटी हुई तो हुई कैसे कि आपने सोचा और आपकी eyes ने वो चीज फॉलो कर ली आपने सोचा कि नहीं नी बहुत तेज दूप है बहुत जादा brightness है एक काम करते हैं आखे छोटी कर लेते हैं तो आपका order आपका command फॉलो कर दिया आपकी eyes ने और आपकी eyes छोटी छोटी हो गई यह जब आपकी eyes छोटी होती है तो eyes में ऐसा कौन सा part होता है ऐसी कौन सी चीज़ों होती है जो छोटी हो जाती है जिसकी वज़े से जादा light आपकी आखों तक नहीं पहुंच पाती इन सभी questions के answer हम निकालेंगे कहां? इस chapter में इसलिए मैंने बोला कि इस chapter में यह chapter बहुत अच्छा है सबसे पहली बात तो यह बहुत छोटा है बहुत सारी चीज़ें नहीं इसमें पढ़ने के लिए दूसरी चीज़ जितनी भी चीज़ें है जितनी भी theory है वो ऐसी theory कि कहीं न कहीं हम अपनी daily life में उस theory के साथ relate करते है जैसे कि past से ज़ादा दिर तक mobile नी चलाना दूप में जाना तो आके छोटी हो जाना यह क्यूं होता है इन questions के हमें जवाब मिलेंगे इस particular chapter में इन particular topics में ठीक है? तो I hope इन चीज़ों को हमें क्या-क्या पढ़ना है एक आपको यह ना idea rough idea मिल गया हुआ कि कौन-कौन सी चीज़े हैं जो हमें इन topics के अंदर देखनी है फिर इसके बाद में आता है reflection of light through a prism अब आप बोलोगे कि मैं जब आपने spherical mirrors पढ़ाये थे reflection पढ़ाया था उस टाइम पर आपने बहुत सारे applications बताए थे spherical mirrors के लेकिन जब spherical lenses की बात आई तो आपने तो इसके applications बताए ही नहीं बस rate diagram बता दिया magnification बता दिया है ना numericals करा दिये लेकिन आपने applications नहीं बताए बिलकुल सही बात है वो applications मैंने इसलिए नहीं बताए वहाँ पे क्योंकि मुझे यहाँ बताने थे यह जो reflection है ना reflection इसको हलके में मतले ना बहुत भारी topic है यह ऐसा नहीं है कि एक lens रग दिया आपने spherical lenses और उसमें से आपने light pass करवा दी हो गया reflection यह जो reflection है ना यह हमें हर जगा मिलेगा और अगर मैं बोलू कि इसी reflection के कारण हम देख पाते हैं तो यह बात बिलकुल भी गलत नहीं होगी अगर हमारी आखों में reflection ना हो तो भाई हम नहीं देख पाएंगे आख होते हुए भी नहीं देख पाएंगे ठीक है तो इस reflection को हलके में मत लेना बहुत भारी चीज है यह तो यहाँ पे हमें reflection देखना होगा कहां? तुरू अब prism एक prism हम लेंगे उसमें से reflection कैसे होता है? वो हम देखेंगे दो-तीन इसमें नए topics हैं दो-तीन नई चीज़ें हैं जैसे कि angle of deviation हो गया angle of emergence वगेरा हो गया यह सब आपको इस topic में देखने को मिलेगा ठीक है? फिर इसके बाद में अगर हम आगे जाएं आगे हमें देखने को मिलेगा dispersion of white light by a glass prism एक glass prism से हम क्या करेंगे? white light जो है पास कराएंगे और फिर इसमें में होगा एक magic magic क्या होगा? कि आप एक तरफ से क्या कर रहे हो? इस glass prism में white light पेक रहे हो और दूसरी तरफ से आपको different colors देखने को मिल रहे हैं ऐसा कैसे possible हुआ? कि एक तरफ से तो light आ रही है कैसी white color की और दूसरी तरफ से different colors की light आपको देखने को मिल रही है ऐसा क्यूं हो पाता है? ऐसा हो पाता है dispersion के phenomena से अब अगर आपको light का dispersion एक prism से समझ में आ गया ना बच्चो तो फिर rainbow formation कैसा होता है? वो आपके लिए हो जाएगा बड़ा easy मैंने बोला है ना कि इस chapter में जो भी theory है ना उस theory से हम कही न कही relate करते हैं अपनी daily life में हम सब ने देखा है rainbow लेकिन हमें नहीं पता होता कि rainbow कैसे बनता है भई? एक काम करते है प्रिज्म का example ले लेता है कि किस तरह से एक white light अंदर जाकर के prism के disperse हो जाती है different colors में इस इसको समझ लेते हैं तो rainbow formation भी हमें बड़े आसानी से समझ में आ जाएगा ठीक है? फिर इसके बाद में atmospheric reflection वहिए अगर मैं आपसे बोलो कि reflection क्या होता है? तो आप बोलोगे कि मैं light की bending होती है light की bending क्या होती है? reflection होती है अब अगर मैं इस reflection के आगे लगा दू क्या atmospheric एक रिफ्रेक्शन तो आप क्या समझोगे? कि light का reflection हो रहा है कहा? atmosphere में reflection कहा हो रहा है? atmosphere में यानि कि light की bending कहा हो रही है? atmosphere में तो क्या light की bending atmosphere में possible है? बिल्कुल possible है क्यों? जैसे काम करते हैं हम major light ले देते हैं हम तक जो पहुंचती है वो है क्या? sunlight sunlight टहां से आ रही है? sun से आ रही है अब जो sun है वो हमसे millions of light year दूर है बहुत जादा दूर है आप उस distance को infinity ले सकते हो millions of light year वो sun दूरी पे है हमसे अब थोड़ा दिमाग लगाओ बच्चो ये रहे हम ठीके? ये रहे हम और ये रहा क्या? sun और ये sun कहां है भई? millions of light year के distance पे है हमसे या अर्थ से तो क्या ये possible है कि हम से लेकर के अर्थ से लेकर के sun के बीच का जो medium है वो constant हो भई, reflection काब हो रहा था? light का reflection मतलब light की bending light की bending काब हो रही थी बच्चो जब light एक medium से दूसरे medium में जा रही थी, उसकी speed change हो रही थी, तब हम बोड रहे थे कि light ने क्या किया है? अपने path को change किया है, deviate हो गई अपने original path से, यहाँ पे भी मैं क्या बोड रही हूँ कि atmospheric reflection हो रहा है, कैसे reflection हो रहा है atmospheric reflection, तो ये रहे हम और ये रहा क्या? हमारा sun जो कि हम से millions of light air की distance पे है, तो क्या इस पूरे distance पे medium same रहेगा? medium change नहीं होगा बिल्कुल change होगा भाई, इतना जादा distance है, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि medium change में जो है एक layer आजाएगी पानी की, एक layer आजाएगी oil की, एक layer आजाएगी glass की, ऐसा कुछ नहीं है होगा यहाँ पे क्या? हवा ही होगी हवा क्या होता है, भई, air क्या होता है mixture होता है gases का तो क्या air की भी density अलग अलग नहीं हो सकती हमने पढ़ा है, हम पढ़के आ रहे हैं, 8th class 9th class तक, कि जो हमारा atmosphere है, इसकी भी काई सारी layer होती है stratosphere, troposphere है किती सारी layers होती है क्या उन layers की density बराबर होती है, समान होती है, कि अगर वहाँ से हमने light path कराई, तो वो बिल्कुल straight path को जो एना follow करते हुए हम तक आजाएगी, बिल्कुल भी नहीं यह तोड़ों दिमाग लगाऊ ना air की भी density अलग हो सकती है, कैसे cooler air and hotter air गरम हवा और ठंडी हवा इन दोनों की भी density कैसी होती है, अलग-अलग होती है तो जब हम बात कर रहे हैं अमारे atmosphere की, जहाँ पर बहुत सारी atmospheric layers होती है है ना, तो वहाँ पर सोचो medium तो change होगा तो जब एक light sunlight, sun से हम तक आ रही है different mediums को travel करते हुए तो क्या वहाँ पर light की bending नहीं होगी, बिल्कुल होगी और इसी को तो हम क्या कहते हैं atmospheric reflection कहते हैं आई बात आपको समझ में अगर आपको atmospheric reflection समझ में आ जाएगा तो फिर stars twinkle कैसे करते हैं planets twinkle क्यों नहीं करते हैं stars जो है higher than they actually are क्यों हमें लगते हैं फिर advanced sunrise and delayed sunset क्या होता है कि sunrise से पहले ही हमको लगता है actual जो sunrise हो रहा है उसके पहले से हमको लगता है कि हाँ भई सूरज हो गया है ना और sunset की केस में ऐसा क्यों होता है अगर आपको बच्चो atmospheric reflection आ गया ना तो फिर ये जो natural phenomena हो रहा है ना ये तो आपके लिए समझना बिलकुल बाय हाथ का खेल है फिर इसके बाद में हम next topic पढ़ेंगे अपना वो होगा scattering of light light की scattering scattering term को समझने के लिए बड़ा असान से एक तरीका है एक काज का glass लो और उसको जोर से नीचे फेको जैसे ही आप नीचे फेकोगे जैसे ही glass आपका टकराएगा कैसे? ground पे टकराएगा momentum change वैसे ही क्या होगा? जो glass होगा आपका वो छोटे छोटे ग्लास particles में क्या हो जाएगा? scatter हो जाएगा फैल जाएगा similarly अगर मैं बात करूँ light की scattering scattering का मतलब आपको समझ में आ गया ना एक काज का glass लो उसको जोर से जमीन पे फेको momentum change होने के कारण क्या होगा? जैसे ही आपका glass ground पे strike करेगा छोटी छोटे टुकडो में वो तूट जाएगा similarly अगर मैं बात करूँ light की scattering की तो light भी scatter करती है कैसे? हमारा जो वातवर रेन है हमारा जो environment है atmosphere है उसमें बहुत सारे छोटे बड़े particles होते है जब light इन particles से टकराती है तो क्या हो जाती है? scattering हो जाती है जैसे कि हमारा काच का glass floor पे टकराने के बाद scatter हो गया था उसी की तरह जब light हमारे atmosphere में जो छोटे छोटे बड़े उन particles से atmospheric particles से जब टकराती है तो क्या हो जाती है? scatter हो जाती है इस चीज को हम और अच्छी तरीके समझेंगे जब हम इस टॉपिक पे पहुंचेंगे अगर आपको light की scattering समझ में आ गई न तो फिर आपके लिए sky blue color का क्यों होता है ये समझना आसान हो जाएगा फिर इसके बाद में sunrise और sunset का जो color होता है वो आपको समझ में आ जाएगा यानि कि एक topic समझ लो तो उससे related जो natural phenomena हो रहा है हमारे environment में वो आपको बड़े असानी से समझ में आ जाने वाले हैं तो I hope कि इस introduction के बाद आपको एक rough idea मिल गया होगा कि कौन कौन से topics हैं जो हमें इस chapter के under cover करने हैं तो आज का ये जो introductory lecture है वो यही हम cover करते हैं खतम करते हैं ठीक है rough idea आपको समझ में आ गया लग गया कि कौन कौन से topics हम हमें cover करने हैं तो इस lecture के लिए इतना ही मिलते हैं हम अपने next lecture में next lecture में हम start करेंगे बच्चो human eye के साथ ठीक है human eye का structure पड़ेंगे और किस तरह से पूरी vision की process होती है वो हम समझेंगे तो मिलेंगे हम next lecture में तब तक आप क्या करेंगे हमारी जो official website है magnetbrains.com उसको visit कर लेना जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलेंगे arranged form में याने की playlist में साथ ही साथ वहाँ पे आपको notes भी होंगे available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnetbrains thank you for watching Hello everyone, a very good morning to all बच्चो इस session में हम पढ़ने वाले हैं the human eye का structure previous video में introduction में मैंने आपको बताया था कि कौन-कौन से topics हैं कौन-कौन से ऐसे concepts हैं जो कि हमको हमारे chapter the human eye and the colorful world में करने हैं cover तो आज उसी को continue करते हुए इस lecture में इस session में हम पढ़ने वाले हैं human eye का structure तो मैं इस session का पूरा target fix कर देती हूँ कि इस session के end तक आपको human eye का structure अच्छे तरीके से समझ में आ जाना चाहिए तो भाई जब target होगा है session का fix तो फिर देरी किस बात की तो चली start करते हैं आज का हमारा lecture आज का हमारा session So this is विबूती खरे Welcome to Magnet Brains जहाँ पे आपको सभी chapters की video lectures में लेंगे बिल्कुल free of cost याने कि Magnet Brains में आपको 2 chapters पढ़ने के बाद किसी बी तरह का payment करने की या package लेने की ज़रूर बिल्कुल भी नहीं है क्यों? क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है quality education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं बच्चों आज जो हमारा जो second chapter है class 10 physics का the human eye का first topic जो की है the structure of human eye अब बई eyes का significance बताने की जरुवत तो मुझे नहीं है हम सब को पता है कि भगवान ने हमें दो सुन्दर सुन्दर हर इंसान को हर एक living organism को दो सुन्दर सुन्दर क्या दी है? आखे दी है क्यों दी है? ताकि हम अपने आसपास जितनी भी चीज़े हैं अबजेक्स है, नजारे है, लोग है उन सब को देख सके तो यह जो eyes है न बच्चो यह क्या है? भगवान का gift है हमें, ठीक है? तो human eye is one of the most valuable and sensitive sense organ ओविस सी बात है यह क्या है? एक sense organ भी है क्यों? क्योंकि vision क्या है? एक तरह का sense है तो उस sense को sense करने के लिए कौन आते हैं? भई, sense organs होते है तो यह बहुत ही valuable और sensitive sense organ है, human body का It enables us to see the wonderful world and the colors around us ठीक है? अब significance तो चलो समझ में आ गया अब हम बात करते हैं इसके structure की human eye का हमें structure पढ़ना है तो भई, जब भी हम किसी इंसान को जो हमारे सामने खड़ा है उसको जब हम देखते हैं तो उसकी आखें कुछ इस तरह की नजर आती है है ना? हमें करना क्या है? इनी आखों को समझना है, इनके structure को समझना है, तो अब एक काम करते हैं यह जो आखें हैं ना इसके थोड़े अंदर जाते हैं हम ठीक है? अंदर जब जाएंगे तो हमें, जो हमारी आईज हैं वो कुछ इस तरह की देखने को मिलेंगी यानि कि अभी जो आपने प्रीवेस स्लाइट में देखा कि आखें कैसी दिख रही हैं थी? कुछ इस तरह की लेकिन जब हमें इनका स्ट्रक्चर समझना होगा स्ट्रक्चर समझने के लिए हमें जाना होगा इन आखो के अंदर तो हमें कुछ इस तरह की का स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलेगा ठीक है? अब इस स्ट्रक्चर को हम कहते हैं आई बॉल इस structure को हम क्या कहते हैं बच्चो आई बॉल कहेंगे अब सवाल यह आता है कि आई तो ठीक था लेकिन ये बॉल क्यों बोला जा रहा है तो आपको दिख रहा है याँ पे picture में कि हमारी जो eyes होती है अंदर से वो कैसी होती है उनका structure कैसा होता है रफली spherical होता है इसे लिए इसे हम क्या कहते है eyeballs कहेंगे अब देखो उसका eyeball का एक lateral view क्या होता है lateral view मतलब कैसे आपके पास है समझो एक ball है तीक है आपके पास क्या है एक ball है अब उस ball को क्या कर दो आप बीच में से divide कर दो हाफ में काट दो अब जो आपको दो हाफ मिलेंगे उसमें से एक हाफ आप फेग दो और दूसरा देखो दूसरा कैसे देखोगे कुछ इस तरीके से देखोगे ठीक है क्या बोला मैंने आपके पास है एक ball उस बॉल को आपने आधे में डिवाइड कर दिया है, बीच में से डिवाइड कर दिया है, एक हाफ को आप फेक दो, दूसरे हाफ को आप कुछ इस तरीके से देखो, तो आपको क्या देखेगा? उस बॉल का लेटरल व्यू देखेगा. Similarly, अगर मैंने इस आई को डिवाइड किया है, किसमें दो इक्वल हाफ में, टू इकल हाफ में मैंने डिवाइड कर दिया है, तो ये वाला साइड और ये वाला साइड अलग अलोग हो जाएगा, इस वाले साइड को जब में कुछ इस तरीके से देखूंगी, तो मुझे आई क का structure, आई बॉल का structure, कुछ इस तरीके का मिलेगा, तो ये क्या है भाई? ये है आई बॉल का एक lateral view, ठीक है? अब हम क्या करते हैं, आई के components को समझने की कोशिश करते हैं, तो जब हम बात करते हैं आखों की, तो पहली चीज़ आपको आखों में क्या दिखती है? तो आप बोलोगे कि मैं आय कलर सभी बात है हमारे पास इतने सारे लोग है इस धर्थी पे और सबके जो है आय कलर अलग-अलग होते हैं हो सकता है बहुत से लोग का same भी हो लेकिन बहुत से ऐसे भी लोग होते हैं जिनका आय कलर काफी different होता है यह eye color different क्यों हो रहा है? यह जैसे कि आप आप इमेज दिख रहे हो तो यह जो आपको brown color का part दिख रहा है eye का यह कौन सा part है भई? इसे हम कहते हैं iris क्या कहते हैं? iris कहते हैं यानि कि हमारी आँखों का जो colored part होता है बच्चों उसे हम कहते हैं iris obviously बात है न मैंने को क्या बताया भी? कि जब भी हम आखों में देखते हैं किसी की तो हमें पहली चीज क्या देखने को मिलती है? उसकी आखों का color यह आखों का color कहां से आता है? क्योंकि भई हमारी जो eyeball है न इसका एक part होता है जिसे हम कहते हैं iris और इस iris का color ही different different होता है अलग-अलग लोगों में अलग-अलग होता है कुछ लोगों में एक जैसा होता है कुछ लोगों में अलग-अलग हो जाता है सवाल यह है कि इतने different eye colors हमें कैसे देखने को मिलते हैं? किसी की आखों को color blue होता है किसी का greenish gray होता है जिसे हम कहते हैं melanin इस pigment को हम क्या कहتे हैं बच्चों melanin कहते हैं ये ही melanin क्या करता है अलग-अलग colors provide करता है इस iris को iris को मतलब kya आखों के color बनद ये جो pigment है basically melanin pigment ये अलग-अलग color provide करेगा हमारी आखों को ठीक है, अब ये melanin pigment आता कहा से है तो भाई इसके लिए भी specialized cells होता है हमारी body में उन cells को हम क्या कहते हैं? Melanocytes कहते हैं तो हमारी आँखों में होते हैं Melanocytes cell ये Melanocytes क्या करते हैं? Melanin pigment secrete करते हैं अब ये जो secretion होता है बच्चों Melanin pigment का ये भी अलग-अलग ratios में होता है अगर कि किसी की eyes में Melanin का ratio है कम तो उसकी आँखों का color कैसा हो सकता है भाई? आँखों का color हो सकता है blue अगर ratio है जादा तोड़ा जादा Melanin जो है Melanocytes ने produce कर दिया तो उसकी आँखों का color क्या हो जाएगा भाई? brown हो जाएगा, iris का color हो जाएगा brown अगर और जादा Melanin produce कर दिया Melanocytes में तो फिर color क्या हो जाएगा? तो color हो जाने वाला है black याने कि जो different eye colors देखने को मिलते हैं वो क्यों देखने को मिलते हैं? क्योंकि भाई, पूरा खेल होता है ये iris के Melanin का ये Melanin क्या है? एक pigment है जिसको Melanocytes produce करते हैं और produce करेंगे तो अलग-अलग ratio में करेंगे अगर Melanin कैसा है? कम है तो आँखों का color हो जाएगा blue अगर थोड़ा सा Melanin जादा है तो आँखों का color हो जाएगा brown और अगर और जादा है Melanin तो फिर हो जाएगा आँखों का color black produce होता है कौन produce करता है? Melanocytes produce करते हैं तो जितने भी ratio का Melanin produce हुआ है उसके हिसाब से आँखों का color हो जाता है और आँखों को भी अब हम क्या बोलेंगे? हमें पता चल गया है कि आप कि आँख का कौन सा part color होता है तो आप बोलेंगे कौन सा? Iris तो Melanin के ratio पे depend करेगा कि Iris का color क्या होने वाला है आप यह नहीं कहेंगे कि आपकी पूरी आँख कैसी है? colored है? नहीं मैं आपको बताया कि जब भी हम किसी की आँख को देखते हैं तो सबसे पहली चीज़ हमें देखने को क्या मिलती है? सबसे पहली चीज़ हमें देखने को मिलती है क्या? आँखों का colored part आँखों का color वो आँखों का color कौन सा है भाई? वो depend करेगा Iris पे है ना? हमारी जो पूरी आँख है उसमें पूरी आँख में colored portion क्या होता है? colored portion होता है हमारी Iris कहां से आया है यह color? इसके center पे जड़ा आप ध्यान से देखो यह जो Iris है इसके center पे आप जड़ा ध्यान से देखो आपको दिख रहा होगा एक black color का structure यह black color का आपको spot दिख रहा होगा यह spot क्या कहलाता है भाई? इस spot को हम कहते हैं क्या? pupil क्या कहेंगे? इसको हम pupil कहेंगे याने कि हमारी आखों का जो color part है वो हो गया Iris इस Iris के भी center में आपको देखने को मिलेगा एक black color का spot उस black color के spot को हम क्या कहते हैं? बच्चो, pupil कहते हैं ठीक? Actually, यह जो pupil है ना यह हमारे घर की खिडक्यों से कम नहीं होता इसलिए मैं इससे क्या कहती हूँ? मैं इससे कहती हूँ Ice की window क्यूँ? Windows का काम क्या होता है भाई? Fresh air जो है ना घर के अंदर लेके आना ठीक है? और घर में जो air है उसको बाहर लेकर के जाना Sunlight घर के अंदर लेकर के आना यही काम होता है pupil का भी pupil क्या करती है भाई? कि जो रोश्नी हमें environment से मिल रही है या किसी particular object से आ रही है उस रोश्नी को उस light को आखों के अंदर लेकर के जाना ठीक है? काम क्या होता है pupil का? इस pupil का काम होता है कि हमारी आखों के बाद जो भी रोश्नी है चाहे वो sun से आ रही है चाहे वो किसी object से आ रही है चाहे वो किसी light electrical appliance से आ रही है उन सभी light rays को अंदर लेकर के जाना किसका काम होता है? pupil का काम होता है यानि कि यह जो pupil है यह सिर्फ एक black color का spot नहीं है यह क्या है? एक opening होती है pupil क्या है? एक है opening कहा? आईरिस के बीच में इसका काम क्या है? इसको मैं क्या कहती हूँ? यह हो जाती है हमारी eyes की window क्यों? क्योंकि यह रोश्नी को आखों के अंदर लेकर के जाती है आई आपको बात समझ में अब देखो कभी-कभी ऐसा होते है कि बाहर बहुत गर्मी होती है गर्मियों के मौसम में बहुत ज़्यादा धूप आरी होती है तो आप क्या करते हो? खिडकी बंद कर लेते हो है ना? और ठंड के मौसम में जब घर के अंदर बहुत ठंडी लग रही होती है तो हम क्या कर देते हैं? खिडकीों को खोल देते हैं क्यों खोल देते हैं? ताकि जादा से जादा सनलाइट आए और घर में थोड़ी सी गर्मी हो जाए यानि कि ऐसा नहीं है कि अगर आपके घर में खिडकीया है तो आप उसे ना कभी बंद करोगे ना उसको कभी खोलोगे टाइम टाइम पे आप खिडकी को खोलने बंद करने को रेगुलेट करोगे तो भाई ये जो प्यूपल है हमारी ये भी तो हमारी आँख की विंडोई है इसको भी तो खोलने और बंद करने को रेगुलेट करना पड़ेगा वरना क्या होगा आइस डेमेज हो सकती है अभी अभी मैंना आपको बताया था कि आइस जो होती है वो बहुत जादा sensitive sense organ है मारी पूरी बोड़ी का अंदर की चीज़े बड़ी sensitive चल रही है अगर आप तेज धूप में बाहर निकलोगे sunlight आपकी आखों पर पड़ेगी अगर आपने इस pupil को बंद नहीं कर लिया छोटा नहीं कर लिया तो क्या होगा maximum sunlight जो है ना हमारी आखों तक पहुँच जाएंगी और हमारी आखे damage हो जाएंगी और कई बार ये damage permanent हो जाता है इसको हम treat नहीं कर सकते हैं correct नहीं कर सकते हैं इस damage को तो क्या करना पड़ेगा हमें इस pupil के size को भी regulate करना पड़ेगा इसको भी हमें बंद करना पड़ेगा और खोलना करना पड़ेगा और इसकी जिम्मेदारी कौन लेता है भई, इसकी जिम्मेदारी ये iris ही लेते हैं मतलब iris का काम सिर्फ इतना नहीं है कि आखों को सुंदर बना देना, आखों को कलर कर देना इस iris का काम क्या है, इस pupil की जो size है उसको भी regulate करना कैसे होता है यह चीज, एक GIF देख लो, मैंने आपको एक introduction जो था, उसमें भी मैंने आपको बताया था, कि जब हम अपने घर से तेज दूप में बाहर निकलते हैं, तो हम क्या करते हैं, अपनी आखों को इसे छोटा छोटा कर लेते हैं, क्यों कर लेते हैं छोटा, क्योंकि ब हो रहा है भई, छोटी हो रही है, यह हमारी आख की जो पुतली होती है, इसको पुतली कहते हैं, जो प्योपिल है, वो छोटी हो पारी है, उसे कौन छोटा कर रहा है, आईरिस कर रहा है, फिर आप तेज धूप से घर के बाहर से आजाओ घर के अंदर, जैसी आप घर के अं अंदर आये, घर में होगे brightness कम, तो क्या होगा? आपको देखने में दिक्कत होगी, तो आप क्या करोगे? अपने आखों की पुतलियों के क्या करोगे? फैलाओगे, डाइलेट करोगे, जिसके करण क्या होगा? जादा से जादा रोशनी कमरे से आपकी आखों तक जाए और देख पाओ, असानी से, yes or no? तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा GIF, जहाँ पर हमारी जो प्यूपिल है, वो क्या हो रही है? डाइलेट हो रही है, यानि की फैल रही है, फैलेगी कप? जब उसे जादा लाइट चाहिए होगी, अंदर भेशने के लिए, ताकि वो देख सके, ठीक है? और फिर उसके बाद में जाकर के सिकोड भी जा रही है, सिकोड कब जा रही है? जब उसे जादा लाइट नहीं चाहिए है, देखने के लिए क्यों? वरना अंदर जो चीजें हैं भाई, आई के अंदर वो चीजें क्या हो जाएंगी? डैमेज हो जाएंगी, त आप ऐसी जगह पे हो, जहां पे रोशनी कम है, लेकिन रोशनी कम है, इसका मतलब यह थोड़ी कि हम देखी ही नहीं पाएंगे, जरूर देख पाएंगे, कैसे देख पाएंगे? हमारी जो प्योपिल है, यह क्या करेगी? जादा से जादा रोशनी को अंदर लेने की तो क्या होगा? यह सिकुड़ जाएगी, ताकि जितनी रिक्वाइड है, उतनी ही लाइट जो है, आखों के अंदर जाएंगे. अब यह जो डाइलेशन हो रहा है, यह जो सिकुड़ना हो रहा है, प्योपिल का इसे कौन करता है? इसे करता है हमारी आखों का कलर पार्ड या इसे करना कि कब डाइलेट करनी है, कब सिकॉड़नी है, आए आखों को बात समझ में, क्लियर है, ठीक है. अब इसके बाद में प्योपिल की आईरिस समझ में आ गया, प्योपिल समझ में आ गया. मैं आखों बार बार एक चीज़ कह रही हूँ बच्चों कि हमारी आखे जो ह बहुत डेलिकेट चल रहा है, यानि कि कोई ना कोई एक चीज तो होनी चाहिए जो आखों को प्रोटेक्ट करें, है ना, कोई ना कोई चीज तो ऐसी होनी चाहिए जो आखों को प्रोटेक्ट करें, क्योंकि आखे हमारी बड़ी सेंसेटेव है, वो प्रोटेक्शन की जिम् बल्च आउट होती है कैसी होती है ट्रांस्पेरेंट होती है जिसे हम क्या कहते हैं जिसे हम कहते हैं कॉर्णिया तो कॉर्णिया क्या है कॉर्णिया है एक आउटरमोस्ट कवरिंग हमारी आखों की आखों के सामने होती है वो ठीक है और ट्रांस्पेरेंट कलर की होती है अगर यह transparent नहीं होगी तो जो iris का color है वो देख पाएगा क्या आपको आप cornea को समझ सकते हो gelatin की तरह हम अपनी अपनी notebook और books में क्या करते हैं brown paper चड़ाते हैं उसके बाद वो brown paper कराब ना हो हम क्या कर देते हैं उसके उपर gelatin wrap कर देते हैं तो यह जो cornea ना यह बिल्कुल gelatin की तरह होती है gelatin cover की तरह होती है transparent होती है तभी तो हमें iris का color दिख पा रहा है बाहर से और कैसी होती outermost protective covering होती है eyeballs की इसका काम क्या होता है इसका काम होता है की dirt से dust particles से किसी भी तरह के damage से आइस को बचाना क्योंकि मैं आपको बोल रही हूं बार बार प्यूपिल अपने size change क्यों कर रहा था iris क्यों प्यूपिल को उसका size change कर वा रही थी क्योंकि अंदर मामला बड़ा sensitive है जादा light चली गई तो damage हो जाएगा तो उस damage से जब मामला जादा sensitive हो रहा है तो एक protective covering भी तो चाहिए ना इसको उसके लिए कौन आता है cornea आता है cornea कैसा होता है transparent होता है gelatin cover जैसा होता है ठीक है और यह क्या करेगा eyes को protect करेगा किसी भी तरह के damage से dust particles से basically protect करता है eyeballs को ठीक फिर इसके बार में आपको देख रहा होगा क्या एक white color का हमने यह eyeball देखी थी eyeball में मैंने आपको बता दिया कि हाँ जो color part होता है eyeball का इसको हम कहते है iris लेकिन आपको यह white color का भी तो portion देखा होगा इस white portion को क्या कहते है eyeball की इसे हम कहते है sclera क्या कहेंगे sclera कहते है यहने कि eyeball का color part is iris और जो white portion है उसे हम कहते है sclera इसका भी काम क्या होता है इसको प्रोटेक्ट करना यह भी protection के लिए ही बनी होती है ठीक है, तो eyeball का structure अभी तक हम ने क्या क्या पढ़ लिया, सबसे पहले तो iris पढ़ लिया, जो colored part होता है eyeball का, वो इसके बार में इस ball के बीचो बीच होता है, क्या एक black color का spot, ये spot actually क्यों होता है, क्योंकि जो light rays आ रही है, बाहर से वातावरंड से environment में, उन light rays को ये कहा लेके जाएगा, याने कि ये सिर्फ spot नहीं है, ये क्या है, एक opening है, इस spot को हम क्या कहते है, इस opening को हम क्या कहते है, इसे हम कहते है, pupil, याने कि आखो की खिड़किया, ठीक है, टाइम टाइम पे इन खिड़कियों को बं करना पड़ता है, खोलना पड़ता है, इसका काम कौन करती ह आयरेस ही करती है यानि कि आयरेस का काम सिरफ color provide करना नहीं है eyes को बलकि pupil के size को भी regulate करना है फिर इसके बार में जब अंदर का मामना इता sensitive है तो एक protection के लिए covering होनी चाहिए उस covering को हम क्या कहते है cornea क्या होती है outermost covering होती है eyeballs की ठीक है transparent होती है और एक और खास बात है कि यह बाहर की तरफ निकली होती है birds doubt होती है कुछ इस तरह की होती है तो इसका shape convex नहीं हो गया है अभी अभी हम previous chapter में पढ़के आ रहे हैं convex और concave shape बाहर की तरफ जब portion निकला रहता है बाहर की तरफ जब curving होती है curved outwards उसे हम क्या कहते हैं convex कहते हैं तो भई हमारा जो cornea है इसका shape कैसा है convex shape का ही होता है और इस shape का significance है ऐसा ही नहीं कि कोई भी random shape भगवान जी ने हमें दे दिया बिल्कुल भी नहीं इस convex shape का भी एक जब हम पढ़ेंगे कि किस तरह से हम चीजों को देख पाते हैं है ना किस तरह से light बाहर से हमारी आखों के तरफ अंदर आती है I hope इस चीज आपको समझ में आगए क्यों क्या होती है आउट्रंबोस कवरिंग होती है आइबॉल की transparent होती है आँखों को किसी पी तरह के damage से dust particle अगयर से protect करती है और इसके बार में इसका shape कैसा होता है convex shape होता है यानि कि बाहर की तरफ निकली होती है यह bulged out होती है फिर इसके बार में eyeball का जो white portion होता है उसे हम क्या कहते है उसे हम कहते है sclera यह भी क्या करती है eyeball को protect करने का काम ही करती है अब आ जाओ थोड़ा और सबसे पहले cornea sclera फिर इसके बार में iris pupil pupil के अंदर कौन आएगा भई pupil के अंदर आएगी एक crystalline lens ठीक है एक आएगी क्या crystalline lens आएगी यह आपको दिख रही होगी इसका shape देखो ज़रा क्या है इसका shape आपको convex नहीं लग रहा है बिल्कुल तो भई हमारी हर एक आख में क्य होती है एक lens होती है और वो lens कैसी होती है वो lens होती है भाई convex shape की आखिर यह convex shape इतना popular क्यों है हमारी eyes में कि जो बाहर की cornea है देखो इस image में तो और clearly आपको दिख रही होगी है ना यह देखो इस तरह से बाहर की तरफ cornea निकली होती है transparent color की होती है यह जो cornea है वो भी convex आप cornea भी कैसी है convex है और lens के लिए तो मैंने आपको बोला ही है वो कैसा है crystalline basically एक jelly like substance होता है आप यह मत सोचना कि मैं हमने जो है ना convex lenses और spherical lenses जो है ना कैसे बता है spherical mirror spherical lenses ग्लास के बने है तो भाई यह जब हमारी आखों के अंदर की lens है इसी ग्लास से नहीं बनती है यह एक jelly like substance हो उससे बनती है shape कैसा होता है shape होता है और यह वी कैसी होती है transparent होती है transparent होगी तब ही तो light को अपने त्रू क्या होने पाएगी pass करने देगी तो convex जो cornea वो भी convex shape है और जो हमारी lens है वो भी कैसी convex shape की है ऐसा क्यों हो रहा है क्यों इतना popular क्यों है convex shape यहाँ पे वो इसलिए आखों से हम objects को देख पाएं suppose यह मेरे सामने रखा हुआ है pen मैं चाहती हूँ इस object को मैं देखूं मैं इसे कैसे देख पाऊंगी जब इसकी image कहां बनेगी मेरी आखों के अंदर बनेगी आखों के अंदर जब image बनेगी तभी मुझे क्या देगा और यह जो pen है मुझे यह म क्या हो जाती है किसी point पे जाकर के converge हो जाएंगी और जब हम बात करते हैं convergence की तो भाई convex lens से अच्छा convergence तो कोई और देही नहीं सकता Concave lens भी लगा सकते थे लगा के देख लो Concave lens क्या होता था बच्चों वो diverge करता था है ना उस पे पढ़ने वाली incident rays को diverge कर देता था लेकिन जो हमारा convex lens से वो क्या करता है उस पे आ रही incident rays को converge कर देता है और यही तो हम चाते हैं हम चाते हैं कि object से निकलने वाली incident rays है वो हमारी आखों में जाकर के converge हो जाएं ताकि हमें इस object की image देख जाएं आखों के अंदर हमें object देख जाएं इसलिए cornea का shape भी क्या होता है cornea का shape भी होता है convex और lens का shape भी क्या होता है convex होता है ताकि क्या हो बाहर से आ रही ही जो light है suppose यह आ रही है light rays यह क्या हो converge होती जाएं और maximum reflection यह सवाल आता है examination में कि maximum convergence कहा होता है light का eyeball पे maximum convergence कहा होता है तो आपका answer होना चाहिए maximum convergence होता है cornea पे क्यों क्योंकि पहला जो convex shape दिख रहा है eyeball का वो कहा है cornea पे ही है तो light हमारी आखों पे converge होकर ही क्या होगी अंदर आएंगी ऐसे ही नहीं कि बस parallel rays आ रही थी तो parallel ही हमारे आखों के अंदर चले गई और eye lens के बाद जाकर के converge नहीं convex shape तो उसको पहले ही मिल गया है ना इसलिए light जब हमारी आखों के अंदर आती ना भई तो वो converge होकर के आती है और converge होती है और maximum convergence का होता है maximum convergence होता है maximum reflection आप बोल सकते होता है हमारी कॉर्णिया पर I hope यह चीज़ आपको समझ में आ गई हो तो light rays जो है वो कुछ इस तरह से bend होकर के अंदर आती है और lens पे आके क्या होता है lens के पहले उन्हें कौन मिलता है lens के पहले मिलती है आईरिस अब यह कि जितनी भी light जो है cornea के तुरू अंदर है यह पूरी की पूरी जो है lens पे चली जाएगी नहीं कुछ light ऐसी भी होती है जो कि iris पे जाने के बाद reflect हो जाती है कुछ ऐसी होती है जो absorb हो जाती है वो light rays जो कि उस आखों की खिडकियों पे याने की pupil पे आएंगी सिफ वही light rays क्या होंगी lens के पास जाएंगी याने की cornea ने क्या किया object से आ रहे ही incident rays को converge किया यह light converged light कहां पहुंची iris पे पहुंची iris पे आने वाली जो rays होंगी वो कुछ reflect हो जाएंगी कुछ absorb हो जाएंगी वो converged light rays जो कि pupil से अंदर जा रही है pupil पे पड़ रही है वो ही light rays क्या होगी lens के पास जाएंगी lens के पास जब जाएंगी तो क्या होगा फिर से हमारा lens कौन सा है convex lens है और हमें पता है convex lens क्या करता है converge करता है light rays को फिर क्या होगा फिर से हम बोलते हैं कि light rays converge हो जाएंगी converge कहा होंगी भाई एक screen पे होगी आपको याद होगा previous chapter में हमने ऐसे बहुत सारे questions solve किये हैं जहाँ पे हमने देखा है कि एक object है, एक candle है candle को हमें lens के सामें रखा है screen को कहां रख दे कि उस candle की हमें एक clear image दिख जाए यह इस तरह की सवाल हमने बहुत पड़े है पई screen हम कहां रखते थे बच्चों कर आपको याद हो हम screen वहां रखते थे जहाँ पे object की image बननी वाली हो यहाँ पे भी तो ऐसे हो रहा है incident rays आ रही है आख के बाहर से किसी particular object से वो incident rays पहले converge होई cornea पे फिर इसके बाद में iris पे पहुँची, pupil पे पहुँची pupil के बाद कहां पहुची, lens पे पहुँची lens ने भी क्या कर दिया उन rays को converge कर दिया अब जो इस जो refracted rays आ रही है converge होकर के यह क्या होंगी किसी particular point पे क्या होंगी आ करके converge हो जाएंगी और वो कहां converge होगी जहां पे image बनेगी याने कि हमारी जो eyeball है ना बच्चों, eyeball के पीछे होती है एक layer एक screen उस screen को हम क्या कहते हैं उस screen को हम कहते हैं retina क्या कहेंगे, retina कहेंगे क्यों, क्योंकि इसी screen पे क्या बनती है, image बनती है याने कि थोड़ा-थोड़ा convergence तो raise का शुरू होई गया था cornea से, lens के बाद क्या होगा सभी reflected raise, एक particular point पे जाकर क्या हो जाएंगी converge हो जाएंगी, मिल जाएंगी और जिस point पे वो मिल रही है, जिस point पे वो final converge हो रही है, वो point कहां आता है, तो एक screen पे आता है उस screen को हम क्या कहते है, भाई retina कहते हैं अब ऐसा क्या हो रहा है कि retina पे जो है न, image बन रही है retina के पास होते हैं दो sensors, उन sensors को हम क्या कहते हैं, एक होते हैं हमारे rods और दूसरे होते हैं cones, यह जो rods होते हैं क्या करते हैं यह amount of light को you know evaluate करते हैं कि कितनी light कितने amount आ रही है light फिर इसके बाद में यह जो cones है इनका काम क्या होता है यह देखता है कि कौन से color की आ रही है light याने कि जो भी object रखा होगा आखों के सामने जिससे की incidentries आ रही होंगी उस object के light की quantity के बारे में और light के color के बारे में यह rods and cones जो की दो sensors होते हैं कहां present होता है रेटीना पर present होते हैं यह दोनों sensors information जो है ना ले रेता है object के बारे में अब जब information आ गई है तो यह क्या करेंगे अच्छा डालेंगे कि इस information का बिल्कुल भी नहीं यह information किसको देंगे हमारे brain को देंगे brain को ऐसे कैसे देंगे कि बास जोड से बोल दिया कि आरे light जो ना blue color की आ रही तो हमारे brain ने सुन लिया ऐसा नहीं होता यह क्या करते हैं यह पूरी information देते हैं किसके त्रू, optic nerve के त्रू, optic nerve के त्रू information rods and cones से कहा जाती है हमारे brain तक जाती है यानि कि optic nerves भी यह आपको दिख रही होंगी यह optic nerves भी क्या होती है हमारी आखों के अंदर होती है लेकिन हमने अभी क्या पढ़ा कि आखों के पीछे तो एक screen होती है जहां पे object की image बनती है लेकिन हम बोल रहे हैं कि optic nerve भी क्या हो रही है eyeball के अंदर है और आप ये नहीं बोल सकते हो कि ठीक है हाँ, optic nerves जो है ना eyeball के अंदर है मतलब वो बाहर नहीं होंगी बिल्कुल भी नहीं, जो optic nerves होती है वो आखों के अंदर भी होती है और आखों के बाहर भी होती है तभी तो brain तक information लिगे जारी ना rods and cones की, ऐसा थोड़ी ना है कि एक जो है ना बॉल के अंदर आपने optic nerves को enclose कर दिया, नहीं, वो क्या होती है आखों के अंदर भी होती है आखों के बाहर भी जाती है, लेकिन हमने तो पढ़ा है कि एक आखों के पीछे क्या होती है एक screen होती है, हैने कि definitely हमारी जो screen है, हमारी जो retina है वो क्या होती है, 40 हुई होती है कहीं से, छेद होता है उसमें, तभी तो उसी छेद में से हमारी जो optic nerves है, वो आखों के अंदर penetrate कर पाती है अगर penetrate नहीं कर गरेंगी तो क्या होगा, यह जो rods and cones के पास information है ना इसका सच में अचारी डालना पड़ेगा, है ना, तो यह optic nerves क्या करती है जहां पे retina पे छेद होता है, उस छेद के तुरूं अंदर आएंगी और information को लेके चली जाएंगी कहां, brain तक, छी, अब क्या है यानि कि हमारी जो retina है, वो incomplete है, obviously बाते complete तो नहीं है, वो उसमें एक छेद है उस छेद को जहां से optic nerves आखों के अंदर आती है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं blind spot, क्या कहेंगे उसे, उसे हम कहेंगे blind spot, blind spot क्यों कह रहा हैं, क्योंकि वहाँ पे rods and cones कहां होते हैं, सिर्फ retina पे होते हैं इस spot पे तो हम कह रहें कि retina है, तो जब retina नहीं है, तो क्या rods and cones होंगे, बिल्कुल भी नहीं होंगे तो blind spot क्या है, एक ऐसी जगा है, retina पे जहां पे rods and cones नहीं होते हैं, ठीक, और यहां पे इसी spot के तुरू, इसी spot के तुरू, optic nerves जो होती हैं, वो आखों के अंदर जाती है आखों के अंदर क्यों जा रही है, क्योंकि rods and cones ने जो object के बारे में, incident rays, object के बारे में, जो information gain करी है, उस information को लेके जाना होता है, कहां, brain तक brain क्या करेगा उस information का, brain इस information को करता है process, अगर मैं आपसे बोलू, कि हम, हमारी जो आखे हैं न, वो हमें देखने में help नहीं करती तब बोलोगे कि मैं ऐसे कैसे, इत्ता सब कुछ पढ़ रहे हैं, ये lens, वो lens, ये part, वो color part, वो white part, और आप कहरोगे, सिर्फ information के लिए use होता है, बिल्कुल, हम अपनी आखों से नहीं देखते हैं, हम अपनी आखों से नहीं देखते हैं, आखों का काम क्या होता है, आखों क काम होता है, आखों के सामने जो भी object है, जो भी person है, जो भी चीज़ है, उसके बारे में information ले करके आना, कहां तक ले करके आना, brain तक ले करके आना, फिर ये brain क्या करेगा, उस information को process करता है, और उस information, जो processed information है, उस से बनाता है image, और तब जा करके हम उस object को देखवाते हैं, यहने कि हमारी आखों का काम क्या है, चीज़ों को देखना नहीं, चीज़ों के बार में information carry करके brain तक ले जाना, समझें, ये पूरे वही parts है, बच्चों, eyeball के structure के components वही हैं, जो आपकी syllabus में, इसके अलावा हम और कुछ नहीं पड़ेंगे, हाँ, दो चीज़े और हैं, दो च आपको part दिख रहा है, याने कि lens, या eye lens है, तो lens से लेकर के, जो हमारा retina है, ठीक है, lens से लेकर के, जो हमारा retina है, इस पूरे portion में, इस पूरे portion में क्या होता है भाई, इसमें भरा होता है, एक fluid, ये fluid क्या होता है, 99.9% इसमें पानी होता है, 0.1% इसमें vitamins होते हैं, ठीक है प्रोटीन होते हैं और इसे हम क्या कहते हैं इसे हम कहते हैं basically यह भी कहा है एक fluid compartment है फिर इसके बाद में यह आपको दिखरा होगा यह जो हमारी cornea है, cornea और यह जो आपको दिख रही होगी हमारी iris, तो cornea और iris के बीच में भी क्या होता है एक fluid compartment होता है इसमें भी क्या होता है पानी भारा होता है थोड़े बहुत उसमें proteins हो जाएंगे विटमिन्स हो जाएंगे fluid compartment क्यों है क्या जरुवत है एक हो गया aqueous humor एक हो गया vitreous humor क्या जरूरत है तो बैज जरूरत इनकी ये है कि ये जो है ना आखों को थोड़ा सा moisture प्रोवाइड करते है हमारी आखों को आप clearly देखो कभी आपको तो बहुती moisture देखेंगी गीडी देखेंगी क्यों? क्योंकि ये दोनों chambers जो है ना ये suitable moisture प्रोवाइड करते है अगर ये ना हो तो हमारी आखों में दो fluid compartments भी होते है एक हो गया विट्रस chamber और एक हो गया aqueous chamber आई बात आपको समझ में पहला chamber होता है कहाँ lens से लेकर के retina के बीच में दूसरा होता है cornea से लेकर के iris pupil के बीच में इसके अलावा हमें अपने eye के structure में और कुछ नहीं पढ़ना है start हमें कहाँ से किया था cornea के साथ outermost portion होता है it is a transparent spherical membrane covering the front of the eye light enters the eye through this membrane most of the reflection of light rays entering the eyes occur at the outer surface of the cornea maximum reflection कहा होगा भई maximum reflection होता है इस cornea पे transparent color की होती है ये outermost part होता है आखों को किसी तरह की damage से dust particle से भी protect करती है साथ ही साथ जो light rays आ रही है बाहर से किसी भी object से उनको क्या करेगी converge करेगी उसको refract करेगी क्यों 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 क्योंकि shape कैसा है convex shape का है तो obviously बात है converge ही करेगी light rays को फिर इसके बाब में आती है crystalline lens crystalline lens हम बोलते हैं the eye lens is a convex lens made up of transparent soft flexible material like a jelly made of proteins तो काज की lenses नहीं है भाई हम बोल सकते हैं कि jelly like proteins होते हैं कुछ proteins के बने होते हैं जो कि jelly like material होता है काफी soft होते हैं flexible होते हैं and transparent होते हैं ठीक फिर इसके बाद में next चीज़ क्या पड़ी थी हमने iris पड़ी थी कि iris क्या है भाई एक dark muscular diaphragm होता है between cornea and the lens जो कि क्या करते है basically iris हमारी जो आँखों का color part होता है color क्यों हो रहा है उसमें क्योंकि melanin present है melanin कहां से आ रहा है pigment इसको melanocytes produce करते हैं जितना ratio होगा melanin का उस हिसाब से iris का color होगा फिर इसके बार में इसका और काम क्या होता है ना सिर्फ ये color आँखों को एक color provide करता है साथी साथी क्या करता है यह हम बोलते हैं कि जो pupil है यानि कि iris के बीच में चोटी सी opening होती जिसको हम आँखों की window कहते हैं उस opening को भी क्या करता है उसके size को regulate करता है जाधा light में जा रहे हो तो क्या हो जाएगा प्यूपिल चोटी हो जाएगी और अगर कम light में जा रहे हो तो हमारी आखों के अंदर जाएगी कॉर्णिया से तो अंदर आ जाती है लेकिन क्या होगा अगर आइरिस पर पढ़ी वो लाइट तो होगी थोड़ी सी अब्जॉर्ब हो जाएगी थोड़ी सी रिफ्लेक्ट हो जाएगी अगर हमें लाइट को आखों के अंदर भेशना है तो व आँखों के अंदर हवा में तो नहीं जूलेगी इसको कोई ना कोई पकड़ के रखता है और कौन पकड़ के रखता है अपनी पोजीशन पे वो यही होती है सिलियरी मसल्स का ना सिर्फ लेंड्स को पकड़ के रखने का काम है इनका और भी बहुत बड़ा काम है यह मैं आपको अभी नहीं यह मैं आपको बताऊंगी नेक्स्ट लेक्चर में ठीक तो दे होल्ड लेंस इन दे पोजीशन और उसके अगले वाली लाइन मत पड़ो ठीक फिर इसके बार में रेटीना रेटीना तो क्या है भाई एक लाइट सेंसिटिव सर्फेस से आई का स्क्रीन जिसे हम बोलते हैं और यहीं पर इमेज बनती ह इसके पास दो sensors होते हैं rods and cones sensor मतलब की sensitive cells होते हैं rods क्या करता है light की amount ना पेगा कि कितने amount की light आ रही है और cones क्या करते है color कौन से color की light आ रही है वो देखते हैं ठीक फिर इसके बार में optic nerve, optic nerve क्या करती है जो भी information rods and cones ने ली है visual information उसको retina से कहां पहुचाएगी brain तक होता है एक opaque fibrous protective outer layer होती है जो हमारी आखों का white portion जो होता है that is sclera ठीक है और इसका काम भी क्या है आखों को protect करना ही है blind spot blind spot क्या है यह वो portion portion है retina पे जहां पे rods and cones नहीं होते हैं और वहीं से जो optic nerve है वो आखों के अदर enter करती है next चीज क्या पड़ी हमने Skills and interest humor क्या है cornea से लेकर कि जो islands कैदे के cornea से लेकर के islands यानि की यह वाला जो portion है ठीक है cornea से लेकर के islands में जो चैंबर होता है fluid portion उसे हम क्या कहते हैं उसे हम कहते हैं aqueous chamber या aqueous humor और यह भरा होता है transparent liquid से जिसको हम aqueous humor कहते हैं और यह क्या करते है basically यह आखों को तोड़ा सा moisture भी provide करेगा ठीक है फिर इसके बाद में जो reflection हो रहा है light का आखों के अंदर उसको भी support करता है फिर इसके बाद में vitrous humor vitrous humor क्या है जो हमारी islands है island से लेकर करके रेटीना island से लेकर के रेटीना के बीच के जो space होती है वो भी fluid से भरी होती है और वो कौन सा fluid होता है विट्रस उसमें 99.9% पानी होता है 1% proteins and water and vitamins होते हैं आई आपको बात समझ में तो यह वही चीज हैं जो आपकी syllabus में एक ऐसा component नहीं है जो मैंने out to the syllabus जाकर करके आपको पढ़ाया है तो आपको structure समझ में आगा होगा कि आँखों का structure कैसा है अब अगर मैं आपको बोलू कि भाई हम देख कैसे पाते हैं चीजों को तो बड़ा असान है जो जो हमने अभी चीजे पढ़ी है ना जिस sequence में उसी sequence में आप क्या करो लाइट ट्रेस को अंदर ले आओ अनिमेज इस फॉर्म्ड ऑन दे रेटीना बाइ सक्सेसिव रिफ्रेक्शन एद दे कॉर्णिया दे एक्वस यूमर लैंस एड़ विट्रस यूमर भाई यह जो फ्लूइड है ना फ्लूइड कंपार्टमेंट यह करता क्या है यह मीडियम चेंज कर रहा है लाइट रिफ्रेक्ट कप कर पाएगी बच्चो थोड़ा दिमाग लगाओ हमें रिफ्रेक्शन क्या पढ़ा है लाइट की बेंडिंग क्यों होती है क्योंकि मीडियम चेंज होता है लाइट हमारी बाहर से आखों के अंदर आ रही है उसका पात तब तक च चेंज कर देते हैं जिसकी बज़े से लाइट रिफ्रेक्ट हो पाए लेंस इस अपनी जगा काम कर रहा होते हैं लेकिन हमें लाइट की बेंडिंग भी तो करवानी है तो जिस जिस हमने जो भी कंपोनेंट्स पढ़ें जिस भी सीक्वेंस में पढ़ें सबसे पहले कॉर्ण ठीक है यह आपको GIF देख रहा होगा कि कैंडल रखी होई है आँखो के सामने इसकी इमेज देखो जारा सबसे पहले कंवर्जिंस का हुआ रिफ्रेक्शन का हुआ यह हुआ कॉर्णिया पे कॉर्णिया के बाद लाइट रेस जो है कहां पहुंची लेंस पे पहुंची ले इन्वर्टिड है घूमी हुई है याद करो अभी अभी मैंने आपको पांच मिट पहले बोला था कि हम अपनी आखो से सिरफ इन्फोर्मेशन लेते हैं ऑब्जेक्ट के बारे में इन्फोर्मेशन लेते हैं देखते नहीं है देखता कौन है ब्रेन दिखाता है हमें देखो आप जो हमारी आइबॉल है इसने जो भी इन्फोर्मेशन ली है इसने जो इमेज बनाई है रटीना पर इस कैंडल की वो कैसी है रियल इंवर्टिड है यह सब आतो आपको जब आपको पता चला थे कि हमारी आखों में कॉन्वेक्स लेंस होती तब ही समझ में आचाना चाह क्योंकि यह जो पूरी इन्फोर्मेशन है इमेज बनी है इसकी इन्फोर्मेशन जाती है हमारे ब्रेन के पास ब्रेन उस इन्फोर्मेशन को प्रोसेस करता है और हमें कैंडल अपराइट पोजीशन में दिखाता है इसलिए मैंने बोला था कि हम अपने आई से नहीं देखत होते होते हैं तो यह candle हमें inverted दिखती छोटी दिखती और inverted दिखती डिमिनिस्ट रियल और इंवर्ट दिखती लेकर ऐसा कुछ नहीं है बढ़िया दिखती है हमें candle upright दिखती है जितने साइस की होती है उत्ते ही साइस की दिखती है है ना क्यों कि यह जो पूरी इंफोर्मेशन है ना जो रटीना पर आई है object की वो हमारा brain process करता है तो it is real diminished and inverted in nature the light sensitive cells of the retina gets activated upon the illumination and generate electrical signals these signals are then sent to the brain via the optic nerve जो sensitive cells होते है light sensitive cells हमारे रटीना पर वो जैसे light पढ़ती है activate हो जाते है और electrical signals generate करते है इनी electrical signals के पास क्या होती information होती है light के amount के बारे में और उसके color के बारे में जिसको की optic nerve के तुरू brain तक पहुचा दिया जाता है the brain interprets these signals and finally process the information so that we perceive objects as they are ठीक फिर इसके बार में क्या बोला the rod shaped cells of the retina respond to the intensity of the light that is the degree of the brightness or the darkness but do not respond to color rods का का काम क्या होता है सिर्फ light की intensity की कितने amount की light है की dim light है की bright light है वो पता करना और cones का काम क्या होता है colors को identify करना primary colors red, blue and green और यह पूरी information electrical signals की form में optic nerves लेके जाती है कहां हमारे brain के पास तो इस lecture में इस session में मैंने आपको दो चीज़े बता दी हैं ना सिर्फ हमने human eye का structure पढ़ा बलकि हमने image formation vision की जो पूरी process होती है वो भी हमने पढ़ लिया याने कि हमने अपने target से जादा ही पढ़ लिया सारे structures आपको समझ में आए, सारे components समझ में आए आपको आई के फिर इसके बाद में किस तरह से हम चीज़ों को देख पाते है, vision की process कैसे होती है कि light आईए cornea पे, cornea पे थोड़ा सा क्या हुआ हुआ है, reflection हुआ है reflection में कौन help करता है भाई, जो दो fluids compartment होते हैं, हमारी eyeball के एक हो गया है aqueous humor, एक हो गया vitreous humor, वो help करते हैं, फिर light पहुची कहां खिड़की पे, pupil की खिड़की याने की, sorry, iris की खिड़की याने की pupil, pupil से अंदर गई, अंदर उसको मिला crystalline lens जो की jelly-like material का बना होता है, protein का बना होता है, convex tape का होता है, उस lens ने क्या किया, reflection शो किया, light rays को और converge कर दिया, कहां कर दिया, आखों के पीछे एक screen पे, उस screen को हम क्या कहते हैं, उस retina के पास क्या होते हैं, दो sensors होते हैं, sensitive cells होते हैं, rods and cones, यह activate हो जाते हैं, जैसे ही light पड़ती है इन पे, rods क्या करेंगे, light की intensity को measure करेंगे, cones क्या करेंगे, कौन से color की light आई है, उसको measure करेंगे, फिर क्या होता है, electrical signals produce करेंगे, in electrical signals को optic nerves जो होती हैं, वो कहां लेके जाएंगी, brain पे लेके जाएंगी, यहने कि retina पे, क्योंकि convex lens है हमारी आँखों में, कैसी image बनेगी, real, inverted and diminished, लेकिन हमें object कैसा देखता है, बड़ा अच्छा देखता है, टीक है, upright देखता है, virtual देखता है, और कैसा, उसकी size भी बराबर देखती है, क्यों, क्योंकि जो information है, वो कहां गई, हमारे brain पे गई, brain यहने उस information को process किया, तब जाकर के हम उस चीज को देख पाए, जैसी वो originally थी, यहने की size में छोटी दिख रही है, inverted दिख रही है, real दिख रही है, ऐसा कुछ भी नहीं, ठीक, तो आज इस lecture में हमने काफी सारी चीज़े पढ़ी है, हमने eye का structure पढ़ लिया है, और हमने जो vision क process है, वो भी पढ़ ली है, अब इस session के लिए है, एक आपके लिए सवाल, सवाल थोड़ा सा अलग है, हमने तो concave और convex lens के cases में पढ़ा था कि अलग-अलग object की position, तो अलग-अलग image की भी position, लेकिन यहाँ पे eye के case में तो बड़ी अजीसी चीज़े चल रही है, lens तो हमने same ल image जो है, वो तो retina पे ही बन रही है, ऐसा कैसा possible है, अलग-अलग object को position पे रखोगे, तो उसकी image भी अलग-अलग position पे बनती है, यह हम पढ़ते हैं, चाय स्पेरिकल lenses हो, चाय स्पेरिकल mirrors क्यों ना हूँ, लेकिन अभी इस case में हम क्या देख रहे हैं, कि eye lens अपनी जगा पे fixed हैं, सिलेरी muscles से उनको पकड़ के रखा हुआ है, लेकिन फिर भी कहीं भी रख दो object को image retina पे ही बनेगी, retina पे बनेगी, तभी तो rods and cones अपना काम करेंगे, signals भेजेंगे, optic nerves की दुरू ब्रेन पे, ऐसा कैसे possible है, इस सवाल का जवाब थोड़ा दिमाग लगा करके सोचो, यहां आ रही है, ciliary muscles, ठीक है, तो इस lecture के लिए इतना ही, मैंने आपको इस lecture में छोड़ा है, एक सवाल के साथ, उस सवाल का जवाब आपको बताना है, यह वो वाली slide है, जहां पे आपको different eye colors दिख रहे होंगे, यानि कि different iris का color, इस lecture के लिए इतना ही, मिलेंगे हम अपने next lecture में जहां पे हम start करेंगे eye के defects के साथ, नहीं, eye के defects अभी और बाद में आएगा, पहले हम power of accommodation पढ़ेंगे, near point पढ़ेंगे, far point पढ़ेंगे, वो सब हम देखेंगे next lecture में, इस lecture के लिए इतना ही, आप क्या करेंगे तब तक, हमारी जो official website है, magnetbrains.com, उसको visit कर लेना, जहां सबी topics के वहां पे आपको notes भी होंगे, available, so do visit our official website, magnetbrains.com, till then keep learning with magnetbrains, thank you for watching, hello everyone, इस lecture में, इस session में हम पढ़ने वाले हैं, हमारे class 10th physics के second chapter, the human eye and the colorful world का एक और नया topic, actually यहां पे हम तीन नया topics पढ़ने वाले हैं, first होगा power of accommodation, फिर इसके बाद में हम पढ़ेंगे near point और फिर हम पढ़ेंगे farpoint, यह तीन topics हैं, छोटी-छोटी से topic हैं, जो आज हमें इस lecture में, इस session में cover करना है, तो भाई, आचे इस lecture का session का target हो गया है, तो फिर देरी किस बात की, तो चलिए start करते हैं, आज का यह हमारा session, this is विभूती करे, welcome to magnetbrains, जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलने वा क्योंकि magnetbrains आप सब तक पहुचा रहा है, quality education, बिल्कुल free of cost, इसी अच्छी बात से हम start करते हैं, आज का यह हमारा session, अगर आपको बच्चों याद होगा, तो previous session में मैंने आपको एक question mark, एक question के साथ आपको छोड़ दिया था, सवाल मेरा यह था, कि हमने देखा है, कि चाह चाहे वो concave lens हो, चाहे वो convex lens हो, अलग-अलग positions पे जब आप lenses के सामने, respective lenses के सामने objects को रखोगे, उनकी जो image है, वो भी अलग-अलग position पे ही बनेगी, concave lens के अगर case में देखा जाए, तो अगर object infinity पे रखा गया है, ठीक है, तो obviously क्योंकि यह क्या है, एक diverging lens है, तो raise क्या हो charging, reflected rays को कहीं पीछे लेकर के आएंगे, तो हम देखते हैं कि फोकस पे image बन रही है, फिर infinity से लेकर के lens के optical center के बीच में कहीं भी आप रख दो, अपने object को, तो image जो है, वो focus और optical center के बीच में ही बनेगी, यानि कि object की position change हो रही है, तो image की position change हो रही है, इसको चोड़ो, इस पे आओ, convex lens पे, convex lens के तो हमने कितने 6 cases देखे थे, कि object को रखा है infinity पे, फिर रखा है 2F1 के पीछे, फिर रखा है 2F1 के ऊपर, तो image कहां बन रही थी, पहले बन रही थी, focus पे, फिर इसके बार में कहां बनी, अगर 2F1 पे object रखा है, तो 2F2 पे image बन गई, यानि कि अलग- image formation होगा, अलग-अलग position पे, है ना, लेकिन जब हम बात करते हैं, हम अपने आखों की, हमें पता है कि हमारी आखों में भी क्या होता है, एक lens होता है, कौन सा lens होता है, भाई, convex lens ही होता है, लेकिन ये जो convex lens है, ये बड़ा अजीब है, विचित्र है, क्यों, क्योंकि convex lens की properties स तो कुछ अलग होती है, अलग-अलग positions पे object, तो image भी अलग-अलग position पे, लेकिन हमारी case में तो ऐसा नहीं हो रहा, हमारे case में, हमारी आखों की case में, तो object को आप कहीं भी रख दो, infinity पे रख दो, 10 cm के distance पे रख दो, है ना, 5 km के distance पे रख दो, image हमेशा कहां बनेगी, infinity पे ह ही बनेगी, कहां बनेगी, रेटीना पे ही बनेगी, भाई, रेटीना पे image क्यों बन रही है, उसका significance हम previous session भी देख चुके हैं, कि रेटीना के पास होते हैं, दो light sensitive cells, जो की illumination पाकर करके activate हो जाते हैं, जिनको हम rods बोलते हैं, cones बोलते हैं, rods क्या करेंगे, light की intensity को measure करेंगी, कि कितने amount की light आ रही है, और cones क्या करेंगे, जो primary colors होते हैं, उनको identify करेंगे, यह जो पूरी information एक खटा करते हैं, rods and cones, उसका क्या क्या करते हैं, electrical signal की form में इस information को optic nerves की थुरू बेच देते हैं हमारे brain के पास, यह brain क्या करता है, उस provided information को करता है process, process करने के बाद में हमें object दि खा देता है, is that clear? तो यह retina का significance हुआगी, अगर भई retina पे image नहीं बनेगी, तो गरबर हो जाएगा, क्यों? क्योंकि कहीं और तो rods and cones है ही नहीं, rods and cones अगर नहीं होंगे, तो फिर information, electrical signal की form में, brain को कैसे मिल पाएगी, optic nerve तो वहीं होगी, लेकिन जो rods and cones information इंखटा कर रहे है वो तो नहीं कर पाएंगे न, अगर image retina पे नहीं बनी, तो retina पे क्यों बन रही है image? यह हमें समझ में आ गया, इस सवाल का जवाब हमें मिल गया, लेकिन retina पर ही कैसे बन रही है? यह हमें किसी नहीं नहीं बताया, इसे मैं करती हूँ explain, मैंने आपको बताया था previous session में, कि हमारी जो lenses होती है, वो attached होती है, किस से? हवा में तो नहीं जूरेंगी, है ला कि float कर रही है, मस्त आखों के अंदर कभी यहां, तो कभी वहां, बिल्कुल भी नहीं, ciliary muscles होती है, यह ciliary muscles क्या करती है? आई lens को पकड़ के लगती है, अपनी position पे, जिससे क्या होगा? कि eye lens यहां, दो-दो fluid compartment है, तो कभी इस compartment में swimming, तो कभी दूसरे compartment में swimming, है ना, ऐसा नहीं होगा, ciliary muscles क्या करेंगी? उन, जैसे कि यह क्या है, हमारी eye lens है, इस क्या है, हमारी eye lens है, इस eye lens को, यह क्या है, हमारी eye lens है, इस eye lens को कौन पकड़ के रखेंगी भाई? तो यह होती है, कुछ, क्या, suspensory ligaments, क्या होंगे? कुछ, suspensory ligaments, जो आपको blue color के दिख रहे हैं, वो क्या, suspensory ligaments, red color की क्या है, lens है, हमारी eye lens है, इसको, यह red color की जो structure सा आपको देख रहे होंगे, इन, क्या कहते है, ciliary muscles कहते हैं, यह ciliary muscles, eye lens को पकड़ के रखती हैं, अपनी position पे, ताकि यह swim ना कर पाए, और कैसे पकड़ के रखेंगी, तो suspensory ligaments के तुरू पकड़ के रखेंगी, ना सिफ ciliary muscles का, काम होता है कि eye lens को अपनी जगा पे पकड़ के रखना, position पे fix रखना, साथी साथ, इन ciliary muscles का काम होता है, eye lens के curvature को change करना, जो हम अभी, हमने जो अपनी session की start का रहा थ ना कि आखिर क्यों object को आप कहीं भी रख दो, आखों के सामने image उसकी हमेशा retina पर ही बनेगी, कैसे बन रही है retina पे, तो ये ciliary muscles के कारण ही बन रही है, ये ciliary muscles क्या करती है, eye lens को का जो curvature होता है, उसको change करती जाती है, करवेचर change करती जाती है, कि मतलब focal length, जो हमारे eye lens है, उसकी focal length को ये ciliary muscles क्या करती है, उसे ये change करती जाती है, time to time, depending upon कहां पे, आखों के सामने, किस distance पे रखा गया है object, ठीक, इसे हम कैसे समझेंगे, suppose एक object रखा गया है कहां, काफी दूर, काफी दूर रखा गया है, जैसे कि 5 km के distance पे रखा गया है, उस time पे क्या होता है, कि जो हमारी ciliary muscles होती है, ये बहुत ही relax होती है, एकदम chill pill type, ठीक है, एकदम relax होंगी, तो क्या होगा, ये जो suspensory ligaments, जो की ciliary muscles को attach करते हैं, join करते हैं किसके साथ, lens के साथ, ये suspensory muscles क्या करेंगे, ligaments, lens को खीच देंगे, आप lens को ऐसा समझो, जैसे कि एक rubber band है, rubber band को जब आप stretch करते हो, तो rubber band का क्या होता है, rubber band हो जाती है, पतली, है ना, rubber band क्या हो जाती है, पतली हो जाती है, इसे पिचक सी जाती है, तो क्या हुआ, जब object रखा हुआ है, दूर, उस दूर रखे हुए object को जब हमें देखना होता है, तो उस टाइम पे हमारे जो ciliary muscles होती है, वो कैसी ह पतली यानि कि eye lens हो जाती है हमारी कैसी thin, thin हो गई, thin eye lens का focal length का होता है भई, focal length बढ़ जाती है, previous chapter में हम पढ़ के आ रहे हैं, कि eye lens कैसा जब हो जाएगा, eye lens क्या, कोई भी convex lens आप ले लो, अगर वो कैसा है, पतला है, यानि कि उसकी focal length क्या है, जादा है, यहां क्या हुआ, object रखा हुआ, दूर, किसी 5 km के दूरी पर रखा गया था, उस दूर रखे हुए object को देखने के लिए क्या हुआ, सिलेरी muscles क्या हो गई, relax हो गई, उनसे attached, जो suspensory ligaments से, उनने क्या क्या, lens को पकड़ के खीच दिया, खीचने के कारण क्या हुआ, हमारी जो lens है, वो कैसी हो और जो, वो कैसी हो गई, बढ़ गई, focal length बढ़ गई, जिसके कारण जो दूर रखा गया था, object, उसकी image कहा बनी, retina पर बन गई, आरे आपको बात समझ में, थोड़ थोड़ दिमाग के अंदर जा रहा होगा, मैंने आपको बोला, कि हमने convex lens का case देखा, हमने concave lens का case देखा तो अलग-अलग positions पर ही image बन रही है, लेकिन हमारी आखों के case में ऐसा क्यों नहीं होता, हमारी आखों के अंदर भी तो reflection हो रहा है, भई, convex lens रखी हो गई है, तो क्यों अलग-अलग, जैसे कि object को आपने कहीं भी रखा है आपको के सामने, image अमेशा retina पर ही बन रही है, क्य तो retina पर बनने की मजबूरी हमें पता है, reason हमें पता है, लेकिन retina पर ही कैसे बन पाती है, इन ciliary muscles के कारण, यह ciliary muscles क्या करती है, जो eye lens है, उसके curvature को change कर देती है, यानि कि ना सिर्फ ये eye lens को अपनी position पर fix रखती है, उनको swimming करने से रोकती है, बलकि ये इनके, जो eye lens है, उ उस दूरी पर रखे हुए object को अगर हमें देखना है, तो क्या होगा, हमारी जो ciliary muscles होती है, वो क्या हो जाएंगी, एकदम relax हो जाएंगी, ये ciliary muscles, जो हमारी eye lens होती है, उससे attach होता है कैसे, suspensory ligaments के through, ये ligaments क्या कर देंगे, हमारी जो eye lens उसको पकड़ की खीच देंगे, stretch क जिससे क्या होगा, eye lens हो जाएगी thin, thin eye lens मतलब क्या, focal length increase हो गई, focal length increase होने के कारण क्या होता है, कि जो दूर रखा गया object है, उसकी image का बन जाएगी, retina पे बन जाएगी, ठीक, आब क्या करते हैं, अब इसका उल्टा कर देते हैं, उल्टा होगा, अब object रखा हुआ है, काफ contact करेंगी, अभी तक यह कатель दी, यह हम बोर्ते रिलेक्स थी, आप क्या करेंगी, रोड़ा सा contract करेंगी, contract करने के कारण क्या होगा, यह जो हमारी suspensory legaments है, यह क्या कर रहें थी, अभी तक क्या कर रहें थी, lens को कीच रही थी, आप क्या करेंगे, उसको छोड़ देंगी, छोड़ देंगी म art of scholarshipini, उसको क्या करेगी अभी तक यह खीच रही थी अब क्या कर देंगी लेंज को बोलेगी ऑपिने normal v시면ал 모 किसा नपर तो तुम हो ऊजाओ खोद कैसी थी? रिलेक्स थी लेकिन आई लेंस को पकड़के खीच दिया जब ऑब्जेक्ट रखा गया है पास तो क्या हुआ? खोद हो गई इन कॉंट्रेक्ट जिसके कारण जो हमारी आई लेंस थी न उसको उने क्या करा? दबा दिया उसको कंप्रेस कर दिया जिसके कारण हमारी आई लेंस कैसी हो गई? आई लेंस हो गई थोड़ी सी मोटी थिक हो गई यहाँ पर कैसी हो रही थी? यहाँ हो रही थी थिन यहाँ हो गई थिक तिक क्यों हुई, क्योंकि भाई, यह जो हमारी silleri muscles है ना, वो कैसी होगी, contract होगी contract हुई तो islands को इनने क्या कर दिया, compress कर दिया तिक हो गई islands, islands तिक होने का मतलब क्या हुआ, इसकी जो focal length है वच्चों, वो हो गई कम focal length कम हो गई यानि कि पास रखे हुए object की भी image कहां बनेगी retina पे ही बनेगी आरे आपको बात समझ में कि किस तरह से ciliary muscles ना सिर्फ lens को अपनी position पे fix रखती हैं, साथ साथ में उसका curvature यानि कि उसकी focal length उसके साथ भी छेर चाड़ कर देती हैं, कम कर देंगी बढ़ा देंगी कैसे? जब object रखा हो गया होगा दूर, तो क्या होगा? ये muscles relax करेंगी relax करने के कारण क्या होगा? जो suspensory legaments होते हैं वो lens को क्या कर देंगे? पकड़ के खीच देंगे इस चीज़ को अगर आपको समझना है तो आप एक हाथ में ले लो rubber band उस rubber band को जब आप खीचोगे तो आप देखोगे क्या? कि वो पतली हो जाएगी similarly हमारा islands भी कैस हो जाता है? पतला हो जाता है जब suspensory legaments उनको खीचते हैं 10 islands मतलब क्या? focal length increase हो गई तो दूर रखे हुए object की image कहा बनी? retina पे बनी फिर क्या होगा दूसरे वाले case में क्यों object रखा हुआ है आँखों के पास में? फिर क्या होगा? जो हमारी ciliary muscles है वो क्या होगी? contract हो जाएगी contract होने के कारण क्या होगा? जो islands है उसको वो कर देगी compress ठीक है? compress कर देगी जिसके कारण हमारी जो islands से वो गोल-गोल हो जाएगी, ठिक हो जाएगी यहाँ पे thin हो रही थी और यहाँ पे thick हो रही थी ठिक होने के कारण क्या होगा? focal length हो गई कम तो पास रुखे वे object की भी image का बनेगी बच्चों retina पे ही बनेगी तो retina पे बनने की मजबूरी तो थी ही लेकिन retina पर ही कैसे बन रही थी? इन ciliary muscles के कारण ही बन रही थी और यह जो ability होती है eye lens की अपनी focal length को कम करने की बढ़ाने की वाया ciliary muscles उसी को हम क्या कहते हैं? power of accommodation कहते हैं किसकी? eye lens की है ना? it is the ability or the property of the eye lens to focus both near and distant objects by adjusting its focal length अपनी focal length को adjust करता है किस चीज़ के लिए? दूर या पास रखे हुए objects को देखने के लिए इस ability और इस property को हम क्या कहते हैं? power of accommodation कहते हैं ठी? however, the focal length cannot be decreased or increased beyond a certain limit ये चीज़ आपको समझ में आ गई the ciliary muscles help in changing the curvature of the eye lens when muscles are relaxed the lens becomes thin its focal length क्या हो जाती है? बढ़ जाती है ठी? फिर इसके बाद में this enables us to see distant objects clearly while viewing nearby objects the ciliary muscles contract so the lens becomes thicker and its focal length decreases ये पूरी चीज़ कहानी वो है जो मैं आपको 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 समझा चुकी हूँ diagrams के तुरू याने कि power of accommodation आपको समझ में आ गया तो इस session का जो target था कि हमें power of accommodation समझना है वो हो गया है दो चीज़े और बची है topics एक है near point और एक है far point तीक अब देखो near point को अगर मैं बोलू किसी से कि भई near point क्या होता है आखों के लिए तो लोग बोलते हैं कि ये वो minimum distance होता है जिसके आगे हमारी आखे उस object को देखी नहीं सकती और वो distance कितना होता है 25 cm कितना distance होता है भई 25 cm यानि कि 25 cm minimum distance है जिस तक की हमारी आखे object को देख पाएंगी अगर object को 25 cm के distance से कम पे रखा गया है अगर 20 पे रखा गया है 24 पे रखा गया है 23 पे रखा गया है तो हमारी आखे इस object को देखी नहीं पाएंगी और ये distance कौन सा है भई यह distance है हमारी आँख से ले करके object तक का distance यह distance कौनसा है हमारी आँख से ले करके object तक का distance है तो 25 cm क्या है minimum distance है जिस तक की हमारी आँखे object को देख पाएंगी इससे कम अगर distance पर रखा गया है object तो उसे हम नहीं देख पाएंगे अच्छा एक काम करते हैं यह रहा मेरे आखों के सामने पैन, ठीक है, 25 cm को मतलब क्या होता है, 25 cm आपने चोटी वाली स्केल होती है, वो कितने की होती है, 30 cm की होती है, उससे थोड़ा और कम कर दो, तो वो हो जाएगा कितना 25 cm, यानि ये एक चोटी स्केल के बराबर, अब ये पैन रखा हुआ है, चलो है, यहना कि मेरी आखों से लेकर कि इस पैन तक का डिस्टेंस कितना 25 cm है, अगर इस थियोरी की माने, नियर पॉइंट की थियोरी की माने कि 25 cm के बाद, 25 cm तक ही मुझे ऑबजेक्ट दिखाई देगा, तो एक काम करते हैं, अब मैं इस ऑबजेक्ट को मैं और पास लेके जा रहा था, नियर पॉइंट क्या बोल रहा था, यह वो डिस्टेंस होता है, मिनिमम डिस्टेंस होता है, जिसके आगे हम ऑबजेक्ट को देखी नहीं सकते, 25 cm, लेकिन यहां तो मैं अपने पैन को रख रही हूँ, 10 cm के डिस्टेंस पे, अपनी आखों से, तो भी मुझे ऑब रहत ही हो गई, यार इस थियोरी के अकॉर्डिंग तो 25 cm के आप मुझे दिखना ही नहीं चाहिए था पैन, लेकिन मुझे दिख रहा था, क्या मेरे पास कोई सुपर पावर है, नहीं, मेरे पास कोई सुपर पावर नहीं है, यह एक्स्परिमेंट आप खुद करके देख सक करते हो, एक यहाँ पर चीज है, मैंने आपको इंट्रोडक्टरी वीडियो में बताया था, कि किस सरव, क्यूं हमको हमारे माता-पिता मना करते हैं, कि भई, फोन को, या लैप्टॉप को, टीवी को बहुत नस्दीक से मत देखो, दूर से देखो, अब आप 10th में आ गए हो है ना, मैं अपसे पूछो कि क्यों मना करते हैं, तो आप बोलोगे कि मैं स्ट्रेंड बहुत पढ़ता है आखों पे, इसलिए मना करते हैं, बात तो सही है, आखों पे बड़ा स्ट्रेंड पढ़ता है, लेकिन ये स्ट्रेंड कहां से आ रहा है, टीवी दे रही है कि उपर स से कहीं नीचे गिर के आ रहा है यह धर्ती सो करा है स्ट्रीन यह स्ट्रीन आ कहां से रहा है तो भाई अभी अभी जो हम पावर ऑफ अकमेडेशन पढ़के आ रहा है ना यह उसी का खेल है क्या मैंने आपको बताया था कि जब हमको अपनी आखों के जो पास रखा हुओ होता है तो हम क्या होता है से लिरी मसल्स क्या करती है कॉंट्रैक्ट करती है जिसके कारेंट हमारा जो आइलेंस होता है वो कैसा हो जाता है थेख हो जाता है यानि कि होड़ा सा चपता सा हो जाता है यार पिचकने की भी तो कोई लिमिट होती है है कि नहीं हमारी जो से लिरी मसल्स हैं अगर किसी ऑबजेक्ट को पाक को जो कि पास में रखा हुआ है इसके उसको देखना है तो यह हमाई सिलेरी मसल्स क्या करेंगी आइलेंस को पिछकाएंगी कंप्रेस करेंगी लेकिन कंप्रेशन की भी तो कोई लिमिट होनी चाहिए ना ऐसा थोड़ी है कि सिलेरी मस क्या करेंगी इस लेंस को आई लेंस को कंप्रेस करेंगी खुद कॉंट्रेक्ट होंगी और लेंस को भी क्या करवाएंगी कंप्रेस कराएंगी लेकिन कंप्रेशन की भी कोई लिमिट होनी चाहिए पिचकने की भी कोई लिमिट होनी चाहिए ऐसा नहीं होगा कि इसकी रोट होते हैं usually कि वह minimum distance होता है जिसके आगे हम आखे जो है न उस object को देखी नहीं पाएंगी and that minimum distance 25 cm बिल्कुल सही बात है लेकिन हमने बोला कि जब हमने object को अपने forehead से टच कर वाले तो भी हमें यह object दिख रहा था क्यों कि बाई यह 25 cm वाली त्योरी पूरी गड़बड नहीं थी हमारी आखों पे बहुत strain परता है 25 cm के बाद यह जो सेलियरी मसल्स है न मैंने आपको बोला कि आई लेंस के compression की भी कोई limit होनी चाहिए यह limit कहां आती है यह limit आती है 25 cm के distance पर यहने कि जब object हमारी आखों से 25 cm के दूरी पर होगा तो हम उस object को देख सकते हैं बिना किसी strain को डाले अपनी आखों पर यहने कि सेलियरी मसल्स 25 cm के distance पर object को क्या करती है हमारी जो eye lens है उसको maximum compress कर देती है 25 cm पर क्या होता है भई? eye lens का maximum compression होता है maximum compression हम बोल सकते हैं 25 cm के distance पर होता है किसका eye lens का? अब अगर उसके बाद आपने अपने object को आखों से 10 cm के distance पर रखा है तो क्या होगा? बिचारी आखों को उनका कामी है चीजों को object को क्या करना? देखना ताकि information brain तक ले जा पाएं तो कहीं भी रखो object को उसको तो देखने की मजबूरी है information collect करने की मजबूरी है तो क्या होगा? यह जो सेलेरी muscles होंगी न? यह क्या हों करेंगी? यह सेलेरी muscles और जादा compress करेंगी eye lens को eye lens को compress करने के कारण क्या होगा? strain develop हो जाएगा क्या होगा? strain develop हो जाएगा वो बच्चे वो लोग जो की बहुत जादा continuous use करते हैं electrical appliances का, mobile gadgets का इन सब का आखों के बहुत पास रखके उनके eye lens में permanent damage हो जाता है जिसको कभी भी correct नहीं किया जा सकता क्यों नहीं किया जा सकता? आपको समझ में आ रहा होगा near point क्या बोलते थे? अगर मैं लोगों से पूछू कि near point क्या है? तो लोग बोलेंगे कि भाई यह वो minimum distance है जिसके आगे हम object को देखी नहीं सकते आधा गलत है, आधा नहीं, actually यह incomplete है अगर मैं इसको कुछ इस तरीके से लिख दू कि minimum distance, near point एक ऐसा minimum distance है जिसके बाद में हम किसी object को देख तो सकते हैं, लेकिन अपनी आखों पर strain डालके तो वो क्या कहलाएगा? near point कहलाएगा और वो distance कितना होगा? 25 cm किसी भी object को अगर जो कि पास में रखा गया है, उस object को देखने के लिए सिलेरी मसल्स को contact करना पड़ता है और हमारे lens को compress करना पड़ता है, जिसके करण वो ठीक हो जाता है focal lens काम हो जाती है अगर आप किसी भी object को 25 cm के अंदर रखोगे तो क्या होगा? obviously बात है 25 cm के distance पर क्या होता है? यह जो सिलेरी मसल्स होती है यह eye lens को maximum compress कर देती है I hope near point का मतलब आपको समझ में आया होगा क्या होता है near point कि यह वेसिकली हमारा power accommodation ही चल रहा है मैं इसको और आगे करती हूँ, far point गे रहा minimum distance at which an object can be seen most distinctly without any strain is called the least distance of the distinct vision और वो कितना होता है? एक normal adult eye के लिए 25 cm होता है अब जैसे near point है, तो एक far point भी होता है far point क्या होता है भई? यह वो maximum distance होता है जिसके अगर आगे अपने object को रखा गया है, तो उसे हम नहीं देख पाएंगे आप कुछ बच्चे बोलते हैं कि हमें 10 km के आगे का distance दिखता नहीं है अच्छा, तो जरा अपना मुँ ऊपर करके देखना जरा, क्या stars नहीं दिखते? क्या sun नहीं दिखता? क्या moon नहीं दिखता? aeroplane नहीं दिखते? बिलकुल दिखते है aeroplane तो छोड़ो हमें sun, star, moon सब दिख जाता है अगर वो बच्छे complain कर रहें कि हमें 10 km के आगे का distance नहीं दिखता तो वो बच्छे जरा मुझे यह बता है कि क्या उनको sky में घूम रही चीज़े नहीं दिखती? बिलकुल दिखती है वो चीज़े तो हमसे millions of light years दूर हैं इतना जादा distance है लेकिन फिर भी वो दिख रही है इसी लिए जो far point है वो normal adult eye के लिए वो कितना होता है? वो होता है भई, infinity कितना होता है? infinity near point के लिए हमने बोल दिया 25 cm लेकिन far point क्या है? it is the farthest point up to which हमारी आखे जो है न देख सकती है object को अगर वहाँ रखा गया है तो उसे हम क्या बोलेंगे far point और ये कितना होता है? infinity के लिए होता है अगर बच्चे 10 km के आगे नहीं देख पा रहे हैं बच्चो तो हो सकता है कि काफी traffic हो 10 km के बाद इसे आग 10 km के बाद देख नहीं पा रहे हो है ना? लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपका far point जो है वो 10 km हो गया far point मतलब क्या? ये farthest distance होता है point होता है जहां तक कि आप object को देख पाते हो अगर आप 10 km के आगे नहीं देख पा रहे हो इसका मतलब क्या है? कि कोई ना कोई चीज आ रही है आपके vision में पगेरा कुछ नहीं देखते ठीक इसलिए हमारा normal human adult का भई जो far point है वो कितना होता है infinity होता है तो इस lecture में इस session में मैंने आपको बताया था कि target fix क्या था क्या क्या पढ़ना था हमें? हमें पढ़ना था power accommodation, far point और near point summarize कर देती हूँ मैं चल्दी से हमने power accommodation क्या पढ़ा था? कि हमने देखा था कि हमने convex lens की case में देखा था कि कहीं भी object रखो image अलग-अलग position पर बनता है लेकिन हमारी आखो के case में नहीं होता आखो के case में image का बनेगी? retina पर ही बनेगी बनने की मजबूरी है क्यों? क्योंकि image पाएंगे? ब्रेन को optic nerves के तुरू मुसीबत हो जाएगी इसलिए retina पर बनने की मजबूरी है image की लेकिन retina पर ही कैसे? तो भाई जो ciliary muscles होती है वो lens का curvature है उसको change कर देती है उसकी focal length कम या साधा कर देती है अगर दूर रखा हुआ है object तो क्या होगा? ciliary muscles relax करेंगी और जो हमारा lens होगा वो क्या हो जाएगा? thin हो जाएगा, stretch हो जाएगा जिसकी वज़ा से उसकी focal length क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी अगर कोई object रखा हुआ है पास में तो ciliary muscles क्या हो जाएगी? contract हो जाएगी contract होने के कारण क्या होगा? lens को कर देंगी चप्टा compress कर देंगी lens क्या हो जाएगा? thick हो जाएगा thick हो जाएगा मतलब क्या? उसकी focal length हो जाएगी कम तो दोनों ही cases में images कहां बनेंगी? retina पर ही बन जाएगी फिर इसके बाद में यह जो compression हो रहा है lens का इस compression की भी कोई limit होनी चाहिए ऐसा नहीं कि गोल-गोल बढ़िया lens बन रहा है उसकी रोटी बना डाली ciliary muscles ने तो maximum compression lens का कब हो सकता है? जब object रखा गया हो आपकी आग से 25 cm की दूरी पे अब अगर आपने object को 25 cm के अंदर आप लेकर के आए तो क्या होगा? बहुत ज़ादा excessive compression करना पड़ेगा lens का तो strain बहुत बढ़ जाएगा तो near point क्या होता है? यह वो distance होता है minimum distance होता है जहाँ पे आप object को रखोगे और आपकी आखे उसे देख पाएंगे बेना किसी strain के होता है तो भाई आज के इस session के लिए इतना ही इस lecture के लिए इतना ही target हमने कर लिया है तो अब next lecture में हम मिलेंगे जहाँ पे हम defects of eye शुरू करेंगे और देखेंगे कि कैसे उन defects को correct किया जा सकता है तो हम मिलेंगे next lecture में तब तक आप क्या करेंगे? हमारे जो official website है magnetbrains.com उसे visit कर लेना जहाँ पे आपको सभी chapters के video lectures मेरेंगे playlist में साथ ही साथ सभी topics के महाँ पे आपको होंगे notes भी available So do visit our official website magnetbrains.com Till then keep learning with magnet brains Thank you for watching Hello everyone इस lecture में हम पढ़ने वाले हैं defects of vision और फिर उनको कैसे correct किया जाता है उन defects को ये हमें पढ़ना है Previous lecture में हमने बात करी थी power of accommodation की फिर इसके पढ़ने हमने पढ़ना था near point फिर हमने पढ़ना था far point ये तीन चीजें हमने पढ़ ली थी previous lecture में उसके भी पहले हमने eye का structure पढ़ना है और पूरी vision की process कैसे होती है ये हमने सीख लिया अब human eye से related जो आखरी topic है पढ़ने के लिए sub topic मालनो पहला जो मारा main topic था वो क्या था human eye को समझना उसका structure पढ़ लिया vision की process पढ़ लिया far point पढ़ लिया near point पढ़ लिया power of accommodation समझ लिया अब जो sub topic उसका जो last बचा है human eye का वो है vision के defects तो वो आज इस session में इस lecture में हम पढ़ लेते हैं तो इस lecture का इस session का में target कर देती हो fix कि आज हमें क्या पढ़ना है vision के defects को पढ़ने है और साथी साथ उनको correct कैसी किया जाता है वो भी पढ़ना है तो भाई जब आज का target fix हो गया है तो फिर देरी किस बात की तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा lecture दिस इस विबूती खारे वेलकम टू मैगनेट ब्रेंज रहां पर आपको सभी chapters के video lectures में लेवाले हैं बिल्कुल free of cost याने कि मैगनेट ब्रेंज में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी भी तरह का payment करने की या package लेने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि मैगनेट ब्रेंज आप सब तक पहुंचा रहा है quality education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट करते हैं का यह हमारा lecture जहां पर हमें पढ़ने हैं कुछ defects तो भाई defects होते क्या है the defects due to which a person cannot see the object distinctly and comfortably are called defects of the vision कुई ऐसी कुछ ऐसे कारण जिसकी वज़े से हम objects को clearly और comfortably नहीं देख पाते हैं कि आखों पर बहुत जादा strain पढ़ रहा है किसी भी चीज को देखने के लिए या अगर वो हम देख भी पा रहे हैं तो वो blurry है clear image नहीं दिख रही है हमें उस object की तो उस situation में समझ लो कि कोई ना कोई defect है आख में कोई ना कोई problem है जिसके कारण normal vision नहीं हो पा रहा है तो आपके syllabus में तीनी defects हैं पहला है क्या myopia जिसको हम क्या कहते हैं जिसको हम कहते हैं short sightedness ठीक है फिर दूसरा आता है hypermetropia जिसको हम long या far sightedness भी कहते हैं और तीसरा आता है प्रेस बायोपिया मैंने आपको क्या बताया कि vision defects क्या होते हैं कि कुछ ऐसे कारण जिनकी वज़ा से हम objects को clearly और comfortably नहीं देख पा रहे हैं Clearly मतलब क्या कि वो blurry है, blurred image बन रही है उन objects की हमारी आखों में और comfortably मतलब क्या कि बहुत strain पढ़ रहा है उनको देखने के लिए अगर दिख भी रहे हैं तो बहुत जोर देना पढ़ रहा हैं आखों पे तो वो जो कारण होते हैं उन्ही को हम क्या कहते हैं vision के defects कहते हैं तीन defects हैं आपके syllabus में आपके chapter में तीनों को हम एक एक करके पढ़ते हैं सबसे पहले हम start करते हैं किसके साथ हम start करते हैं myopia के साथ जिसको हम short sightedness भी कहते हैं भाई myopia क्या होता है myopia में दूर की चीज़े नहीं दिखती है ठीक है myopia में कहनी होता है myopia में हमें दूर की चीज़े नहीं दिखती है लेकिन past की चीज़े दिख जाती है अब ज़रा याद करो previous lecture को previous session को मैंने आपको बताया था कि भाई किसी भी object से निकल रही जो incident trace है जो हमारी आखो तक आ रही है उनको converge होनी की जो मजबूरी है वो कहां converge होंगी जाकर के वो होंगी जो हमारी eyeball की जो screen होती है retina वहां पर जाकर के वो converge होती है उनकी मजबूरी होती है क्या मजबूरी होती है क्योंकि retina के पास present होते है rods and cones ठीक है उनके पास क्या होते हैं दो light sensitive cells होते है rods and cones होते हैं जो की सारी objects related information कहां लेकर जाते हैं brain तक लेकर जाते हैं optic nerves के तुरू electrical signals के form में अब क्या हो रहा है अब अगर ऐसा कोई case आ रहा है जहां पे image अभी तक तो हमें पता था कि retina पे ही बननी चाहिए और कैसे बनती है वो भी हमें पता है by the power of accommodation of the islands लेकिन कोई एक ऐसा case जहां पे image retina भी नहीं बन रही है अगर retina पे नहीं बन रही तो कहां बनेगी retina के आगे बनेगी यह आपको एक diagram दिख रहा होगा इस diagram में देखो incident rays आ रही है यह इस तरह की parallel incident rays आ रही है और क्या हुआ जैसी ही आग के अंदर गई eyeball के अंदर आई lens के तुरू converge हुई कहां इस particular point पे बनना कहां था यह जो आपको screen दिख रही है eyeball की retina इस पे जाकर के image बननी चाहिए थी refracted rays को converge होना चाहिए था लेकिन क्या हुआ वह converge पहले ही हो गई retina के पहले converge हो गई इस particular point पे यानि कि अब retina पे जो cones और rods होते थे क्या वो सही information जो भी suppose यहां पे क्या रखा है candle रखी हुई है तो इस candle से incident rays आ रही थी और इस candle की image कहां बन गई retina के पहले ही बन गई तो भाई जो rods और cones थे हमारे retina के उपर क्या वो इस candle के बारे में सही सही information brain तक पहुँचा पाएंगे नहीं पहुचा पाएंगे क्यों क्योंकि retina पे तो image बनी नहीं retina पे तो image बनी नहीं cones और rods सक information प्रॉपर्ली आई नहीं पाई तो क्या होगा कुछ भी उल्टी सीधी information जो है brain तक पहुँचेगी तो brain हमें किस तरह की image दिखाएगा candle की blurred image दिखाएगा धुंदली सी कोई image दिखाएगा clear image candle की नहीं मिलने वाली क्यों नहीं मिलने वाली क्योंकि यह जो image है वो कहां बन गई है retina के पहले ही बन गई है retina पे बनती तो rods and cones प्रॉपर information लेकर के brain तक जा पाते brain तक पहुचा पाते brain उस information को process करती image बढ़िया दिख जाती candle की लेकिन क्या हुआ यहाँ पे हम बोड़ रहे हैं कि candle जो है उसके पास से lights तो आ रहे थी लेकिन यह जो lights है वो reflection के बाद converge हो गई retina के पहले rods and cones proper information नहीं पहुचा पाए brain तक brain process नहीं कर पाया सही information को इसलिए candle की जो image जब वो कैसी रहेगी blurred रहेगी धुंदली सी रहेगी तो हम बोल सकते हैं कि हमें candle नहीं दिखाई देगी क्यों नहीं दिखाई देगी पूरा खेल कहां किस चीज़ का है image light trace के convergence का है कि retina के पहले ही हो गई इस चीज़ को आप ऐसे समझ सकते हो कि suppose आप गए हो theater movie देखने के लिए theater में क्या होता है आपके सामने लगी होती है screen और पीछे कहीं चल रहा होता है projector seats के पीछे है ना projector से जो है light trace आती है और screen पे images बनती जाती है और आप बड़िये तरीके सी screen पे movie को enjoy कर पाते हो लेकिन ऐसा कुछ हो कि जो light trace आ रही है projector से वो screen पे नहीं करें strike और screen के पहले ही आ जाए या एक काम करूँ screen को आप उठा करके पीछे कीछ दो यानि कि आप जो picture चल रही है वो screen पे नहीं चल रही है screen के पीछे चल रही है screen के आगे चल रही है तो क्या आप को picture properly दिखाई देगी नहीं दिखाई देगी क्यों क्योंकि जब तक properly picture image नहा बना दे कहां पे screen पे तब तक आप picture को नहीं देख सकते हो है ना क्या हुआ कि projector से images आ रही थी picture चल रही थी projector पे image छप रही थी लेकिन projector को यह आपने क्या कर दिया पीछे के तरफ खिसका दिया दूर ले गए आप कहां बन रही है image ऐसी हवा में बन रही है तो क्या हवा में चलती हुए picture को आप enjoy कर पाओगे बिल्कुल भी निकल पाओगे same case तो यहां हो रहा है candle से निकलने वाली जो incident trace थी वो reflect होने के बाद कहां आई retina के पहले ही क्या हो गए converge हो गई image इस point पे बन गई जिसकी कारण हमें candle की सही image नहीं दिखाई दी blurred image हमें देखने को मिली और ऐसा defect जहां पे हमें object पास जो दूर रखा होता है object वो दिखाई नहीं देता पास रखा हुआ object हमें दिख जाता है उसे हम क्या कहते हैं उसे हम कहते हैं myopia तो myopia क्या है भाई एक ऐसा vision defect है जहां पे हमें जो पास में रखा हुआ object है वो देख जाएगा लेकिन दूर रखा हुआ object नहीं देख पाता ठीक अब इसके बाद में इसके causes क्या है क्यों ऐसा हो रहा है कि देखो ऐसा भी तो हो सकता है आप इसको ऐसे समझो कि अगर कोई problem है तो ना दूर की चीज़ देखनी चाहिए ना पास की चीज़ देखनी चाहिए ये भेदबा हो क्यों कि पास की दिख रही है दूर की नहीं दिख रही है क्या problem है क्या causes है कि अगर दिख रहा है तो पास का दिख रहा है लेकिन दूर का नहीं दिख रहा तो भाई इसके दो causes होते हैं पहला cause क्या है जरा दिमाग लगाओ जब हम पढ़ रहे थे power of accommodation, near point, far point उस समय मैंने आपको बताया था कि अगर कोई object कहां रखा गया है दूर रखा गया है अगर object की आखों से दूर रखा गया है जिसकी वज़े से हमारी eye lens क्या हो जाती है eye lens हो जाती है हमारी thin eye lens thin हो गया मतलब क्या हुआ इसका जो focus है जो focal length है वो हो गई क्या इसकी जो focal length है वो क्या हो गई बढ़ गई जब कोई object रखा गया हमारी आखों से दूर उसको देखने के लिए सिलेरी muscles क्या करेंगी relax कर जाएंगी जो suspensory legaments है वो इन lens को क्या करेंगे eye lens को stretch कर देंगे जिसकी वज़े से eye lens हो जाएगी thin इसकी focal length बढ़ जाएगी और हम object को देख पाएंगे जो दूर रखा गया है object उसको myopia में क्या हो रहा है कि दूर रखा हुआ object नहीं दिख रहा है इसका मतलब क्या कुछ ना कुछ गड़बड़ी है lens के curvature में lens जो है जो required curvature होता है दूर रखे हुए object को देखने के लिए उस required curvature तक पहुँची नहीं रहा है lens मतलब lens के पास क्या है lens जो है thin की जगा क्या हो गया है थिक हो गया है यानि कि इसके पास क्या आ गया है इसके पास आ गया है भई extra curvature कई बच्चे confused हो जाते हैं कि extra curvature का क्या मतलब है जब lens अपनी thin है तो इसका curvature देखो thick lens के comparison में कम है ना इसका curvature देखो ये कम मोड़ा हुआ है मोड़े हुई से समझ में आ जाएगा अगर तो समझ लो ये जो मेरा thin lens है ये thick lens के comparison में कम curved है ना एक तरसी कैसा हो रहा है straight हो रहा है तो इसलिए इसका जो curvature है वो thick lens के comparison में कैसा है कम है तो अगर मुझे दूर रखे हुए object को देखना है तो मुझे lens का curvature क्या करना पड़ेगा कम करना पड़ेगा और यदि मुख curvature कम ना हो वो जादा हो तो क्या मुझे दूर रखा हुऊ object देखने को मिलेगा बिल्कुल भी नहीं मिलेगा तो ये क्या हुआ ये हो गया ना myopia का case myopia में क्या होता है दूर की चीज़े नहीं दिखती है पास की चीज़े देख जाती है दूर रखी हुए object को देखने के लिए क्या करना पड़ता है eye lens को stretch करना पड़ता है focal lens बढ़ानी पड़ती है eye lens को thin करना पड़ता है लेकिन अगर ये lens क्या हो thin ना हो ठिक ही रहे extra curvature इसका आ जाए तो क्या होगा focal lens बढ़ानी पाएगी तो दूर रखा हुआ object नहीं दिखाई देगा तो ये हो गया क्या पहला cause फिर इसके बाद में आता है दूसरा cause दूसरा cause क्या है भाई दूसरा cause होता है birth defect क्या होता है birth defect यानि कि by birth इस तरह की disability patient की आँखों में रहती है क्या होता है कि suppose यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ जैसे जो focus sorry जो image थी वो कहाँ बन रही थी candle से incident rays आई और उसकी image का बनी इस point पे बनी ठीक अब समझ लो हमारी जो आखों की जो length है यह वाली जो length होती है बच्चों आखों की इसे हम क्या कहते है axial length कहते है क्या कहते है axial length कहते है अब यह वाली जो axial length है बच्चों suppose हमारी आखों हमारी आखे इतनी लंबी नहीं होती बस इतनी ही होती यह जो blue color से मैंने line बनाई है वो क्या है? मैं अजूम कर रही हूं कि हमारी जो आख है वो इतनी बड़ी नहीं होती, वो इतनी ही बड़ी होती यानि कि जहां पर अभी image बन रही है, वहीं पर क्या होता? Retina होता आखों का, तो क्या होता? कोई defect होता ही नी image का बन रही है? इस point पर बन रही है हो गई अगर आंख लंबी हो गई याने की आइफ टीड जो एक्जीएल लेन्थ है वह वो गई बढ़ गई जिसके कारण अब्रेइक्ट से निकली इंसिदेंट रेस आफ्टर रिफ्रेक्शन कहां कंवर्च हो गई रेटीना के पहले ही converge हो गई, are you getting my point कि मैं क्या बोलना चारी हूँ मैं आपको बताना चारी हूँ कि myopia क्यों होता है दो reasons की कारण होता है पहला क्या है कि एक तो जो है lens का eye lens में extra curvature आ गया है उसको thin होना चाहिए था दूर की चीज़ा देखने के लिए लेकिन वो कैसा हो गया, थिक हो गया है extra curvature आ गया जिसके विए से focal length हो गई उसकी काम दूर रखे हुए object को नहीं देख पा रही है दूसरा क्या है, दूसरा है birth defect by birth person के अंदर होता है क्या होता है इसमें कि suppose इस particular point पे जो है image बन रही थी candle की, अगर मैं बोलो कि मेरी आंख जो है बस इतनी ही चौड़ी होती इतनी ही इसकी axial length होती तो तो यह defect नहीं कहलाता क्यों? क्योंकि eye length भी इतनी है retina पे image बन रही है, कोई defect नहीं बढ़िया ही बढ़िया, लेकिन क्या हुआ by birth defect आ गया जिसके कारण जो मेरी आंख है वो इतनी नहीं इतनी लंबी हो गई लंबी हो गई axial length जादा हो गई eyeball की जिसके कारण क्या हुआ? जो image बनी है object की, वो eyeball के आगे की तरफ यहने की retina के आगे ही बन गई तो इसमें object की या image की गलती क्या है? कि आपकी eyeball ही लंबी है, आपकी eyeball की axial length ही जादा है image की क्या गलती की वो retina के आगे बन गई? ठीक तो यह क्या है? दूसरा cause है, किस चीज का? myopia का आगे आपको बात समझ नहीं, तो myopia क्या होता है? myopia एक ऐसा defect है vision का, जहां पे pass रखा हुआ object दिखाई देता है लेकिन दूर रखा हुआ object दिखाई नहीं देता है, क्यों नहीं देता? दो reason है, एक तो eye lens का extra curvature, दूसरा क्या है? birth defect है, जहां पे eyeball की जो axial length है वो जरुद से जादा हो जाती है ठीक है? normal से जादा हो जाती है जब axial length eyeball की तब वो कहलाता है birth defect जिसके कारण हो जाता है myopia myopia समझ में आ गया, अब एक काम करते हैं, अब इस defect को correct कैसे करें? हमें चश्मा लगाना पड़ेगा कैसे चश्मा लगाना पड़ेगा? हमें बेसिकली कुछ इस तरह की device चाहिए है जो क्या करें? जब हमारी आँखों के अंदर जो light आ रही है न, उसको थोड़ा diverge करके जो है न, ले करके आए ताकि eye lens कहां उसको converge करें? retina पे करें अब चाहिए वो birth defect हो, चाहिए extra कर भी चलो, जो भी cause हो उस cause को हमें हटाना है न, कैसे आटा सकते हैं, तो हमें एक ऐसी device ठेहे है, जो की light trace को अब हमारी आँखों पे कैसे ले के आए? diverging form में ले कर के आए जिससे क्या हो? जैसे ही वो cornea पे पहुंचे, जैसे ही वो eye lens पे पहुंचे तो वो diverging incident trace को क्या करें? converge करें, कहां converge करें? तो भाई थोड़े और distance पे converge करें, यानि की retina पे करें तो इसके लिए हम कौन सा lens लेंगे भाई? diverging lens ले लेंगे क्या मैं बोल रहे हूं बार-बार कि हमें एक ऐसी device ठाहिए है जो की light trace को हमारी आँखों के अंदर थोड़ा सा diverge करती हुई लेके आएं यानि की जैसे ही diverging incident trace, cornea यह lens पे पहुचेंगी, तो वो कहा converge करें? सभी rays को diverging incident trace को थोड़ा दूर, दूर मतलब कहां? retina पे, तो इसके लिए हमें कौन सी lens की सरवत है? diverging lens की सरवत है, thankfully हमारे पास एक ST device है fortunately हमारे पास ST device है जो की light trace को क्या कर रही है? diverge करती हुई हमारी आखों के अंदर लेके जा रही है आ गए आपको बात समझ में, I hope myopia आपको clear होगा, अब एक काम करो जो written portion है वो भी देख लो myopia क्या होता है? in this defect, a person can see nearby objects distinctly, but cannot see a distant object clearly दूर रख्या object को नहीं देख पाता है ठीक है? ऐसे में क्या होता है? जो image है वो कहां बनती है? retina के पहले ही बन जाती है ये defect क्यों होता है? क्योंकि eye lens का extra curvature होता है या फिर eyeball का elongation यानि कि eyeball की axial length बढ़ जाती ये बहुत defect होता है as a result, the image is formed before retina retina के पहले ही image बन जाएगी object की इसको कैसे कर सकते हैं? concave lens को कर सकते हैं a concave lens of suitable power will bring back the image on the retina अब अगर आपको myopia समझ में आ गया होगा बच्चों तो hypermetropia बिल्कुल भी difficult नहीं है hypermetropia में क्या होता है? myopia का उल्टा कर दो myopia में क्या हो रहा था? pass की चीज़े दिख रहीं थी दूर की चीज़े नहीं दिख रहीं थी hypermetropia में क्या होता है? दूर की चीज़े दिख जाती है pass की चीज़े नहीं दिखती क्या होता है? hypermetropia में दूर की चीज़े दिख जाती है pass की चीज़े नहीं दिखती है यानि कि object की जो image है बच्चो इस case में कहां बन रही है इस case में बन रही है retina के पीछ है जो कुछ भी हमने myopia में पढ़ा है उसका बिलकुल reverse कर दो तो hypermetromia बन जाता था myopia में pass की चीज दिखती थी दूर की नहीं दिखती थी hypermetromia में दूर की चीज दिख जाती है pass की चीज नहीं दिखती myopia में image का बनती थी object की retina के पहले बनती थी hypermetromia में image का बनेगी retina के पीछे जाकर के बन जाएगी causes causes एको जो myopia में होते थे उसी से similar hypermetromia में ही है उल्टा कर दो जब हमें किसी hypermetromia में हो क्या रहा है हमें दूर की चीज दिख रही है pass की नहीं दिख रही है तो ध्यान लगाओ याद करो कि जब हम बात करते थी कि कोई object रखा हो गया है कहा हमारी आखों के पास तो उस pass रखे object को देखने के लिए हमें क्या करना परता था जो हमारी ciliary muscles होती थी वो क्या करती थी eye lens को compress कर देती थी क्या कर देती थी compress कर देती थी जिसके कारण वो क्या हो जाता था थिक हो जाता था और उसकी जो focal length वो क्या हो जाती थी कम हो जाती थी जिसके वज़े से पास रखा हुओ object भी हमें देख जाता था अब इस केस में क्या हो रहा है hypermetophobia में defect में कि पास रख्य हुई चीज नहीं देख रही है मतलग क्या कि यह जो thickness हो रही है ना lens की for some reason नहीं हो पारी है यानि कि उसकी focal length कम नहीं है यानि कि जो pass में रखा गया object है वो हमें नहीं दिख रहा है ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि जो required focal length चाहिए है pass रखे हुए object को देखने के लिए उतनी नहीं मिल पा रही है यानि कि हमारी जो eye lens है उसके पास क्या है उसका curvature छोटा हो गया मायोपिया में extra curvature हो रहा था और इसमें क्या हो गया इसमें हम बोलते हैं कि eye lens का short curvature हो जाता है मैंने बोला ना अगर मायोपिया समझ में आ गया तो हाइपरमेट्रोपिया समझने में तो बिल्कुल देरी नहीं लगनी है उल्टा करते जाओ बस मायोपिया में दूर का नहीं दिखरा हाइपरमेट्रोपिया में पास का नहीं दिखरा इमेज मायोपिया में रेटीना की पहले बन रही थी हाइपरमेट्रोपिया में image रेटीना की पीछे बन रही है Myopia में जो lens है, eye lens है उसका extra curvature हो रहा था Hypermetropia में क्या हुआ? Eye lens का जो curvature है वो कैसा हो गया? छोटा हो गया यहने कि focal length कम हो गई इसलिए pass की चीज़े जो है न दिखनी पा रही है ठीक, सॉरी focal length इसकी क्या हो रही है? बढ़ रही है focal length जितनी कम होनी चीज़े न pass में रखे हुए object को देखने के लिए उतनी नहीं हो पा रही है मलब, जादा ही है इस वज़े से क्या हो रहा है? short कर वेचर हो रहा है और pass रखा हो object नहीं दिख रहा है यह हो गया पहला cause फिर इसके बाद में दूसरा cause क्या होता है? दूसरा cause भी हम बोलते हैं कि birth defect myopia में क्या बताया था? कि eyeball की जो axial length है वो क्या हो रही थी? जादा हो रही थी जिसकी वज़े से image का बन रही थी retina के पहले इसमें क्या होगा? axial length जो है na eyeball की वो हो जाएगी कम ठीक है? For example अगर मैं इसको देखू इस image को मैं देखू यहाँ पर आपको दिख रहा हुआ कि image का बन रही है lens, retina के पीछे बन रही है अगर जो मेरी eyeball है अगर वो कैसी होती? इतने बड़ी होती eyeball कैसी होती? इतनी बड़ी होती तो image का बनती? retina पे बनती screen पे बनती लेकिन birth defect के कारण क्या हुआ? eyeball रह गई छोटी उसकी axial length छोटी हो गई तो कहां बनी? eyeball का size बना सिरफ इतना तो image की क्या गलती? वो तो पीछे जाकर के बन गई तुम्हारी eyeball की गड़बड़ी थी eyeball छोटी रह गई उसकी axial length छोटी रह गई image की क्या गलती? तो इसका क्या होगा cause? इसका भी होगा birth defect cause जहां पे जो eyeball की axial length है वो कैसी हो जाती है? छोटी रह जाती है इसलिए image जाकर के पीछे बनेगी अब जब आपको defect समझ में आ गया है तो उसकी correction कैसे possible है वो भी समझ में आनी चाहिए तो हमें क्या करना है बच्चो देखो image का बन रही थी? रेटीना के पीछे बन रही थी हमें कुछ ऐसा करना है कि जो image है वो रेटीना पे बने याने कि थोड़े पहले बन जाए तो क्या करेंगे? हम एक ऐसा device लेकर के आएंगे जो क्या करें? object से निकलने वाली incident रेज को पहले क्या कर दे? converge कर दे याने कि जब किसी object से कोई incident रेज आ रही होगी तो इससे पहले कि वो हमारे cornea पे lens तक पहुँचे वो already कैसी हो जाए? converge हो जाए जिससे क्या होगा? कि cornea और जो lens है cornea और lens मिलके क्या करें? उस converging incident trace को भी converge कर दें लेकिन बहुत दूर जाकर के converge न करें थोड़े पास ही converge कर दें ऐसा कब possible है? जब incident trace जो हमारी आँखों के अंदर आ रही है वो कैसी हो? already converge हो जब already converge होंगी तो बहुत जादा convergence नहीं लगेगा रेटीना तक converge करने के लिए है ना? बहुत distance travel नहीं करना पड़ेगा convergence के लिए तो हमें क्या चाहिए एक ऐसी device रही है? जो क्या करे? अब्जेक्ट से निकल रही incident trace को क्या कर सके? converge कर सके और वही converged ray हमारी आखों तक पहुँचे तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं? हम यूज करते हैं convex lens क्या यूज करेंगे हम? हम यूज करें convex lens यानि कि convex lens क्या है? एक ऐसा device है जो कि क्या करता है? incident trace जो कि object से आ रही है उस incident ray को क्या करेगा? converge कर देगा अपने level पे फिर ये converge rays कहां पहुँचेंगी? हमारे cornea से islands तक पहुँचेंगी islands से पहुचने के बाद क्या होगा? further convergence होगा लेकिन बहुत दूर जाकर के नहीं होगा बहुत दूर जाकर के नहीं होगा past में हो जाएगा कहां हो जाएगा? retina पे हो जाएगा तो hypermetropia को हम कैसे treat कर सकते हैं? हम कर सकते हैं treat, correct कर सकते हैं convex lens का use करके मतलब अब अगर हम बोल सकते हैं कि हमें जैसे कि myopia था myopia में हम कैसे correct कर रहे थे? हम कर रहे थे एक concave lens के through और hypermetropia में हम कैसे correct कर रहे है defect को convex lens के through ठीक है अब अगर आपको myopia समझ में आ रहा होगा hypermetropia समझ में आ रहा होगा तो जो next defect है press myopia वो भी आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा ये कुछ hypermetropia की कुछ थी ओरी है in this defect a person can see distant objects clearly but cannot see nearby objects दूर का दिख जाता है पांस का नहीं दिखता a person with this defect has the near point farther away from the normal near point 25 cm in this case the image is formed behind retina, retina के पीछे बनेगी क्या हो सकते हैं इस disease के causes इस defect के causes दो हो सकते है पहला क्या है कि जो eye lens है उसकी focal lens कैसी हो जाए लार्ज हो जाए भई इसमें क्या हो रहा है पास की चीजों को नहीं देख पा रहा है पास की चीजों को देखने के लिए क्या करना पड़ता है lens को focal length अपनी कम करनी पड़ती है लेकिन यहां क्या हो रहा है focal length बढ़ रही है focal length बढ़ रही है याने कि यहाँ पर Lens का curvature कैसा हो रखा है फ़री शॉट करवेचर हो गया है है ना कैसा हो गया है इसका curvature कैसा हो गया है शॉट हो गया है फिर इसके बाद में eyeball becomes too short याने कि एक्जल लेंथ जो है वो क्या हो गई है कम हो गई है इसलिए image आकर के कहां बन रही है retina पर बन रही है short curvature मतलब क्या हो गया lens का कि वो sikud गई है, elongate हो गई है stretch हो गई है जब lens थिक होती है तभी तो उसका curvature कैसा हो पाता है बच्चो उसका curvature ज़्यादा हो पाता है अगर उसका curvature short है कि इसी lens का मतलब क्या कि वो elongated ज़ादा है curved के comparison में, I hope इचीज आपको समझ में आ गई होगी, causes समझ में आ गई defect समझ में आया, correct कैसे करेंगे convex lens का use करेंगी, जिसके कारण image का बने, retina पर ही बन जाए फिर इसके बाद में next क्या है press biopia, अब बहुत से बच्चे press biopia को क्या बोलते हैं कि मैं press biopia, myopia और hypermetropia का combination होता है इधर देखो ये line, sometimes a person may suffer from both myopia and hypermetropia इस line को लिखके ना एक बड़ा सा यहाँ पे cross लगा दो ये blunder mistake होती है कि एक आँख में myopia भी है hypermetropia भी है, ज़रा एक मुझे बार बताना, myopia में हम क्या बोल रहे थे, कि lens का जो curvature था, वो extra था hypermetropia में हमने बोला कि lens का curvature short था, अब अगर आप दोनों ही defects को एक आँख में डाल रहे हो, तो क्या logic बन रहा है, कि lens का curvature कैसा है, ज़्यादा भी है और lens का curvature कम भी है, ऐसा कैसे possible है, या तो lens का curvature ज़्यादा ही रखो, या उसको कम ही रखो, ज़्यादा रखोगी तो क्या होगा, myopia कम रखोगी तो क्या होगा hypermetropia, तो एक आँख में कभी भी myopia और hypermetropia नहीं हो सकते हैं, इस दीज को हमेशा ध्यान रखना, at a time eye lens का curvature हमेशा ऐसा नहीं सकते हैं कि एक time पे जादा हो गया दूसरे time पे हम बोलते हैं कि कम हो गया, not possible at all ठीक, तो अब अगर कोई बोले कि प्रेस बाइओपिया क्या है तो ये मत बोला कि myopia और hypermetropia का combination है, नहीं, प्रेस बाइओपिया में होता क्या है, दो चीज़े होती है एक, तो जो हमारी ciliary muscles होती है ये ciliary muscles क्या करती है यहीं तो eye lens को stretch करेगी elongate करेगी, उसको compress करेगी ये ciliary muscles हो जाती है weak, क्यों हो जाती है weak क्योंकि ये जो defect है बच्चों, प्रेस बाइओपिया ये aging के साथ साथ होता है जैसे जैसे बुढ़ापा आता है body के सभी parts सभी components weak होते जाते हैं bones weak हो जाती है, muscles weak हो जाती है तो बहुँ ये ciliary muscles भी तो एक टाइप की muscles ही है, वो भी क्या हो जाती है weak हो जाती है, तो क्या होता है pass रखे हुए object को जो agent लोग होते हैं वो देख नहीं पाते, क्योंकि हमें पता है कि अगर कोई pass रखा हुऊ object है, उसे देखने के लिए क्या करना पड़ता है, eye lens को thick करना पड़ता है, उसका curvature बढ़ाना पड़ता है, focal lens कम करनी पड़ती है, याने कि ciliary muscles क्या करती है, lens को उसकी जो focal length है, वो क्या हो जाए, कम हो जाए, और pass रखा हुऊ object हमें दिख जाए, नहीं हो पाएगा, तो ciliary muscles के weak होने के कारण क्या होता है, कि वो जितना compression चाहिए है, eye lens में उतना ला नहीं पाती है, जिसके कारण lens की focal length कम नहीं होती है, और pass रखा हुऊ object लोगों को दिखाई नहीं देता है, क्यों? क्योंकि ciliary muscles weak हो गई है, तो एक बात बताओ मुझे, press biopia मतलब क्या हुआ, press biopia में हम बोलते हैं कि जो near point होता है, वो gradually age के साथ क्या होता जाता है? receipt करता जाता, याने कि biopia में, क्यों नहीं देख पाएंगे? क्योंकि ciliary muscles weak हो गई है, compress नहीं कर पा रही है, अब दर आये मुझे बताओ, कि ciliary muscles का काम क्या होता है? lens को compress करना, और lens को elongate करना, एक तरफ हम बोल रहे हैं कि जो ciliary muscles से वो कैसी हो गई है, weak हो गई है, compress नहीं कर पा रही है, तो भाई, जो उसका दूसरा काम है, eye lens को stretch करना, वो भी तो नहीं कर पाएंगी, ना? ऐसा थोड़ी है कि ciliary muscles से उनकी weakening सिर्फ एक function के लिए हो रही है, eye lens को compress करने के लिए हो रही है, जो दूसरा function है, उसका eye lens को stretch करने का वहाँ नहीं हो रहा, weakening मतलब तो weakening, चाहे जो function perform करो, दोनों ही functions क्या होंगे, affect हो जाएंगे उस weakening के कारण, यानि कि अगर ciliary muscles, eye lens को compress नहीं कर पा रही है, तो eye lens को stretch भी नहीं कर पाएंगी, stretch नहीं कर पाएंगी इससे क्या होगा, जो focal length है lens की, वो बड़े नहीं पाएंगी, बड़े नहीं पाएंगी मतलब क्या हो, दूर रखा हुओ object नहीं दिखाए देगा, बच्चों कोई जो confusion होता है ना, कि एक time पे press byopia क्या होता है, myopia और hypermetropia, ना pass का दिखेगा, ना दूर का देखेगा, ये blunder mistake होती है, press byopia मतलब क्या होता है, एक ऐसी condition जहां पे जो eye lens से वो compress नहीं हो पाती, तो pass रखा हुओ object जो दिखाए नहीं देता, लेकिन क्या होगा, ciliary muscles weak हो रही हैं, जिसके कारण eye lens compress नहीं कर पाती हैं वो, और नहीं उसको elongate कर पाती है, elongate नहीं कर पाएंगे मतलब क्या, focal length नहीं बढ़ेगी, lens के, जिसके कारण दूर रखा हुओ object नहीं दिखाए देगा, इसके लिए हम बोल सकते हैं कि भाई, एक आँख में जो press biopia है, उसके साथ हम बोल सकते हैं कि myopia आ सकता है, एक आँख में myopia, hypermetropia नहीं आ सकता, लेकिन हाँ, press biopia और myopia आ सकता है, प्रेस biopia में क्या होता है, कि पास रखी हुई चीज नहीं दिखती, और myopia में क्या होता है, जो distant objects होते हैं, जो दूर रखे होते हैं object वो नहीं दिखाई देते तो जैसी बच्चों को समझ में कि अच्छा न दूर का दिख रहा न पास का दिख रहा मतलब क्या myopia और hypermetrobia का combination हो गया press byopia जबकि ऐसा कुछ नहीं है माना है आप पे ना दूर का दिख रहा है clearly ना पास का दिख रहा है clearly लेकिन reasons आला के ना ciliary muscles अभी तक जो भी हम defects पढ़ रहे थे उसमें मैंने ciliary muscles को कलाम नहीं लिया था मैं हमेशा क्या कह रही थी कि जो eye lens है वो thin नहीं हो पा रहे हैं वो thick नहीं हो पा रहे हैं या जो eyeball की जो axial length है वो क्या नहीं हो पा रही है वो कभी बहुत जादा हो गई जरुद से जादा कभी बहुत जरुद से कम हो गई है लेकिन अभी मैं क्या बहुत हो रही हूँ कि यह जो defects हो रहा है वो क्यों हो रहा है से लिए नहीं muscles के कारण हो रहा है वो weak हो गई है जाएगा यानि की दूर रखे हुए objects भी हमें दिखाई नहीं देंगे ठीक I hope यह चीज आपको समझ में आई होगी बच्चों अब क्या होता है अब देखो इस defect के दो causes हैं पहला cause क्या है एक तो सिरेरी muscles weak हो जाना अच्छे से समझ लिया दूसरा क्या है आई lens की जो elasticity होती है वो कहीं न कहीं चली जाती है ठीक है न वो lost हो जाती है क्यों for some reason aging के साथ सार हर चीज क्या होती है एक डिग्रेड हो जाती है आई lens की भी elasticity चली जाएगी यहने की वो hard हो जाएगी तो प्रेज्व बाइव पिया क्या कि भाई दो causes हैं एक चाहीं सिरेरी muscles की weakness और दूसरा क्या है आई lens की hardening हो जाती है यह उसकी flexibility जो elasticity है वो loss हो जाती है ठीक आप क्या करें इसको correct करना पड़ेगा कैसे करेक्ट करेंगे भाई अब इसको करेक्ट करते हैं कैसे बाइफोकल लेंस के थ्रू कैसे करेक्ट करेंगे बाइफोकल लेंस के थ्रू करेक्ट करेंगे कैसे चश्मा बनाते हैं ठीक है यह रहा एक चश्मा यह रहा दूसरा चश्मा ठीक है दो अलग-अलग आप क्या करेंगे? जब हमें object को जो पास रखा होता है, सपोज आप एक book पढ़ रहे हो. Book, obviously बात है, आप अपनी आखों के सामने ही रखके पढ़ते हो. तो कैसे पढ़ते हो? ऐसे पढ़ते हो. यहने कि जब कोई object आपके आखों के पास रखा होता है, आप पी आखे कहां जाती है? नीचे की तरफ जाती है. तो नीचे की तरफ एक अलग lens होगा, और जब आपको देखना होगा कहां object को दूर, यहने कि कोई object अपनी आँखों के दूर रखा हुआ है तो आप कैसे दिखोगे अपनी आँखों को ऊपर उठा करके देखोगे तो नीचे कोई और टाइप का lens और ऊपर कोई और टाइप का lens ठीक, प्रेस बाई उपे में हो क्या रहा था ना दूर का दिख रहा था, ना पास का दिख रहा था जब दूर का नहीं दिखता है, तो भी उस defect को करेक्ट करना पड़ता है लेंस लगा करके, जब पास का नहीं दिखता है, तो भी क्या करना पड़ता है लेंस लगा करके करेक्ट करना पड़ता है defect को यहां तो क्या और है ना दूर का दिख रहा है ना पास का दिख रहा है यहां पे यहां पे दोनों ही चीजों को correct करना है दोनों चीजों को कैसे correct करेंगे दो अलग-अलग type के lens लगा करके जब हम किसी चीज को पढ़ते हैं तो हमारी आखी कहा जाती है नीचे की तरफ जाती है तो यहां पे lens अलग लगेंगे चश्मे के नीचे जब हम अपने object को जो की दूरी पर रखा गया है उस object को जब हम देखते हैं तो हम अपनी आखों को उपर उठाते हैं तो उपर क्या होंगे उपर भी होंगे अलग अलग lenses अब नीचे कौन सा उपर कौन सा खुदी दिमाग लगा के सोचो नीचे की तरफ हम कब देखते हैं जब हमें पास रखे हुए object को देखना होता है ठीक है और यहाँ पर हम बोड़ रहे हैं कि पास की नजर भी कमजोर है पास की नजर कमजोर है याने कि यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं यहाँ पर हम लगा सकते हैं एक convex lens क्या लगा सकते हैं यहाँ पर हम लगा सकते हैं convex lens Q क्योंकि नीचे की तरफ हमें क्या देखना है हमें जो objects past में रखे हैं उसको देखना है और अगर past की नजर कमजोर हो तो हम कौनसा lens लगाते थे हम convex lens लगाते थे याद करो अभी अभी पढ़ा है हमें hypermetropia जिसमें हमें past का नहीं दिखता है दूर का दिखता है तो जब हमें past कर नहीं दिखता था तो हम कौनसा lens लगाते थे convex lens लगाते थे ना तो इस case में भी आप कौनसा lens लगाओगे convex lens लगाओगे फिर इसके बार में उपर कौनसा lens आगा बाई उपर हम कब देखेंगे जब हमें दूर रखे हुए object को देखना होगा अब दूर की नजर भी कमजोर है तो जब दूर की नजर कमजोर होती थी myopia के case में तो कौनसा lens लगाते थे हम लगाते थे concave lens जब पास का दिख जाता था लेकिन दूर का नहीं दिखता था तो कौनसा lens लगाते थे myopia के case में concave lens तो दो अलग अलग type के lens लगे हैं दो अलग अलग focal lens के lens लगे हुए हैं इसलिए इसे हम क्या कहते हैं बाइफोकल चश्मे कहते हैं I hope आपको पूरी स्टोरी पूरी कहानी समझ में आई होगी बच्चों मैं repeat कर देती हूँ हमने start क्या था vision defects के साथ कि vision defects क्या होते हैं कुछ वो कारण जिसके कारण हम जिसकी वज़ा से हम किसी भी object को clearly नहीं देख पाते हैं को हम बोलते हैं vision defects तीन टाइप के होते हैं एक हो गया myopia एक हो गया hypermetropia और एक कौन सा हो गया presbyopia myopia में क्या होता था myopia में हम बोलते थे कि जो image बनती थी object की वो कहां बनती थी retina के पहले ही बन जाती थी यानि कि हमें past की चीज़े बढ़ा दिखती थी लेकिन दूर रखी हुई चीज़े नहीं दिखती थी क्यों एक तो पहला reason क्या था उसका कि axial length जो थी eyes की वो बहुत जादा हो गई थी birth defect था दूसरा reason क्या है जो curvature था eye lens का वो कैसा हो गया था जादा हो गया था curvature जादा मतलब क्या lens हो गया मोटा थिक यानि कि उसकी focal length हो गई कम जब focal length हो गई कम तो हम दूर रखे हो object को कैसे देखेंगे दूर रखे हुए object को देखने के लिए तो हमें eye lens को elongate करना पड़ता था curvature कम करना पड़ता था focal length जादा करनी पड़ती थी तो जब curvature ही कम हो रहा है lens का थिक हो रही है lens ठीक है focal length कम हो रहा है तो दूर रखे object को कैसे देखेंगे तो इसको correct करने के लिए कौन आते थे concave lens आते थे फिर इसके बार में eye icon हमारे दूसरा defect आया कौन सा हमारा hypermetropia hypermetropia में हमने बोला कि हमें दूर की चीज़े दिख जाती है अब लेकिन पास की नहीं दिखती याने कि अब जो object की image वो कहां बनेगी वो बनेगी retina के पीछे causes इसके दो थे एक तो क्या हुआ जो axial length है eyeball की वो छोटी हो गई जित्ती होनी चाहिए उससे छोटी हो गई इसलिए image आगर के पीछे बनेगी retina के दूसरी अका उस क्या हुआ दूसरा यह हुआ कि eye lens का जो curvature है वो short हो गया short curvature मतलब क्या lens हो गया थिक उसकी focal length हो गई कैसी? sorry short curvature मतलब क्या? short curvature का मतलब है कि lens हमारा कैसा हो गया? elongated हो गया, stretch हो गया उसकी focal length increase हो गई लेकिन हमें पता है कि past में कोई object रखा गया हो उसको देखने के लिए हमें lens कैसा चाहिए है थिक चाहिए है, उसकी focal length कम चाहिए लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है? lens का curvature short हो रहा है यानि कि वो elongated हो रहा है, stretch हो रहा है वो कमजोर हो जाती है अब अगर ciliary muscles weak हो रही है अगर वो lens को compress नहीं कर रही है तो जाहिर है, वो उसको elongate भी नहीं कर पाएंगी elongate नहीं करेंगी मतलग क्या होगा? कि दूर की भी चीज़ें नहीं देख पाएंगे तो pressed biopia, एक ही आख में pressed biopia और myopia possible है लेकिन एक आख में hypermetropia और myopia possible नहीं है causes क्या है? एक तो ciliary muscles की weakness, aging के साथ होती है यह problem pressed biopia की दूसरा क्या है? जो eye lens है वो अपनी flexibility, elasticity खो देती है फिर इसके बार में इसको correct कैसे करें? तो भई, bifocal lens के थूर correct करना पड़ेगा क्यों? क्योंकि ना दूर का दिख रहा है ना पास का दिख रहा है तो दूर की नजर को भी सही करना है पास की नजर को भी सही करना है अगर पास की नजर को हमें सही करना है तो कौन सा यूज़ करना पड़ेगा lens? convex और दूर की नजर को सही करना है कौन सा यूज़ करना पड़े का लेंस कौन के तो बाइफोकल लेंस का यूज़ करना पड़ता है प्रेस बायोपिया को ट्रेट या करेक्ट करने के लिए I hope पूरी स्टोरी आपको समझ में आ गई होगी बच्चो और बिलकुल भी कन्फ्यूजन नहीं होगा अब विजन के डिफेक्ट में तो इस लेक्चर के लिए इतना ही यूमान आई से रिलिटिट जो भी कुछ था इस चाप्टर में वो हमने आज कवर कर लिया है अब जो हमारा जो भी नेक्स लेक्चर होगा उसमें हम बात करेंगे प्रिज्म की कि प्रिज्म में कैसे रिफ्रैक्शन होता है वो हम देखेंगे फॉर्दर इस टॉपिक को इस चैट्टर को हम करेंगे continue इस लेक्टर के लिए इतना ही मिलते हैं हम अपने नेक्स लेक्टर में तब तक आप क्या करेंगे हमारी जो ओफिशल वेबसाइट है magnetbrains.com उसे विजिट कर लेना चाप्ट आपको सभी चैट्परस के वीडियो लेक्टर मिलेंगे arranged form में यानि की playlist में साथी साथ सभी topics के होंगे वहाँ पर आपको notes भी available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnetbrains thank you for watching hello everyone a very good morning to all बच्चो इस session में हम solve करेंगे DPQ DPQ मतलब daily practice questions यानि की ये session होने वाला है एक DPQ session बच्चो previous video में previous lectures में हमने जो class 10th physics का second chapter है the human eye and the colorful world वो start किया था उसमें हमने बहुत सारी चीज़े पढ़ ली है human eye का structure पढ़ा फिर इसके बार में जो पूरी process होती है vision की वो पढ़ ली power of accommodation, far point, near point फिर इसके बार में जो defects होते है vision की वो पढ़ ली है उनको correct कैसे करना है वो भी पढ़ लिया तो इतनी सारी तमाम चीज़े जो हमने पढ़ रखी है उसको करना होगा हमें revise क्यों revise? क्योंकि आज हम basically अपका chapter है न तो human eye and the colorful world तो human eye तो हमने पढ़ लिया है जो colorful world है around us उसको आज हम करेंगे continue कुछ और बाते पढ़ेंगे उस chapter के बारे में तो इससे पहले कि हम आगे बढ़ें जरूरी है कि जो अभी तक हमने पढ़ लिया है उसको हम कट लेते हैं फटाफट revise अब revision ऐसे नहीं होगा कि मैंने बोल दिया और आपने सुन लिया हम revise करेंगे बच्चों उनको questions के through वो questions कौन से होंगे? हमारे DPQ इससे क्या होगा? revision भी हो जाएगा और आपको questions का pattern भी पता चलेगा कि किस तरह से exams में questions आते हैं तो भाई आज के इस session का मैंने target कर दिया है set कि हमें solve करना है DPQ तो जब target हो गया set तो फिर देरी किस बात की? तो चलिए start करते हैं आज का हमारा ये lecture दिस इस विभूती खरे Welcome to Magnet Brains Magnet Brains जहां में आपको सभी chapters के video lectures में लेंगे बिल्कुल free of cost यहने कि Magnet Brains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी पी तरह का payment करने की या package लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है quality education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज का हमारा DPQ session एक doubt था बच्चों के मन में बहुत बड़ा doubt था और मुझे लगता है यह अल्मोस सभी बच्चों के दिमाग में रहेगा जिनने हमारा live session नहीं देखा है कि मैं यह सारे topics जो हटा दिये गए हैं हमारे syllabus से फिर आप क्यों बढ़ा रहे हो बच्चों यह topics जो हटा दिये हैं यह सिर्फ इस session के लिए हटा गए हैं वो भी corona वगरा के कारण कि आपकी schools उपर नहीं हो पा रहे हैं और classes नहीं लग पा रहे हैं regular classes ऐसा नहीं है कि सब्यसी को realize हुआ है कि बच्चों के उपर काफी burden था से ले बसका इसलिए उठा करके कम कर दिया नहीं सिर्फ इसलिए क्योंकि आपकी classroom teaching नहीं हो पा रहे हैं properly हो सकता है बहुत से बहुत से topics हैं जो classroom में cover ना हो पाएं इसलिए exam point of view से इन topics को हटा दिया गया है इसका मतलब यह नहीं है कि यह चीजें यह topics आपके लिए अब जरूरी नहीं है और इनको हमेशा के लिए हटा दिया गया है ठीक है पहली बात तो यह दूसरी चीज क्या है कि अभी आपके पास sufficient time है यह chapter बहुत छोटा सा है मुझे लगता है इस week हम यह वाला chapter फिनिश कर लेंगे और जो हमारा third chapter है वो भी start कर देंगे तो अभी आपके पास sufficient time है यह सारी चीज़ों को पढ़ने का बेशच जब आपके exams आएं तो इन्हें आप मत पढ़िएगा इन्हें रिवाइस मत करिएगा लेकिन अभी क्या हो रहा है ना continuation में पढ़ते जाए human eye हट गया है syllabus है लेकिन the colorful world around us यह तो अभी भी है है ना तो आपने देखा होगा कि बस 4 lectures में human eye complete हो गया है बहुत छोटे से topics है बच्चो और आपकी understanding को better बनाने के लिए ही यह सारी चीज़े आपके syllabus में डाली गई है तो जब syllabus में है तो पढ़ लेते हैं ठीक है तो अब यह काम करते हैं जो भी हमने कल पढ़ा है उसको हम revise कर लेते हैं हमारे first question के साथ first question क्या है color part of the eye अब आप flashback में जाओ हमने कल बहुत सारे eye के part पढ़े थे है ना सबसे पहले हमने क्या बात करी थी कि जब भी आप किसी के आँखों पे देखते हो तो आपको सबसे पहली चीज़ क्या दिखती है दिखती है आखो का color आखो का color बहुत ज़ादा different होता है वो आखो का color किस के कारण आ रहा है एक eye के particular part के कारण मतलब क्या कि eye का one particular part होता है component होता है जिसका color vary करता है different individuals में हमें eye color किते type के होते हैं किसी का light brown, किसी का dark brown किसी का blue, light blue, gray कितने सारे colors होते हैं, क्यों इतने सारे colors होते हैं, melanin pigment के कारण, अगर आपको याद हो, हमने पढ़ा था कि melanin pigment होता है, और ये जो pigment है, इसे secrete कौन करता है, melanocytes secrete करते हैं, अब ये melanin different different ratios में secrete होगा, जहाँ पे melanin का concentration ratio हो गया जादा, eye color हो जाएगा जादा, अगर melanin का amount क्या है, कम है, तो फिर eye color भी क्या हो जाएगा, light हो जाएगा, तो भई ये जो eye color है, किस पे depend करता है, इस melanin pigment पे depend करता है, अब ज़रा याद करो, कि कौन सा ऐसा part था, हमारी eye का जो की color था, ये देखो, यहाँ पे मैंने, जो भी हमने कल ची बड़िया सा diagram, तो देखो, ये जो blue color का आपको structure दिख रहा है, ये क्या है, colored है, colored क्यों है, melanin के कारण है, और इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं, iris, याद आया आए आपको, कि जब भी हम किसी के आँख में पहली बार देखते हैं, आखों में पहली बार देखते हैं, ह ठीक है, अब आपको कभी किसी के आँखों के color की तारीफ करनी है ना, तो ये मत बोलना कि आपकी आँखों का color बहुत सुंदर है, आप बोलना कि आपके iris का color बहुत सुंदर है, अब अगर तो सामने वाले को पता होगा कि iris क्या होता है, तो ठीक है, अगर नहीं पता होग तो आपको ये जो ग्यान मिला है ना, उन पे जाके चिपका देना, मस्त हो जाएगा. ठीक है? तो इरिस का कलर, इरिस पिसिकली कैसा पार्ट होता है? जो कि कैसा होता है? कलर होता है, different colors का होता है, color क्यों होता है? क्योंकि melanin pigment होता है इसमें melanin pigment अलग-अलग ratios में produce होता है जिसके कारण iris का color भी अलग-अलग लोगों में अलग-अलग होता है कुछ लोगों में एक जैसा भी होता है I hope यह चीज आपको समझ में आ गई होगी तो हमारा जो first question था वो क्या था? कि कौन सा part है I का जो की color होता है तो आपका answer होना चाहिए answer B, iris फिर मैंने आपको बताया था कि जिस तरह से हमारे घरों में खिड़क्या होती है उसी समान हमारे आखों में भी खिड़क्या होती है एक आख में एक खिड़की यह जो iris है इस iris के center में आपको एक black color का spot दिखेगा actually वो spot नहीं है वो है black color की opening और उसे हम क्या कहते है उसे हम कहते है pupil इस pupil का काम क्या होता है जो आपके घर में खिड़क्यों का काम होता है वही इस pupil का भी काम होता है खिड़क्यों का काम क्या होता है कि sunlight को अंदर लेकर के आना तो pupil भी जो हमारी आँखों के खिड़किया है उसका भी यही काम होता है क्या करती है pupil? light rays को बाहर से अंदर की तरफ लेकर के आएगी ठीक, तो क्या होगा? इदा देख लो डाइग्राम में यह देख रहा है आपको यह रही क्या? हमारी blue color की iris इसके बीच में देखो आपको black color का एक structure देख रहा होगा इसको हम कहते है pupil फिर मैंने आपको बताया था कि जो pupil है हम जाते हैं जैसे कि अपने घर से निकले हैं हम कहां? धूप में निकले हैं घर के बाहर निकला है जैसे बाहर निकलता है न वैसे हम भी आँखों को छोटा-छोटा कर लेते हैं क्यों छोटा कर लेते हैं? क्योंकि हमारी आँखों के पीछे की जो भी चीज़ है न काफी sensitive है हमें पता है कि हमारी आँखों में क्या है? खिड़किया है ये खिर्किया क्या करती है? सनलाइट को, लाइट ट्रेस को अंदर लेकर के आती है जब तक आप घर में थे, तब तक सफिशिंट लाइट मिल रहे थी आपके आखों तक जैसे या बाहर गए, तो सनलाइट जादा जाने लगी आखों में अब जादा जाएंगी, तो आखों की चीज़े जो हैं वो डैमेज हो सकती है इसलिए क्या होता है? ये प्योपिल छोटी-छोटी हो जाती है आपके घर में भी सब जादा दूप आती है, तो आप क्या करते हो? जादा वो तो कर्टेंज भी लगा सकते हो प्योपिल भी क्या करेगी? जादा रोशनी अंदर ना जाए, इसलिए छोटी हो जाएगी फिर जब आप बाहर से घर के अंदर आते हो, जहां पे लाइट कम हो जाती है पिर क्या करते हो? आप एकदम से अपनी आँखे से बड़ी-बड़ी करते हो बड़ी-बड़ी क्यों करते हो? जब आप बाहर से अंदर आए हो, तो लाइट कम हो गई है लेकिन अंदर भी तो आपको देख नहीं है, तो आप कैसे देख पाओगे? जब जादा light अंदर जाएगी, जादा light अंदर कैसे जाएगी, जब हमारी ये खिडकी बड़ी हो जाएगी, तो जब बाहर निकलोगे तो खिडकी छोटी, जब अंदर आओगे तो खिडकी बड़ी, pupil हो जाएगी, बाहर जाओगे तो छोटी, अंदर आओगे तो बड़ी हो अब ये जो pupil की size का regulation है ये कौन करता है ये जो color part है ये ही करता है यानि आइरिस ना सिफ आँखों को एक सुन्दर सा color provide करता है बलकि light की जो entry हो रही है आँखों के अंदर pupil के तुरू एक छोटे से opening के तुरू उसको क्या करता है regulate भी करता है तो ये रहा क्या iris और उसके बीच में pupil यानि एक छोटी सी opening जहां से light अंदर जाती है आई बाद आपको समझ में चलो ये हो गया पूरा revision iris और pupil का तो first question का answer आपको पता चलिए बच्चों क्या है iris है second question क्या है maximum reflection occurs at which part of the eye बाई आखों में अभी तो हमने ये पढ़ लिया कि iris पढ़ लिया और जो pupil है उसके त्रू लाइट जा रही है ये भी हमने पढ़ लिया लेकिन क्या iris और pupil सबसे पहली चीज होती है आखों की जिस पे light directly strike करती है बिल्कुल भी नहीं क्यों क्योंकि बाई सबसे पहली चीज जो outermost layer होती है अमारी आखों की वो कौन होती है cornea होती है ये दिख रहा है आपको इस तरह से एक बाहर की तरफ उभरी हुई एक outermost layer होती है आए की और उस layer को हम क्या कहते है बच्चो उसको हम कहते है cornea कैसी होती है ये transparent होती है transparent है तब ही तो हमें iris का color इतने clearly दिख रहा है आप cornea को कैसे समझ सकते हो मैंने आपको कर भी बताया था आपकी note books पर जो आप brown color के उपर जिलेटन चढ़ाते हो ना ये जिलेटन क्या है ये जिलेटन बिलकुल बराबर है cornea के जिलेटन आप क्यों चढ़ाते हो ताकि dust वगेरा से किसी भी गंदगी से आपकी note books safe रहे cornea कभी यही काम है ये क्या करती है basically protection का काम तो करती ही है किसी भी तरह के damage dust particles foreign particles आँखों में directly घुसने नहीं देती है वरना क्या होगा आँख तो बहुत sensitive है हैना बिचारी छोटी छोटी से दो eyeballs damage हो जाएंगी अंदर का मामना बड़ा sensitive है इसलिए outermost protective covering की तरह काम करती है कौन cornea transparent होती है और बड़ी बात क्या है कि ये कैसी होती है बाहर की तरफ bulged होती है उबरी हुई रहती है इसका मतलब क्या है इसका shape कैसा हो जाएगा बच्चों इसका shape होता है convex shape ना सिर्फ ये आऊखों को protect करने का काम करती है आपको पता है कि ये कैसा shape हो गया convex shape हो गया और ये कैसा है transparent भी है मतलब क्या ये light को अंदर भी जाने देगा जब ये light को अंदर जाने दे रहा है अपने से पास करवारा आए और 703 कैसा है convex shape का है यानि की curved shape का है तो क्या ये एक lens की तरह behave नहीं करेगा lens के लिए मैंने आपको पताया था कि कोई भी चीज lens कब बन सकती है जब वो अपने में से light को pass होने दे और at least उसका एक surface कैसा हो curved हो तो ये almost क्या करेगा एक lens की तरह ही काम करेगा क्यों पहली चीज़तों उसने क्या करी protect कर लिया आखो को किसी भी तरह के damage से और foreign particle से साथ ही साथ जो light rays आ रही होंगी बच्चों उसको ये क्या करेगा उसको ये कर देगा converge ठीक है shape कैसा है convex है तो convex lens क्या करता था convex lens चीज़ों को जो parallel incident rays आ रही थी उनको converge कर देता था वो तो ये भी क्या करेगा ये light को converge करेगा अब ये जो light rays आ रही है बच्चों ये पूरी की पूरी आख की अंदर नहीं जाएंगी pupil की दुरू कुछ आइरिस पे गिरेंगी तो हो सकता है कि कुछ reflect हो जाएं कुछ absorb हो जाएं सिर्फ वो incident ray जो की pupil पे strike कर रही है ये ही क्या होंगी अंदर जाएंगी बागी हो सकता है कि reflect हो जाएं या हो सकता है कि absorb हो जाएं आई आपको बात समझ में तो cornea का काम क्या है भई ना सिर्फ आखों को protection provide करना साथ ही साथ जो light rays आ रही है उनको आखों के अंदर converge करके ले जाना ठीक है I hope ये चीज़ आपको समझ में आई होगी तो जो हमारा third question था वो हमसे क्या बोल रहा था second question कि maximum reflection कहा होता है तो हमने देखा कि आखों के अंदर जो light आ रही है वो already कैसी होके आ रही है converge होके आ रही है अपना path change करके आ रही है और path change को हम क्या कहते थे reflection कहते थे आगे lens भी मिले की crystalline lens जो की protein से बनी होगी ठीक है jelly like structure होगा उसका लेकिन वहाँ पे उतना reflection नहीं होगा जितना की होता है कहां? कॉर्णिया पे सबसे पहले तो light rays को मिल ही कौन रहा है सबसे पहले तो light rays को हमारी आखों के आखों पे enter करने के पहले cornea मिल रहा है तो cornea पे ही क्या होता है maximum reflection होता है इस question को कर लो star mark कई बार सवाल आया है कि आखों में maximum reflection कहा होगा बच्चे क्या करते हैं? यह रिफ्रेक्शन की बात है हमारे आखों के पास तो lens होता है तो फटाक से टिक कर दिया क्या? eye lens लेकिन नहीं eye lens के भी पहले जो light rays आ रही है वो हमारी आखों तक converge होके आ रहे है याने कि reflect होके आ रही है कौन कर रहा है वो reflect? cornea कर रहा है cornea कर रहा है इसकी spelling अलट है c-o-r-n-e-a कौन कर रहा है? cornea कर रहा है और converge होकर के ही light lens तक पहुँचती तो maximum reflection का होगा बच्चों आखों पे cornea पे होगा is that clear? तो चलो आगे पढ़ते हैं अपने third question पे third question क्या है भई? how does image formation at retina help in vision? अब देखो क्या हुआ cornea से refract होकर के light कहां पहुची? pupil पे पहुची? pupil के बाद कहां आई? lens पे आई lens कौन सा होता है? हमारी आखों में convex lens होता है convex lens भी क्या करेगा बच्चों? और विस्सी बात है race को क्या करेगा? incident race को converge ही करेगा कहां converge करता है? स्क्रीन पे image बनती है उसी तरह से हमारी आखों पे भी एक screen होती है जिसे हम कहते है retina इस retina पे बनती है क्या image? लेकिन सवाल ये है कि retina पे ही क्यों image बनाई जाती है? कहीं और क्यों नहीं बनाई जाती? तो भाई retina के पास होते हैं दो sensors rods and cones rods क्या करेंगे? light के amount को evaluate करेंगे cones क्या करेंगे? light के color को evaluate करेंगे फिर इसके बाद में जो उनको information मिली है obviously बाते जो भी light आ रही है वो किसी object से ही आ रही होगी तो जो भी rods and cones ने उन lights के तुरू object के regarding जो information collect करी है उसको उन्हें पहुचाना होगा कहा हमारे brain तक brain तक कैसे पहुचाएंगे? optic, nerves के तुरू पहुचाएंगे via electrical signals फिर क्या करेंगा? हमारा brain उन चीजों को process करेंगा और हमें वो object दिख जाएगा अब यह जो retina है यह जो screen है इसी के पास ही होते है rods and cones इसके लावा तो मैंने आपको किसी भी eye component में मैंने आपको नहीं बताया कि rods and cones होते हैं है ना? तो अगर rods and cones नहीं हुए तो क्या होगा? information collect नहीं हो पाएगी object के बारे में information नहीं होगी collect तो फिर brain को क्या भीजेंगे अपन? तो क्यों image retina पे बनती है? due to presence of blind spot blind spot क्या होता है? जैसे मैंने आपको बताया कि जो rods and cones है वो information electrical signal के थूँ कहां भेजते हैं? brain में भेजते हैं किसके थूँ भेजेंगे? optic nerves optic nerve क्या होता है? optic nerves basically eyeball में हमारे present होती है ऐसा नहीं कि पूरी की पूरी अंदर ही रहती है optic nerves नहीं थोड़ी बाहर निकली रहेंगी थोड़ी अंदर निकली रहेंगी इसका मतलब क्या? optic nerves हमारी eyeball के अंदर enter करती है जिस point से enter करती है उसी को हम क्या कहते है? blind spot कहते है यानि कि जब बारी screen होती है retina वो पीछे के तरफ incomplete होती है बीच पे से 40 होती है जो फटा वाला portion है उसे हम कहते है blind spot क्यों? क्योंकि वहीं से optic nerve नव आती है और वहाँ पे rods and cones नहीं होते हैं इसलिए तो उसे हम blind spot कह रहे हैं तो यहाँ पे सवाल पूचा जा रहा है कि image formation retina पे vision में help कैसे करता है तो आप बोलोगे कि due to presence of blind spot बोल सकते हैं क्योंकि blind spot से optic nerves नव आ रही हैं ठीक है? due to presence of light sensitive cells light sensitive cells मतलब क्या? rods and cones due to less thickness of retina या all of the above अब बताओ इसमें से कौन सा सबसे suitable answer है तो आपका answer होना चाहिए B कि भाई अगर rods and cones नहीं हुए तो electrical signals brain को नहीं मिल पाएंगे object के regarding फिर क्या होगा? brain process नहीं कर पाएगा तो image कैसे बनेगी? नहीं बन पाएगी है ना? तो इसलिए image formation retina पे vision में कैसे help करता है बही क्योंकि retina के पास होते है light sensitive cells और अगर ये light sensitive cells नहीं होंगे अगर image retina पे नहीं बनी कहीं और बन गई तो क्या होगा? information brain तक नहीं पहुँचेगी तो vision कैसे possible है? पूरी vision की process possible नहीं है आई बात आपको समझ में I hope question number 3 आपको clear हुआ हो इसका answer क्या होगा? B next question question number 4 fluid chamber between eye lens and retina is filled with अब देखो मैंने आपको पताया था कि हमारा जो eyeball होता है उसमें 2 fluid compartment होते हैं पहला fluid compartment कहा होता है? diagram से देख लो पहला fluid compartment कहां आएगा? हमारी cornea और lens के बीच में ठीक है? हमारे cornea और in fact iris के बीच में आता है जिसे हम क्या कहते हैं? एक fluid compartment हो गया दूसरा fluid compartment कौंसा होता है? ये वाला होता है जो की lens और retina के बीच में होता है हमसे सवाल में पुछा गया है की lens और retina के बीच में जो fluid compartment है chamber है? वो वो किससे भ़रा होता है? तो आपका आंसर होना चाहिए VH, VH यहने की Vitress Humor और यह वाला जो Compartment ए, Fluid Compartment है Cornea से Iris के बीच में वो किस से भरा होता है भाई? Equus Humor से भरा होता है चीक है? Basically इसमें 99.9% पानी होता है, 0.1% क्या होते हैं? इसमें Proteins होते हैं, Vitamins होते हैं ना सिफ यह हमारी आखों को यह दोनों ही Fluid Compartment हमारी आखों को Moisture Provide करते हैं साथी साथ यह Light का जो Refraction हो रहा है ना आखों के अंदर है ना? Light का जो Refraction हो रहा है आखों के अंदर उसको भी Support करेंगे Obviously बात है ना बच्चो Light का Refraction कब possible है? जब Medium Change होगा है ना? जब Medium Change होगा तभी तो Light अपना Path क्या करेगी? Change करेगी तो यह जो Bending होगी Light की जो Path Change होगा उसमें कौन हैल्प करता है? यह दोनों Fluid Chambers Basically Medium को अलग-अलग कर देते हैं Clear है आप सबको? तो Fluid Chamber between Eye Lens and Retina उसमें कौन भरा रहेगा भाई? Vitrecyuma I hope Question No.4 आपको समझ में आ गया होगा अब हम बात करते हैं Question No.5 की How is it possible for an image to be formed always on Retina? Retina पे image की बनने की मजबूरी तो हम में देख ली कि भाई उसके पास Rods and Cones होते हैं इसके लावा कहीं नहीं होगे Eyeball में Rods and Cones और अगर image Retina पे नहीं बनी तो Rods and Codes information collect नहीं कर पाएंगे Brain को नहीं देख पाएंगे नहीं देख पाएंगे और Vision नहीं होगा पॉसिबल लेकिन ऐसा कैसे पॉसिबल है कि Retina पर ही image बनती है Options देखते हैं Due to Silleri Muscles Silleri Muscles क्या होती है भाई? मैंने आको बताया था कि हमारे जे lens होता है वो हमारे eyeball में एक particular position पे fix होता है ये नहीं कि उसको दो fluid chamber मिलें compartments मिलें तो दोनों में जाकर कि वो बारी-बारी से swimming कर लिए ऐसा नहीं होता है वो एक ही जगा पे अपनी present होता है fix होता है और उसे fix कौन रखती है ये ciliary muscles रखती है ciliary muscles का मैंने आपको एक और function बताया था क्या बताया था कि ये ciliary muscles हमारी जो eye lens होती है उसके curvature को अलग-अलग करने में help करती है उसकी focal length को change करने में help करती है ठीक है? क्या होता है? ciliary muscles जो होती है वो हमारी eye lens से attached होती है अगर हमें दूर रखी हुई किसी चीज को देखना है तो क्या होगा? उस stage पे हमारी जो ciliary muscles होती है वो एकदम कैसे होती है? रिलेक्स हो जाती है उस time पे हमारी जो eye lens होती है वो क्या हो जाते है? stretch हो जाते है, elongate हो जाते है उसकी image कहां बन जाती है? रेटीना पे क्योंकि हमने कई बार ही पढ़ा है कि convex lens हो चाहिए, concave lens हो अलग-अलग object की position पे अलग-अलग image position हमें मिलती है कहीं भी object रखो तो image भी क्या होगी? उसके according कहीं और मिलेगी लेकिन हमारे आखों के case में क्या हो रहा है? आखों के पास भी तो convex lens है लेकिन image हमेशा रेटीना पे बन रही है कैसे बन पा रही है? दिमाग लगाओ definitely हमारे lens का क्या हो रहा है? focus यानि की focal length change हो रही है ये कौन कर रहा है? ciliary muscles ही तो कर रही है जब दूर रखा हुआ object देखना है हमें तो ciliary muscles क्या करती है? ciliary muscles relax हो जाती है eye lens हो जाता है हमारा elongate stretch थिन हो जाता है इसकी focal length बढ़ जाती है इसलिए तो दूर रखे हुए object की भी image का बनेगी retina पे ही बनेगी फिर क्या हुआ? object रखा हुआ है past में तो past रखे हुए object को देखने के लिए क्या होता है? कि हमारी ciliary muscles होती है वो contract होंगी contract होने के कारण क्या होता है? eye lens को वो क्या करेगी? compress करेगी compress करने के कारण क्या होता है? eye lens का focal length जो है वो कम हो जाता है जिसके कारण past में रखे हुए object की भी image कहा बन जाती है Retina पे बन जाती है तो ciliary muscles ना सिफ हमारे lens को उनकी positions पे intact रखती है बलकि उनका जो curvature है उनकी जो focal length वो भी change करवा पाती है तब ही तो हम बोलते हैं कि चाहे object को दूर रखा हो चाहे पास रखा हो image हमेशा कहा बनेगी उसकी retina पे ही बनेगी और कैसी बनेगी real inverted बनेगी and diminished बनेगी क्यों तो कि convex lens है ना ठीक है तो इस सवाल में हमसे पूछा क्या गया था कि कैसे possible है कि image हमेशा retina पे ही बने एक हो गया ciliary muscles के कारण दूसरा क्या है retina के flexibility के कारण क्या मैंने आपको बताया है कि retina जो है अपनी position से position change करता है अपनी कि अगर image बन गई है यहां तो retina आ गया यहां image बन गई है पीछे तो retina चला गया है पीछे इतना cooperating तो होता नहीं है retina यह तो मैंने आपको पता है नहीं है तो यह वाला option हो गया गलत थर्ड क्या है due to flexibility of eyeball eyeball no doubt flexible होती elastic होती है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि जहाँ जहाँ image बन रही है वहाँ वहाँ वो भी साथ में move करती जाए यह भी गलत है due to fluid nature of vitres humor इसका तो गई sense ही नहीं बनता हटाओ इसे यानि कि option A celery muscle C main ऐसी चीज होती है जिसके कारण हम दूर या पास रखे हुए object को clearly देख पाते है यानि कि उसकी image कहा बन पाती है retina पे बन पाती है क्यों इस property के कारण I hope यह वाला सवाल आकको clear हो गया होगा बच्चो 5 questions हो गए है अब हम बात करते हैं हमारे next question की next question क्या है the most distant point at which an object can be seen clearly is called दो point होते हैं अचा जो अभी हमने पड़ा है eye lens को यह curvature को change करना focal length increase करना, focal length कम करना इसे हम क्या कहते हैं power of accommodation कहते हैं अब वो point जो हमारी आखों से काफी दूर है ठीक है most distant point जिस पे रखा हुआ object हमें देख जाएगा उसे हम क्या कहते हैं far point कहते है यानि कि वो maximum distance होता है हमारी आखों से कोई भी object रखा हुआ है उस distance पे और जिसे हम देख पा रहे हैं उसे हम क्या कहेंगे far point कहेंगे अब आप बोलेंगे कि मैं हमें तो 10 km के आगे दिखता नहीं यानि कि हमारा far point क्या है 10 km है ऐसा कुछ नहीं है जाला उपर देखो क्या आपको sky में sun, moon, satellite stars नहीं देखने को मिलते rainbow नहीं देखने को मिलता बिलकुल मिलता है तो भाई वो तो हमसे millions of light year दूर है लेकिन फिर भी आप उन्हें देख पारे हो ना छोटा ही सही लेकिन देख तो पारे हो इसका मतलब क्या कि हमारा जो far point है वो क्या होता है human beings के लिए infinity होता यानि कि object को अगर आप में रखा है infinity पे तो infinity पे वो हमको देखेगा हाँ infinity के बाद नहीं देखेगा जैसे far point होता है तो इसका option क्या हो जाएगा भई option C the most distant point at which an object can be seen clearly is far point ठीक है फिर इसके बाद में जैसे far point होता है वैसे एक near point भी होता है यानि कि ये वो minimum distance है जिसके आगे हमारी आख देखनी पाती है उस object को बेना किसी strain के ठीक है ये strain word लेना बहुत जरूरी है वरना marks कर जाते हैं जैसे आपने बोला कि 25 cm का एक ऐसा distance होता है कि आप object को रखो कहां 25 cm के distance पे और उस 25 cm के distance पे जब आप अपने object को रखोगे इसके पास जब आप लेके जाओगे तो आपको object नहीं देखेगा ऐसा तो कुछ नहीं है आप अपने हाथ पर रख लो तो भी आपको अपना हाथ देखेगा ये कैसे possible है क्योंकि हमें पता है कि कोई भी पास में रख्थी हुई object को हमें देखना होता है तो हमारी सिलेरी मसल्स ने सिलेरी मसल्स ने रोटी ही बना दी ऐसा नहीं हो सकता तो एक maximum extent जहां तक सिलेरी मसल्स लेंस को कमप्रेस कर सकती है वो extent का पाता है 25 cm के distance पे इसके बाद भी क्या होगा ऐसा नहीं है कि 25 cm के बाद में जो है ना जो तो सिलेरी मसल्स ने बाद में बना नहीं बिल्कुल करते है इसको काम है लेंस को इसको कमप्रेस करना लेकिन क्या होगा आँखो पे बहुत ske पडेगा खाराब हो जाएगे permanent dame हीक्षाओक्षार पर समझे कर से अमारी किया है ठीक है, I hope इस चीज आपको समझ में आई होगी Next सवाल क्या है, what happens to the eye lens when ciliary muscles are relaxed अभी बता रहे था, stretch हो जाती है और थेन हो जाती है तो option B, ठीक है, फिर इसके बाद में Next सवाल क्या है, when a person is not able to see distant objects he is suffering from तीन defects पढ़े थे, myopia, hypermetropia और presbyopia याद कैसे रखे, myopia क्या है, एक छोटा सा word है याने कि, जो कम distance पर रखे न, objects, वो देख जाते हैं हमको Hypermetropia क्या है, एक बड़ा word है याने कि, जो दूर होंगी न चीजे, वो देख जाएंगी, past की नहीं देखेंगी अच्छा तरीका है याद रखने का, तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि, दूर की चीजे नहीं देखती, याने कि, past की चीजे देख जाती है Past की चीजे मतलब क्या, छोटी चीजे, छोटी चीजे मतलब क्या छोटा word, छोटा word क्या है, myopia तो यह कौन सा केस है, myopia का केस है, जहां पर दूर रख्यूई चीजे नहीं देख रही है Past रख्यूई चीज देख जाती है, correct कैसे करते हैं, correct इसको हम कर सकते हैं Concave lens रगा करके, आई बात आपको समझ में, फिर इसके बाद में, next सवाल क्या है Which lens is used to correct hypermetropia, hypermetropia बड़ा word है, यानि कि दूर का दिख जाएगा, past का नहीं देखेगा Past का दिख क्यों नहीं रहा है, क्योंकि past की object को देखने के लिए क्या करना पड़ता है Lens का curvature बढ़ाना पड़ता है, focal length कम करनी पड़ती है, लेकिन focal length कम नहीं हो पारी है Curvature जो है, जादा होना चाहिए, लेकिन curvature छोटा रह जा रहा है, short curvature रह जा रहा है, याद करो, birth defect है तो इस कारण हमें correct करना पड़ेगा, कैसे correct करेंगे भाई, तो आपका आंसर होना चाहिए, convex lens लगा कर ठीक है, अब जो next सवाल है ना, यह हैं आप लोग के लिए home work Myopia हमने discuss कर लिया, hypermetropia discuss कर लिया, जो press myopia है ना, यह आपके लिए home work इस सवाल का जवाब आपको देना हुआ comment section में कि भाई, press myopia किसके वजह से होता है एक sentence याद रखना कि कभी भी किसी आग में myopia, hypermetropia साथ में नहीं होगा प्रेस, biopia, myopia हो सकता है तो इस सवाल को कर लो आप note और मुझे comment section में बताना इसका answer क्या होना चाहिए तो भई इस session के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे हमारे next section में जहां पे हम कुछ बाते करेंगे अपने chapter से related, the colorful world around us से related कुछ topics पढ़ेंगे और बड़े interesting topics हैं ये तब तक आप क्या करें, हमारे जो official website है magnetbrains.com उसको visit कर लेना, जहां पे आपको सभी chapters के video lectures में लेंगे playlist में साथी साथ सभी topics के वहाँ पे होंगे, आपको notes भी provide So do visit our official website magnetbrains.com Till then keep learning with magnetbrains, thank you for watching Hello everyone, इस lecture में हम पढ़ने वाले हैं हमारे chapter, the human eye and the colorful world का एक और नया topic जिसका नाम है Refraction of light through prism भाई जो human eye वाला portion था ना, वो हमने कर लिया है complete उस पे हमने based कुछ questions भी solve कर लिया है, DPQ भी हमने solve कर लिया है अब आज हम start करते हैं, the colorful world वाला part और ये आपकी syllabus में है, mind you अभी तक आप उतसे बोल रहे थे कि मैं इतने syllabus में ही ने, क्यों पढ़ा रहे हो, क्यों पढ़ा रहे हो कोई बात नहीं, आप जो मैं start करूंगी ना, पढ़ाना वो सब आपकी syllabus में है ठीक है, the colorful world वाला part आपकी syllabus में है तो इसे ध्यान से समझिएगा, तो उस part को हम start कर रहे हैं, उसके first topic के साथ first topic क्या है भई, reflection of light through prism reflection तो हमें पता है light का, अच्छी तरीके से पता है लेकिन अब ये prism क्या होता है, और prism के through reflection कैसे होता है, ये हमें नहीं पता तो सबसे पहले थो हमें पता करना हुआ कि prism क्या है, और फिर उसके through reflection कैसे होता है, ये समझना है तो आज के सेशन का target हो चुका है fix, क्या है, सबसे पहले हमें prism समझना है, पिर उसके through light का रिफ्रेक्शन कैसे होता है, वो समझना है, तो जब टार्गेट होगा है सेट, तो फिर देरी किस बात की, चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का अपना लेक्चर, विस्तिस विभूती खरे, वेलकम टू मागने ब्रेंज, जहां पर आपको सभी चाप्टर्स के वीडियो लेक् बिलकुल free of cost, तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट करते हैं, आज का यह हमारा लेक्चर, आज का यह हमारा सेशन, जिसमें हमें समझना है, सबसे पहले तो प्रिस्म, फिर इसके बाद में, प्रिस्म के तुरू, लाइट का reflection, ठीक है, अब प्रिस्म को हम कैसे समझें, तो एक काम करते हैं, आपने प्रिस्म भली न देखा हो, या देखा भी होगा, तो इसका structure आपको याद नहीं होगा, आपने triangle को देखा ही होगा, है ना, triangle का shape कुछ इस तरीके का होता है, triangle अगर मैं बनाओ, तो कैसा बनेगा कुछ, इस तरीके का बनेगा, अब अगर इसको आप plus obtain करने के लिए, image बनाने के लिए, है ना, अब क्या करना है, ये खीचने वाला procedure हमें continue रखना है, हम क्या करेंगे, इस triangle को भी पीछे की तरफ खीच के लेके आएंगे, जब हम इसे पीछे की तरफ खीच के लेके आएंगे ना, तो हमें कैसा structure देखेगा, पता है, हमें प्रिस्म और कुछ नहीं, एक 3D structure होता है किस चीज का, triangle का, मैंने आपको बोला कि हो सकता आपने प्रिस्म ना देखो, तो प्रिस्म को कैसे हम समझें, कैसे उसका structure जाने, तो कुछ नहीं, एक triangle लो, उस triangle को पीछे की तरफ खीच के लिए आओ, जब वो खीचा हुआ जो structure हो एक triangle का, ठीक है, अब प्रिस्म में कितने surfaces होते हैं, प्रिस्म में देखो, आचा, इसका shape आपको कुछ मिलता जुलता नहीं लग रहा, याद करो, flashback में जाओ, वो बहुत पुराने time की बात है ये, जब हम चोटे थे और एक हम गाउं का scene बनाते थे, village scene बनाते थे, वड़ि की, तो घर भी हम बड़ अच्छे से बनाते थे, ये बन जाता था, क्या हमारा घर, अब एक काम करो, ये जो wall और जो floor वाला जो portion है ना, इसको हटा दो, क्यों हटा दो, क्योंकि हमें पता ही किस से मतलब है, हमें मतलब है हमारे hut की roof के साथ, क्यों, क्योंकि इसका जो shape है न, हमारे prism के साथ, फरक क्या है, फरक है बस एक base का, है न, ये जो हमारे hut का जो roof है, इसके नीचे कोई base नहीं है, तो एक काम करो base लगा दो, तो ये क्या बन जाएगा भई, prism का के जैसा ही एक structure बन जाएगा, I hope अब आपको prism का structure clear हो गया हो, अगर इस three dimensional structure से अगर आप नही ने याद किया है, जब हम घर बनाते थे, घर की हम बनाते थे, roof, तो उस roof से तो at least आपको अब prism का structure समझ में आ गया, ठीक है, तो भई, हो गया भई, prism का structure समझ में आ गया, अब prism में कितनी surfaces होती है, वो हमें देखनी है, सबसे पहली surface कौन सी होती है, भई, पहला triangle जो हमे देखने को मिलता है, तो first surface वो हो गई, आप घूम के जाओ, तो आपको दूसरा triangle भी मिलेगा, तो वो क्या हो जाएगी, दूसरी surface हो जाएगी, फिर side में आओ, side में आपको एक rectangular surface देखने को मिलेगा, ठीक है, तो यह हो गया third surface, फिर उसके opposite में आपको एक और rectangular surface देखेगा, वो हो गया, surface number 4, और उसके base में भी क्या है, एक surface है, कैसा surface है, rectangular ही है, उसको मैंने नाम दिया कौन सा, surface 5, यानि कि हमारा जो प्रिजमे बच्चों, उसमें 5 surfaces होती है, 2 कैसी होंगी, triangular होंगी, और जो 3 है, वो कैसी होती है, rectangular होंगी, यानि कि 2 triangular surface होंगी, और 3 rectangular surfaces होंगी, is that clear? अब यह जो 5 surface है ना, यह एक दूसरे पर inclined होती है, एक दूसरे के उपर जुकी होई रहती है, क्या बोला मैंने आपको, कि एक prism के पास 5 surfaces होती है, 2 होती है, triangular, और 3 होती है, rectangular, यह 5 surface एक दूसरे के उपर क्या होती है, जुकी होई रहती है, inclined रहती है, अब एक बड़ा अच में क्या होता है? Angle of prism में क्या होता है? तो बड़ा आसान है. ये जो rectangular surface में बोड़ रही हुँ ना, इसको मैं दूसरा नाम भी देती हो. इसका दूसरा नाम क्या है? Lateral surfaces. क्या नाम है इसका भई? Lateral surfaces. तो दो lateral surfaces के बीच का जो angle होता है, उसी को हम क्या कहते हैं? उसी को हम कहते हैं angle of prism और इसको हम इस तरही के से denote करते हैं. Prism का आपको structure समझ में आया. 5 surfaces समझ में आई कि 2 होती है triangular, 3 होती है rectangular. चीक है? Rectangular को हम lateral surfaces भी बोलते हैं. ये 5 surfaces एक दूसरी के ओपर क्या होती है? जोकी क्या है? यानि कि angle of prism क्या है? तो angle of prism कुछ नहीं हलवा है बिल्कुल कि 2 lateral surfaces 2 lateral surfaces मतलब कौन सी? Rectangular surface तो 2 lateral rectangular surface के बीच का जो angle बना है. अभी वे ने आपको बताया कि जो भी surfaces हैं वो दूसरी के ओपर कैसी होती है बच्चों? inclined होती है तो 2 inclined मतलब क्या? कि जुकी हुई है आपस में कोई ना कोई angle बना रही है अपने बीच में तो 2 lateral surfaces के बीच का जो angle होगा बच्चों उसी को हम क्या कहते हैं? angle of prism कहते हैं यह है क्या? एक prism क्या आप मुझे angle of prism इसमें बता सकते हैं? angle of prism इसमें पता है कौन सा होगा? इसमें होगा यह वाला जो blue color से मैंने एक arc बनाया है वो arc क्या है बच्चो? angle of prism है क्यों? क्योंकि मैंने आकू क्या बताया? 2 lateral surface के बीच में जो angle होता है तो यह देखो यह रही 1 lateral surface और उसके पीछे यह रही 2 lateral surface तो 2 lateral rectangular surfaces के बीच का जो angle है वो क्या है? angle of prism है I hope यह चीज आपको समझ में आई हो कि कैसा prism का structure होता है कैसे उसकी 5 surfaces होती है कैसे वो एक दूसरी के ओपर जुकी होई रहती है और 2 lateral rectangular surface के बीच का जो angle है वो कहलाता है angle of prism I hope यहां तक आपको चीजें समझ में आ गई होंगी अब prism का structure हमें समझ में आ गया है अब second चीज जो हमें पढ़नी थी वो क्या है? light का reflection is prism के through अब हम बात करते हैं आज आते हैं अपनी next slide के ऊपर prism का structure समझ में आ गया है हमको तो भाई यहां पर क्या है? यहां पर है मेरे पास एक prism का diagram ठीक है? और इस prism के diagram में आपको बहुत सारी rays दिख रही होंगी है ना? एक काम करते हैं हम अपना ही एक अलग सा diagram बनाएंगे एक blank diagram बनाएंगे I hope वो कहीं इधर ही हो हाँ यह है क्या मेरे पास एक prism का diagram है अब मैं इसमें light का reflection आपको बताने जा रही हूँ इधर पे previous जो अपना वो था slide उसमें बहुत सारी rays बनी हो इंदी उन rays को हम समझ लेंगे उनी rays को actually हम यहां पे बनाने वाले हैं तो डरने की बात नहीं कि बापरे मैं में तो सारी rays उड़ा डाली फिर से बना लेंगे ठीक है अब देखो light का जो reflection होता ना बच्चो prism में वो हम समझेंगे कहां से वो हम समझेंगे rectangular surface जो है ना हमारे prism का वहां से समझेंगे और देखेंगे कहां से देखेंगे जो हमारे prism का जो triangular surface है उधर से देखेंगे याने की prism में light का reflection कहां से हो रहा है light का reflection हो रहा है हमारे prism का जो rectangular surface है जो lateral surface है वहां पे और हम उस light के reflection को देखेंगे कहां हम देखेंगे सामने से याने की prism का जो triangular surface है वहाँ से हम देखेंगे इतना क्लियर है आप सबको ठीक है अब क्या होता है चलो अब हम लेके आते हैं क्या एक incident ray हम लेके आए हैं एक incident ray इस incident ray को मैं नाम दे देती हूँ क्या PQ क्या नाम दिया मैंने इस incident ray को इस incident ray को नाम दिया मैंने क्या PQ अब ज़रा ये बताओ कि मेरा जो प्रिज्म है वो किसका बना होता है वो बना होता है ग्लास का तो प्रिज्म बना है किस चीज़ का ग्लास का बना हुआ है मेरी जो इंसिडेंट रे है वो कहां से आ रही है वो आ रही है हवा से हवा और ग्लास कितने मीडियम हो गए? दो मीडियम हो गए? अलग-अलग रिफ्रेक्टिव इंडेक्स वाले दो मीडियम हो गए? अब आपको पता होगा हम लोग ने इतना कुछ पढ़ चुका है तो आपको समझ में आ गया हो गए आपे कि हमारी जो light है जो light ray है वो कहां से आ रही है भाई? वो आ रही है एक ray error से डेंसर मीडियम में क्योंकि हमें पता है कि ग्लास का जो refractive index है वो air के refractive index से जादा है यानि कि glass कैसा है? डेंसर मीडियम है तो भाई हमारे पास एक prism था जिसके जो lateral surface है वहाँ पे क्या हो रहा है? reflection हो रहा है और जिसको हम देख कहां से रहे है prism का जो triangular surface है वहाँ से देख रहे है एक incident ray PQ नाम की incident ray आती है कहां पे prism का जो rectangular surface है वहाँ पे आकर के strike करती है अब जो हमारी incident ray है वो कहां से आ रही है? वो आ रही है एक rarer medium से denser medium में तो जब बताओ कि जब light rarer से denser medium में आती है तो bend कहां होती है? bending तो होगी reflection तो होगा क्यों? क्योंकि medium change हो रहा है तो जब medium change होगा तो light की bending होगी light की bending कहां होगी भई? towards the normal normal के तरफ क्या होगा? हमारी light जाएगी अब एक काम करते है इस रेकों में ख़ड़ा सा नीचे की तरफ बनाती हूँ ये इस तरीके से ठीके? अब हमारी incident ray ने strike कहां किया है? strike किया है suppose इस particular point पे हमें पता है कि denser medium में जाने के बाद क्या होगा? light का normal की तरफ bend हो जाएगी फिर ये तो कैसा है? plain surface है क्या करेंगे? एक perpendicular line जो है ना बना देंगे क्या करेंगे बच्चों? एक particular line एक perpendicular line हम बना देंगे कहां? ये जो हमारा AB surface है ना prism का उसके उपर जो AB surface है हमारा prism का उसके उपर हम एक perpendicular line बना देंगे किस point पे? अब क्या होगा, अब यहाँ पर अगर रिफ्रेक्षन नहीं हो रहा होता, तो मेरी जो लाइट है, वह कैसे जाती? बिना पात चेंज करे जाती, कुछ इस तरह से चली जाती, लेकिन fullest क्या हुआ, रिफ्रेक्षन हो गया, रिफ्रेक्षन होने के कारण क्या होगा, पर दी नॉर्मल बेंड, क्लियर है आपको, अब यह जो रिफ्रेक्टेड रे है, पहले रिफ्रेक्शन तो हो गया, पहले रिफ्रेक्शन कब हुआ, जब लाइट एयर से पहुची, प्रिजम के अंदर, अब क्या होगा, लाइट बाहर भी तो निकलेगी, याने की प्रिजम म में भी होगा दूसरा reflection हमने जो rectangular glass lab के case में पढ़ा था याद है आपको उसमें भी क्या हुआ था दो reflection हुए थे यहां भी दो reflection होंगे जो light बाहर से अंदर आई है वो अंदर से बाहर भी तो जाएगी तो दूसरे वाले case में दूसरे वाले reflection में हमारे जो refracted ray है वो काम करेगी किसका incident ray का काम करेगी ठीक अब जो light है वो कहां से जाएगी बच्चों वो जाएगी एक denser medium से rarer medium में सही है ना पहले air से glass में जा रही थी इसलिए rarer से denser medium में जा रही थी अब क्या हो रहा है glass से हवा में जा रही है वापस यानि कि एक denser से rarer medium में जा रही है और हमें पता है कि light जब denser से rarer medium में जाती है तो क्या होता है normal से दूर चली जाती है उसको बबाय बोल देती है तो एक काम करते हैं इस particular point पे भी क्या करना पड़ेगा बच्चों आपको एक normal तो बनाना पड़ेगा क्योंकि हमने बोला है कि normal से दूर जाएगी तो normal से दूर जाने के लिए एक normal तो बनाओ normal कैसे बनाएंगे फिर से हमें काम करते हैं हमें एक red कलर की जिस point पे इस refracted rain ने incident rain ने strike किया है हमारे prism कौन सा surface है prism के AC surface को उसको हम क्या कर देते हैं वहाँ पे एक normal बना देते हैं normal कैसे बनाएंगे भाई बड़ा असान है normal बनाने के लिए हम क्या करते हैं एक perpendicular line बना देते हैं अब क्या हुआ अब अगर reflection नहीं हो रहा होता तो मेरी जो light है वो अपने original path को follow करती हुई चली गई चली जाती आगे है ना अगर reflection नहीं हो रहा होता तो अपने original path को follow कर प्यों चली जाती लेकिन क्या हो रहा है reflection हो रहा है यानि की light की bending हो रही है light की bending कैसे होगी भाई जब light denser से rarer medium में जाएगी तो वो normal से दूर जाएगी तो ये देखो जो हमारा light है एरो देखो एरो कहां जा रहा है normal से दूर चली जाएगी कुछ इस तरहीके से light कहां चली गई normal से दूर normal क्या था देखो ये जो अपनी red line है ये second normal था लेकिन क्या हुआ ये जो line है हमारी जो refracted ray है अब basically जो ray है वो prism के बाहर निकल रही है अब उसे में क्या बोलूँगी उसे में बोलूँगी emergent ray yes or no तो देखो ये जो emergent ray है मेरी blue color की वो normal से कितने दूर हो करके bend हो करके निकल गई तो ये क्या है भाई ये है reflection of light through prism prism का structure आपको समझ में आ गया ठीक है first case में क्या हुआ incident ray pq उसने जो prism का जो a b surface था a b surface मतलब कौन सा जो lateral surface था prism का ठीक है जो rectangular lateral surface था prism का उस पे strike किया और हम reflection देख कहां से रहे हैं reflection हम देख रहे हैं prism को prism का जो rectangular त्राइंगलर सर्फेस है बहां से हम देख रहे हैं ठीक है तो pq incident ray आई कहां strike किया उसने prism का जो a b lateral surface है rectangular surface है उस पे strike किया अब obviously बात है जो light है वो air से कहां जारी है glass में जारी है air से denser medium में जारी है तो normal की तरफ bend होगी bending दिखाने के लिए सबसे पहले हमको बनाना होगा क्या एक normal तो ये लोजी हमने बना दिया क्या एक red color कर normal तो हमने देखा कि अगर अगर हमारी incident ray के साथ कोई reflection नहीं हो रहा होता medium change नहीं हो रहा होता तो हमारी incident ray है वो कुछ इस तरह से क्या करती अपने original बात को follow करती हुए अंदर चली जाती लेकिन medium change हो गया bending होगी bending कैसी होगी भाई तो normal के तोरा तरफ bend हो जाएगी light जो refracted ray निकलेगी वो normal के तरफ जुग जाएगी फिर अब ये जो refracted ray है ये prism के बाहर भी तो जाएगी बाहर जाएगी मतलब क्या होगा second reflection अब जो reflection होगा वो कहा होगा जो light है वो denser medium से rarer medium में जाएगी यानि कि normal से दूर हो जाएगी ये normal से जो bending हो रही है दूर bending हो रही है उसको देखाने के लिए हम क्या करते हैं फिर से क्या करते हैं एक normal बना देते हैं ठीक है ये normal कहाँ बना है प्रिजम का जो दूसरा lateral surface है AC वहाँ बना है तो हमने देखा कि हमारी जो emergent ray है second reflection की वो क्या हो गया normal से दूर चली गई यानि कि definitely light जो अंदर गई थी वो deviate हो करके prism से बाहर निकली है देख रहे हो ना अंदर कहाँ से गई थी बाहर कहां से निकली तो ये जो deviation हो रहा है क्या बोला मैंने कि जब एक light prism के अंदर जाती है तो वो deviate हो करके बाहर निकलती है जब एक light ध्यान से सुनना, जब एक light प्रिजम के अंदर जाती है तो बाहर deviate होकर के निकलती है अब ये जो deviation है, इसे हमें calculate करना पड़ता है आखिर ये deviation, ये तो हमें पता चलेगा कि deviation हुआ है ठीक है? deviation हुआ है लेकिन कितना हुआ है? ये तो हमें पता नहीं है कितने angle पे हुआ है? ये तो हमें पता नहीं है तो एक काम करते हैं बच्चों जब भी आपको किसी पी चीज़ का change निकालना होता है तो आप क्या करते हो? original चीज़ से minus करते हो ना? तो यहाँ पे भी अगर हमें deviation निकालना है तो हम किस से deviation निकालेंगे? light का जो original path होगा, op उस op से हम deviation को निकालेंगे कैसे निकालेंगे? green color से अब जो मैं line बना रही हूँ उसको ध्यान से देखना light का जो original path था बच्चों तो वह कैसा था? कुछ इस तरीके का था? ठीक है? आपकी जो emergent ray निकली है ना बच्चों इस emergent ray को मैं पीछे की तरफ क्या करती हूँ? extend करती हूँ यह देखो दोनों ही हरी rays एक particular point पे आकर के मिल रही हैं मैंने क्या किया? मैं यहाँ पे यह पता करना चारी हूँ कि मेरी जो light है वो कितना deviate होकर के बाहर निकली है मुझे यह confirm पता है कि जब वो मैं देख भी चुकी ऑलरड़ी कि जब एक light ray प्रिजम के अंदर जाएगी तो deviate होकर के बाहर निकलेगी लेकिन मुझे यह नहीं पता कि कितना deviation हो रहा है how much deviation तो इस how much deviation को मैं कैसे निकालूंगी आपको पता है कि जब भी आपको किसी भी चीज़ का deviation क्या है basically change ही तो है न तो आप change कैसे निकालते हो जो भी आपके पास value आई है उसको आप original जो value होगी उससे आप subtract कर देते हैं तो आपके पास change आ जाता है जैसे कि आप एक particular velocity के साथ जा रहे थे ठीक है suppose आप 5 meter per second के velocity के साथ जा रहे थे फिर क्या हुआ कि traffic आ गया तो आपकी जो speed है गाड़ी की वो कितनी हो गई 2 meter per second की speed हो गई तो आप मैं अगर आपसे बोलूँ कि आपकी जो speed है वो कितनी change होई है तो आप क्या करोगे 5 minus 2 is equal to 3 तो आप बोलोगे changing speed कितना हुआ 3 meter per second original speed किती थी 5 थी traffic के आने के करण क्या हुआ 2 हो गई मैंने आपको बोला कि change निकालो change आप यसे निकालोगे original path होगा न light का उसके respect में निकालोंगी original path कहां हो रहा है भाई यह जो green line मैंने आपको बताई है यह क्या है light का original path है कि अगर reflection नहीं हो रहा होता कि अगर reflection नहीं हो रहा होता तो मेरी जो light है incident light है PQ वो यह वाला path follow करती diffraction हो गया, deviation हो गया इसके कारण तो वो नीचे की तरफ जुक्के बाहर निकली है तो अगर reflection नहीं होता तो यह जो green line बनाई है यह क्या होता, original path मेरी light का ठीक है, फिर मैंने क्या क्या जो emergent ray बाहर निकली है ना इसको मैं पीछे की तरफ खीचके ले आई जब मैं इसको पीछे की तरफ खीचके लेके आई तो मैंने देखा कि भाई, यह जो मेरी original path है और यह जो मेरी emergent ray है यह किसी एक particular point पे आकर के मिल रही है यह जो दोनों के बीच का angle बन रहा है ना इसी को मैं पता ही क्या कहती हूँ angle of deviation यह angle मुझे बताता है कि light कितना deviate करके prism से बाहर निकली है after successive reflection I hope यह चीज आपको समझ में आ गई होगी बच्चों कि क्यों हमने original path से deviation निकाला है कि अगर हमें change निकालना होता है तो हमेशा हमें original value चाहिए होती है तो यहाँ पे भी अगर हमें light का deviation change निकालना है तो इसके लिए हमें क्या चाहिए है हमें एक original path चाहिए है light का original path जो है light का और जो emergent रहे है उसके बीच में जो angle बनता है उस angle को हम क्या कहते हैं उस angle को हम कहते हैं angle of deviation I hope यह चीज आपको समझ में आ गई होगी reflection through prism में और कुछ नहीं है दो ऐसी चीजे थी जो आपको नहीं पता थी एक था क्या prism का structure दूसरा prism का जो angle होता है angle of prism और तीसरी चीज यह angle of deviation यह चीजे आपको नहीं पता थी तो बस वो भी हमने कर ली है I hope यह चीज आपको समझ में आ गई होगी बच्चो अब हम थोड़ी theory सी देख लेते हैं ठीक है ना क्या-क्या theory है हमारी वो हम देख लेते हैं सबसे पहले तो हमने start किया था prism के structure के साथ तो prism क्या है भाई एक transparent refracting medium है bounded by at least two lateral surfaces inclined to each other at a certain angle it has two triangular bases and three rectangular lateral surfaces the angle between two lateral surfaces is called angle of prism angle of prism क्या होता है उसे हम कहेंगे angle of prism ठीक है फिर इसके बाद में इना diagram given above ये जो पुराना वाला diagram उसकी बात कर रहा है incident rate थी PQ enter कर रही थी glass air से glass में first surface AB पे refraction होगा तो normal की तरफ bend हो जाएगी second surface AC पे भी क्या होगा refraction होगा तो जो light है वो कहां bend हो जाएगी normal से दूर चली जाएगी अभी जो diagram है ये जो पूरा angle of incident emergentry basically इनने naming कर दी है उठा करके और कुछ नहीं तो यहाँ पे इस naming को आप हमारा जी ये वाला diagram है इसमें आप clearly देख सकते हैं आई आपको बात समझ में तो बस angle of prism समझना था prism का structure समझना था angle of prism क्या है भाई prism क्या है एक 3D structure होता है triangle का जिसमें कि 3 rectangular surfaces होती है और 2 triangular होती है सब इस surfaces आपस में inclined होती है 2 lateral surfaces के बीच का जो angle होता है उसे हम angle of prism कहते है फिर angle of deviation क्या है कि original path और जो light का original path होता है और जो emergent ray है light के original path और emergent ray के बीच में जो angle बनता है बच्चों उसको हम क्या कहते है angle of deviation कहते है it is the angle at which emergent ray makes with the incident ray extended forward ठीक है light के original path और emergent ray के बीच में जो angle है उसे हम कहेंगे angle of deviation emergent ray को हम पीछे की तरफ extend कर देते हैं और जो incident रहे है उसको हम आगे की तरफ extend कर देते हैं बेना उसका path change करें आया आपको बात समझ में अब ये जो formula है ये आप अभी अभी के लिए बस समझ लीजे ये formula आपके syllabus में नहीं है आगे जब higher classes में जब आप जाओगी तो आप ये formula definitely पढ़ोगे और उसका derivation भी होता है काफी लंबा चोड़ा derivation होता है तो अभी के लिए आप चाहो तो ये formula note down कर लेना नहीं तो मत करो जित्ता अभी मैंने समझाया है angle of prism, angle of deviation reflection through prism ये आपको समझ में आजाना चाहिए आप बच्चो ये topic आपको समझ में आ गया होगा तो ये तो क्या था prism के through reflection था अब next lecture में हम पढ़ेंगे prism के through dispersion और prism के through dispersion अगर आपको समझ में आ गया ना तो rainbow formation भी जादा मुश्किल नहीं होगा आपके लिए समझ ना तो आज के इस lecture के लिए इतना ही मिलते हैं हम अपने next lecture में जहां पे हम बात करेंगे prism के through dispersion की तब तक आप क्या करेंगे हमारी जो official website है magnetbrains.com उसको visit कर लेना जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलेंगे एक arranged form में, playlist में साथ ही साथ महाँ पे आपको सभी topics के होंगे notes भी available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnetbrains thank you for watching Hello everyone इस lecture में हम पढ़ने वाले हैं white light का dispersion किस के through तो हमारे glass prism के through previous video में हमने prism को समझा था फिर उसके through जो light का refraction होता है वो देखा था आज इस lecture में हम बात करते हैं white light के dispersion की तो भाई इस lecture का target मैंने set कर दिया है कि इस lecture में, इस session में हमें पढ़ना है कि किस सरह से white light का dispersion करता है कौन करता है तो हमारा glass prism तो भाई जब target हो गया है set तो फिर देरी किस बात की तो चलिए start करते हैं आज का यह हमारा lecture तो दिस इस विभूती खरे वेलकम टू मैगनेट ब्रेंज जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलेंगे बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं बच्चको आज का यह हमारा lecture यह हमारा session जिसमें हम पढ़ेंगे white light का dispersion अब एक second के लिए मैं इस white light को हटा दूँ और मैं आपसे पूछो कि इस dispersion का मतलब क्या होता है इस शब्द का मतलब क्या होता है तो कुछ बच्चे बोलते हैं मैं scatter हो जाना, fell जाना भाई fell जाना हिंदी शब्द तो ठीक है लेकिन dispersion के साथ आप scattering word मतलब आओ क्योंकि dispersion अलग होता है, scattering अलग होता है हम light की भी scattering पढ़ेंगे जैसे जैसे हम इस chapter में आगे जाएंगे हम light की भी scattering पढ़ेंगे लेकिन अभी हम पढ़ेंगे क्या dispersion और dispersion और scattering अलग-अलग शब्द होते हैं उनको एक मत करना dispersion को आप बोल सकते हो splitting ठीक है dispersion को आप क्या बोल सकते हो splitting बोल सकते हो तो अब मैं इस dispersion के आगे कौन सा शब्द लगा दू आपने ये definition पढ़ी होगी कि जब एक white light का dispersion होता है वो split हो जाती है अपने seven colors में ये definition class 8 तक के बच्चों के लिए तो best है लेकिन अब आप आगे हो class 10 में अब आपको अपने definition की जो level है थोड़ा सो उसको पढ़ाना पड़ेगा अपग्रेड करना पड़ेगा तो class 10 हम से क्या expect करती है कि हम proper definition बताएं white light के dispersion की तो white light का dispersion क्या होता है भाई the phenomenon of splitting of white light into its constituent colors when it passes through a prism is called dispersion यानि की देखो एक चीज़ आप हमेशा ध्यान रखना कि जो white light होती है न वो केवल इन सात रंगों की नहीं बनी होती वो सिर्फ इन सात रंगों की नहीं बनी होती वो बहुत सारे colors की बनी होती है और जब इनकी white light की splitting होती है तो वो split भी कैसे होती है बहुत सारे colors में होती है जिस color की बनी होती है white light उन सभी colors में thousands and lakhs of colors की बनी होती है white light और उन सभी जब यह white light split होगी तो उन सभी light को क्या करेगी split कर देगी अपने different colors में split हो जाएगी white light लेकिन problem क्या है हमें तो यह सिर्फ 7 रंग दिखते हैं rainbow color कौन-कौन से violet, indico, blue, green, yellow, orange, red हमें सिर्फ और सिर्फ यह 7 colors ही दिखते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि white light जो है ना वो केवल 7 रंगों में split होती है जबकि ऐसा नहीं है split तो वो बहुत सारे colors में होती है लेकिन यह जो सात रंग है ना सिर्फ इन सात रंगों की band हमारी आखे देख पाती है तो जो चीज हमारी आखे देख पाती है वही हम देखते हैं और विस सी बात है ना अब ए तेरे कमरे में एक pen रखा हुआ है उसको आप नहीं देख पा रहे हो क्यों कि उससे related information आपकी eyes तक नहीं पहुंच रही है brain तक नहीं पहुच रही है तो वो चीज हमें visible नहीं है yes or no इस case में भी ऐसे ही हो रहा है बहुत सारी lights में जो हमारी white light है ना ये बहुत सारी light में क्या हो जाती है split होती है बहुत सारी lights में split होती है लेकिन सभी color के जो lights है उनको हम देख नहीं पाते हम सिर्फ ये जो आपको spectrum दिख रहा है spectrum साथ color का सिर्फ हमारी आखे इन spectrum को ही देख पाती है इन साथ रंगों को ही देख पाती है तो हमेशा ध्यान रखना बच्चों कि ये जो seven colors जो अधूरी है 10 में आपको लिखना पड़ेगा कि जब एक white light एक glass prism से पास होती है तो वो अपने seven constituent colors में split होती है ठीक है seven लिखने का अगर आपको मन कर रहा है तो आप उसको क्या लिखोगे seven constituent colors में split होती है या seven primary या dominant word भी आप लगा सकते हो या तो constituent colors बोल दो या seven primary colors बोल दो या seven dominant colors बोल दो और इन साथ color का जो band होता है ठीक है जो group होता है उसे हम क्या कहते हैं बच्चो spectrum कहते हैं ये क्या है ये है white light का spectrum spectrum मतलब क्या जो seven colors जो seven rainbow colors हैं उनका जो bundle होता है उनका जो group होता है उसे हम क्या कहते हैं spectrum कहते हैं तो dispersion तो बस इतना साही था, मुझे आपको क्या बताना था, कि आप class 10th में, जो आपने class 8th में पढ़ी होगी dispersion की definition, उसको आप upgrade कैसे कर सकते हैं, मुझे सिर्फ आपको यह बताना था, कि white light जो है ना बहुत सारे colors की बनी होती है, और वो जब split होती है तो बहुत सारे colors में हो सिर्फ और सिर्फ seven colors में ही split होती है, जब splitting होती है तो seven constituent colors में, seven dominant या seven primary colors में होती है, और उन colors की group को हम क्या कहते हैं, spectrum कहते हैं, बस dispersion के बारे में मुझे आपको सिर्फ इतना ही बताना था, लेकिन अब हम क्या करेंगे, हम करेंगे थोड़ी सी research, कैसी research, कि आखिर यह dispersion हो क्यों रहा है यार, इसको सबसे पहले observe करने वाले कौन थे, वही जो हमेशा रहते हैं, newtons के laws of motion थे, वहां से चलते आ रहे हैं, हमारे newton जी, इस act newton ने सबसे पहले, जो white light का dispersion है, उन्होंने सबसे पहले इसको discover किया था, ठीक है, मेरा सवाल आपसे यह है, आप लोगों स कि आखिर ये dispersion हो क्यों रहा है, dispersion जमझ में आगे लेकिन हो क्यों रहा है, ऐसा क्या है white light में कि वो अपने constituent colors में जाकर कि split हो जाती है, जैसी वो prism से पास होती है, इस चीज़ को आप बड़े असानी से समझ सकते हो, कैसे, आप हो और आपके 5-6 साथी है, आप गए हो कहा एक mall में, ठीक है, अब एक दोस्त को आपके लग गई भूख, तो उसको जहाँ पे food counter था, वो वहाँ चला गया, ये आप थे और ये आपका पूरा आपके साथी हो का क्या था, group था, जैसी आप लोग mall के अंदर गए, ठीक है, आपके एक friend को लग गई क्या भूख, वो चला गया कहा, जहां पे खाना था, food counter पे चला गया, दूसरे दोस्त को याद आया, कि यारा थोड़ी सी दवाईयां लेनी थी, तो वो कहां चला गया भाई, medical shop पे चला गया, तीसरे दोस्त को याद आया, कि यार मैं तो ठक गया हूं थोड़ा सा, एक काम करता हूं, जाकर के बै गया, चौते दोस्त को याद आया, कि थोड़ी सी grocery shopping करनी थी, तो वो कहां चला गया, grocery shopping करने चला गया, अब इस case में आपको क्या समझ में आया, कि आपके दोस्तों की अलग-अलग requirement थी, उस requirement के हिसाब से आप लोग गए तो सब साथ में थे mall, लेकिन mall में जाके क्या हुआ आप लोग disperse हो गए, split हो गए, क्योंकि आपकी requirements कैसी थी, अलग-अलग थी, आप सब दोस्तों की requirement अलग-अलग थी, किसी को कोई ठाक गया था तो कोई बैट गया, किसी को दवाई लेनी थी, किसी को खाना-खाना था, किसी को grocery shopping करनी थी, तो अलग-अलग जरूरत के हिसा आप से, क्या हुआ, दोस्त आपके split हो गए, similarly ये case यहाँ पे भी हो रहा है, मेरे जो आप से सवाल था कि आखिर ये white light का dispersion हो क्यों रहा है, क्योंकि भाई, ये जो constituent colors निकल रहा है ना, white light के, उनकी जरूरत कुछ ऐसी है, कि जैसी वो प्रेजम के बाहर निकलेंगी ना, वो क्या हो जाएंगी, अलग-अलग हो जाएंगी, यानि क्यों उनकी बीच में लडाई हो जाएगी, है ना, splitting हो जाएगी, वो हो जाएंगी, disperse, ठीक है, अब मेरा सवाल आप से ये है, कि आपको ये जो spectrum मिलता, पहला सवाल ये होगा कि dispersion हुआ क्यों, दूसरा सवाल ये है, कि ये जो spectrum है, वो हमें ऐसा का ऐसा क्यों मिलता है, कि पहले आएगा violet, फिर आएगा indigo, ठीक है, फिर आएगा blue, फिर आएगा green, फिर आएगा yellow, फिर orange, फिर red, हमें हमेशा ये वाला band ही क्यों मिलता है, for a change ऐसा नहीं हो सकता क्या, कि blue की जगा हमें मिल जाए violet, indigo की आस नाइंथ में आपने अगर पढ़ा होगा, अच्छे से sound chapter, तो उसमें sound की speed क्या होती है, आपने पढ़ा होगा, sound की speed होती है, lambda into new, lambda क्या होता है भाई, lambda होता है, wavelength, sound wave का जो wavelength है, वो ठीक है, फिर इसके बाद में, mu क्या होता है, new होती है, frequency sound wave की, अब ये जो formula है ना बच क्या हो गई, light की frequency हो गई, अब हमने क्या किया है, हमने लिया है एक prism, उसको रखा है कहा, sunlight के सामने, sunlight के सामने जब हम रखेंगे, तो जो sun से आ रही होंगी, sunlight, उसके frequency क्या होगी, बच्चो, frequency हो जाएगी constant, frequency थोड़ी ना change होगी, क्यों, क्योंकि frequency depend करती है source के उपर, और source तो हमारा क्या है, same ही है, source क्या है, sun है, तो उससे निकलने वाली जो sun rays होगी, sunlight होगी, उसकी frequency क्या होगी, बराबर होगी, तो हम एक काम करते हैं, हमारा ये जो light की speed का जो formula इससे हम frequency का term निकाल देते हैं, क्या किया हमने, frequency का term हमने निकाल दिया, क्योंकि light की जो frequency होती है, वो किस पर depend करती है, light के source पर depend करती है, source क्या था हमारा sun था, तो उससे निकलने वाली जो sunlight होगी, उनकी frequency क्या होगी, सेम होगी, इसलिए हमने light की speed का जो formula है, उससे हमने frequency का term कर दिया है, eliminate अब हमारे पास क्या बचा है भई, हमारे पास बचा है, अब light की speed is equals to lambda, lambda मतलब क्या, light की velocity आ गई आपको बात समझ में, यह क्या है, यह है light की speed, और यह क्या है, यह है wavelength, lambda क्या है भई, wavelength है किसका, light का, इतना clear है आप सबको अब हम आगे बढ़ते हैं, पहला formula यह आ गया, यहां से हमको क्या बराबर होती है, ठीक है अब जरा वापस आओ, refraction पे, तो अगर आपको, आपने refraction अच्छे से पढ़ा होगा, तो उसमें मैंने आपको refractive index भी पढ़ाया था refractive index का formula क्या होता है refractive index का formula होता है, n is equals to c upon v, अब यह जो हमारा glass का जो prism है इसमें से अलग-अलग color की light निकल रही है याने कि इस glass के prism का जो refractive index होगा न, वो हर light के लिए अलग होगा अभी तक तो हम क्या करते थे, सिर्फ एक ही एक light जो है निकालते थे, prism से इसलिए glass का जो refractive index होता था वो constant होता था, वो कारण हर एक color की light के लिए prism का जो refractive index होगा वो भी क्या हो जाएगा अलग हो जाएगा, तो एक काम करते हैं हम दो rays को लेते हैं एक ray हो गई अपनी, दो color को लेते हैं, हम एक color लेते हैं, अब अपना red और दूसरा हम लेते हैं, क्या अपना violet, तो भाई, red color की light के लिए, अभी मैंने आपको बताया कि हमारे prism से, जो spectrum निकल के आ रहा है, seven colors का तो हमारे prism का जो refractive index होगा, वो हर color की light के लिए, क्या होगा, change हो जाएगा अब अगर मैं focus कर रही हूँ red light के उपर, तो इस red light के लिए, मेरा जो glass का prism है, उसका refractive index कितना हो जाएगा, refractive index हो जाएगा nr, nr क्या है, refractive index है, glass का, किस चीज़ के लिए red color की light के लिए, चीक, फिर इसके बाद में is equals to c, ये क्या है, light की speed है, कहा vacuum में, भाई सभी light जो होती है, सभी type की, सभी color की light जाएगा, वो red हो, blue हो, white हो, दुनिया में किसी भी color की light ले लो, वो एकी speed के साथ travel करती है, कहाँ, vacuum में या फिर air में, जैसे ही वो medium में आती है, तो medium में आ करके, उनकी जो speed है, वो change हो जाती है, ठीक, तो अब जो red color की light है, उसकी speed कितनी ले ली, हमने vr ले ली, क्या ले ली हमने vr ले ली, आए आपको बात समझ में, तो अब देखो c तो जो है, वो constant ही रहता है तो हम क्या करते है, c को हटा देते हैं अभी इस चीज़ से, तो हमने क्या देखा, कि जो refractive index है prism का red light के लिए वो किसके inverse proportion में है जो red light की speed है glass में, उसके ठीक है, जो red light की speed है, glass में उसके inverse ratio में है उसके inverse proportion में है अब ज़रा ये वाला formula देखो इस वाले formula में हमने क्या calculate किया था क्या conclude किया था, कि light की speed होती है, वो किसके बराबर होती है, light की wavelength के बराबर होती है तो भाई जो red light की जो speed होगी velocity होगी वो किसके बराबर होगी उसके wavelength के बराबर होगी तो मैं यहाँ VR की जगा क्या लिख देती हूँ मैं लिख देती हूँ यहाँ पे 1 upon lambda r, lambda r क्या है wavelength है red light की, क्या किया मैंने सबसे पहले मैंने जो refractive index का formula था, वो मैंने calculate किया, मैंने आपको बताया कि हर एक light के color के लिए प्रिज्म का जो refractive index होगा वो क्या होगा, अलग हो जाएगा, क्यों? क्योंकि अभी तक तो हम एक ही type की light जो है ना, प्रिज्म से पास कर आ रहे थे जिसके कारण refractive index ग्लास का या प्रिज्म का सेम था लेकिन अपके और डिफ्रेंट कलर्स निकल के आ रहे हैं प्रिज्म से तो हर एक light के color के लिए जो refractive index होगा हमारे ग्लास के प्रिज्म का, वो change हो जाएगा मैं अभी focus कर रहे हूँ हूँ red light के ओपर तो red light के लिए जो ग्लास का refractive index है, वो कितना हो जाएगा प्रिज्म का nr, formula क्या होता है refractive index का, refractive index is equals to c by v सब ही color की lights same speed के साथ, vacuum या air में travel करती हैं लेकिन जैसे ही क्या होगा, median change होगा उन सब की velocities हो जाएगी change, तो इस c वाला, जो c light के लिए, वो किसके बराबर हो जाएगा वाई, वो हो जाएगा बराबर speed of red light ठीक है, अब क्या करेंगे ये वाला जो formula था, इससे मैंने पता किया था, कि light की जो speed होती है वो किसके बराबर होती है, light की wavelength के बराबर होती है, तो मैंने इस v r की जगा क्या लग दिया? Lambda R. Lambda R क्या है? यह है red light की wavelength. अब आपको यह तो पता ही होगा, कि अगर किसी भी medium का refractive index जादा होता है, मतलब क्या? वो denser होता है. dancer होगा मतलब क्या? उसमें reflection भी होगा जादा. Refraction होगा जादा क्या? मतलब bending light की क्या होगी? जादा होगी. ठीक है? लाइट की bending क्या होगी? जादा होगी. यह जो relation है ना, इसको फटा फट से अपने copy में कर लो, copy, अपनी notebook में कर लो copy और इसके उपर कर दो star mark. यह कभी मत बू कि भाई जो refractive index है, वो किसके directly proportional होता है? कि जिस medium का refractive index होगा जादा, उस medium में reflection होगा जादा, याने कि light की bending होगी जादा. और medium जो है, जो refractive index है, किसी भी medium का, वो किस पर depend कर रहा है? light की जो velocity है, या light की जो wavelength है उस पर. ठीक है? अब इस पूरे formula से में क्या conclude कर सकती हूँ? क्या मैं मतलब निकाल सकती हूँ? कि अगर red light की जो wavelength है, वो कैसी होगी? कम होगी. अगर red light की wavelength कैसी हो गई भाई? कम हो गई. याने कि जो refractive index होगा, glass का red light के लिए, वो क्या हो जाएगा? जादा हो जाएगा. ओव्यस ये बात है ना, inverse proportion में है. यहाँ wavelength होगी red light की कम, तो glass क जो refractive index होगा, red light के लिए, वो क्या हो जाएगा? जादा हो जाएगा. जादा हो गया मतलब क्या? उधर पे reflection हो जाएगा, जादा. यानि कि bending क्या हो जाएगी, बच्चों? जादा हो जाएगी. ठीक है? फिर इसके बाद में, अगर मैं बोलू, जो मेरा red light है, उसकी जो wavelength है, वो क्या हो गई? जादा हो गई? तो जो मेरा glass का prism है, उसका जो refractive index है, red light के लिए, वो क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा. refractive index कम हो गया, मतलब क्या? उसमें refraction हो जाएगा, कम, यानि कि bending क्या होगी? कम हो जाएगी. आई आपको बात समझ में, अभी तो मैं आपके सिर्फ red light के उपर चर्चा कर रही थी. अब आपको यहाँ पे जितने भी colors मिल रहे हैं ना, उन सब को ले लो. orange ले लो, indigo ले लो, yellow ले लो, violet ले लो, जो मन कर रहे हैं आप ले लो, सब के उपर यही rule अपलाए होगा. तो मेरा जो आपसे सवाल था, कि आखिर क्यूं हमेशा white light की splitting के दौराण, dispersion के दौराण, यह पूरा का पूरा spectrum हमें मिलता है, ऐसा का ऐसा. कभी यह नहीं होता कि lights का sequence change हो जाए. क्यूं पूरा खेल है किसका? इस formula का. इन सभी lights की wavelength का और prism का जो refractive index है उसका. ठीक है? इस diagram को आप ध्यान से देखो. यहाँ पे देखो, जो white light आ रही है, उसमें से जो यह split होगी जब white light अपने constituent colors में, तो सबसे ज़ादा ऐसा कौन सा color है? जिसमें reflection बहुत ज़ादा हुआ, यानि कि bending बहुत ज़ादा हुई ह तो आप बोलोगे, violet. अभी जब हम reflection पढ़के आ रहे थे, glass prism के तुरू, उसमें आपने देखा था, कि prism क्या करता है? जो भी incident ray आती है, उसको base की तरफ क्या करता है? reflect करता है, base की तरफ bend करता है. याद है ना, incident ray आ रही थी यहाँ और emergent ray निकली थी इधर, है ना, prism के case में. Similarly, यहाँ क्या होता है? white light जो आएगी ना, उसको यह क्या करेगा? glass का prism, नीचे की तरफ, base की तरफ क्या करेगा? bend करने की कोशिश करेगा. सबसे ज़्यादा नीचे कौन है? सबसे ज़्यादा नीचे है violet color, यानि कि सबसे ज़्यादा bending कहा हुई है? violet color पे ही bending हुई है bending हुई है, मतलब क्या? reflection ज़्यादा है, यानि कि जो मेरा glass का prism है, उसका refractive index, violet color के लिए ज़्यादा है. क्यों ज़्यादा है? क्योंकि wavelength कम हो गई? आ रही है बात समझ में, यह पूरी कहानी, पूरी कथा मैंने क्यों सुनाई थी? मेरा dispersion तो बहुत ही छोटा सा topic था, कि dispersion होता क्या है light का? white light का, तो white light जब एक glass prism से पास करती है, तो वो अपने seven constituent colors में split होती है, seven constituent primary colors में, या seven dominant colors में split होती है, और वो जो बंडल होता है पूरी light का, seven constituent colors का, उस bundle को हम क्या कहते है, spectrum कहते है, और वो यह bundle होता है, विब ग्योर, rainbow colors, ठीक है? दो सवाल थे मेरे आपसे, कि पहला सवाल यह था, कि आखिर यह dispersion होई क्यों रहा है, तो आपने बोला, कि मैं, जो हमारे friends का, आपने example दिये था, उससे हमें समझ में आय दूसरी चीज क्या, कि हमें हमेशा यही वाला band क्यों मिलता है, यही वाला spectrum क्यों मिलता है, क्यों इन colors का sequence चेंज नहीं हो जाता, मुझे पता है कि यह spectrum हमें क्यों दिख रहा है, seven colors क्यों दिख रहा है, मुझे, क्योंकि हमारी light केवल in seven colors के band को ही देख पाती है, वरना हमार में colors का जो sequence दे वो change क्यों नहीं होता वो इसलिए नहीं हो पाता क्योंकि यह पूरा formula दिख रहा है आपको relation दिख रहा है इस relation के कारण कि भाई जिस भी light के color की wavelength क्या होगी जादा होगी उस color के लिए उस light के color के लिए जो glass का prism है उसका refractive index क्या कम हो जाएगा याने की उसमें reflection कम हो जाएगा bending कम हो जाएगी उस light की जैसे कि यह जो red light है जरा आप इसकी bending देखो glass prism में काफी कम हो रही है prism की यह tendency होती है कि जो incident rays आ रही है ना उसको reflect कहा करें नीचे की तरफ करें सबसे कम नीचे कौँ है सबसे कम नीचे तो देखो red वाली है सबसे कम नीचे मतलब गौन जो सबसे उपर है उपर कौन है red light है क्यों red light है क्योंगी इसके wavelength है ना वो कैसी है तो glass prism का जो refractive index है red light के लिए वो कैसा है कम है याने की रिफ्रेक्शन होगा कम रेट लाइट का रिफ्रेक्शन हो जाएगा कम वॉयलेट सबसे नीचे क्योंकि इसकी जो वेवलेंद है वॉयलेट कलर की लाइट की वह कैसी है कम है जिसके कारण ग्लास प्रिज्म का जो रिफ्रेक्टिव इंडेक्स है वॉयलेट कल जादा है याने कि रिफ्रेक्शन काफी जादा होगा इसे लिए तो वॉयलेट कलर रिफ्रेक्ट होकर के बिल्कुल प्रिज्म के नीचे आ गया आर यह बात आपको समझ में I hope यह आपको clear हुआ होगा बच्चो आप चाहो तो इसका जली से screenshot भी ले सकते हो कि यह पूरा हमने formula किस तरह से देखा जाए तो यह कभी आपको पूछा नहीं जाता है ठीक है यह formula निकालो यह formula निकालो बस आपको यह relation हमेशा ध्यान रखना होता है clear है आप सबको I hope यह चीज आपको समझ में आई होगी चलो अब हम बढ़ते हैं अपने next topic पे next topic क्या है यह रहे causes जो मैंने आपको बताया था कि light rays or different colors travel with same speed in vacuum and air but in other medium they travel with different speed and bend through different angles which leads to the dispersion of light कि आखेर cause क्या है तो अभी आभी हमने देखा कि vacuum और air में तो जो light है different colors की light जो है वो एक एकी speed के साफ जोनल travel करेगी लेकिन जैसे ही medium के अंदर आती है किसी भी दूसरे medium के अंदर उनकी wavelength क्या हो जाती है गाम हो जाती है wave length कम हो जाय speed के साथ क्या होंगे बाहर निकलेंगे और अलग-अलग angle बना करके निकलेंगे angle क्यों अलग बन रहा है वो भी wavelength के कारणी बन रहा है क्यों क्योंकि जो glass prism का जो refractive index है न वो change हुआ जा रहा है ये चीज आपको बहुत अच्छे से ध्यान से समझनी होगी बच्चों कि आखे dispersion का cause हो क्यों रहा है जो मैंने आपको बताया था कि आप और आपके दोस्त गया हो shopping mall में एक बच्चे को लग गई प्यास तो वो चला गया कहाँ पानी पीने एक को भूक लग गई तो वो चला गया खाना खाने एक थक गया था तो वो rest करने लगा दूसरे को shopping पर जाना था ये अलग-अलग split क्यों हो गया बच्चे आपका जो group है वो split क्यों हो गया क्योंकि उन बच्चों के requirements अलग-अलग थी यहाँ पे white light से different constituents colors क्यों निकल के आ रहे हैं क्योंकि different colors की जो speed होती है vacuum में एयर में वो तो बराबर होती है लेकिन जैसी ही different colors की light एक particular medium के अंदर आएंगी उनकी wavelength अलग हो जाती है wavelength अलग हो गई तो क्या होगा उनकी जो velocity है जो speed है different colors की light की वो हो जाएगी change तो अलग-अलग velocity के साथ जो है बाहर निकल जाएंगे prism के और अलग-अलग angle बना करके angle किस पर depend करेगा वो depend करेगा glass prism का जो refractive index होगा उस particular color के लिए light के color के लिए उस पर depend करेगा ठीक है red light has the maximum wavelength and violet के पास हम बोलते हैं कि minimum wavelength होती है इसलिए जो red light है वो prism से जो है deviate होगी सबसे कम और सबसे पहले निकलेगी और जो violet light होगी जो कि उसकी wavelength कैसी है कम है इसलिए हम बोलते हैं कि उसकी जो speed होगी वो भी कम होगी और वो maximum deviate होगी ठीक तो wavelength is directly proportional to velocity and velocity is inversely proportional to deviation अगर वो वाला relation difficult लग रहा हो तो इसको तो जरूर से याद करी लेना कि light की जो wavelength होती है वो directly proportional होती है light की velocity के velocity inverse proportion में जाती है कि इसके deviation के ठीक है तो इस topic में हमने white light का dispersion समझ लिया है इस lecture को हम यही finish करते हैं next lecture में हम बात करेंगे white light के recombination की ठीक है white light के recombination की बात करेंगे और साथ साथ में rainbow formation भी देखेंगे बड़ा मजा आने वाला उस session में miss मत करेगा तब तक आप क्या करेंगे हमारी जो official website है magnetbrains.com उसको विजिट कर लेना जहांपे आपको सभी chapters के video lectures मिलेंगे playlist में साथ ही साथ सभी topics के होंगे वापे आपको notes भी available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnetbrains thank you for watching hello everyone इस lecture में इस session में हम पढ़ेंगे दो topics first topic होगा आपका recombination of white light और दूसरा होगा rainbow formation बच्चो प्रीविस lecture में हमने पढ़ा था white light का dispersion या उसकी splitting किसमे 7 constituent colors में अब एक काम करते हैं इस splitting को कर देते हैं उल्टा उल्टा कर देंगे तो क्या हो जाएगा हमारा ये वाला topic याने की recombination of white light तो first जो चीज हमें पढ़नी है first topic जो हमें पढ़ना इस lecture में वो क्या होगा recombination of white light तूसरी चीज dispersion of white light का एक बहुत ही सुन्दर natural application जिसको हम कहते है rainbow तो हम इस lecture में पढ़ेंगे rainbow formation भी तो आज के इस lecture का इस session का मैंने target कर दिया है set तो जब भई target set है तो दे रहें किस बात की चलिए start करते हैं आज का यह हमारा lecture इस विभूती खरें वेलकम टू मैंने ब्रेंज जहां पर आपको सभी चाप्रस के वीडियो लेक्ट्रस मिलने वाले हैं बिल्कुल free of cost यहने कि magnet brains में आपको दो चाप्रस परने के बाद किसी भी तरह का payment करने की या package लेने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुचा रहा है quality education बिल्कुल free of cost इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज का यह session आज का यह lecture first topic के साथ recombination of white light के साथ देखो previous lecture में हमने पढ़ा था कि किस तरह से एक white light जब एक glass prism से पास होती है तो वो अपने seven constituent colors में split होती है actually white light तो बहुत सारे colors में split होती है लेकिन हमारी जो तो सुन्दर आखे है न यह क्या करती है कि वल उन साथ रंगों को ही देख पाती है उन साथ रंगों के band को ही देख पाती है इसलिए हम सोचते हैं कि white light सिर्फ जो है साथ color में split हो रही है ठीक है लेकिन वो सिर्फ साथ में 7 constituent colors में split होती है इतना clear है अब सबको वो जो साथ color का जो band होता है जो group होता है उसे हम क्या कहते हैं spectrum कहते हैं फिर हमारा यह सवाल था हमारी query थी कि क्यों हमेशा यह spectrum एक ही sequence में मिलता है यानि कि विब ग्योर में ही मिलता है कभी g की जगा green की जगा yellow नहीं orange की जगा red नहीं ऐसा क्यों नहीं होता और आखिर यह dispersion क्यों हो रहा है तो इसका हमने reason find out किया था कि हर एक light की color का क्या होता है उसकी एक अलग wavelength होती है अलग velocity होती है सब ही color की light, air और vacuum में same speed के साथ travel करती है लेकिन जैसे वो media में आती है ना उनकी wavelength अलग हो जाती है उनकी velocity अलग हो जाती ह different velocity और different wavelength के कारण क्या होता है जो glass prism है उसका refractive index हर एक light के color के लिए क्या हो जाता है चेंज हो जाएगा तो ऐसी light जिसकी wavelength है कम उसके लिए glass prism का refractive index है वो हो जाएगा जादा यानि कि glass prism उस particular light को क्या करेगा जादा reflect करेगा जादा bending हो जाएगी इसका मतलब वो जो light का color ह है वो prism के नीचे की तरफ आएगा तो वो जो bend है जो spectrum का जो sequence है वो क्यों होता है light colors के different wavelength और velocities के कारण ठीक है एक relation आपको याद रखना है क्या है वो relation कि भाई जो wavelength है जो wavelength है light की यानि कि अब इसको lambda भी लेख सकते हो lambda directly proportional होती है किस चीज के velocity of light के और यह velocity inversely proportional होती है किसक deviation के यह relation हमेशा याद रखना अब एक सवाल है क्या यह चीज मुझे पहले से पता थी मैंने discover करी थी obviously not मैंने भी यह चीज अपनी टीचर से ही सीखी होगी क्या मेरी टीचर ने चीज डिसकावर करी थी white light का dispersion बिल्कुल भी नहीं actually यह जो dispersion हो रहा ना white light का इसको discover करने वा है ना जब भी कोई अच्छी चीज करो तो लोग आई जाते हैं अच्छी चीज को रोकने के लिए अपोस करने के लिए बढ़े अच्छे से न्यूटन जी ने बोला था कि भाई जो हमारी white light है ना वो split हो जाती seven constituent colors में जैसी वो प्रिजम से बाहर निकलेगी glass prism से लेकिन को ने बोला कि भाई ऐसा कुछ नहीं है यह जो लाइट की जो splitting है ना वो इसलिए नहीं हो रही है क्योंकि white light different colors की बनी हुई है बल्कि इसलिए हो रही है क्योंकि प्रिजम के अंदर कोई magic हो रहा है actually white light कैसी है वो तो single ही है जब वो प्रिजम से निकलती है ना तो प्रिजम कर देता है कुछ magic जिसके कारें white light split हो जाती है seven colors में seven constituent colors में तो ये तो Newton जी की theory के बिल्कुल ही opposite हो गया Newton जी ने तो कहा था कि light बनी होती है different colors से तो obvious सी बात है जब वो split होगी तो वो different colors में तो split होगी ना लेकिन लोगों ने क्या बोला कि नई नी वो तो एक ही color से बनी होती है वो तो प्रिजम के अंदर कोई जादू है जिसके कारण वो different colors में split हो रही है अब Newton जी ने बोला ऐसे कैसे ये तो गलत बात हो गई पूरी theory है हमारी पूरा concept ही हमारा गलत कर दिया तो उनने क्या किया उनने एक्सपरिमेंट किया क्या किया उनने जो है ना अपने पहले वाले प्रिजम के सामने एक और प्रिजम रख दिया लेकिन upside down याने कि उल्टा प्रिजम रख दिया तो लोगों ने बोला कि ये क्या बात हुई अरे अगर तुमने पहला प्रिजम ऐसे रखा था तो दूसरे को भी तो इसी तरह से रखना चाहिए ना upside down रखने का क्या मतलब है तो Newton जी ने बोला कि देखो भई ऐसा है तुमने जो बोल है हम उसी के according चल रहे हैं तुमने क्या बोला कि magic कहा हो रहा है प्रिजम के अंदर हो रहा है white light तो singly light है तुमने बोला कि प्रिजम के अंदर magic है जिसके कारण जैसे ही white light उस प्रिजम के तुरू जाएगी वो split हो जाएगी किसमे seven colors में अब तुम्हारी इस चीज को दूसरे प्रिजम को पहले प्रिजम के सामने रखेंगे तो यह जो seven constituent colors जो split हो रहा है ना वो कहां जाएंगे वो जाएंगे दूसरे प्रिजम के अंदर as it is जाएंगे red का red, violet का violet, yellow का yellow, green का green और बाहर कैसे निकलेंगे बाहर भी कुछ इसी तरह से निकलेंगे क्यों क्यों constituent color नहीं, white light को split करने की property किसके अंदर होती है, प्रिजम के अंदर होती है, है ना, लोगों का तो यही कहना था, तो न्यूटन जी ने क्या बोला, कि आप जो कह रहे हैं हम उसी के according चल रहे हैं, आपने बोला कि प्रिजम के अंदर magic है, प्रिजम में जैसी white light आई, उसके constituent colors में वो split कर दी, प्रिजम ने, अब हमने दूसरा प्रिजम में रख दिया, तो आपके according, जब यह different color की light इस दूसरे प्रिजम के अंदर जाएंगी, तो क्या होगा, बाहर कैसे निकलेंगी, बाहर भी हम बोलते हैं कि different colors में निकलेंगी, different colors और splitting हो जाएगी, पहले तो एक अ उल्टा करके रखा, अब प्रिजम उल्टा क्यों करके रखा, जैसे मैं बोल रही हूँ, मैं जो बोल रही हूँ, वो आपको सुनाई देगा हर हालत में, अगर मैं ऐसे खड़ी हूं तो भी देगा, अगर मैं ऐसे पीछे गों के खड़ी हूं तो भी आपको सुनाई देगा अगर मैं upside down हो गई, inverted हो गई, तो भी जो मैं बोलूँगी आपको सुनाई देगा, देगा की नहीं देगा तो Newton जी ने भी यही reason दिया, कि हम prism को ऐसे रखें या ऐसे रखें कैसे भी रखें आपके according तो prism से निकलने वाली हर एक light को क्या हो जाना चाहिए, split हो जाना चाहिए, different colors में white light जा रही थी, उसको भी split कर दिया, अब इतनी सारी light rays जा रही है, second prism के अंदर उनको भी क्या कर देना चाहिए, split कर देना चाहिए, है की नहीं, तो इसलिए हमने उल्टा करके रख दिया prism लेकिन जब यह experiment हुआ, सब की बोलती बंद हो गई, कैसे बोलती बंद हो गई, देखो सारा, एक prism में से जब white light आ रही थी, वो आपने seven constituent colors में split हो गई लेकिन जब यह constituent colors दूसरे prism के पास गए, जो की कैसा रखा हुआ था, upside down, ultra रखा हुआ था, फिर क्या हुआ, जैसे यह colors अंदर गए, बाहर कैसे निकले, बाहर निकले white light के form में याने कि लोग जो बोल रहे थे न, कि prism करता है magic, prism white light को split कर देता है, वो हो गए यहाँ पे wrong proof उनके according, तो दूसरे side से, दूसरे prism से भी different colors की rays निकल नी थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, सिर्फ और सिर्फ एक single white light निकली तो लोगों की बोलती हो गई बंद की, अरे भाईया, हमने जो पहले oppose किया था न, न्यूटन जी की थियोरी का, वो बिल्कुल गलत था न्यूटन जी सही कह रहे थे, यहाँ पे क्या हो रहा है बच्चों, यहाँ पे light के dispersion का उल्टा हो रहा है उल्टा कैसे हुआ, क्योंकि हमने प्रिज्म को उल्टा रख दिया न्यूटन जी जो कह रहे थे न, कि हम तो आप ही क्या according चल रहे हैं अप की तियोरी के according white light different colors की बनी होती है जब वो prism से जाती है तो reflection होता है जिसके कारण different light colors की different velocities और wavelength के कारण वो अलग-अलग अपनी constituent colors में split हो जाती है जब उनके सामने आप एक ultra prism रख दोगे पहले prism के सामने तो चीजे क्या हो जाएंगी उल्टी ही तो हो जाएंगी ना उल्टा prism रख दिया तो reflecting surface इस वाले prism के जो reflecting surface है वो पहले वाले prism के reflecting surface से क्या हो गई opposite हो गई तो क्या होगा चीजें जो अभी process चल रही थी वो भी पलट जाएगी अभी तक क्या हो रहा था white light split हो रही थी constituent colors में दोसरा prism जैसे ही रखा तो जो different constituent colors है ना वो एक खटा हो गए किस में खटा हो गए एक white light में खटा हो गए और इसको ही हम क्या कहते हैं recombination of white light I hope यह चीज समझ में आ गई होगी कि कि किस तरह से Newton जी ने जो उनको oppose कर रहे थे कि आरे नहीं तुमको नहीं पता प्रिज्म के अंदर होता है magic ऐसा कुछ नहीं कि white light different colors की बनी हुई है ऐसा कुछ नहीं है प्रिज्म जो है ना हर light को split कर देता है तो Newton जी ने experiment करके बता दिया कि ज़रा अब बताओ कि अगर तुम्हारे according प्रिज्म के पास यह property थी कि वो जो भी light उसके अंदर आ रही है उसको वो split कर सकता था different colors में तो जब यह different colors आ रहे हैं दूसरे प्रिज्म में तो इसने क्यों केवल एक ही light में जो है ना एक ही light निकली इस प्रिज्म के बाहर क्यों और different colors में split नहीं कर दिया second prism ने I guess यह आपको समझ में आ गया होगा बस इतना ही सा था recombination of white light क्या बोलता है यहां पे Newton showed that the reverse of dispersion of light is also possible he kept two prisms close to each other one in erect position and other in an inverted position the light gets dispersed when passed through the first prism the second prism receives all the seven colors colored rays from first prism and combines them to the original white light this observation shows that the sunlight is made up of seven colors इससे क्या समझ में आया कि परिया जो हमारी सूरज की रौष्णी होती न वो भी किसके बनी होती है seven colors के बनी होती है तो इसी के साथ आज के हमारे lecture का जो आधा पार्ट है जब हमें recombination of white light समझना था वो हो गया है complete अब हम वरते हैं हमारे दूसरे topic के उपर जिसका नाम है rainbow formation and let me tell you one thing rainbow formation बड़ा easy है बड़ा कमाल का है ठीक है इसको समझने के लिए rainbow formation को समझने के लिए मैं चाहती हूँ यहां पर आप समझे पहले एक फिनामेना जिसे हम कहते हैं TIR पहले TIR समझ लो तो rainbow formation समझना जाना बिल्कुल बिल्कुल चुटकी बजाने का काम हो जाएगा आपके लिए ठीक है कैसे TIR क्या होता है TIR का full form होता है total internal reflection अब आप बोलोगे कि मैं reflection पढ़ रहे थे इतनी देश से यह reflection कहां से आ गया तो अगर rainbow formation समझना है तो आपको पहले TIR समझना पड़ेगा क्या होता है TIR इसको समझते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको लेना होगा पानी है ना थोड़ा सा लेना होगा क्या आपको पानी और उसके उपर चाहिए ओगी आपको क्या हवा यानि कि इस केस में denser medium कौन है हमारा पानी है और rarer medium क्या है हवा है अब मैं क्या करूंगी इस पानी के नीचे से torch जलाओंगी पानी के नीचे से वैंने क्या किया है torch जलाई है इस torch से obvious सी बात है incident rays आएंगी light की ठी अब क्या होगा आपको पता है कि जब incident rays इस डेंसर से rarer medium में जाती है तो क्या होता है नॉर्मल से दूर हो जाती है अब क्या हुआ एक incident ray आई यह जो surface यह क्या है यह वह interface जापे पानी और हवा मिलते हैं तो जैसे ही पानी से एक incident ray निकलके आई interface पे जैसे वह दूसरे medium में जाएगी उसका path change होगा कैसा होगा नॉर्मल से दूर हो जाएगा क्यों क्योंकि वह डेंसर से रहर medium में जा रही है तो path bend करने के लिए करवाने के लिए एक normal भी तो चाहिए है नॉर्मल हम कैसे बनाएंगे इस point of incidence पे कुछ नहीं बस एक perpendicular line बना देंगे इस इंटरफेस पे इस particular point पे हम देख रहे हैं कि भाई incident ray और normal की बीच में तो angle है नहीं याने कि angle इनके बीच का कितना हो गया angle of incidence 0 है ना क्यों क्योंकि incident ray ने जो दो medium का जो इंटरफेस था पानी और हवा का जो इंटरफेस था उस पे 90 डिगरी पे strike किया है याने कि normal और incident ray के बीच में angle कितना हो गया 0 डिगरी ठीक अब क्या हुआ एक दूसरी incident ray निकल के आई दूसरी incident ray निकल के आई और इसने इंटरफेस को suppose point a पे strike किया है अब क्या होगा ये भी बाहर निकलेगी कैसे निकलेगी बाहर normal से दूर होते हुए क्या करेंगे हमें काम करते हैं इस point A पे भी क्या बना देते हैं? एक normal बना देते हैं क्या करते हैं? point A पे भी हम बना देंगे एक normal इससे क्या होगा? कि अब जो हमारी refracted ray है वो कैसे बाहर निकलेगी? normal से दूर normal से दूर कैसे? कुछ इस तरीके से कैसे निकली? normal से दूर याने कि angle of incidence जो है वो छोटा हो गया angle of reflection से दिख रहा है angle of incidence कितना बना था? सबोज यहाँ पे बना था 20 degree का reflection angle of reflection कितना बन गया? 30 degree का बन गया refracted ray दूर होगी ना normal से अब क्या हुआ? एक और incident ray निकली एक और incident ray निकली और इसने पानी और हवा के interface को point B पे strike किया है अब इस point B पे भी हम क्या बनाते हैं? हम इस point B पे भी बना देते हैं एक normal फिर क्या होगा? फिर से जो refracted ray है वो कैसी निकलेगी? normal से दूर भागेगी तो यह लो भाग गई दूर अब यहाँ पे angle of incidence मालो कितने का था? यहाँ पे था 35 degree का angle of reflection कितना बना? angle of reflection बन गया 45 degree का आगे आपको बात समझ में फिर क्या हुआ? एक और incident ray निकली एक और incident ray निकाली और इसने पानी और हवा के interface को strike किया है point C पे इस point C को भी हम बना देते हैं C पे भी एक normal फिर से incident ray कैसी होगी? incident ray जो है normal से दूर भागेगी और ये लो और भाग गई अब यहाँ पे अपना जो angle of incidence था वो समझ लो कितने का था? सपोस 50 degree का था angle of incidence कितना था? 50 नहीं हम यह पर 40 40 ले ले लेते हैं, ठीके? angle of incidence कितना था? 60 degree का सही है? अब एक काम करते हैं हमें कब last incident ray लेते हैं ये ले ली हमने एक last incident ray जिसने की पानी के interface को पानी रहवा के interface को point D पे strike किया है इस point D पे भी हम क्या बना लेते हैं? एक normal बना लेते हैं ये लो जी बना ली हमने normal अब क्या हुआ? एक refracted ray निकलेगी refracted ray निकली कैसी? कैसी निकली? interface के along ही निकल गई नॉर्मल से तो उसको दूर भागना था लेकिन इतनी गजब दूर भागी कि जो पानी रहवा का इंटरफेस साना उसके along ही भाग गई यानि कि refracted ray निकली नॉर्मल के साथ कितना एंगल बना लिया? 90 डिगरी का एंगल बना लिया ठीक? क्या किया? जब incident ray ने normal के साथ x जब incident ray ने normal के साथ कितना एंगल बनाया है? x बनाया है यानि कि angle of incidence कितना है? अपना x है तब हमने क्या देखा? कि refracted ray ने क्या कर लिया 90 degree का angle बना लिया refracted ray ने normal के साथ ठीक है अब क्या होगा अब काम करते हैं एक और incident बस एक last incident ray हम लेते हैं एक और हमने incident ray ली है कुछ इस तरीके से इस point पे भी हमने क्या बना दिया normal बना दिया लेकिन अब जो refracted ray है ना वो क्या होगी वो बाहर नहीं जाएगी यानि कि reflection के बाद में refracted ray को तो medium change करके उपर जाना चाहिए था है ना लेकिन यहाँ पर क्या हुआ यहाँ तो उल्टा गूम के वापस ही आ गई पानी से निकली थी और पानी पर ही वापस आ गई तो क्या यह reflection कहलाएगा बिल्कुल नहीं कहलाएगा यह क्या कहलाएगा बच्चों यह कहलाएगा total internal reflection अब यह reflection नहीं यह हो गया अपना reflection क्या हो गया यह अपना reflection हो गया ठीक और इस एंगल को यह जो X वाला आपने एंगल निकाला था ना इसी को हम क्या कहते हैं इसी को हम कहते हैं भई critical angle of incidence क्या कहेंगे critical angle of incidence यानि कि incident ray ने normal के साथ कुछ इस तरीके का angle बनाया कि refracted ray ने normal के साथ 90 degree का angle बनाया अब अगर incident ray इस critical angle के ज़ादा बड़ा angle बनाएगी नोर्मल के साथ तो अब जो reflected ray होगी ना वो refracted ray नहीं कहलाएगी वो reflected ray कहलाएगी क्यों क्यों कि इस critical angle के बाद reflection होगा ही नहीं क्या होगा सिर्फ और सिर्फ reflection होगा याने कि जिस medium से light गई थी उसी medium में वापस आ जानी है इस पूरे फिनामेना को हम क्या कहते हैं इसे हम कहते हैं TIR फिर से मैं बता देती हूँ नीचे था अपना पानी, उपर था अपना air, नीचे था dancer medium, उपर था rarer medium जब एक light dancer से rarer medium में जाती है, तो वो क्या होती है, नॉर्मल से दूर भाग जाती है है ना, दूर भाग जाती है, यहाँ पर क्या हो रहा था, देखो, incident ray, angle of incidence कितना बना रही थी, normal के साथ, 20 degree का तो refracted ray ने कितना बना लिया, 30 degree का, यानि कि normal से दूर भाग रही है वो, angle of incidence कितना है, 35 degree, angle of reflection कितना है, 45 degree, angle of incidence कितना है, 40 degree, angle of reflection है, 60 degree, अब एक angle, incident ray ने कुछ इस तरह का बनाया, कि refracted ray ने normal के साथ, 90 degree का angle बना लिया, यानि कि अब वो interface के along ही चली गई, refracted ray, ठीक, फिर दूसरी incident ray ने क्या किया, यह जो x angle बनाया था, incident ray ने, जिसके करण refracted ray ने 90 degree का angle बनाया, normal के साथ, उससे भी बड़ा, उससे भी जादा का angle बना दिया, इसने normal के साथ, तो क्या हुआ, reflection हुआ ही नी, light घूम के वापस पानी में ही आ गई, तो यह जो x angle था न, incidence का, इसको हम क्या कहते है, critical angle of incidence कहते हैं, यह कौन सा angle है, जब refracted ray बनाती है, normal के साथ, 90 degree का angle, और अगर आपका कोई भी angle of incidence, angle of incidence, इस critical angle of incidence से ज़्यादा हुआ, उस case में, reflection होगा ही नहीं, reflection हो जाएगा, और उस पूरे case को, पूरे फिनामेना को हम क्या कहते है, बच्चो, TIR कहेंगे, आ गई आपको बात समझ में, कि जब angle of incidence, critical angle of incidence से ज़्यादा होगा, तो reflection होगा, light same medium में वापस आ जाएगी, reflect नहीं होगी, इसका फटा फट से ले लो एक screenshot, ध्यान रखना यह बारवी में है, अभी मैंने आपको समझा दिया, क्योंकि हमें rainbow formation समझना है, TIR समझ में आ गया, तो rainbow formation कुछ भी नहीं है, फटा फट से ले लो इसका screenshot, मैं हो जाती हूँ, frame के बाहर, on the count of 5 आप इसका screenshot लेंगे, so 5, 4, 3, 2 and 1, I hope आपने इसका screenshot ले लिया होगा, TIR भी आपको समझ में आ गया होगा, अब मैं इसको करती हूँ, रब, अब जो rainbow formation है ना बच्चों, उस पे आ आते हैं, rainbow formation 3 step process होती है, पहली कौन सी होती है, पहली होती है, reflection, दूसरी होती है, TIR, और तीसरी क्या होती है, तीसरी भी होती है, reflection, याने कि दो reflection के बीच में TIR का बन जाता है sandwich, कैसे, यहाँ पर मैं एक बनाती हूँ, क्या, बड़ी सी water droplet, अब आप बोलोगे, water droplet कहां से आ गई भाई, rainbow कब दीखता है, जब बारिश होती है, बारिश होती है मतलब क्या, atmosphere में present होते है, छोटे-छोटे से water droplet, और हर एक water droplet किसकी तरह behave करता है, भाई, behave करता है, प्रिजम की तरह, हर एक छोटा सा छोटा water droplet behave करेगा, प्रिजम की तरह, ठीक है, अब क्या हुआ, आई क्या solar light हमें पता है अभी अभी हमने पढ़ किया है कि sun से निकलने वाली जो किरन होती है वो भी कैसी होती है white light होती है अब क्या हुआ जैसे ही सूरत से किरने आई sun light आई इस water drop rate के पहले surface पे इसने strike किया अब क्या होगा यह कहा से आरी थी? यह आरे थी solar light sunlight हवा से गई कहा water drop rate के अंदर याने की pानी के अंदर एक कौन से medium से आरी है यह आरी है एक rare air से denser medium में और हर एक water drop rate किसकी तरफ बेहर कर रहा है प्रिजम की तरह कर रहा है act याने कि क्या होगा, जैसे ही white light इस prism के अंदर जाएगी, क्या होगा, यह जो water droplet है न, इसको split कर देगा किसमे, इसके seven colors में, किसमे split कर देगा भाई, split कर देगा इस white light को उसके seven constituent colors में, आई बात आपको समझ में, कैसे यह चीज possible हुई, अब भी तक तो हम prism के केस में पढ़ रहे थे, कि एक white light आई, और जब वो prism के बाहर निकलेगी, तो वो अपने seven constituent colors में split होकर के निकल जाएगी, मैंने आपको बोला, कि जब बारिश होती हैं, तो atmosphere में present होते हैं, छोटे-छोटे से water droplets, और हर एक water droplets behave करता है, किसकी तरह, एक prism की तरह, जैसे ही sun की किरने आई, sunlight आई, इस water droplets को strike करा, तो क्या होगा, जैसे ही sunlight अंदर जाएगी, इस water droplets ने sunlight को split कर दिया, किसमें, उसके seven constituents color में, ठीक है, अब काईदे से क्या हो जाना चाहिए था, इन सभी seven colors को बाहर की तरफ split हो जाना चाहिए था, है ना, बाहर की तरफ ऐसी की ऐसी निकल जाती, लेकिन हो सकता है कुछ absorb भी हो जाती, यानि कि कुछ हो सकती थी, क्या, reflect और कुछ हो सकती थी, absorb, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, अब absorb, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, हुआ क्या, हुआ ये कि यहाँ पे हो गया भी, total internal reflection, ये जो दूसरा surface था ना, water droplet का, जो कि एक prism की तरह काम कर रहा था, इसने क्या कर दिया, जितनी भी ये seven constituent colors आ रहे हैं ना, white light के, sunlight के, उन सब को totally internally reflect कर दिया, TIR का full form क्या होता है, total internal reflection ही तो होता है, ये जो दूसरा side था ना, water droplet का, इसने सभी seven constituent colors को अंदर ही अंदर totally internally reflect कर दिया, याने कि ये जो whip ग्योर है ना, ये कुछ दूसरे तरफ इस तरह से आ जाएगा, जो दूसरा end है, water droplet का, उस पे reflect हो करके कुछ इस तरीके से आ जाएगा, ऐसे कैसे हुआ, TIR कैसे हुआ, अभी पताया था मैंने, कि जब कोई incident ray, एक critical angle से बड़ा angle बना करके आती है, normal के साथ, तो reflection हो जाता है, याने कि जितनी भी constituent lights आ रहें थी ना, साथ अलग-अलग color की, इन्हों ने water droplet की surface पे किस तरह से incident किया, कि इनका angle of incidence बड़ा हो गया, critical angle से, किस से बड़ा हो गया, CR याने कि critical angle से बड़ा हो गया, इसलिए reflect होकर के बाहर नहीं निकली ये, नहीं ये absorb होई, क्या हुआ, ये total internal reflection हो गया, इनका, सब की सब अंदर की तरफ reflect हो गई, आई आपको बात समझ में, फिर क्या होगा, फिर से हम बोलते हैं कि, reflection हो जाएगा, ठीक है, reflection होगा, और ये सबी कि सबी lights, क्या होगी, बाहर निकल जाएगी, और हमको क्या दिख जाएगा भाई, हमको दिख जाएगा rainbow, आई आपको बात समझ में, इस तरह से आपको दिख जाएगा rainbow, ये पूरा rainbow formation की process थी, कहां से हमने start किया, हमने बाई TIR से start किया था, total internal reflection से, कि जब incident ray का, जब कोई incident ray कुछ इस तरह से, किसी surface पे, you know, incident हो, कि उसका जो angle of incidence हो, normal के साथ, वो कैसा हो, critical angle से जादा हो, उस time पे क्या होगा, reflection हो जाएगा, उसे हम कहते हैं, क्या, total internal reflection, अब जो rainbow formation है, वो three step process है, यानि कि पहले होता है, उसमें refraction, फिर होता है, total internal reflection, फिर होता है, refraction, कैसे, सबसे पहले white light आई, इस white light ने क्या किया, हमको पता है, कि जब बारिश होती है, तब ही rainbow दिखता है, बारिश होती ही, तो atmosphere में छोटे छोटे से क्या हो जाते है, water droplets आजाते हैं, और हर एक water droplet एक prism की तरह काम करेगा, ठीक, क्या हुआ, कि एक white light आई, यानि कि sun की किरण आई, sunlight आई, जैसे ही sunlight इस water droplet पे strike करेगी, एक surface पे, इस से क्या होगा, क्योंकि हमारा जो water droplet आप एक prism की तरह काम कर रहा था, sunlight को वो split कर उसके seven constituent colors में, ये देखो splitting हो गई, अब काईदे से तो इन constituent colors की light को बाहर निकल जाना चाहिए था, reflect होना चाहिए था, या फिर absorb हो जाना चाहिए था, लेकिन दोनों में से ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, हुआ क्या, ये अंदर ही अंदर reflect हो गई, क्यों reflect हो गई, इस TIR के स साथ हो गई, यानि कि जो seven colors की constituent lights आ रही थी ना, ये water droplet के दूसरे surface पे कुछ इस सरह से incident हुई, कि इनका angle of incident critical angle से हो गया जादा, यानि कि अब reflection नहीं होगा, है ना, काईदे से तो reflection होना चीछ था, प्रिजम से बाहर निकल, ये water droplet से बाहर निकल जाती, लेकि नहीं निक कल पाएं, क्यों, क्योंकि इन सब ही different colors की light का, जो angle of incidence है, नॉर्मल के साथ, वो कैसा हो गया, जादा हो गया, इनके critical angle के साथ, जिसके कारण अंदर ही अंदर क्या हुई, ये totally internally reflect हो गए, reflect होकर के कहां आएं भाई, reflect होकर के आ गए, हमारी water droplet के पहले वाले surface पे, पहले वाल पे आई, फिर क्या होगा, reflection होगा, और reflect होकर के बाहर निकल जाएंगी, जिसकी help से हमें मिल जाएगा rainbow, I hope बच्चा लोग आपको ये चीज समझ में आ गई होगी, कि कि किस तरह से TIR होता है, और किस तरह से rainbow का formation होगा, rainbow formation में क्या बोलते हैं भाई, a rainbow is a natural spectrum appearing in the sky after a rain shower, it is caused by the dispersion of sunlight by tiny water droplets present in the atmosphere, a rainbow is always formed in a direction opposite to that of the sun, obviously बात है ना, यहां से sun आ रहा है, तो rainbow का बनेगा, उसके opposite direction में तो बनेगा ना, क्यों? क्योंकि sun यहां है, तो उससे निकलने वाली जो sunlight है, जो water droplets आपको दिख रही होगे यहां पे, water droplets में पढ़ेंगी, फिर water droplets से पहले बार reflection होगा, TIR ह फिर reflect होकर कि कहां बनेगी, sun के opposite direction में बनेगी, the reflect, they reflect and disperse the incident sunlight, किसकी बात हो रही है, दे कौन है यहां पे भाई, दे हैं हमारे water droplets, तो water droplets क्या करते हैं, जो sunlight उनके पास आ रही है, उसको reflect करेंगे, disperse करेंगे incident ray को, and then reflect it internally and finally, इसको मैं हटाई देती हूँ, finally क्या करेंगे, reflect कर देंगे again, तो सबसे पहले क्या किया, incident rain को, sunlight की water droplets ने reflect किया, disperse किया, seven constituent colors पे, फिर totally internally reflect कर दिया, TIR, फिर इसके बाद में, क्या हुआ, reflect back कर दिया, atmosphere में, जिसके कारण हमें जो है, एक rainbow दिखाई दे गया, आई बात आपको समझ में, due to the dispersion of the light and internal reflection, different colors reach the observer's eye, a rainbow can also be seen on a sunny day, by looking at the sky through a waterfall or through a water fountain with the sun behind you, I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी बच्चो, recombination of white light समझ में आया होगा, rainbow formation समझ में आया होगा, तो आज के इस lecture को target को कर लिया है, हमने achieve दोनों ही topics को बड़े patience के साथ, बड़े ही अराम से समझा है, I hope आप इस session को करेंगे, enjoy, अब हम मिलेंगे हमारे next session में, next lecture में, जहां पर हम discuss करने वाले हैं, light के ही बारे में कुछ और नई बाते, कुछ और नए topics हम पढ़ेंगे, तो इस lecture के लिए इतना ही मिलेंगे हम अपने next lecture में, तब तक आप क्या करेंगे, हमारी जो official website है, magnetbrains.com, उसको visit कर लेना, जहां पर आपको सभी chapters के video lectures मिलेंगे, playlist में साथी साथ सभी topics की वहाँ पर होंगे, आपको notes भी available, so do visit our official website, magnetbrains.com, till then keep learning with magnet brains, thank you for watching. Hello everyone, a very good morning to all, students, आज के जितने भी lectures हो sessions होने वाले हैं न, उसमें हम मचाएंगे धूम, अब आप बोलोगी मैं धूम कैसे, तो भाई आज जितने भी हमारे lectures हैं, sessions हैं, उसमें हम discuss करेंगे कुछ real life events, जैसे कि अगर मैं आप से पूछू की sky का color क्या होता है, तो आप बोलोगी blue, और ये blue color सभी के लिए होगा sky का, ऐसे नहीं कि दो बच्चों को लगा कि blue है, और बाकी 3-4 बच्चों को लगा कि sky का color क्या है, pink है, तो sky का color blue ही होता है, लेकिन जैसी sunset और sunrise होता है, sky का color change हो जाता है, orange-ish, reddish type का दिखने लगता है, ऐसा क्यूं होता है, फिर इसके बाद में हम discuss करेंगे, कि जो stars हैं वो twinkle करते हैं, twinkle twinkle little star, हम सब ने पढ़ी है ये poem, आखिर stars twinkle करते हैं, तो फिर हमारी जो satellites हैं, जो हमारे planets हैं, वो क्यों नहीं twinkle करते हैं, ये चीज़े बच्चों हम सभी ने कभी ना कभी अपनी life में experience करी हैं, observe करी हैं, लेकिन कभी दिमाग नहीं लगाया, कभी अपने दिमाग में जोर नहीं दिया, कि आखिर ये चीज़ों होती तो हैं, लेकिन होती क्यों हैं, तो ये क्यों होती है इनी सवालों के जवाब हम find out करेंगे आज के हमारे upcoming lectures में, sessions में लेकिन उसके पहले हमें करना होगा revision क्या revision? हमने जो भी चीज़े पढ़ी है न कर, उन सब को हम करेंगे revise कैसे revise करेंगे भाई? तो भाई questions के form में, यानि की DPQs के form में daily practice questions तो आज के इस session में होने वाला है क्या DPQs को solve करना होगा? तो इस session का मैंने target set कर दिया है क्या है? हमको solve करने हैं भाई कुछ daily practice questions ताकि हम अपने chapter में आगे बढ़ जाएं पीछे का revise करके आगे बढ़ जाएं तो भाई जब हमारे lecture का, इस session का target हो गया है set तो फिर देरी किस बात की? तो चलिए start करते हैं आज का यह हमारा session DPQ session So this is Vibhuti खरे, welcome to Magnet Brains जहां पर आपको सभी chapters की video lectures मिलेंगे बिल्कुल free of cost, याने कि Magnet Brains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी पी तरह का payment करने की या package लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुँचा रहा है education, quality education, बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज का हमारा DPQ session question number one के साथ Version number one क्या है बई? What is dispersion? Dispersion क्या है? कल हमने पढ़ा था Dispersion को आप scattering मत बोलना Dispersion अलग चीज है, scattering अलग चीज है Dispersion हमें पढ़ा था कल, scattering हम पढ़ेंगे आज जो sky का color blue, red, orange हो रहा है ना अलग अलग time पे वो पूरी चीज होती है light की, sun light की scattering के कारण So scattering एक अलग चीज है और light का, white light का dispersion is different thing इस चीज को हम कैसे समझ सकते हैं? चलो, एक काम करते हैं मैंने आपको example दिया था, एक, कि आप एक लोग कांच का glass, ठीके? उसको आप जोर से क्या करो? नीचे फेको फ्लोर पे क्या होगा? टूट जाएगा, और विससी बात है कैसे टूटेगा वो? अपने छोटे-छोटे glass particles में टूटेगा ग्लास के कड़ों में वो टूट जाएगा, ठीके? अब दूसरा example, पहला example क्या था? ग्लास अमने तोड़ दिया दूसरा example, मैंने आपको पढ़ाया था, dispersion के टाइम पे कि आप और आपके दोस्त गये हैं कहां एक mall में अब आपके एक दोस्त को क्या हुआ? भूग लगने लगी तो वो चला गया food counter पे दूसरे दोस्त को क्या हुआ? उसको याद आया कि अरे मुझे तो थोड़ी सी दवाईया लेनी थी तो वो कहा गया, pharmacy में चला गया तीसरे दोस्त को याद आया किया मुझे थोड़ी सी grocery shopping करनी थी तो वो कहा गया, grocery shopping करने चला गया आपके चौते दोस्त को लगा यार कि मैं तो बड़ा थक गया हूँ, मुझे तो relax करना है तो वो क्या हुआ? कहीं chair थी वहाँ बैठने चला गया लेकिन क्या ये पॉसिबल नहीं है कि आपके दोस्त अपना अपना काम खतम करके वापस एक ग्रूप बना ले मतलब जब आप लोग आये थे मौल के अंदर आप एक ग्रूप में आये थे लेकिन आपके सभी दोस्तों को अपने अपने डिफरेंट काम से तो उन कामों को करने के लिए वो चलेगा अलग-अलग डारेक्शन में लेकिन वापस भी तो आना उनका पॉसिबल है ना अगर मैं आपसे बात करूँ पहले एक्जांपल की कि जहां आपने ग्लास को तोड़ा था तो क्या आप वापस उस तूटे हुए कांच के पार्टिकल से ग्लास बना सकते हो नहीं बना सकते एक बार जो ग्लास तूट गया तो तूट गया डिफरेंट अपने छोटे छोटे पार्टिकल्स में टूट गया तो टूट गया अब आप उसको दुबारा जोड़ करके एक ग्लास नहीं बना सकते तब ही तो डाट परती है कांज का ग्लास तोड़ने पर क्यों? क्योंकि वो वापस तो ग्लास बन नहीं सकता लेकिन हाँ आप और आपके दोस्त जब मॉल में गये हो अपने अपने काम करने के बाद दुबारा क्या हो सकते हो? आप रियूनाइट हो सकते हो वो चीज पॉसिबल है तो वो जो कांज का ग्लास तूटा है ना, that is scattering और जो आप और आपके दोस्त अलग-अलग directions में चले जाते हो मॉल के अंदर, जब आप वापस आ जाते हो अपने-अपने काम खतम करने के बाद इसे हम कहते हैं क्या? dispersion तो I hope आप कभी भी dispersion और scattering को अलग-अलग एक साथ एक आप नहीं मानोगे scattering अलग है और dispersion अलग है बहुत basic example से मैंने आपको समझाने की कोशिश करी है I hope ये चीज आपको समझ में आए तो ठीक है, dispersion क्या है भाई? dispersion के लिए हम बोलते हैं कि scattering of white light into constituents color भाई अभी-अभी मैंने आपको इत्ती पूरी कहानी बताई है कि dispersion कभी भी scattering नहीं होता तो हमारा जो first option है आगे तो पढ़ो ही मत कि white light का क्या हो रहा है पहली चीज क्या दिख गई आपको scattering word दिख गया तो option A तो हटाई दो अपने option list में से कि dispersion कभी भी light की scattering नहीं कहलाता है dispersion अलग है और scattering अलग है तो इसलिए option A तो होने से रहा ठीक है फिर इसके बाद में दूसरा option क्या है भी splitting of white light into only seven colors C क्या है splitting of white light into its seven constituent colors dispersion के लिए हमने बोला था कि सबसे पहले मैंने आपको prism बताया था कि prism क्या होता है है ना जो 3D structure होता है triangle का वो हो जाएगा prism अब prism में हम बोलते हैं कि जो उसका reflecting surface सडी जो reflecting surface होता है याने कि जो lateral या जो rectangular sides होती है prism की वहाँ पे जब आप एक white light क्या करोगे strike करोगे वो white light अंदर जाएगी prism के और बाहर कैसे निकलेगी seven basic या primary colors में बाहर निकलेगी इसे मैंने क्या नाम दिया था इसे हमें नाम दिया था dispersion dispersion क्या होता है जब एक white light एक glass prism के अंदर जाती है तो वो बाहर कैसे निकलती है split हो जाती है अपने seven primary dominant या फिर constituent colors में अब हमें हमेशा वो seven constituent colors ही क्यों देखने को मिलते हैं actually white light जो होती है बच्चों वो बहुत सारे colors की बनी होती है लेकिन जब वो split होकर के बाहर निकलती है obviously बात है ना जिस चीज़ की white light बनी होगी split होकर के भी तो उन ही colors में निकलेगी ना लेकिन जो बाकी colors हैं हमें देखते हैं क्योंकि एवल seven है क्योंकि जो बाकी colors होते हैं बच्चों उनको उन colors की band हमारी आखे नहीं देख पाती है हम उनी चीज़ों को देख पाते हैं जिन से related information हमारी आखों तक जाए और हमारा brain उस information को क्या करे प्रोसेस करे बाकी colors हमें नहीं देख पा रहे हैं क्यों? क्योंकि उनके band visible नहीं है हमारी आखों के लिए हमें सिर्फ और सिर्फ क्या दिखते हैं? हमें ये seven primary या dominant colors ही दिखते हैं लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि white light सिर्फ और सिर्फ इन ही colors की बनी होती है वो बहुत सारे colors की बनी होती है जिस इसकी light बनी होगी splitt होने के बाद वो उन्हीं चीजों में तो क्या हो जाएगी? है की नहीं? तो इस सवाल का जवाब क्या होना चाहिए? इस सवाल का जवाब होना चाहिए option C क्यों? क्योंकि option B में बोल रहा है कि सिर्फ और सिर्फ seven colors में ही वो क्या होती है? split होती है सिर्फ seven colors में नहीं होती है होती दो वो बहुत सारे colors में है लेकिन हमारी आखे केवल इन साथ primary colors को देख पाती है इसलिए हमें लगता है कि वो सिरफ seven colors में split हो रही है तो इसका option क्या होना चाहिए भाई इसका option होना चाहिए option C जहाँ पे dispersion क्या है splitting होती है white light की into its seven constituent colors Is that clear? आपको याद आ रहाओगा flashback में जाओ किस तरह से हमने dispersion of light को अच्छी तरीके से समझा था ठीक है? आए बात आपको समझ में चलो अब हम बात करते हैं हमारे next सवाल की अरे हाँ एक चीज और है यह जहाँ पे आपको डिस्क दिख रही है Newton ने यह जो पूरा dispersion है white light का इसको discover किस ने किया था? Isak Newton ने किया था उन्होंने अपने experiment को समझाने के लिए क्या क्या था? एक इस तरह की डिस्क ली थी seven constituent colors जो है जिसको हम क्या कहते हैं? भाई rainbow colors libgiore है ना? Biggiore कहते हैं तो इस विबिगयore की बनी हुई उन्ने क्या ली थी? एक डिस्क ली थी और इस डिस्क को उन्ने क्या किया? बहुत तेजी से घुमाया जब उन्होंने तेजी से घुमाया तो उनको क्या पता चला? उन्ने देखा कि सभी के सभी जो विब्ग्योर हैं वो क्या हो गए? डिसपीर हो गए, चले गए, कहां चले गए? तो भाई, वो कनवर्ट हो गए किसमे? वाइट लाइट में न्यूटन ने कई सारे एक्सपेरिमेंट करे थे अपनी जो डिसपोर्जन की थियोरी है वाइट लाइट की उसको प्रूफ करने के लिए उन में से एक एक्सपेरिमेंट तो हमने कल पढ़ा था प्रिस्मे वाला की हमने इनवर्टेट प्रिस्मे रख दिया था हमारी वाइट लाइट रिकंबाइन हो गई थी और दूसरा एक्सपेरिमेंट क्या था यह डिस्क वाला था उन्होंने विप ग्योर की इस तरह से क्या लिए थी एक डिस्क लिए थी और इस डिस्क को इन्होंने बहुत तेजी से गुमाया जब उन्होंने तेजी से घुमाया तो उन्होंने क्या देखा, क्या observe कि जितने भी विब्ग्योर है न ये हो गए disappear और क्या दिखाई देने लगी, एक white light दिखाई देने लगी ठीक है, तो इससे उन्होंने क्या conclude कि ये सब ही colors मिलके क्या बनाते है विब्ग्योर colors मिलके क्या बनाते हैं, एक white light बनाते हैं याने कि white light किसकी बनी होती है, विब्ग्योर की बनी होती है और जब वो split होगी, तो किस में होगी, विब्ग्योर में ही होगी आई आपको बात समझ में, चलो, अब हम बात करते हैं हमारे next सवाल की next question क्या है भाई, what is the refractive index of glass prism for different colors of light अब एक सवार हमने dispersion of light में पढ़ा था, white light में कि जो विब्ग्योर का जो pattern है न, वो हमेशा उसी pattern में हमें क्यों दिखता है चलो, ठीक है, हमें ये समझ में आगया कि जो white light है, वो बहुत सारे colors की बनी होती है लेकिन जब वो split होती है, तो भी obvious सी बात है, वो उन सभी colors में split होगी लेकिन हमें सिर्फ विब्ग्योर दिखाई देते हैं, क्यों? क्योंकि उन colors की bend हमारे आँखों तक पहाँचती है वो हमारे लिए visible है, लेकिन वो जो sequence होता है न, विब्ग्योर क्या क्या होता है, इसमें violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red हमें हमेशा यही sequence क्यों मिलता है? क्यों नहीं हमेशा हमें कभी yellow की जगा green देख गया blue की जगा orange देख गया, red की जगा violet देख गया, ऐसा क्यों नहीं होता? वो इसलिए क्योंकि कॉन responsible है? इनकी, इन सभी different color की lights की wavelength responsible है आखिर यह light की splitting हो ही क्यों रही थी? क्यों dispersion हो रहा था? अच्छा कासा हमारा प्रेज में था उस पे जो है ना, एक white light आ रही थी, जब जस्ती हमारी जो light थी, वो किस में split हो गई? इन सभी different colors में split हो गई, ठीक है? सवाल यही की splitting होई क्यों है? आप और आपके दोस्ट जब मॉल गएते हैं, तो अलग-अलग directions में क्यों चले गए? क्योंकि आप सब की अलग-अलग requirements थी, किसी को भूग लगी थी, किसी को पानी पीना था, किसी को rest करना था, किसी को shopping करनी थी, similarly, यह जो white light की different colors हैं, seven constituent colors हैं, यह prism से बाहर निकल के split क्यों हो गए? क्योंकि मैंने आपको बताया था, कि जग different color की lights air में और vacuum में travel करती हैं, तो इस अभी क्या करती है? same speed के साथ travel करती हैं, हवा में यह white light की form में कैसी आ रही थी? क्योंकि इन सभी different colors की speed क्या थी? same थी, तो air में यह एकी speed के साथ आ रही थी, लेकिन जैसी यह कहां गई? glass prism के अंदर गई, glass prism मतलग क्या? medium change हो गया, इस medium change के कारण क्या हुआ? यह अपनी, अपनी velocity के साथ क्या हो गई? बाहर निकल के आ गई, ठीक है? तो पहला reason क्या है? पहला, जो हमें dispersion बढ़ा था, कि dispersion होता क्या है? white light, जब एक glass prism के अंदर जाएगे, तो अपने seven constituent colors में split हो जाती है, लेकिन इस splitting क्यों हो रही है? क्योंकि भाईया, जब वो white light, जब यह सभी colors कहां travel कर रहे थे, air में travel कर रहे थे, vacuum में travel कर रहे थे, उन सब की velocity कैसी थी? same थी, same velocity के साथ जा रहे थे, इ जैसे ही, यह white light कहां पहुंची? glass prism के अंदर पहुंची? glass prism के अंदर क्या हुआ? medium change हो गया, तो यह जितने भी constituent colors की light है, वो अपने अपने velocity के साथ क्या होई? prism के बाहर आ गई, किसी की velocity जादा थी, किसी की velocity कम थी, अगर जादा थी, तो वो prism के पहले निकाल आई, जिसकी कम थी, वो थोड़ी देर बाद निकली, इसकी वज़े से, जो white light है हमारी, उसकी क्या हो गई? splitting हो गई, prism से निकलने के बाद, glass prism से निकलने के बाद, पहरी चीज, फिर दूसरी चीज यह, कि हमेशा हमें यही वाला pattern क्यों देखने को मिलता है, sequence change क्यों नहीं होता तो मैंने आपको एक relation याद रखनी के लिए क्या था? क्या था वो relation? कि भाई, जो reflection होता है, वो किसके inverse proportional होता है, भाई, वो inverse proportional होता है, light की wavelength के, reflection किसके inverse proportion में होता है, light के wavelength के, ठीक है, सबसे उपर हमें कौन सी light मिलती है? सबसे उपर मिलती है हमें red light, कौनसी light मिलती है भाई, हमें मिलती है सबसे उपर एक red light, red light क्यों मिलती है भाई, ज़रा दिमाग लगाओ, मैंने आपको बताया था, कि जो prism होता है, वो हमेशा light को अपने base की तरफ reflect होने के लिए मजबूर कर देता है, और सबसे base में कौन है, स हुआ इस relation के कारण, यह white light आ कहा से रही है, यह आ रही है sunlight से, तो sunlight से निकलने वाली सभी race की frequency क्या होगी, सेम होगी, एक formula मैंने आपको पताया था, v is equal to lambda into new, यहाँ पे v क्या है, यह light की speed, lambda क्या है, light की wavelength और mu क्या है, light की frequency, तो frequency क्या होगी यहाँ यहाँ पे, constant होगी सभी के लिए, क्योंकि source क्या है, सभी light का sunlight है, फिर इसके बार में velocity is equals to, क्या wavelength, अब इन सभी different color की जो lights है, इन सभी की क्या है, अपनी-अपनी velocity है, इसके कारण क्या हुआ, इन सभी की अपनी-अपनी क्या है, एक wavelength है, तो जिस light की wavelength होगी, कैसी कम, उसका refraction होगा, जादा, सबसे ज्यादा refraction, refraction मतलब होता क्या है, light की bending, यहाँ पर सबसे ज्यादा band कौन हो रहा है, सबसे ज्यादा हो रहा है band हमारा है, यहाँ पर violet color, इसका refraction violet color का सबसे ज्यादा है, इसका मतलब क्या, कि इसकी जो wavelength होगई, ज्याने किyorum, वो light, ऐसी colored light, जिसकी wavelength क्या है? जादा है, उसका reflection कैसा हुआ? प्रिज्म में कम हुआ वो light का color, जिसकी wavelength क्या है? कम है, उसका reflection कैसा हो गया? जादा हो गया इसी वजह से हमें हमेशा dispersion में यही विबग्योर का pattern sequence देखने को मिलता है कभी ऐसा नहीं होगा कि violet की जगा पहले red निकल आई या orange निकल आई या green की जगा पहले blue निकल आया आए आपको बात समझ में इसी के साथ हमने dispersion topic revise कर लिया दो ही questions में ठीक है? dispersion क्या होता है? white light बहुत सारे colors की बनी होती है तो obviously बात है जब वो glass prism में जाएगी तो split क्या होगी? उनी different colors में होगी लेकिन हमारी आखे सिर्फ उसकी जो साथ basic या dominant constituent colors है उनी को देख पाते हैं इसलिए हमें लगता है कि जो white light है वो किस में split हो रही है? seven constituent colors में split हो रही है splitting क्यों होती है बाई? क्योंकि ये जो जितने भी colored lights थी ये air और vacuum में तो एक ही speed के साथ travel करती है लेकिन जैसे ही ये कहां पहुंची glass prism में पहुंची medium अलग हो गया तो अपनी अलग-अलग velocity के साथ जो है निकल के prism के बाहर आ गई इसलिए split हो गई white light हमेशा विब्ग्योर का pattern हमें sequence यही क्यों देखने को मिलता है क्योंकि ये जो sequence है ये इस relation पर based होता है light की जो wavelength होती है वो inverse proportion में होती है उसके reflection से जिस light की wavelength होगी कम उसका reflection होगा जादा जिस light की wavelength होगी जादा उसका reflection होगा कम यहाँ पर हमसे क्या पूचा गया था what is the refractive index of glass prism for different colors of light तो क्या होगा भाई different for all सभी colored lights के लिए हमारे glass का basically जो reflection है reflection को आप किस से बोल सकते हो relate कर सकते हो मैंने आपको बताया था आप relate कर सकते हो उसको refractive index के साथ reflection को आप किस से relate कर सकते हो refractive index के साथ जिस medium का refractive index होगा जादा उसमें reflection भी होगा क्या जादा जिस medium का refractive index जादा उस medium में होगा reflection भी क्या जादा आई आपको बात समझ में तो यहाँ पे हमसे क्या पूछा जा रहा है कि भाई refractive index हमारे glass prism का different lights के लिए क्या होता है तो आपका answer होना चाहिए different for all क्यों क्योंकि सभी lights की velocity क्या है अलग-अलग है सभी lights की wavelength क्या है अलग-अलग है ठीक है रिफ्रेक्टिव इंडेक्स का formula होता है था क्या N is equals to C by V अब अगर मैं बोलू कि हमारे पास seven color की lights आ रही है तो red light के लिए भाई C तो सेम होता है light की speed in air या vacuum commission सेम होती है तो इस C को अगर मैं हटा भी दूँ तो भी कुछ जाएगा नहीं मेरा तो मैंने क्या देखा रिफ्रेक्टिव इंडेक्स किसके inverse proportion में आ गया है light की velocity के inverse proportion में आ गया है अब अगर यहाँ पर velocity मैंने लिखी है किस चीज की मैंने लिखी है velocity red light की तो जो refractive index होगा red light के लिए glass prism का वो अलग हो जाएगा फिर अगर मैं लिखू यहाँ पर velocity of blue color की light तो refractive index of glass prism for blue light वो भी क्या हो जाएगा अलग हो जाएगा ठीक है तो इस सवाल का जवाब क्या होगा option C कि refractive index जो होता है glass prism का सभी color की lights के लिए क्या होगा अलग-अलग होगा I hope यह चीज़ आपको समझ में आई होगी तर्ड question क्या है state the relation between refraction and wavelength of the light यह अभी अभी हमने पढ़ा था क्या होता है भाई refraction is inversely proportional to the wavelength of the light तो option B होना चाहिए आपका answer चीक है चलो अब हम बात करते हैं fourth सवाल की fourth question क्या है भाई what is the angle of deviation angle of deviation क्या होता है भाई angle between normal and emergent ray angle between incident ray extended forward and emergent ray extended backwards angle between two lateral surfaces of prism या फिर both B and C याद करो सबसे पहले हमने क्या पढ़ा था कल हमने जो lectures की start करी थी वो कहां से करी थी हमने करी थी एक prism के साथ हमने prism का structure पढ़ा था क्या होता है prism का structure वह एक triangle लो उसको पीछे की तरफ कीच दो बन जाएगा क्या prism कहने कि जो three dimensional structure होता है triangle का उसी को हम क्या कहते हैं prism कहते हैं prism के पास दो triangular surfaces होते हैं और तीन क्या होते हैं rectangular surfaces होते हैं सबी surfaces आपस में क्या होते हैं जोके हुए होते हैं inclined होते हैं दो lateral surfaces जैसे ये है अपना क्या prism ठीक है इसके पास क्या है भाई इसके पास है ये रहा एक triangular surface ये रहा दूसरा triangular surface इसके पास तीन rectangular surface भी होते हैं, एक बेस में, एक इधर वाला और तीसरा ओपोजेट वाला, फिर इसके बाद में सभी के सभी सर्फेसिस आपस में जुके होते हैं, इंक्लाइन होते हैं, पर्टिकुलर एंगल पे, दो लेटरल या दो रेक्टेंगुलर सर्फेस के बीच का जो एंगल होता है, उ उनके बीच के angle को हम क्या कहते हैं? Angle of prism कहते हैं. ठीक है? तो भाई, यहाँ पे जो option C है ना, यह तो बिल्कुल ही गलत हो गया. Option C क्या बोल रहा है? Angle between two lateral surfaces of the prism. वो तो हमने अभी बोला है, कि भाई, दो lateral surfaces की बीच का जो angle होता है, वो तो angle of prism कहलाता है. तो फिर वो angle of deviation कैसे हो सकता है? बिल्कुल गलत. अगर C गलत है, तो option D भी गलत हो जाएगा. क्यों? क्योंकि C गलत है, तो option D में आने वाला, जो option C है, वो भी गलत है. तो option D भी गलत. बचा क्या? Angle between normal and emergent tray. बचा कौन सा option है, बचा कौन सा option है? Angle between incident tray, extended forward and emergent tray, extended backward. ये option है, सही. ये मैंने आपको prove भी करके बताया था. कैसे prove करके बताया था, भई? फिर से देख लो, ये हमने क्या किया था? प्रेज में लिया था, एक लिया था. फिर इसके बाद में मैंने आपसे क्या बोला था? एक incident ले करके आओ. Incident tray ले करके, जैसे ही आप आए. क्या होगा? Incident tray, air से कहां जा रही है? Glass के अंदर जा रही है. Railer to denser medium जा रही है. तो क्या होगा? Light की bending होगी. कहां bending होगी? Towards the normal. ठीके? इस particular point पर मैंने क्या बनाया? एक normal बनाया. मेरी जो incident tray है, अगर यहाँ पर refraction नहीं हो रहा होता, तो incident tray जाती कहां? कुछ? इस direction में. लेकिन जो की medium change होगी है, light की bending होनी पड़ेगी. Bending कहां होगी? Normal के तरफ होगी. ठीके? Normal कहां है, भाई? इधर है, तो मेरी incident tray कहां bend हो जाएगी? incident tray bend हो जाएगी. कुछ? इस तरफ. ठीके? अब क्या होगा? यह जो ray है, यह कहां जाएगी? यह जाएगी वापस हवा में. यानि कि glass से यह कहां जाएगी? हवा में जाएगी. denser to rare or medium जाएगी. फिर से क्या होगा? Refraction होगा, medium change होगा, light की bending होगी. अब कैसी bending होगी? नॉर्मल से दूर होगी. तो एक काम करते हैं, इस point पे भी हम क्या बनाते हैं? एक normal बनाते हैं. ठीके? अगर reflection नहीं होड़ा होता, तो मेरी light कहां जाती कुछ? इस तरह जाती. लेकिन refraction होगया, जिसके कारण मेरी जो ray है, वो normal से और दूर भागेगी. दूर भागेगी, तो आपको कुछ इस तरह की एक emergent ray देखने को मिलेगी. ठीके? ये जो blue color से मैं बना रही हूँ, ये क्या है? angle of emergence ray. क्यों? क्योंकि emergent ray और normal के बीच का ये angle है. अब क्या करते हैं हम? हम इस emergent ray को कहीं पीछे की तरफ खीच के लेके जाते हैं. और light, जब incident हुई थी जिस time पे, प्रिज्म पे, अगर की reflection नहीं हो रहा होता, तो मेरी incident ray कौन सा path follow करती? ये वाला follow करती. तो incident ray जिसको हमने आगे की तरफ खीचा है और emergent ray जिसको हमने backward खीचा है. दोनों एक point पे मिल रही हैं और दोनों एक angle बना रही हैं. उस angle को हम क्या क्याते हैं? angle of deviation. जो हमें बता रहा है कि हमारी emergent ray actually कितना deviate हो करके अपने original path से हमारी जो emergent ray है वो अपने original path से कितना deviate हो करके बाहर निकली है. आई आपको बात समझ में? तो ये blue color का angle क्या होगा? angle of deviation जो कि किसके बीच में होता है? incident ray जिसको हमने आगे की तरफ extend किया है और emergent ray जिसको हमने पीचे की तरफ extend किया है. clear है आपको? चलो. अब हम बात करते हैं हमारे अगले सवाल की. अगले सवाल क्या है? state the value of critical angle. पर critical angle का case हमने कहाँ पढ़ा था? critical angle का case हमने पढ़ा था कहा? rainbow formation में. rainbow formation कैसे होता है? 3 step procedure होता है. सबसे पहले होगा refraction, फिर होगा TIR, फिर होता है refraction. TIR क्या होता है? total internal reflection. कैसे समझाये था? मैंने आपको समझाये था कि सबसे पहले हमने क्या लिया था? पानी लिया था. ठीक है? हमने लिया था पानी उपर थी क्या? हवा. फिर इसके बाद मैं पानी के नीचे से मैं क्या कर रही हूँ? एक torch मैंने ज़ला कर कर रही है. इस torch को मैं अलग-अलग angles पे क्या कर रही हूँ, rotate कर रही हूँ अब सबसे पहले जब मेरी torch यहाँ थी, incident ray कहा गई, इधर गई, ठीक है, कहा गई, इस point पे गई यह line क्या है भई, यह line है interface, interface मतलब क्या, जहाँ पे पानी और हवा मिल रहे हैं, दो अलग-अलग medium मिल रहे हैं, उस जगा को हम क्या कहते हैं, interface कहते हैं तो torch से निकलने वाली पहली incident ray ने क्या किया, interface पे point A पे strike किया अब क्या होगा, medium change होगा, यहने कि light की bending होगी, कहा होगी, dancer से rarer medium में जा रहे हैं, यहने कि normal से दूर जाएगी लेकिन normal तो बनाना पड़ेगा न, normal कैसे बनेगा, perpendicular line बना दो point A पे, तो हम क्या देख रहे हैं, कि इंसिदेंट रे और normal की बीच का angle तो है ही नहीं, zero angle है हमने लेके गए incident ray को, तो refracted ray जो है न, कुछ इस तरह से मिली, दूसरा angle बना लिया, इसने normal के साथ, अलग बना लिया, फिर से क्या हुआ, refracted ray बाहर निकली, अलग angle बना लिया, फिर इसके बार में एक ऐसी incident ray आई, जिसके कारण क्या हुआ, हमारी जो refracted ray थी न, उसने normal के स 90 degree का angle बना लिया, तो एक ऐसा angle of incidence, जिसके कारण refracted ray, normal के साथ, 90 degree का angle बना लिया, उसे हम क्या कहते हैं, उस particular angle को हम कहते है, critical angle of incidence, critical angle of incidence, यानि कि incident ray normal के साथ कुछ इस तरह का angle बनाती है, कि refracted ray normal के साथ, 90 degree का angle बना लिया, उसे हम कहते हैं, critical angle of incidence, और ये angle कितना भी हो सकता है, अब जो भी incident ray आए कि, अगर उस incident ray ने normal के साथ, इस critical angle से ज़्यादा का angle बना लिया, तो क्या होगा, reflection नहीं होगा, light जो है, वापस उसी medium में travel करके आ जाएगे, यानि कि reflection हो जाएगा, reflection में होता क्या है, light same medium ही तो travel करती है न, वो तो reflection होता है, जहाँ पे medium change हो जाता है light का, लेकिन यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पे देखो, angle of incidence जो है, वो critical angle से हो गया है ज्यादा, इसके कार reflection हो गया, reflection नहीं हुआ, तो हमसे आपे पूछा क्या जा रहा था, state the value of critical angle, तो critical angle की कोई value नहीं होती है, कोई भी वो angle of incidence जिसके कारण refracted ray क्या बना ले, 90 degree का angle बना ले normal के साथ, उसे हम कहते है critical angle of incidence, तो आपका answer होना चाहिए, option D, ऐसा नहीं कि 45 degree के angle पे जो है न, refracted ray, normal के स 90 degree angle of incidence पे refracted ray, 90 degree का angle बना ले normal के साथ, कोई भी ऐसा angle हो सकता है, वो depend करेगा कि भई आपने medium कौन सा लिया है, sorted, आगे आपके बात समझ में, चलो, अब इसके बाद में हम बात करते हैं हमारे question number 6 की, 6 question हम से क्या बोल रहा है भई, small droplets in atmosphere behave as, भई हमने TIR तो पढ़ दिया, total internal reflection क्या होता है, भई लेकिन उसका rainbow formation में significance क्या है, हमने बोला था कि rainbow formation जो है 3 step process होती है, पहला क्या होता है भई, पहला होता है reflection, ठीक है, फिर इसके बाद में आती है कौन, हमारी TIR process, फिर इसके बाद में दुबारा आता है क्या reflection, कई किताबों में, first वाले जो reflection है, उसको dispersion यही बोल सकते हो, और यह बिल्कुल भी गलत नहीं है, कैसे, यह 3 step process आपको याद है, इसी तरह का flow chart हमने कल भी बनाया था, पहला क्या हो गया, reflection, फिर दूसरा होगा TIR, फिर थर्ड होगा क्या, reflection, अब कैसे होगा, इसे समझते हैं, फिर म क्या बनाते है, एक बड़ी सी water drop यह क्या है, एक water drop layer है, बई rainbow हमेशा हमें बारिश के time पर क्यों देखने को मिलता है, क्योंकि जब बारिश होती है, तो atmosphere में present होती है, छोटी-छोटी क्या water drop layer, और हर एक water drop layer क्या होती है, एक छोटे prism के तरह बहेव करती है, ठीक है, हर छोटी-छोटी water drop layer किस के समान अब मैंने आपपर क्या बनाई है? एक वाटर ज्रॉप लेट बनाई हुई है. ठीक है? अब क्या हुआ? Sunlight आई. जिसके पास हमें पता है Sunlight क्या होती है? Sunlight होती है. एक वाइट लाइट. यानि कि हमारी Sunlight भी क्या है? एक वाइट लाइट है. वो किसी बनी हुई है? बहुत सारे colors की बनी हुई है और जब वो split होगी तो किस में होगी? बहुत सारे colors में होगी लेकिन हमें दिखाई कौन देगा भाई? हमें दिखाई देता है सिर्फ और सिर्फ उसके 7 dominant या primary color जो की है whip your ये मैंने बनाई है क्या? एक बड़ी सी water draw plate इसके उपर आ रही है कौन? Sunlight, Sunlight क्या है? एक white light है जो कि बहुत सारे colors की बनी होती है ठीक, और जब ये बहुत सारे colors किसी prism में जाते हैं तो split हो जाते हैं क्योंकि इन सब की अलग-अलग velocity होती है ठीक, लेकिन दिखते हैं हमें कौन है? सिर्फ विब्गोरी दिखते हैं क्यों? क्योंकि इनकी जो band है वो हमारी आखों तक पहुंचती है तो ये colors हमें दिखाई देते हैं ये कौन से color है? ये color है हमारी white light के seven dominant या constituent colors Is that clear? अब क्या हुआ? अब देखो white light आ रही है sunlight आ रही है बाहर क्या है भाई? बाहर तो है हवा लेकिन incident ray कहा जा रही है? हमारी sunlight पानी के अंदर जा रही है यानि कि medium हो जाएगा change जब medium change होगा तो क्या होगा? reflection होगा ठीक, अभी अभी मैंना को क्या बताए? कि हर एक छोटी सी drop light पाने की किस की तरह behave करती है? प्रिजमी की तरह behave करती है जब एक white light प्रिजमी के अंदर जाती है तो वो अपने seven constituent colors में split हो जाती है तो क्यों नहीं ये sunlight जब इस छोटी सी water drop light के अंदर जाएगी तो split नहीं होगी क्या? बिल्कुल होगी किसमें होगी? अपने जो seven constituent colors है उसमें जाकर के ये split हो जाएगी इतना clear है आपको? अपने seven constituent में colors में जाकर के ये हो जाएगी split split होगा कि अप कहां पहुँची? जो दूसरा surface ना water drop light का वहां पहुँच गई अब क्या होगा? अब होगा TIR TIR मतलब क्या होता है? एक ऐसा phenomena जिसमें कि incident ray कुछ इस तरह से incident होती है कि उसका जो angle है वो angle of critical angle of incidence से जादा हो जाता है जिसके कारण जो refracted ray है वो कैसी हो जाती है? वो दूसरे medium में नहीं जा पाती है वो उसी medium में वापस आ जाती है यानि कि वो refracted ray नहीं कहलाती वो कहलाती है क्या? reflected ray और वो पूरी प्रोसेस क्या कहलाती है? reflection नहीं reflection TIR होता क्या था? यही तो एक phenomena होता था जहाँ पे incident ray normal के साथ critical angle of incidence से जादा angle बनाती थी जिसके कारण वो incident ray medium के बाहर नहीं जाती थी medium के अंदर ही reflect हो जाती थी totally internally reflect हो जाती थी यहाँ बेभी क्या हो रहा है? यह जितनी भी seven constituent colors आ रहे हैं white light के reflect हो करके यह क्या होंगे? यह medium के बाहर नहीं जाएंगे prism में तो क्या हो रहा था? कि white light आती थी एक prism की तरह काम कर रही हो लेकिन यह जो seven constituent colors है न यह अभी बाहर नहीं निकलेंगे क्यों नहीं निकलेंगे? क्योंकि जितने भी colored lights है न यह हमारी water drop plate के surface पे कुछ इस तरह से incident हुई है कि इनका जो angle of incidence है वो critical angle of incidence से जाधा बन गया है क्या बोला मैंने? कि जितने भी colored lights आ रही है बच्चों, हमारी water drop plates के दूसरे surface पे वो कुछ इस तरह से आ रही है कि उनका जो angle of incidence है वो critical angle of incidence से हो गया है जाधा जाधा हो गया है जिसके current क्या होगा? यह medium के बाहर नहीं जाएंगी medium के अंदर ही होँगी medium के अंदर क्या होँगी? reflect हो जाएंगी reflect होकर के कहां पहुचेंगी? reflect होकर के पहुच जाती है हमारी water drop plate के दूसरे surface पे कहां पहुच जाएंगी? water drop plate के दूसरे surface पे पहुच जाएंगी ठीक है? पहुच गए दूसरे surface पे पहले वाले सर्फेस पे, अब क्या होगा? अब होगा फिर से रिफ्रेक्शन क्यों? क्योंकि अब यह जितनी भी लाइट्स है न यह आ जाएंगी बाहर rainbow बनके ठीक है? तो पहले क्या हुआ था? Refraction हुआ था white light जो है अंदर जा रही थी तो क्या होगा? वो disperse हो जाएगी क्यों? क्योंकि हमारी atmosphere में जो छोटी-छोटी water droplets होती है वो भेव करती है small prism की तरह तो जैसे white light prism के अंदर गई अपने seven constituent colors में split हो गई लेकिन split होके ये water droplets के बाहर नहीं निकल जाएगी क्यों? क्योंकि इन सभी colored lights का जो angle of incidence है वो critical angle of incidence हो गया है जादा जिसके कारण जो incident ray है वो medium के बाहर नहीं जाएगी, medium के अंदर ही reflect हो जाएगी, जिसे हम क्या कहते है total internal reflection सभी की सभी जो seven constituent colored lights है वो totally internally reflect हो गई है, TIR हो गया है reflect होने के बाद कहां पहुंची water droplets के पहले वाले surface पे फिर वहां से refract होकर के बाहर निकल जाएगी और हमें rainbow देखने को मिल जाएगा, ठीक है? तो इस सवाल का जवाब आपको पता चल गया होगा नेक्स अवाल क्या है? sunlight क्या है? अभी अभी मैंने आपको बताया कि sunlight क्या होती है भाई हमारी white light होती है, यानि कि हमारी sunlight भी बहुत सारे colors की बनी होती है जब वो prism से पास होगी glass prism से तो क्या होगा? वो split हो जाएगी अपने constituent colors में लेकिन हमें इस कौन देखेंगे? सिर्फ और सिर्फ विब ग्योर देखेंगे क्यों? क्योंकि उन colors की band हमारी आँखों तक पहुंच पाती है Is that clear? फिर इसके बाद में question number 8 क्या है? कि how rainbow formation takes place? तो इसमें वो एक three step process आपको बतानी है पहली step क्या है? reflection हो रहा है TIR हो रहा है और फिर क्या हो रहा है? reflection ठीक है? दूसरा क्या है? reflection हो रहा है TIR हो रहा है reflection हो रहा है बिल्कुल गलत पहली बार में तो reflection होता है disposition होता है reflection नहीं होता है तीसरा case क्या है? reflection, TIR, reflection तो तूरी के लाएगा तो आप्शन इटे गलत तूरी तो कहा होगा ड्रॉपलेट के अंदर ही होगा तो यहाँ पे सबसे सही आप्शन कौन सा है हमारा आप्शन ए जहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है कि सबसे फहले रीफ्रेक्शन होगा then TIR and then finally reflection takes place ठीक है? I hope यह चीज आपको समझ में आई होगी बच्चो Question number 9 क्या है? State the name of the process यह process आपको दिख रही है इसका आपको नाम बताना है क्या नाम हो सकता है भई? Light की scattering क्या मैंने आपको अभी light की scattering पढ़ाई है? बिलकुल नहीं पढ़ाई तो यह option तो बिलकुल ही गलत है ठीक है? दूसरा क्या है? Dispersion of light यहाँ पे मुझे dispersion of light तो होते हुए दिख रहा है लेकिन Newton ने क्या किया था? अपने जो opponents से उनको सबक सिखाने के लिए उनने एक experiment किया था जहाँ पे उन्होंने उल्टा प्रिजम रख दिया था उल्टा प्रिजम रखने के कारण क्या हुआ? दोनों ही प्रिजम की जो refracting surface है वो क्या हुई? एक दूसरा के opposite आ गई जिसके कारण क्या हुआ? जो seven constituent colors बने थे एक white light से जब वो दूसरे प्रिजम में गए तो वो क्या हो गए? recombine हो गए recombine हो रहा है यहाँ पे तो process भी कौनसी होगी भई? recombination ही तो होगी white light की पहले इसमें क्या हो रहा है? पहले इसमें dispersion हो रहा है दूसरे में क्या हुआ? इस act newton ने experiment किया था ultra-prism रख दिया था जिसके कारण सभी की सभी seven constituent colors क्या हो गए थे? recombine हो गए थे और recombine होकर कि क्या बनाया था? उन्होंने white light बनाया था तो यह कौन सी process है? यह process है हमारी process C, option C recombination of white light आ गई आपको बात समझ में चलो अब हम बात करते हैं हमारे आज के आखरी सवाल की यह सवाल था बच्चों का comment section में कि मैं हमारे पास दो आखे क्यों होती है? क्यों नहीं हमारे पास एक ही आख होती है? है ना? या अगर भगवान जी को आख हमें as a gift देनी थी तो दोड़ी सी जादा दे देते चार पांच दे देते दो ही क्यों होती है? सभी human beings के पास सभी living organisms के पास यह हमारी दो ही आखे क्यों होती है? तो इसका एक reason है क्या reason है? actually एक नहीं, दो reason है पहला reason क्या है बई? पहला reason होता है हमारा जो vision की जो field है पहला reason क्या है? field of vision क्या है field of vision दूसरी, दूसरा reason क्या है दूसरा है distance और depth perception ठीक है, distance या फिर depth perception क्या है ये भई दोनो reason आप बोलोगे कि मैं मैं आपने तो नाम लिख दिया समझाए ही नहीं अभी रोको, समझाते है field of vision से क्या मतलब है हमारे पास जो दो आखे हैं उससे हम horizontally 180 degree का distance देख पाते हैं 180 degree angle पे distance देख पाते हैं कैसे? मैं अपने left में भी देख पारी हूँ मैं अपने right में भी देख पारी हूँ दोनों आखो से यानि कि 180 degree का 180 degree के angle पे मैंने जो भी चीजे रखी हूँगी उन सबको मैं देख पारी हूँ अगर left side में ये pen रखा हुआ है तो बिना मैं अपने neck को rotate करे आखों को ही मैं क्या करूँगी bend करूँगी और मैं देख लोगी कि भाई left side में क्या रखा है एक pen रखा है इधर पर अगर मैं रखूँ pen तो भी मुझे ये pen देख जाएगा यानि कि one horizontally 180 degree के angle पे जो भी object रखा होगा उसे मैं देख सकती हूँ क्यों? क्योंकि मेरे पास दो आखे हैं एक काम करो ये experiment आप घर पे करके देख सकते हूँ मैं भी करके दिखा देती हूँ लेकिन वो experiment तो मेरे लिए होगा आपके लिए क्या होगा एक काम करो अपनी एक आख को जो है न कवर कर लो और सिर्फ एक आख से देखो आपको सिर्फ और सिर्फ 150 degree के angle पर ही दिखेगा अभी तक आपकी field क्या थी? vision की दोनों आखों से 180 degree थी यहां का भी object दिख रहा है, यहां का भी object दिख रहा है हाँ जो चीज़े पीछे रखी है वो नहीं दिखती आपको लेकिन जैसे आप अपनी एक आख बन करोगे न आपको कम दिखाई देने लगेगा कम मतलब यह नहीं कि vision कैसा हो गया है, blurry हो गया है blurred दिखने लगी है चीज़े, नहीं जो field है आपकी vision की वो हो जाएगी कम कितनी रहेगी, केवर एक आख से जब आप देखोगे तो 150 रहेगी, यानि कि 30 डिगरी का जो angle है, वो कम हो गया, दोनों आखों से आपको 180 डिगरी दिखाई दे रहा था और एक आख से आपको सिर्फ 150 डिगरी का ही distance जो हना दिखाई देता है यानि कि change कितना हो गया, change हो गया 180 डिगरी माइनस 150 डिगरी that is 30 डिगरी का vision loss हो जाता है समझे, तो पहला reason क्या है दो आखों का, कि भाई दोनों आखों से 180 डिगरी दिखाई दे रहा था, field क्या थी vision की, 180 डिगरी थी field, यानि कि हमें 30 डिगरी, जो distance है, 30 डिगरी का जो angle है उस पे रखी कोई भी object हमें दिखाई नहीं देता ठीक है, अब दूसरा होता है distance या फिर depth perception, इसका क्या मतलब है अब देखों, जब भी मैं किसी object को देखती हूँ तो मेरी दोनों आखें उसी object को देखते हैं ऐसा नहीं है, कि मेरे सामने के pen रखा हुआ है तो मेरी left eye देखेगी इस pen को और right eye देखेगी किसी दूसरे object को अगर मैं किसी भी object को देख रही हूँ तो मेरी दोनों ही आखें क्या कर रही है उस object को देख रही है अब हर आग के पास क्या होता है एक cornea होता है lens होता है retina होता है left eye के पास भी cornea lens retina होगा right eye के पास भी cornea lens retina होगा यानि कि हर एक object की मेरे आखों में दो image बन रही है है ना? क्योंकि दो lenses है दो lenses है दो retina है तो वो lenses क्या करेंगे, left eye क्या करेंगी, left eye इस object की left retina पे image बनाएगी और right eye क्या करेंगी, इस object की right eye पे, right retina पे image बनाएगी याने image कैसी बन गई, दो बनी, कैसी बनी, real inverted लेकिन दिखाई तो मुझे हमेशा ये एक ही pen देगा ऐसा नहीं है कि दो आखें, दो images बन रहीं रेटीना पे, तो मुझे ये मेरा pen भी कैसा लगे दो ही दिखाई दे, नहीं, दिखाई तो मुझे क्या दे रहा है, दिखाई तो मुझे एक ही चीज़ दे रही है ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि eyes का काम क्या होता है, information लेना information उनने ले ली, किसको दी, brain को जा करके दी brain ने क्या किया, left और right eye ने जो दो images बनाई थी, उन दोनों ही images को क्या कर दिया combine कर दिया, ठीक है, क्या कर दिया, combine कर दिया, combine करके उन्होंने मुझे सिर्फ एक ही object दिखाया, ऐसा कैसे possible हुआ, क्योंकि बच्चों, जो हमारी left और right eye होती है न, वो एक ही object की अलग-अलग image बनाती है, ये सामने रखो, आप अपने pen, ठीक है, left eye close करके right eye से इसे देखो, ठीक है, फिर इसके बाद में right eye close करके इसे left eye से देखो, आप observe करोगे कि left eye से आपको इस pen की अलग image दिख रही है, और right eye से आपको इस object की, इस pen की अलग image दिख रही है, यानि कि left और right eye, दोनों ही at our time एकी object को देख रहे हैं, लेकिन दोनों अलग- लग images को हमारा brain क्या कर देता है combine कर देता है जिसके current क्या मिलता है हमें हमें इस object का एक 3D image मिलती है क्या मिलती है इस object की एक 3D image मिलती है अब सवाल यह आता है कि 3D image का क्या मतलब है क्यों मिली 3D image कोई और type की image क्यों क्योंकि इस 3D image का बड़ा significance होता है एक 3D image हमें object की क्या बताती है कि वो हमसे कितना दूर है यानि कि object हमसे कितना दूर है इसका perception हमें कौन कराता है उस object की 3D image कराती है हमें actual distance बताता है क्या 3D image की object हमसे कितने दूरी पे है इसी को हम कहते है distance या फिर depth perception तो बच्चे जिसका ये question था बहुत अच्छा doubt था ये कि हमारे पास दो आखे क्यों होती एक से काम क्यों नहीं चलता तो उसके दो reason है पहला reason क्या है कि हमारी जो vision की जो field है एक आख से कम हो जाती है ठीक है दोनों आख से हमें कितना देखता है 180 degree देखता है horizontally अगर एक आख बंद कर दे तो कितना देखेगा 150 degree देखेगा यानि कि 30 degree का क्या हो जाता है vision का field का loss हो जाता है ठीक है फिर दूसरी चीज़ क्या है depth और distance perception किसी भी object को जब आप देखते हो तो दोनों आखे देखती है left eye अलग image बनाती है right eye उस object की अलग image बनाती है दोनों images कहां बेजी जाती है information हमारे दिमाग को बेजी जाती है दिमाग क्या करता है दोनों images को combine कर देता है और हमें एक 3D image बना करके देखा है उस object की उस 3D image से फायदा क्या होता है उससे फायदा हमें यह होता है कि हमें यह चल जाता है कि object हम से कितने actual distance पे है तो हमें depth और distance perception देखने को मिलता है समझने को मिल जाता है दोनों आंखों से छीक है आ गई आपको बात समझ में I hope बच्चों ये doubt आपका हो गया होगा clear तो भई आज के इस DPQ session में हमने बहुत सारी बाते करी हैं हमने कल बहुत सारी चीज़े पड़ी ती उसको हमने रिवाइस कर लिया आपका जो डाउट था वो भी हमने solve कर लिया अब next lecture से next session से मचाते हैं हम दूम बात करेंगे कुछ real life events की तो इस session के लिए इतना ही मिलते हैं अपने next session में तब आप क्या करेंगे हमारी जो ओफिशल वेबसाइट है magnetbrains.com उसे विजिट कर लेना जहां पर आपको सभी chapters के video lectures में लेंगे arranged form में playlist में सारी साथ सभी topics के वहाँ पर हूंगे आपको notes भी available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnet brains thank you for watching hello everyone इस session में हम पढ़ने वाले हैं light के एक phenomena को एक और phenomena है light का जिसका नाम है scattering of light previous lectures में हमने बात करी थी light के dispersion के बारे में और मैंने आपको बताया था कि क्यूं हम light का dispersion है उसको हम light की scattering नहीं बोल सकते हैं अब आग जब हमें इस session में light की scattering को पढ़ना ही है डीटेल में पढ़ना है उसके कुछ natural applications देखने हैं तो एक काम करते हैं जो dispersion और scattering के बीच का जो basic difference है ना वो मैं आपको फिर से बता दूँगी ताकि आपके लिए dispersion और light की scattering को compare करना हो जाएगा आसान तो भाई इस session का target में set कर देती हूं क्या होने वाला है हमें समझना है light का एक और natural phenomena जिसे हम कहते हैं light की scattering तो भाई जब आज के lecture का session का target हो गया है set तो फिर देरी किस बाग की तो चली start करते हैं आज कर ये हमारा session so this is विभूती खरे welcome to magnet brains जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलेंगे बिल्कुल free of cost यहां कि magnet brains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी भी दरा का payment करने की आप package लेने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुँचा रहा है quality education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छ scattering के बारे में आपको कोई idea ना हूँ हो सकता है कि light की scattering की जो एक classic definition होती है वो आपको ना पता हो लेकिन light की scattering को आपने कभी ना कभी जरूर experience किया होगा बिल्किल किया होगा भाई मैंने आपको DPQ session में बताया था कि अब हमारी जितने भी upcoming lectures है ना उसमें धूम मचाने वाले ह क्यों क्यों हम बात करेंगी real life events की जो हम daily basis पे कभी ना कभी experience जरूर करते हैं उनी events की हम बात कर रहे हैं और उसमें से एक event कौन सा है भाई मैं आपको बताती हूँ उसमें से एक event है हमारा ये अब ये क्या है ये चीज़ आपने अपने घरों में हमेशा notice करी होगी कभी ना क आप अपने अपने कमरों की क्या करते हो खिड़कियों को खोलते हो पर्दे हटाते हो कर्टन सता आते हो और खिड़कियां खोलते हो जैसे आप खिड़कियां खोलते हो आपको कुछ इस तरह की चीज़ देखने को मिलेगे इस तरह का scene आपको देखने को मिलेगा अब आप इसमें क्या बड़ी बात है? भाई ये तो रोजी होता है हमारे घर में जैसे हम अपने rooms की खिड़किया खोलते हैं, windows खोलते हैं हमें light आती हुई दिखती है तो भाई ये जो light आपको आते हुई दिख रही है अपने rooms ने ये क्या है? ये ही तो है light की scattering light की scattering बड़ी आसान चीज है समझे? light की scattering है वो बड़ी आसान चीज है जो आपको अपने कमरों में खिड़कियों के तुरू light का आना दिख रहा है आते हुए जो आपको light दिख रही है ना इसी को हम कहते है light की scattering light की scattering मतलब क्या होता है? कि light का path visible हो जाना light usually travel करती है तो वो आपको दिखेगी ने लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि light हमें travel करती हुए दिख जाती है light का हमें path दिख जाता है तो ऐसी condition, ऐसी situation जब आपको light का path दिख जाए जब आपको साक्षात light travel करती हुए दिख जाए उसे हम कहते हैं क्या? वो क्यूं होता है? क्योंकि light की scattering हो जाती है अब इस चीज़ को हम एक और experiment से समझेंगे कैसे समझेंगे? तो देखो यहाँ पे है मेरे पास दो beaker एक beaker में है plain water एक beaker में है plain water और दूसरे में मैंने क्या करा है? पानी में 2-3 drops मैंने milk की add कर दी है यह वाला beaker कौन सा है भई? beaker A जिसमें की सिर्फ और सिर्फ क्या है? water है ठीक है? इसमें क्या है? water है और यह जो मेरा beaker B है इसमें water भी है और साथ में थोड़ा सा milk भी मैंने add कर दिया है अब मैंने दोनों ही beaker से एक light pass कराई है इस beaker से भी मैंने light pass कराई है और जो दूसरा beaker है, beaker B उसमें से भी मैंने light pass कराई है जरा अब मुझे यह बताओ कि कौन से beaker में से आपको light साक्षाद pass करती हुए दिख रही है Beaker A में आपको लग रहा है कि बिल्कुल भी light आ जा रही है कुछ भी नहीं हो रहा लेकिन Beaker B में आपको इस तरह का एक white band दिखाई दे रहा होगा ठीक है? इस white band को मैं थोड़ा सा और highlight कर देती हूँ आपको Beaker B में ये white band दिखाई दे रहा होगा ये white band क्या है? ये white band बच्चों ये वही light का path है जो कि light travel करती हुई path को follow करती हुई beaker के अंदर आ रही है ठीक है? अब आप बोलोगे कि अच्छा इस beaker में हमें light का path दिख रहा है इसका मतलब क्या हुआ? यहां भी scattering हो रही है light की? बिल्कुल सही बात है light का path तभी visible होता है light हमें तभी travel करती हुई दिखाई देती है जब light की scattering हो रही होती है beaker A में हमें light का path नहीं दिख रहा है इसका मतलब definitely आप इस scattering नहीं हो रही है अभी मैंना आपको scattering समझाया नहीं है मैं आपको सिर्फ यह बता रही हूँ कि light की scattering कहां कहां हमें देखने को मिलती है एक वो पहला वाला case जहाँ पे आप अपने कमरों की जो खेड़ियों जब आप खोलोगे तो आपको light आते हुए देखेगी yes or no? और दूसरा case क्या हुआ? दूसरा case यह रहा कि जहां पे जैसे ही मैंने दूसरे बीकर में पाने की साथ milk add कर दिया आपको यहां पे light का path दिखने लगा ऐसा नहीं है कि बीकर A में जिसमें सिर्फ पानी था उसमें light travel नहीं कर रही थी माना इसमें light का path नहीं दिख रहा है लेकि ऐसा नहीं है कि बीकर A में light travel नहीं कर रही थी light बिल्कुल travel कर रही थी बस उसका path नहीं दिख रहा था path नहीं दिखना मतलब क्या हो गया? scattering नहीं हुई बीकर B में क्या हुआ? बीकर B में हमें साक्षात light travel करती हुई दिखी हमें उसका इस तरह का एक white band दिखाई दे गया ये white band क्या है ये वो ही path है ये वही band है जिसको cross करती हुई जिसको travel करती हुई light आ रही है कहां से यहां से कहीं से आई बात आपको समझ में अब ये भेवाव क्यों हो रहा है हमें ये पता करना है ये हमें समझ में आ गया कि इसमें light का path दिख रहा है ये समझ में आ गया इसमें light का path नहीं दिख रहा है लेकिन क्यों ये तो अभी हमें बताया ही नहीं इतना समझ में आ गया कि light की scattering के कारण light का path दिख रहा है अब ये light की scattering होती क्या है भई Light की Scattering बच्चों एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें की Light किसी Particular Molecule, Atom या Particle Light एक Particular Particle से टकराने के बाद बिखर जाती है Light की Scattering क्या हुई बई? Scattering का एक बहुत अच्छा शब्द है हिंदी में जिसको हम कहते हैं बिखरना इस बिखरने शब्द को आप हमेशा ध्यान रखोगे तो कभी भी Scattering को भूलोगे नहीं Scattering का मतलब क्या होता है? Scattering का मतलब होता है बिखरना तो Light की Scattering क्या होगी? एक ऐसी प्रोसेस होगी, एक ऐसा फिनामिना होगा जहांपे Light Particular एक Particle से टकराने के बाद क्या हो जाए? बिखर जाए जैसे कि आपका जो Glass था काज का Glass जैसे आप उसको क्या करोगे? फ्लोर पे फेकोगे फ्लोर से टकराने के बाद क्या होगा? आपका जो Glass है वो तूट जाएगा किसमें तूटेगा? छोटे छोटे Glass के Particles में कडों में तूट जाएगा सेम केस यहां भी हो रहा है कैसे? यह आई क्या? Light यह आई इस तरह से Light अब यहां पर क्या था? Light के Path में आ गया क्या? एक Particular Particle इस Particle से टकराने के बाद क्या हुआ? इस Particle से टकराने के बाद जो मेरी Light थी ना वो हो गई क्या? बिखर गई वो आखिर यह बिखरना होता क्यूं है? Actually यह जो Particular Type के Particles होते हैं यह क्या करते हैं? जो आने वाली Light है ना Incident Light उसको क्या कर लेते हैं? वो अब्जॉब कर लेते हैं और अब्जॉब करने के बाद उनको Re-Emit कर देते हैं और टकराने के बाद क्या हुआ? वो बिखर गई ठीक है? और इस पूरे प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? और इस पूरे प्रोसेस को हम कहते हैं बच्चो Scattering of Light ठीक है? रिपीट करती हूँ में Scattering of Light क्या है? जब Light Travel करती हुई आती है और उसके रास्ते में उसे कोई Particular Type का Particle मिल जाता है उस Particle से टकराने के बाद क्या होता है? वो बिखर जाती है इस बिखरने की प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? Light की Scattering बोलते हैं ऐसा होता क्यों है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यह जो Particular Type का Particle है न यह उस Light को कर लेता है Absorb करने के बाद Different Directions में उसको Re-Emit कर देता है हैने कि Different Directions में उनको फैला देता है बिखेर देता है इसलिए इस पूरी प्रोसेस को हम कहते हैं क्या? Scattering अब वापस आ जाओ इन दोनों केसिस पे Scattering of Light समझ में आ गया न अब इन दोनों केसिस पे वापस आ जाओ क्यों Beaker A जिसमें पानी था उसमें मुझे Light का Path नहीं दिखा और जिस Beaker में पानी के साथ थोड़ा सा Milk डला हुआ था उसमें मेरे Light का Path दिखने लगा भाई Light तो दोनों ही Beakers में ट्रैवल कर रही थी लेकिन Path मुझे सिर्फ और सिर्फ उस Beaker में दिखा जिसमें की कौन पड़ा हुआ था थोड़ा सा Milk भी मैंने Add किया हुआ था ऐसा क्यों हुआ भाई क्योंकि Scattering क्यों होती है अभी मैंने आपको बता है Scattering क्या है Scattering क्यों होती है जब Light Particular Type के Particle से तकरा जाए मैंने आपको बोला था कि इस Beaker में Light का Path क्यों दिख रहा है क्योंकि यहां पे Scattering हो रही है यानि कि Definitely जब मैं इस Beaker से किसी Light को Pass करा रही हूँ वो Light Particular Type के Particle के साथ क्या हो रही है तकरा रही है इसलिए क्या हो रही है Scattering हो रही है और इसलिए आपको इस Light का Path Particular Beaker में दिख रहा है ठीक है क्या बोला था मैंने आपको कि यह रहा Beaker A यह रहा Beaker B Beaker A में था सिर्फ पानी Beaker B में क्या था Water के साथ थोड़ा सा मैंने Milk भी डाल रखा था दोनों ही Beaker से मैंने Light पास करवाई थी जो हमारा Beaker A था जिसमें सिर्फ Water था उसमें मुझे Light का Path नहीं दिखा मुझे नहीं दिखा कि किस तरह से Light उस पानी में ट्रेवल करती हुई जा रही है लेकिन वो Beaker जिसमें के थोड़ा सा Milk भी एड़िट था वाटर के साथ उस Beaker में बकायदा मुझे एक White कलर का Band दिखाए दिया ये White कलर का Band क्या था ये वही Path था जो कि फॉलो करके Light जा रही थी उस Beaker के अंदर ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इस Case में Light की Scattering हो रही थी और इस Case में Light की Scattering नहीं हुई Light की Scattering क्या है? जब एक Light Particular Type के Particle से टकराती है तो बिखर जाती है Different Directions में वो बिखर जाती है इसी को हम कहते हैं Light की Scattering इस Case में Beaker B में Light की Scattering क्यों हुई? क्योंकि Beaker B में आने वाली जो Light थी Definitely वो किसी Particular Type के Particle से टकराई होगी टकराने के बाद बिखर गई होगी बिखर ना मतलब क्या? उसकी Scattering होगी इसी Scattering के कारण उसका Path हमें दिखाई दे गया तो भाई, पानी तो सेमी था दोनों Beaker में Light भी हम सेमी पास करवा रहे थे तो Beaker A में Scattering क्यों नहीं हो पाई? क्योंकि उसके पास Beaker A के पास पानी के पास ये Particular Type का Particle नहीं था जब तक ये Particular Type का Particle नहीं होगा Light भिखरेगी नहीं टकराके ऐसा नहीं है कि Beaker A के पास Particle थे ही नहीं बिल्कुल थे बही पानी है ना इसमें तो क्या पानी के पास उसके Water Molecules नहीं होगे? एटम्स नहीं होगे बिल्कुल होगे पानी के पास Water Molecules होगे Water Atoms होगे लेकिन फिर भी Light उनसे टकराकरके बिखर नहीं पाई बिखर नहीं पाई इसका मतलब क्या? Scattering नहीं हुई Scattering नहीं हुई इसका मतलब क्या हुआ? Light का Path हमें इस Beaker में दिखाई नहीं दिया हाँ लेकिन बी जो Beaker था हमारा जिसमें हमने Milk भी Add किया हुआ था ठीक है? उस Beaker में क्या हुआ? Light को वो Particular Particle मिलके टकराने के लिए जैसे Light उस Beaker से Pass हो रही थी तो उस Light को एक Particular Particle मिलके टकराने के लिए इस Particle से टकराने के कारण क्या हुआ? वो खुद विखर गई और जिसके कारण उसका Path विजिबल हो गया तो भाई ये Particle कहां से आ गया? याद करो मैंने आपको बताया था कि इस Beaker में मैंने ना सिर्फ पानी डाला है थोड़ा सा Milk भी Add किया है तो ये जो Particular Type of Particle मिल रहा है ना लाइट को ये कहां से मिल रहा है? ये मिल रहा है इस Milk से याने की हमारी जो लाइट है वो Milk Particles के साथ टकराई टकराने के बाद विखर गई, Scattering हो गई जिसके कारण उसका Path हमें Beaker B में दिख गया अब Milk Particles के पास ऐसा क्या है? क्यों Milk Particles ये Particular Type के Particles बन गए? क्योंकि भाई Milk Particles क्या थे? वो थे हमारे Colloidal Particles क्या थे? Colloidal Particles थे Class 9 में आप पढ़के आ रहे होंगे Different Type के Solutions होते हैं Different Type के Mixers होते हैं Different Type के Particles होते हैं तो वो Particles जिनकी Size की रेंज कितनी होती है? 1 से लेकर के 1000 नैनो मीटर के बीच में होती है उन्हें हम क्या कहते हैं? नैनो Particles कहते हैं उनको हम Colloidal Particles कहते हैं I repeat वो Particles जिनकी Size की रेंज 1 से लेकर के 1000 नैनो मीटर के बीच में आती है उन्हें हम क्या कहते हैं colloidal particles कहते हैं ये जो हमारा milk था इस milk के पास particles कौन से थे इस milk के पास particles से colloidal particles जिससे टकराने के बाद light scatter हो गई और उसका path हमें दिख गया I hope पूरी कहानी आपको समझ में आ गई होगी कि क्यों plain water में light का path visible नहीं था और milk प्लस water के solution में light का path visible था क्योंकि milk क्या है? एक colloidal solution है milk के पास क्या है? colloidal particles है उन particles से टकराने के बाद हमारी जो light है वो बिखार जाती है इसलिए उसका path visible हो जाता है ठीक है? I hope ये चीज आपको समझ में आई होगी बच्चो अब एक काम करते हैं अब वापस हम अपने first experience पे जाते हैं, first event पे जाते हैं हमें हमारे room में light का, light आती हुई क्यों दिख रही थी? light का path हमें क्यों दिख रहा था? क्यों visible था? क्योंकि जिस तरह से beaker B में पानी के साथ milk particles थे colloidal particles थे similarly इसी तरह के colloidal particles जिनकी size की range कित्ती होती है one, two, thousand nanometer's present होते हैं हमारे atmosphere में भी कौन-कौन से होते हैं थे हैं? तो देख लो, होते हैं dust particles, ठीक है? कौन-कौन से होंगे dust particles हो जाएंगे फिर इसके बाद में water droplets ही होती हैं water droplets भी होती हैं फिर इसके बाद में water weapons भी होती हैं smoke particles भी होते हैं ठीक, और सबसे ज़ादा, सबसे ज़ादा कौन, तो भाई, हमारी प्यारी gases, हमारे atmosphere में बहुत सारी gases हैं, सबसे abundant gas कौन सी होती है भाई, आपका answer होना चेहे, nitrogen 78% होती है, ये, almost, ठीक है तो हमारे atmosphere में बहुत सारे particles होते हैं dust particles, water droplets, water vapors, smoke particles, gases और इनकी size कहां होती है इनकी size किस range में आती है इनकी size range होती है hundred से thousand nanometers के बीच में याने ये सब के सब कैसे act करते हैं भाई ये सब के सब act करते हैं colloidal particles की तरह किसकी तरह काम करेंगे act करेंगे colloidal particles की तरह तो जब light हमारे room में आएगी तो कैसे आएगी इन colloidal particles से टकराने के बाद आएगी टकरा की क्या हो जाता है विखर जाती है वो विखरने के कारण क्या होता है उसका path हमें दिखने लगता है visible हो जाता है इसलिए तो जब हम अपने rooms की windows खोलते हैं तो हमें साक्षात light आते हुए दिखती है बकाइदा उसका path दिखता है क्यों? क्योंकि हमारे room में जो colloidal particles present है इतने सारे उनसे टकरा के आ रही है कई बार आपने notice भी क्या होगा कि जब आप इस path को आप देखोगे न तो आपको छोटे छोटे particles जो है न float करते हुए देखेंगे ध्यान से देखना इस सीज को अब जब next time आपको इस तरह का कोई event देखे तो जा करके देखना उसको यह जो path होगा न light का उसको जाके observe करना आपको इस path में छोटे छोटे particles जो है न दिखाई देंगे वो particles जो की आपको वैसे दिखाई नहीं दे रहे हैं लेकिन जैसे उन पर light बड़ रही है दिखने लगे ठीक तो इसे हम क्या कहते हैं light की scattering कहते हैं I hope अब आपको light की scattering समझ में आ गई होगी कोई doubt इसमें नहीं होगा ठीक है अब इस light की scattering को हम tindal effect भी कहते हैं क्यों कहते हैं tindal effect क्योंकि scientist john tindal ने इसे discover किया था तो भाई जिसने इतना काम किया है discover किया है तो उन्हीं के नाम पे हमने उस phenomena को रख दिया क्या बोल दिया हमने इसको tindal effect बोल दिया तो एक classic definition क्या होगी tindal effect की या scattering of light की scattering of light is the phenomena of change in direction of light on striking visible क्या है यह एक ऐसा phenomena है जहां पे light particular type के particle से टक्रा करके अपना direction change कर लेती है scatter हो जाती है फैल जाती है और हम बोल सकते हैं कि बिखर जाती है जिसके कारण उसका path visible हो जाता है इस पूरे फिना मेना को discover कि इसने किया था john tindal ने इसलिए इसको हम tindal effect भी कहते हैं अभी जो light की scattering है या जो tindal effect है यह ना सिर्फ हमको milk solution में देखने को मिलेगा या फिर हमको हमारे कमरों में देखने को मिलेगा भाई यह हर कहीं हमें देखने को मिलता है जो dense forest होते हैं उनकी canopies में भी हमें देखने को मिलता है क्यों कि अभी अभी मैंने आखको बताया कि हमारे atmosphere में भी कई दरह के particles होते हैं dust particles, air particles, water vapors, water drop plates, ठीक है gas particles तो वो particles जिनकी size 1-2000 nanometer के बीच में आती है इस size की range में आती है उन्हें हम कहते हैं colloidal particles तो अगर एक light को बच्चों scatter होना है tindle effect दिखाना है तो उसे किस से जाकर के टकराना पड़ेगा strike करना पड़ेगा उसे coral particle से जाकर के टकराना पड़ेगा तब ही tindle effect देखने को मिलेगा dense forest में भी आपको इस तरह से tindle effect देखने को मिलेगा ठीक है तो इस session में मैंने आपको tindle effect समझा दिया scattering of light समझ में आ गई होगी I hope अब जो हमारा next session होगा न उसमें हम समझेंगे कि क्यों sky का color हमें दिन के time पे blue दिखता है और sunset या sunrise के time पे हमें orangish reddish type का दिखने लगता है और इस suspense को मैं थोड़ा सा और बढ़ा देती हूँ वो जो भी होता है न इसी phenomena tindle effect या light की scattering के कारण ही होता है I hope बच्चो आपको इस session में जो मैं समझाना चाहती थी light की scattering tindle effect वो समझ में आ गया होगा ये एक और diagram है आप यहाँ पे देख सकते हो कि किस तरह से torch से निकलने वाली जो light है simple जब water से pass हो रही है उसका path हमें नहीं दिख रहा लेकिन जैसे ही एक colloidal solution हमने बना दिया यानि कि milk plus water डाल दिया तो देखो इस light में आपको particles दिखने लगे होंगे ठी? क्यों? क्योंकि ये जो particles present है milk के इनसे light जाकर के टकर आ गई और light का path हमें दिखने लगा तो इस session में जो मैं आपको समझाना चाहती थी I hope वो आपको समझ में आ गया होगा next session में हम बात करेंगे इसी light के scattering की कुछ natural applications की कि क्यो sky blue दिखता है दिन में sunset और sunrise के time पे हमें दिखता है red या orange कर लेना जहाँ पर आपको सभी chapters के video lectures मिलेंगे playlist में साथी साथ सभी topics के होंगे वहाँ पर आपको notes भी available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnetbrains thank you for watching hello everyone इस lecture में हम पढ़ने वाले है scattering of light पे based कुछ उसकी natural applications भई light की scattering खुद में ही क्या है एक natural phenomena है और उस पे भी based होते हैं कुछ बहुती beautiful natural applications तो उन applications को आज हम समझेंगे basically हाँ आज हम इस session में समझने वाले हैं कि क्यों sky का color होता है blue और sunset और sunrise के time पे वो हो जाता है red color का तो आज के इस session का मैंने target fix कर दिया है कि हमें समझना है कि sky का color blue और red के बीच में क्यों लाए करता है क्यों blue हो जाता है क्यों red हो जाता है तो जब target set हो गया है तो फिर देरी किस बात की तो चलिए start करते हैं आज कर यह हमारा lecture so this is विभूती खरे welcome to magnet brains जहाँ पे आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं बिल्कुल free of cost यहने कि magnet brains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी भी तरह का payment करनी की या package लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुंचा रहा है quality education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट करते हैं आज का यह हमारा session जिसमें हम पढ़ेंगे की light की scattering हो रही है उस पर based कुछ phenomena उसके कुछ natural applications ठीक है अब मैंने आपको previous session में बताया था lecture में बताया था कि किस तरह से light जब particular type के particles के साथ तकराती है तो क्या हो जाती है विखर जाती है क्यों बिखर जाती है basically वो जो particles होते हैं वो उस light को कर लेते हैं absorb और फिर re-emit कर देते हैं different directions में तो हमें लगता है कि light टकराने के बाद particular type के particles से बिखर गई है different direction में इसी बिखरने की process को हम क्या कहते हैं scattering कहते हैं light की scattering के कारणी हमें light का जो path है वो visible होता है is that clear अब यह जो scattering की process है ना यह तभी possible है जब क्या होगा हमारी light टकराएगी particular type के particle के साथ और उन particles को हम क्या कहते हैं उन्हें हम कहते हैं colloidal particles क्या कहते हैं बच्चो colloidal particles कहते हैं इन particles की खासबात क्या होती है इन particles की खासबात होती है इनका size इनकी जो size है वो किस range में लायक करती है एक से लेकर के 1000 nanometer ठीक है 12,000 nanometer की size की range होती है इन colloidal particles की इसी लिए जब light इन से टकराती है तो क्या हो जाती है scatter हो जाती है इतना clear है अब ये जो colloidal particles है हमारे atmosphere में भी present होते हैं जैसे की dust particles, water droplets, water vapors, different gases, smoke particles ये सब किसकी तरह behave करते हैं? colloidal particles की तरह behave करते हैं तो क्या होगा? आपको पता होगा कि हमारी earth के लिए सबसे best source क्या है light का? हमारा sun तो जब sun से आने वाली जो किरने होती है जो sunlight होती है sunlight जब atmosphere में present colloidal particles के साथ टकराएगी तो वहाँ भी क्या होगा? light की scattering हो जाएगी, sunlight की scattering हो जाएगी तभी तो जो dense forest वगेरा होते हैं उनकी canopies में भी हमें light की scattering, tindal effect देखने को मिल जाता है है की नहीं? क्यों? क्योंकि हमारे atmosphere में present होते हैं कुछ colloidal particles और इनसे जब sun से आने वाली sunlight टकराएगी तो क्या हो जाएगी? scatter हो जाएगी वो इतना clear है आप सबको, अब देखो, मैंने आपको previous session में बताया है, lectures में बताया है कि हमारी जो sunlight होती है, वो actually कैसी होती है? एक white light होती है white light मतलब क्या? एक ऐसी light जो की बहुत सारे color से बनी होती है और जब बिखरने की बारी आती है, तो वो अपने different colors में बिखर जाएगी है ना? उसी समान हमारी जो sunlight है, वो क्या है? एक white light है sunlight क्या है भई? sunlight है हमारी white light तो जब ये बिखरेगी, तो किस में बिखरेगी भई? ये बिखरेगी विब ग्योर में, याने की अपने seven constituent colors में, seven primary या seven dominant colors में हमारी sunlight बिखर जाएगी मैंना को क्या बताया? कि हमारे atmosphere में भी colloidal particles present होते हैं जब हमारी sunlight उन particles से टकराएगी, तो क्या होगा? बिखरेगी कैसे बिखरेगी? तो भई, विब ग्योर में बिखरेगी, क्यों? क्योंकि हमारी sunlight खुद क्या है? एक white light है white light किसकी बनी होती है? विब ग्योर की बनी होती है मैं अभी ये क्यों वोल्डू कि हमारी white light विब ग्योर की बनी होती है? क्योंकि हमें देखते बस यही color है वैसे तो वो बहुत सारे colors की बनी होती है लेकिन विब्ग्योर colors के ही bend हमारी आखों को दिखते हैं हमारी आखें सिर्फ विब्ग्योर colors को ही देख पाती है ठीक है? तो इसलिए मैंने बोला कि हमारी जो sunlight है वो क्या है? white light है white light जो की विब्ग्योर से बनी हुई है जब वो इसको scatter होना होगा तो वो कैसे scatter होगी? स्प्रेट कैसे होगी? विब्ग्योर में ही होगी तो जब हमारी sunlight एक्मॉस्वेर में प्रेजेंट जो colloidal particles है जब उनसे टकराती है तो हमें वो किसमें scatter होगी? वो scatter होगी विब्ग्योर में लेकिन आप बोलोगी कि मैं ऐसे तो हमें पूरे टाइम rainbow दिखाई देने चाहिए और एक नहीं कई सारे rainbow दिखाई देने चाहिए क्यों? क्योंकि आपने बताया था कि जब sunlight टकराएगी तो वो क्या बनाती है? rainbow बनाती है लेकिन हमें हमेशा rainbow तो देखने को मिलता नहीं है बिल्कुल सही बात है अब हम देखते हैं कि क्यों हमें हमेशा rainbow देखने को नहीं मिलता ठीक है? उसको जमजने के लिए पहले आपको मुझे ये बताना होगा कि ये जो विब्ग्योर colors हैं इसमें wavelength का sequence क्या होता है ये सभी अलग-अलग color की lights है सभी light की क्या होगी? अपनी एक wavelength होगी तो इस विब्ग्योर pattern में wavelength का sequence क्या होगा? तो आप मुझे बोलेंगे कि मैं sequence कुछ इस तरीके का होगा याने कि जो red color की light है उसकी जो wavelength होगी? वो कैसी होगी? सबसे ज़ादा होगी फिर उससे कम wavelength किसकी होगी? औरेंज की, उससे कम yellow की, उससे कम green की, उससे भी कम blue की, उससे भी कम indigo की और उससे भी color हमारे violet की याने कि wavelength का order क्या है? wavelength का order ये है कि सबसे ज़ादा wavelength होती red color की और सबसे कम wavelength होती है किसकी होती है हमारे violet color की violet color की light की wavelength होती है सबसे कम ठीक है अब जो wavelength है light की और उसकी जो scattering है दोनों की बीच में एक relation होता है क्या relation होता है light की scattering ठीक है light की scattering और light की जो wavelength है उसके बीच में एक relation होता है क्या relation होता है भई? inverse relation होता है यानि कि जिस light की wavelength होगी जादा उसकी scattering क्या होगी? कम होगी जिस light की wavelength क्या होगी? कम उस light की scattering क्या हो जाएगी? जादा हो जाएगी अब हमें जो हमारी sun light से विब्योर देखने को मिल रहा है इस विब्योर में सबसे यदा wavelength किसकी है? red color की light की है इसका मतलब क्या होगा red color की light की जो scattering होगी वो क्या होगी कम होगी क्योंकि हमें ये relation पता है इस relation को बच्चो अपनी notebook में copy कर लो और कर लो star mark ये कभी बोलना नहीं है ठीक है जिस light की wavelength है जादा red color की light की wavelength है जादा उसकी scattering होगी कम violet color जो है इसकी wavelength है वो कैसी है कम है इसलिए उसकी scattering होगी कैसी जादा अब आप मुझे ये बताओ कि suppose ये काम करते हैं इसको एक example से समझते हैं मैंने आपसे बोला है कि हमें 2 km जो है ना walk पे जाना है 2 km की हमें walk पे जाना है अब मैंने आपको एक दिन पहले से खाने बीने के लिए खुछ भी नहीं दिया ना मैंने आपको dinner दिया ना मैंने आपको lunch दिया morning में भी जब आप उठे हो तो मैंने आपको breakfast नहीं दिया मैंने आपको बोला कि नहीं चलो मेरे साथ walk पे लो 2 km लंबी वाक में जाना है अब आप क्या होगा जैसि आप दस कदम चलोगे ना आप फैल जाओगे की वह हम से नहीं हो पा रहा आप ने जब हमने कुछ त्रैवल किया, काफी कम किया, केवल 10 कदभी डिस्टन्स आप ट्रैवल कर पाए, अब अगर मैं आपको डिनर भी देती, मॉर्निंग में ब्रिकफर्स भी देती, उसके बाद मैं आपको वॉक पे ले जाती, तो क्या होता? आप मुझसे बोलते कि रिए 2 किलोमेटर क्या, हम त दोड के भी जा सकते हैं, यानि कि जब आपका पेट था भरा, आप में थी एनरजी, तो आपने डिस्टन्स कैसा ट्रैवल किया, जादा किया, ठीक है, आप फैले नहीं, और जब आपने खाना कम खाया था, आप में एनरजी नहीं थी, तो क्या हुआ, आप फैल गए, फैल स्कैटरिंग होगी कम, स्कैटरिंग होगी कम मतलब क्या, वो फैलेगी कम, और फैलेगी कम मतलब क्या, वो डिस्टेंस कैसा ट्रैवल कर लेगी, डिस्टेंस कर लेगी ट्रैवल जादा, है ना, और ऐसी लाइट, जिसकी वेवलेंद कैसी है, वेवलेंद कम है, उसकी स्कैट काफी कम जब आपके अंदर एंघी नहीं थी आप फैल गए थे हैंना कितना कम डिस्टंस आपने ट्रैवल किया था आप आधा किलो midnight दो किलो मिटर तो बहुत दूर की बात है आप आधा किलो मीटर भी चल नहीं पाए थे आप उसके पहली फैल गए आप फैल गए मतलब क्या हुआ आपने डिस्टेंस जो है ना कम ट्रैवल किया और वहीं अगर मैंने आपको खूप सरा खाना खिला पिला दिया था आपने एनर्जी आ गई थी तो आपने डिस्टेंस जादा ट्रैवल कर लिया और कहीं दूर जाकर के आप फैल गए होंगे तो जब आप दूर जाकर के scatter हुए तो आपने distance कैसा travel कर लिया बच्चो जादा travel कर लिया सेम चीज यहाँ पे भी follow हो रही है जिस light की wavelength क्या होगी जादा होगी उसकी scattering कम होगी कम scattering मतलब क्या कम फैलना मतलब क्या जादा distance travel करना और ऐसी light जिसकी wavelength कैसी है wavelength है जादा जिसकी wavelength है कम उसकी scattering क्या होगी जादा हो जाएगी scattering जादा मतलब क्या distance कम travel किया गया है I hope यह relation आपको समझ में आ गया होगा क्यों मैं बोल रही हूँ यह क्योंकि इसका अभी हमें इसका application देखना है कि क्यों sky का color blue होता है sunrise और sunset के time पे जो है ना कैसा हो जाता है वो red color का हो जाता है यह relation कभी मत भूलना एक light जिसकी wavelength है जादा उसकी scattering है कम scattering है कम मतलब कि जादा distance travel करके वो जापा रही है पहुंच रही है और ऐसी light जिसकी wavelength है कम जो आपकी traffic signals होते है वो जब आपको red color के क्यों होते है यानि कि जब stop करना होता है तो red color के क्यों होते है वो stop करने के लिए red light क्यों होती है या जो ambulance वगेरा जो होते है जो danger signs होते है वो हमेशा red color से ही क्यों बनाए जाते है क्योंकि देखो अभी अभी मैंने आपको बताया कि जो red color है उसकी wavelength क्या होती है उसकी wavelength होती है सबसे जादा याने कि उसकी scattering क्या होगी? कम होगी कम पहलेगी मतलब क्या? जादा distance travel कर जाएगी और basically danger sign हो या ambulance हो या जो traffic signal की जो red light हो उसका मतलब क्या होता है? कि भाई उसके पास मत जाना है ना? red light हमको दूर से दिख जाती है ताकि आपको पता चले कि भाई आगे जाकर कि आपको रुकना है अचानक से आपको वहापे कोई आकर कि रोक देगा अरे रुक जाओ रुक जाओ क्यों? क्योंकि red light हम तक जादा distance travel करके भी पहुँच जाती है ambulance की क्या जरुबती? क्यों उसमें जो है ना? red color की बत्ती जलती है अकेले siren से भी तो काम हो सकता है ना? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो red color की बत्ती जलती है हम चाते हैं कि वो बत्ती दूर तक दिख जाए जिससे क्या हो? थोड़ा सा रास्ता बन जाए traffic ना हो road पे हो और ambulance easily निकल जाए तो red color क्यों important है भाई? क्योंकि उसकी wavelength जादा है उसकी scattering कम हो जाएगी scattering कम होगी मतलब क्या? फैलेगी कम मतलब क्या? जादा distance travel करके जादा दूर travel करके जाएना हम तक आ सकती है आई आपको बात समझ में I hope ये चीज आपको clear हो गई होगी इस relation को नहीं बूलना है मैं बार-बार बोल रही हूँ आपसे ठीक है? अब ये relation हमें समझ में आ गया है अब एक काम करते हैं अब हम बात करते हैं हमारे sun की, sky की ठीक है? sky का color क्यों blue हो रहा है क्यों red हो रहा है अब हम उस पे आते हैं relation हम में समझ में आ गया कि light की wavelength और उसकी scattering और उसके distance के बीच में क्या है relation अब आ जाओ इस पे तो देखो ये क्या है? ये है हमारी earth अब sun की जो position होती है वो different हो जाती है afternoon के time पे क्या होता है? कि earth के poles पे आ जाता है क्या? pole पे आ जाता है sun और जब sunset और sunrise की बारी होती है उस time पे sun कहां आ जाता है? sun आ जाता है हमारी earth के कहां? equators पे ठीक है? sunrise और sunset के time पे sun कहां आता है? अर्थ की equator पे आ जाता है और जब afternoon दिन का time होता है उस time पे जो अर्थ की जो pole है उस पे आ जाता है हमारा sun अब मुझे ज़रा ये बताओ कि जो distance है between sun and earth वो maximum कब है जब sun equator पे है या जब sun pole पे है तो आपका answer होना चाहिए कि भाईया जब sun कहां है अर्थ की equator पे होता है यानि कि sunrise और sunset के time पे उस time पे क्या होता है distance इनके बीच का जाधा होता है किसके बीच का sun and earth के बीच का equator पे क्या होगा? जाधा होगा किसके comparison में distance between sun and earth कब जब sun कहां है अर्थ के पोल पे है, याने कि दिन के टाइम पे, ठीक है? ये चीज आपको समझ में आ गई होगी, कि भाई, सन और अर्थ के बीच का distance maximum कब होता है, sunrise और sunset के टाइम पे, जब sun कहां हो, equator पे हो, और कम कब होता है, जब sun कहां हो, पोल पे हो, अर्थ के पोल पे हो, याने कि दिन के टाइम पे, ये चीज आपको clear हो गई, चलो, अब क्या करते हैं, अब हम बात करते हैं, कि भाई, किस तरह से हमें sunset और sunrise के टाइम पे, जो sky है, वो red देखने को मिलता है, sun से क्या निकल के आता है, भाई, sun से निकल के आती है, sunlight, sunlight क्या होती है, एक white light होती है, है ना, और ये white light, जो की हमारे atmosphere में बहुत सारे colloidal particles होते हैं, ये white light जब उन colloidal particles से टकराएगी, तो क्या हो जाएगी, scatter होगी, कैसी scatter होगी भाई, तो pattern तो अभी भी हमें वही मिलेगा, क्या मिलेगा, विब ग्योर मिलेगा, याने कि हमारी जो sunlight है, जैसे ही atmosphere में जो colloidal particles presence है, उन से टकराएगी, तो किस से जाकर के scatter हो जाएगी, किस में, कहा हम बोलेंगे, विब ग्योर में, ठीक है, आप देखो, अब ये जो हमें विब ग्योर spectrum मिला है, इस में से अब एकक करके, जो light होगी, अलग-अलग color की, वो scatter करना शुरू होगी, सबसे पहले हम start करते हैं किस के साथ, इस violet color के light के साथ, violet color, अब मैं आप फिर से repeat करती हूँ, कि wavelength का sequence क्या है भाई, इस spectrum में, wavelength का sequence है कुछ इस तरीके का, कि red color की, जो light है, उसकी wavelength है सबसे जादा, और जो blue color है, जो violet color है, उसकी जो wavelength है, वो कैसी है, सबसे कम है, ठीके, तो अब क्या होगा, violet color की, जो light निकल के आई है spectrum से, sunlight के spectrum से, उसमें क्या होगा, कि violet color की light की wavelength थे कैसी सबसे कम सबसे कम मतलब क्या wavelength सबसे कम मतलब क्या इसकी scattering क्या हो जाएगी बच्चों इसकी scattering हो जाएगी सबसे जादा यानि कि ये जादा distance travel नहीं कर पाएगी relation याद है ना इस relation को कभी बोलना नहीं है violet color की light की जो wavelength थी वह कैसी दी सबसे कम ती जिसके कारण उसकी स्केटरिंग हो गई ज्याधा ज्याधा फैल गई ज्याधा फैलने के कारण क्या हुआ डिस्टेंस वह कम ट्रेवल कर पाई तो इधर पे देखो हम मान के चलते कि यहां कहीं हमारे जो वाइलेट लाइट है वो क्या हो गई scatter हो गई अब बारी आती किसकी indigo color की light की indigo color की light है उसकी जो wavelength है वो कैसी है violet color से थोड़ी जादा ही है यानि की wavelength थोड़ी जादा मतलब क्या scattering हो जाएगी थोड़ी सी कम scattering थोड़ी कम हो गई मतलब क्या हुआ distance इसने जादा थोड़ा से तो हमारे violet color की light तो भाई हो सकता है कि यह जो हमारी indigo है वह कहीं यहाँ जाकर के scatter हो गई है distance इसने जादा travel किया है किस से violet color की light से अब बारी आई किसकी blue color color की blue color की light है बच्चों उसकी wave length है वो कैसी है उसकी wavelength, violet और indigo से थोड़ी सी जादा है, यानि कि उसकी scattering क्या होगी, थोड़ी कम होगी, यानि कि distance यह थोड़ा जादा travel कर पाएगी तो यह देखो, इसने हो सकता है कहीं यहाँ जाकर के distance इतना travel कर लिया हो और इस point पे जाकर के यह scatter हो गई हो ठीक, अब इसके बार में आए green color की light की बारी green color की भी wavelength कैसी है, थोड़ी जादा है, उसकी scattering थोड़ी कम होगी यानि कि थोड़ा जादा distance travel कर लेगी हो सकता है कि इस point पे आकर की क्या हो जाए, वो scatter हो जाए फिर इसके बार में बारी आए कि इसकी yellow color की light की, ठीक है yellow color के लिए हम बोलते हैं कि इसकी wavelength कैसी है, green से भी जादा है यानि कि इसकी scattering थोड़ी और कम हो जाएगी, थोड़ी और कम scattering मतलब क्या distance, जादा travel, तो हो सकता है कि yellow color थोड़ा यहाँ जाकर के scatter हुआ हो yellow color की light, अब बारी आए किसकी, orange color की ठीक है, अब किसकी बारी आई भाई orange color की बारी आगई यह रहा अपना orange color ठीक है, अब देखो अब क्या हुआ कि orange color की light आई उसकी wavelength yellow से भी थोड़ी जादा है, यानि कि इसकी scattering क्या होगी और थोड़ी कम हो जाएगी यानि कि distance वो और travel की wavelength तो सबसे जादा है सबसे जादा मतलब क्या उसकी scattering बहुत ही कम होगी बहुत ही कम scattering मतलब क्या वो जादा distance, जादा दूर तक travel कर पाएगी, कहां से travel कर पाएगी, sun से earth भाई light को जाना कहा है, sun से earth तक ही तो जाना है ना, तो मैं जो distance travel की बात कर रही हूँ, वो कौन सा distance है sun और earth की बीच का तो red light की जो wavelength है वो कैसी है, सबसे जादा है, उसकी scattering सबसे कम है, हैने कि वो जादा distance travel कर पाएगी, तो भाई ये देखो, हमारी जो red light है, वो यहां पे कही आकर के scatter हुई है हम कहां खड़े हैं, हम कड़े हैं इस earth पे खड़े हैं तो हमें earth से कौन सा color दिख रहा है, हमें earth से दिख रहा है blue color इसलिए हमें earth से sky का color, sorry, हमें कौन सा color दिख रहा है, red color दिख रहा है इसलिए हमें sky का color कैसा दिखता है, red color का का डिख्ता है। कब ? जब Sunset होने वाला होता है।acula, जब Sunset होने वाला होता है। तो हमें Red Color देखने को मिलता है। Similarly, यही चीज़ फॉलो होती है, कहाँ? Sunrise के टाइम पे भी क्यों? तो नखया готов सुन क्या है तो Sun कहा होता है एक्वेटर नखिक होता है। distance जादा हुआ मतलब क्या कि जैसे जो violet light है जो indigo light है जो blue light है वो बहुत पहले ही scatter होती जाती है और अर्थ के पास आते आते कौन सी light scatter होती है red color की light क्यों क्योंकि इसकी wavelength सबसे जादा थी ना wavelength जादा मतलब क्या उसकी scattering कम हुई फैली कम इसलिए जादा distance travel करके आ गई violet color की light की क्या थी बहुत ही कम wavelength जिसके करण वो फैल जादा गई फैलने के करण क्या हुआ वो distance जादा travel नहीं कर पाई इसलिए sunrise और sunset के time पे हमें sky red color का दिखता है ठीक अब बारी आती है किसकी अब बारी आती है हमारे दिन की जबकी हमें sky kalor कैसा दिखता है sky ka kalor हमें दिखता है blue कलर का ऐसा कैसे हो पाता है देखो अब क्या हुआ जहाँ मैं आपको पताया थे distance होता है sun और अर्थ के बीज का poles पर कैसा होता है कम होता है अब distance कैसा है कम है अब क्या होगा फिर से sunlight आएगी वाइट लाइट आएगी जो colorial particles present atmosphere से उससे टकराएगी टकराने के बाद क्या होगा टकराने के बाद हम बोलते हैं कि वो scatter हो जाएगी किसमें scatter होगी फिर से हम बोलते हैं कि विब्ग्योर में ही scatter होगी अब कौन आया भई सबसे पहले आई violet light वाइले लाइट आई उसकी wavelength कैसी थी उसकी wavelength हम बोलते हैं कि सबसे कम थी जिसके scattering जादा हो गई जादा distance वो travel कर नहीं पाई ठीक है तो कहीं यहां जाकर के scatter हो गई होगी फिर क्या हुआ इंडिगो लाइट आई इंडिगो ने क्या किया इंडिगो ने भी हम बोलते हैं कि उसकी wavelength वाइलेट से थोड़ी जादा आई थी है ना वाइलेट से थोड़ी जादा थी जिसके कारण उसकी scattering क्या हो गई थोड़ी कम हो गई उसने जादा distance travel कर लिया तो हो सकता है कहीं यहां जाकर के हमारी इंडिगो scatter हो गई हो फिर इसके बार में कौन आई हमारी blue light आई blue light की wavelength वाइलेट और इंडिगो से जादा है यानि कि उसकी scattering थोड़ी कम होगी वह जादा distance travel करकेई क्या हो जाएगी scatter हो जाएगी तो हो सकता है हमारी जो blue light हो वह कहाँ scatter हो यहां scatter हो आप जादा देखो आप कहाँ खड़े हो अर्थ पे और्थ से आपको कौन्सा color दिख रहा है blue color दिख रहा है हमारी आखों पे चहाज yata blue color इसी लिए हमें सकाइ कैसा देखने को मिलता है झाय मिलता है कौन से कलर का बलू कलर का कब चब दिन होती है आफ्टर नून के टाइम पर समझे कि नहीं समझे आई होग यह चीज़ आपको समझ में दिखाया, नहीं बेटा, scatter तो यहाँ पे सभी की सभी lights होंगी, लेकिन क्या होता है, कि sun और earth के बीच का जो distance होता है, दिन के time पे वो कम होता है, तो अभी क्या हो रहा है, अभी जो बाकी की green, yellow, orange और red lights है ना, इनने अभी scatter करना शुरू नहीं किया है, इससे पहले कि ये scatter हो blue light आकर के हमारी आखों पे छा जाती है इसलिए हम इसका ब्लू कलर का दिखने लगता है I hope ये चीज आपको समझ में आई होगी मैं summarize कर देती हूँ सभी चीजों को कि मैंने क्या बोला सबसे पहले हमने start क्या था light की scattering के साथ कि light की scattering क्या होती है कि light जब किसी भी एक particular type के particle से टकराती है टकराने के बाद वो different direction में क्या हो जाती है फैल जाती है बिखर जाती है उसे हम कहते है scattering scattering तभी possible है जब वो particular type का particle कौन सा हो colloidal particle हो यानि कि उसकी size की range कितनी होनी चाहिए वन से 1000 nanometer के बीच की होनी चाहिए इस scattering के करण क्या होता है light का path visible हो जाता है sun से आ रही जो हमारी sunlight होती है वो भी क्या होती है एक तरह की white light होती है ठीक है और हमारे atmosphere में बहुत सारे coloral particles present होते हैं जैसी की water vapors ठीक है gases, dust particles, smoke particles तो उन से टकराने के बाद क्या होता है वो भी scatter हो जाती है कि इसमें scatter होती है wave gear में scatter होगी आप यह जो wave gear का जो pattern मिला है उसमें wavelength का sequence क्या होता है red का सबसे ज़्यादा और violet की सबसे कम wavelength ऐसी light जिसकी wavelength क्या होती है जादा होती है उसकी scattering थोड़ी कम होती है थोड़ी कम फैलती है इसका मतलब क्या वो जादा distance travel करके जा सकती है इसलिए किसी भी तरह के जो danger sign होता है ambulance का जो siren का जो बत्ती होती वो red color की होती है टीक है traffic signal में रोकने वाला जो signal है वो red color का होता है क्यों क्योंकि red color हम तक जादा distance travel करके पहुंच जाता है अगर हम दूर भी होता है तो हमें दूर से red color का sign दिख जाता है red color हमें दिख जाता है क्यों क्योंकि उसकी wavelength है जादा scattering उसकी कम होती है फैलती कम है ज़्यादा distance travel करके पहुँच जाती है ठीक है? अब क्या हुआ? Sunset और Sunrise की हम बात करते हैं Sunset के time पे क्या होता है? कि जो sun है वो कहा होता है? Equators पे होता है और दिन के time पे क्या होता है? Sun, Earth के pole पे होता है तो जो distance होता है Sun और Earth के बीच का वो ज़्यादा कब होता है? ज़्यादा होता है Sunrise और Sunset के time पे और कम कब होता है? दिन के time पे, ठीक है? तो Sunrise और Sunset की अगर हम बात करें तो क्या हो रहा है? Sun से आ रही है क्या Sunlight अब किसमें scatter हो जाएगी? वो विब्योर में scatter होगी अब क्या होगा? सबसे पहले जो Voilet Light है, वो सबसे पहले scatter हो जाएगी क्यों? क्योंकि उसकी wavelength कैसी ही? सबसे जादा सबसे कम wavelength किसकी है? Voilet की सबसे जादा scatter होगी यानि कि सबसे कम distance वो ही travel करेगी तो देखो Voilet Light कहीं यहाँ बे आके scatter हो गई इसी तरह से बाकी lights भी क्या होगी? scatter होती जाएगी होती जाएगी होती जाएगी और अर्थ के सबसे पास कौनसी light आकर कि scatter होई है? red color की क्यों? wavelength जादा थी ना? wavelength जादा थी जिसकी वजह से उसकी scattering कम होई और उसने distance जादा travel कर लिया जादा distance travel करके वो sun से कहां पहुँच गई? अर्थ के पास पहुँच गई दिन के टाइम पर क्या हुआ था? sun और अर्थ के बीच का distance कैसा था? वो कम था इसलिए जैसे ही blue light scatter करती हुए हम तक पहुँची blue light हमारे आखों के सामने चागई और हमें पूरा का पूरा sky blue color का दिखने लगा ऐसा नहीं है कि बाकी की जो lights होंगी वो scatter नहीं होंगी, बिलकुल होंगी लेकिन अभी क्या था ना? distance काफी कम था sun और अर्थ के बीच का तो अभी इन light ने scatter करना शुरू नहीं किया है क्यों? क्योंकि कि क्यों हमें दिन के टाइम पे sky दिखता है blue color का और sunrise और sunset के टाइम पे हमें दिखता है कैसा red color का sky I hope आप इस चीज को करेंगे enjoy और आप समझेंगे इस चीज को तो इस lecture के लिए इतना ही scattering of light हो जाती है इसी topic पे आके finish अब हम बात करेंगे हमारे next lecture से atmospheric refraction की तब तक आप क्या करेंगे? आप हमारी जो official website है magnetbrains.com उसे visit कर लेना जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलेंगे playlist में साधी साथ सभी topics के होंगे वहाँ पे आपको notes भी available So do visit our official website magnetbrains.com Till then keep learning with magnetbrains Thank you for watching Hello everyone इस lecture में इस session में हम पढ़ने वाले हैं कि किस तरह से जो भी हमें sky में sun, moon और stars देखने को मिलते हैं actually में वो sun, star या moon है ही नहीं मतलब क्या है? कि जो हमें देखने को मिलता है जो हम देखते हैं actually वो सब क्या है? images है जो stars हमें देखते हैं वो क्या है, star नहीं है, वो real star नहीं है, वो stars की image है, जो sun हम देखते हैं, वो real sun नहीं है, वो sun की image है, और जो moon हम देखते हैं, वो moon नहीं है, moon की image है, अब आप बोलोगे कि मैं, यह कैसे possible है, हमें तो यही बताया गया था, कि हमें sky में sun, moon और stars देखने को मिलते हैं, यह तो हमे में images होती है और अगर वो images होती है तो actual star sun या moon होते कहां है तो आज के इस session में हम इन ही कुछ questions को करेंगे solve इनके answers को करेंगे find out लेकिन उसके पहले आपको समझना होगा एक topic जो की है हमारे chapter का last topic जिसका नाम है atmospheric reflection तो भाई इस video में इस lecture में सबसे पहले हम समझेंगे atmospheric reflection को और बाकी की बाते करेंगे बाद में तो target हो गया है set इस session का कि हमें start करना है क्या atmospheric reflection तो जब target set है तो फिर देरे किस बात की तो चलिए start करते हैं आज का ये हमारा session आज का हमारा lecture so this is vibhuti khare welcome to magnet brains जहाँ पे आपको सभी chapters के video lectures मिलेंगे बिल्कुल free of cost यहने कि magnet brains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी बी तरह का payment करने की या package लेने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुँचा रहा है quality education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज कर यह हमारा session जिसमें हम पढ़ेंगे atmospheric reflection भाई, reflection तो कोई भी हमारे लिए अब नया word नहीं रहा हमने reflection के बारे में बहुत सारी चीज़े पढ़ ली है in fact हमारी आखों में जो reflection होता है वो भी हमने देख लिया लेकिन जड़ा यह atmospheric reflection क्या है यह नहीं पता भाई, ऐसा reflection जो कि कहा हो रहा है atmosphere में हो रहा है हमारे earth के atmosphere में हो रहा है उसी को हम बोल देते हैं atmospheric reflection तो क्या हमारे atmosphere में reflection होता है बिल्कुल होता है reflection करने के लिए चाहिए क्या होता है भाई Refraction के रही होते हैं medium और एक light तो light कहां से आएगी जो हम बात कर रहे थे न, अभी sun की या moon की या फिर किसकी? stars की, तो light कहां से आएगी, वैं? हम तक यानि कि हमारी earth तक in Сейчас moons और moon और stars के से आएगी, ठीक है? अब हम कहां हैं, भाई? हम खड़ हैं हमारी earth पे हम कहा है हम खड़े हैं हमारी अर्थ पे अब हमारी अर्थ का भी क्या होता है भई एक एटमोस्फेर होता है ठीक है और इस एटमोस्फेर में इस एटमोस्फेर में भई बहुत सारी क्या होती है लेयर्स होती है मैंने आपको क्या बताया कि जब हम बात कर रहे हैं atmospheric reflection की तो मतलब क्या है atmosphere में होने वाला reflection उसको हम कहते है atmospheric reflection reflection के लिए दो चीज़े चाहिए होती एक तो हमें different media चाहिए होते हैं और दूसरी चीज़े होती light चाहिए होती है light का source कौन है sun, moon and stars अब दूसरी चीज़ क्या चाहिए है different media चाहिए है यह different media कहां से आएंगे यह media आएंगे हमारी earth के atmosphere से हमारी जो earth का atmosphere है उसमें different layers होती है ठीक है, सबसे अगर पहले में layer बोलूं तो कौन सी होती है भाई troposphere होती है फिर इसके बाद में कौन सी layer होती है भाई इसके बाद में layer होती है stratosphere फिर इसके बाद में कौन सी layer आएगी इसके बाद में layer आती है अपनी beach वाली याने की mesosphere फिर उसके आगे कौन आएगी इसके बाद में thermosphere आएगी और फिर सबसे बाहर कौन सी आती है भाई exosphere आती है याने कि यह रही हमारी earth और इस earth में क्या होता है? एक atmosphere होता है, earth का एक atmosphere होता है. ये atmosphere कैसे बनता है, भई? अलग-अलग layers से मिलके बनता है. सबसे वाली troposphere, फिर stratosphere, फिर mesosphere, फिर thermosphere, फिर exosphere. अब क्या होता है? इन सभी layers का अपनी अलग-अलग density होती है, यानि कि जो ट्रोपोस्फियर है उसकी अपनी अलग एक डेंसिटी होगी स्ट्रेटोस्फियर की अपनी अलग डेंसिटी होगी मीजोस्फियर लेयर की भी अपनी एक डेंसिटी होगी thermosphere की भी होगी और exosphere की भी अपनी एक density होगी जब हम earth के surface, earth के atmosphere से बाहर निकलते हैं यानि कि हम troposphere से होते हुए कहां जाते हैं exosphere की तरफ जाते हैं तो इन सभी layers की density है ना बच्चो वो क्या होती जाती है? कम होती जाती है यानि कि अगर मैं सबसे dense layer बोलू हमारे earth के atmosphere की तो वो कौन होगी? troposphere होगी क्या बोला मैंने? कि जैसे जैसे हम earth के atmosphere से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं यानि कि troposphere से कहां जाते हैं? सबसे outermost layer, exosphere में तो density क्या हो जाती है? gradually कम होती जाती है layers की सबसे dense layer कौनसी होगी? troposphere और सबसे rarer layer कौनसी होगी? सबसे rarer होगी हमारी exosphere ठीक है? तो reflection के लिए क्या चाहिए भाई? एक light चाहिए है तो light के 3 source है हमारे पास already available और क्या के चाहिए हमें? हमें चाहिए होते है different media तो भाई इतनी सारी layers हैं उन सभी layers की अपनी अलग-अलग density है तो क्या अलग-अलग density वाली चीज़े आपके लिए medium की तरह काम नहीं करेंगी? बिल्कुल करेंगी यानि कि एक reflection होने के लिए जो भी चीज़े require होती है पहली तो light दूसरी चीज़ क्या है? different media वो यहाँ पे हमको हो गए available तो अब आसानी से क्या हो सकता है? reflection हो सकता है कैसे होगा वही? sun, moon और stars से light जब earth पे आएंगी तो कैसे आएंगी? हमारा यह जो earth का atmosphere है इतना सारा उसको cross करके आएंगी और जब इसको cross करके आएंगी तो इन से निकलने वाली जो rays होंगी sun से जो निकलेंगी, sunlight होंगी, moon से जो rays निकलेंगी star से जो light निकलेंगी, वो जैसे ही इस earth के atmosphere में आएगी तो क्या होगा? reflection हो जाएगा क्यों reflection हो जाएगा? क्योंकि भाई यह जो sun, moon and stars है यह खुद कहां है? यह खुद तो है कहा? vacuum में कहां है यह खुद? vacuum में है जहां पर light की speed अपनी, light जो है अपनी maximum speed के साथ travel करती है कितनी? 3 into 10 to the power 8 meter per second light जो है vacuum में अपनी maximum speed के साथ travel करती है कितनी होती है? 3 into 10 to the power 8 meter per second इतनी speed के साथ light vacuum में travel करेगी अब जैसे ही क्या होगा? वो earth के atmosphere की different layers में travel करती हुई आएगी तो क्या होगा? medium change हो जाएगा क्यों? क्योंकि खुद तो कहां से आ रहीं थी? खुद आ रहीं थी vacuum से फिर कहां आएंगी सबसे पहले? वो आएंगी earth के atmosphere की exosphere में आएंगी फिर कहां जाएंगी? फिर जाएंगी वो thermosphere में, फिर कहां जाएंगी mesosphere में फिर कहां जाएंगी stratosphere में, फिर कहां आएंगी ट्रोपosphere में और उसके बार में हम तक पहुँचेंगी इतनी सारी layers को cross करती हुई आएंगी और इतनी सारी layers के पास क्या है? उनकी खुद की density है याने कि जैसे जैसे वो vacuum से कहां आती जाएंगी light rays अर्थ के पास आती जाएंगी अलग-अलग density की layers को cross करती हुई आएंगी तो भाई medium हो रहा है ना change light का कहां से आ रही थी, right? vacuum में आ रही थी vacuum से आ रही थी कहां आई? अर्थ के atmosphere के पास आई अर्थ के atmosphere के पास क्या है? different densities है याने कि different medium है तो भाई एक से जब दूसरे medium में light आती है तो क्या हो जाता है? reflection हो जाता है और ये reflection कहां हुआ है भाई? हमारे earth के atmosphere में हुआ है इसलिए इसे हम क्या कहते है atmospheric reflection कहते है मैं revise कराती हूँ कि ये रही हमारी earth और earth को light कहां से मिलती है sun, moon और star से मिलती है sun, moon और star कहां होते हैं? vacuum में होते हैं फिर इसके बाद में जो earth है इसका एक अपना atmosphere होता है उस atmosphere में बहुत सारी layers होती है सबसे पहले कौन से होती है troposphere, फिर stratosphere, फिर mesosphere, फिर thermosphere, फिर exosphere इन सभी layers की क्या होती है अपनी खुद की एक density होती है और जैसे जैसे हम earth की surface के बाहर निकलेंगे यानि कि troposphere से exosphere में जाएंगे ये जो density है ये कम होती जाएगी यानि कि सबसे denser layer कौन सी है अब क्या होगा जो sun, moon और stars present है vacuum से उसमें से जब light आएगी वो कहां थे vacuum में present है और vacuum में light की speed कैसी होती maximum होती है 3 into 10 to the power 8 meter per second की speed होती है वो जैसे ही earth में आने की कोशिश करेंगी light कहां से आएगी earth के atmosphere को cross करके आना पड़ेगा तो जैसी vacuum से कहां घुसी earth के atmosphere में घुसी हो गया reflection ठीक है और reflection मतलब क्या इन lights का path जो है वो क्या हो जाएगा change हो जाएगा ठीक है तो जब reflection होगा light का earth के atmosphere में उसी को हम कहते है atmospheric reflection अब इसकी 2-3 हम क्या करते हैं applications देख लेते हैं सबसे पहले तो ये theory है the earth's atmosphere is not uniform throughout its density goes on changing as we move up or move down it can be considered to be consisting of layers of different densities which act as a rarer or denser medium with respect to each other due to this when the light rays passes through earth's atmosphere they undergo refraction the refraction of light caused by these layers is called atmospheric refraction clear है आपको कोई doubt तो नहीं है चलो अब हम बात करते हैं इस चीज के पहले application की कि हमें क्यों stars जो मैंने आपको बोला था session के beginning में कि जो हमें stars, moon और sun की जो basically जो हमें देखते हैं sky में वो actually उनकी images होती है actual sun, moon star होते नहीं है कैसे नहीं होते, जरा देखो इधर ये क्या है भाई, ये है हमारी earth और यहाँ पे हम छोटू से खड़े हुए हैं ठीके, अब क्या हुआ अब ये रहा क्या star इस star से obvious सी बात है star भी क्या है, एक source है light का तो इस star से भी क्या आती है light आती है कहां से आ रही है light light आ रही है star से, star कहां है vacuum में है vacuum से star की light कहां आएगी हम तक आएगी, हम कहां खड़े हैं earth के surface पे खड़े हैं लेकिन क्या बड़े असानी से सीधे सीधे आ जाएगी star की light, बिल्कुल भी नहीं उसको cross करना होगा हमारे earth का atmosphere और earth के atmosphere में होती है बहुत सारी layers और उन सभी layers की क्या होती है अपनी एक density होती है जो की rarer और denser medium की थारा काम करेंगी मैंने आपको बोला था कि जो हमारी सबसे बाहर वाली layer होती है exosphere उसकी density सबसे कम होती है और जैसे जैसे हम earth की तरफ जाएंगे layers की density क्या होती जाएगी gradually increase होती जाएगी बाहर जाएंगे तो gradually decrease हो जाएगी ठीक है तो अब क्या हुआ star से आ रही है light ये रही क्या पहली layer ये रही दूसरी layer ये तीसरी और चौती जितनी भी layers आपको पता है वो सब यहाँ पे बना दो ठीक है अब क्या हुआ अब आ रही है हमारी star की light तो जब तक कि vacuum में है जब तक कि earth के atmosphere में नहीं पहुँची है तब तक दो सब कुछ first class है है ना सीधी सीधी आ रही है अपनी maximum speed के साथ आ रही है लेकिन जैसे ही हमारे earth के atmosphere में पहुँची medium change हुआ medium change के कारण क्या होगा medium change के कारण हम बोलते हैं कि इसका path change हो जाएगा क्या होगा path change हो जाएगा अब ये कुछ इस तरह से bend हो जाएगी ठीक है फिर ये दूसरी layer में जाएगी फिर इसका path change होगा फिर तीसरी layer में जाएगी फिर इसका path change होगा फिर जब तक हम तक पहुँचेगी तब तक इसके कई सारे पाथ चेंज हो चुके रहेंगे अब क्या होगा जहां से actual light आ रही है हमारा दिमाग क्या करता है जब हमने आपको अगर याद होगा हमने एक case पड़ा था कि किस तरह से हमको कोई भी pencil या कोई भी object पानी में डालने के कारण क्या दिखता है तूटा हुआ दिखाई देता है क्यों क्योंकि उस पार्ट से निकलने वाली race जैसे हमारी आखों तक जाती है आखों ने कहां पहुचा दिया हमारे brain तक पहुचा दिया brain क्या करता है उन सभी reflected race को मिलाने की कोशिश करता है और image बनाने की कोशिश करता है यहाँ पे भी क्या हुआ light आ रही थी star से जैसे stars से light आई हम तक different atmospheric layers को cross करती हुई यह light कहां गई हमारे brain के पास गई brain ने क्या किया brain ने सोचा कि चलो हम star की image बनाते है कैसे बनाई उसने image जो light आ रही थी न उस light को extend कर दिया पीछे की तरफ क्योंकि brain को तो पता ही नहीं है न कि यह जो light आ रही है वो reflect हो हो के आ रही है अपना path change करती होई आ रही है उसको क्या समझ में आ रहा कि भाई जो light आ रही है न उसी को अगर हम पीछे की तरफ extend कर देंगे अगर उसको हम उसके original path में ले जाएंगे तो वहीं पर क्या होगा हमारा object होगा वहीं पर वो क्या बना देगा उस object की image बना देगा क्योंकि brain को तो नहीं पता कि जो light है वो कहां से आ रही थी vacuum से आ रही थी और हम तक कैसी पहुंची है हम तक पहुंची है reflect हो हो करके यानि कि अपना path change करते करते उसको क्या समझ में आया कि जो light आ रही है ना उसको उसके original path में क्या कर दिया उसने extend कर दिया और extend किया तो क्या पाया कि star कहा है वो कहा है यहां actual में star कहा था वो तो यहां था लेकिन brain को क्या लगा? कि star यहां है क्यों? क्योंकि light आ रही थी ना star से उसको क्या कर दिया? brain ने उसके original path के along ही extend कर दिया उसे नहीं पता था कि star से जो light आ रही है वो extend हो करके पहुँच रही है वो reflect हो करके पहुँच रही है क्योंकि medium change हो रहे हैं बार-बार, ठीक है, जिसके कारण क्या हुआ, हमारे brain में star से निकल रही light को, उसके original path के along की क्या कर दिया, extend कर दिया, तो यहाँ पे हमें क्या मिल गई, star की position मिल गई, new position मिल गई, और इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं apparent position, और यह क्या था, यह थी star की original position, छीक है, तो इसलिए मैंने आपको बोला था, कि जो हमें star या moon या sun देखने को मिलता है न, वो actually उनकी images होती है, क्योंकि actual star, moon, sun तो कही और होते हैं, लेकिन हमारे brain को नहीं पता, उनसे निकलने वाली incident trace हो, वो क्या कर देती है, पीछे की तरफ extend कर देती है, image बनाने के लिए, और image कहीं और बनती है, जहां बनती है, हम सोचते हैं कि वहीं है, अपना star sun या moon, ठीक है, क्या लिखा गया है भाई, the star seem higher than they actually are, अब image बनाई है, हमारे brain ने star की, वो कैसी है, actual star की position से थोड़ी उपर है, इसे लिए हमें star बहुत उपर दिखाई देते हैं, लेकिन actually में इतने होते नहीं है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है, कि बिलकुल ऐसे हाथ करोगे और तो पकड़ में आ जाएंगे, नहीं, होते तो वो ह from a star enters the earth's atmosphere, it undergoes refraction and bend towards the normal, each time due to atmospheric refraction, obviously बात है, vacuum से आ रही थी, star की light, और जैसे ही वो earth की atmosphere की first layer में घुसेगी, वहाँ पे density उसको क्या मेलेगी, जादा मेलेगी, है ना, वो खुद कहां से आ रही थी, vacuum से आ रही थी, और कहां आई वो vacuum से, earth की जो first layer थी, outermost layer थी, exosphere, वहाँ पे आई वो, वहाँ पे क्या हुआ, medium को असा dense हो गया, density थी वहाँ पे, उस outermost layer में, भले ही कम थी, लेकिन थी तो, light कहां जा रही है, rarer से denser medium में जा रही है, तो क्या होगा, normal के तरफ bend हो जाएगी, ठीक, normal के तरफ क्या हुई, वो bend हो गई, फिर इसके बाद में, जैसे जैसे वो successive layers में बढ़ती जाएगी, वैसे वैसे उसका path क्या हो जाएगा, change होता जाएगा, और normal की तरफ वो bend होती जाएगी, क्योंकि भाई, जो exosphere है, उससे जादा dense कौनसी है, उसके नीचे वाली layer, thermosphere, thermosphere से भी जादा dense कौनसी है, उससे नीचे वाली layer, mesosphere, mesosphere से भी जादा dense कौनसी होगी, troposphere, ठीक है, therefore the apparent position of the star is slightly different from its actual position, the star appears to be slightly higher than its actual position when viewed near the horizon, ठीक है, I hope इचीज आपको समझ में आ गई होगी, अब हम बात करते हैं, दूसरे फिनामेना की, दूसरी चीज़ क्या है भाई, advanced sunrise and delayed sunset, इसका क्या मतलब हुआ, advanced sunrise का मतलब होता है कि, sunrise suppose हुआ है कितने बजे, पांच बजे हुआ है, सोबै सोबै, 5 a.m. पे हुआ है, लेकिन हमें ये sunrise किते टाइम पे देख जाएगा, ये sunrise हमें देख जाएगा, 4.58 a.m. याने कि 2 मिनेट जल्दी देख जाएगा, वही अगर हम बात करें, sunset की, ठीक है, क यहाँ पे 6 बजे, लेकिन हमें sunset होते हुए कितने टाइम पे मिलेगा, sunset हमें मिलेगा 6 बज के 2 मिनेट पे, याने कि यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हो रहा है, advance sunrise, sunrise कितने बजे हो रहा था, actual में 5 बजे, लेकिन हमें कितने बजे देख गया, हमें देख गया, 2 मिनेट पहले, 5 बच के 48 मिनिट पे, और जो यहाँ पे sunset हो रहा है, वो कैसा हो रहा है delayed sunset हो रहा है, क्यों? क्योंकि sunset हुआ, actual किते time पे हुआ था? 6 बजे लेकिन हमें कितने time पे दिखा 6 बच के 2 मिनिट पे, यानि कि 2 मिनिट बाद हमें sunset दिखा, delayed sunset सेट देखा अब यह अर्ली संराइज और डिलेड संसेट का तो मतलब समझ में आ गया लेकिन ऐसा होता क्यूं है जरा इधर देखो ध्यान से यहां पर आपको दिख रही होगी क्या एक अर्थ और उस अर्थ पर खड़े हम छोटू से ठीक है अब एक लेयर आपको दिख रही ह होगी होराईजन अब होराईजन का मतलब क्या होता है यह एक ऐसी लाइन होती है जहाँ पे हम बोलते हैं कि अर्थ और स्कार मिलते हैं ठीक है अबन है सकते हो जो आप इससे बोलते हो ठीक है अब क्या हुआ सब से पहले हम बात करते हैं सन्राइज की Sun कहा है भई? Sun है हमारा Vacuum में तो उससे निकलने वाली Sunlight भी कहां से आ रही होगी? Vacuum से ही आ रही होगी Vacuum से कहां आएगी भई? Vacuum से आएगी हम तक हम कहां है? अर्थ में है यानि कि अगर sunlight को अर्थ पे आना है, हम तक आना है तो उसे अर्थ का जो atmosphere है, ठीक है? अर्थ का जो atmosphere है, अर्थ की जो layers है, उसको cross करके आना पड़ेगा यानि कि फिर से क्या होगा? medium change होगा क्यों? क्योंकि खुद तो आ रहीं थी vacuum से और कहां आई? अर्थ के atmosphere पे आई, जहाँ पे different layers की अपनी एक क्या है? density है, तो medium change हो जाएगा तो क्या हो गया? obvious सी बात है, जो path होगा, light का वो क्या हो जाएगा? change हो जाएगा अब क्या होता है भई? sunrise की बात कर रहे हैं हम sunrise के time पे क्या होता है? कि जो हमारा sun होता है वो इस horizon से उपर की तरफ उठता है और sunset के time पे क्या होगा? horizon के नीचे चला जाता है sun ठीक है? sunrise कैसे होता है? जो हमारा horizon है horizon मतलब क्या? एक ऐसी line जहाँ पे हम बोता है कि sun और, sorry, earth और sky मिलते हैं तो sunrise के टाइम पे क्या होता है? Sunrise के टाइम पे यह जो sun है, यह horizon के उपर आ जाता है. ठीक है? अभी क्या है? अभी हमारा जो sun है, वो exactly horizon के उपर आया नहीं है. लेकिन क्या हुआ? उसकी rays जो है, हमारे Earth के atmosphere में घुस गई. घुसने की कारण क्या होगा? आखों तक पहुँच गई. ठीक है? हमारी आखों तक पहुँच गई. अब क्या हुआ? आखों ने electrical signals दी किसको? हमारे brain को. brain को क्या समझ मैं आखा भाई है, rays आ रही है, फटक से हम क्या कर लेते हैं? image बना लेते हैं. तो इनने क्या किया? जो rays आ रही थी ना, उन rays को extend कर दिया पीछे की तरफ, ये कर दिया extend पीछे की तरफ. और जहां उनने extend किया पीछे की तरफ, तो उनने बोला कि sun कहां है? यहां है. ठीक है? sun कहां है? यहां है. यानि कि हम को जो sunrise है वो पहले ही देखिया. sunrise का बोला था, जब पूरा का पूरा sun कहां आ जाए? horizon के उपर आ जाए. लेकिन अभी sun horizon के उपर आया नहीं है. अभी वो नीच है था. लेकिन उससे निकलने वाली जो sunlight थी ना, वो हम तक पहुँच गई. जैसे हम तक पहुँची, हमारे brain ने क्या सोचा, चलो फटाक से अपन बनाते हैं क्या sun की image. Sun की image का बनी? Sun की image बन गई horizon के उपर, यानि कि हमने सोच लिया कि sunrise हो गया. लेकिन हुआ नहीं है. इसी को हम क्या कहते है? Early sunrise. Sunrise होना तब था, दो मिनिट बाद होना था, लेकिन हमें दो मिनिट पहले ही दिख गया. ठीके? इसी के समान क्या होता है? Sunset भी होता है. Sunset की टाइम पर क्या होता है? Sun चला जाता है horizon के नीचे. कहां गया sun? Horizon के नीचे गया. ठीके? नीचे जा चुका है. अब क्या हुआ? इस से आएंगी क्या कुछ? Raise, sunlight निकलेंगी. Again, ये sunlight कहां से आरी है? vacuum से आरी है. Earth के atmosphere में आरी है. different medium में आरी है. तो obviously बात है, refract होकर गया आएगी. अपना path change करके आएगी ये light. लेकिन हमारे brain को क्या पता था? कि भई, reflection चल रहा है. Sunlight ने अपना path जो है ना, change कर रखा है. उसने तो क्या सोचा? जहां से light आरी है, उसी point को कि उसने क्या कर दिया? extend कर दिया. है ना? जहां से light आरी थी, हमारे brain ने क्या किया? उसी path को extend कर दिया. और जहां पे extend किया, तो वहां पे उसने बोल दिया कि भई, यहां है हमारा sun. Sun कहा है हमारा? यहां है. अभी भी horizon के उपर ही है. लेकिन actually में sun तो नीचे जा चुका था horizon के. इसलिए हमको sunset दो मिनिट बाद दिखा. क्यों? क्योंकि जब sun horizon के नीचे चला गया, उससे निकलने वाली जो sunlight थी, वो हमारे brain तक पहुँची. ब्रेन ने क्या किया? ब्रेन को नहीं पता था कि जो sunlight आई है, वो reflection करके आई है. अपना path change करके आई है. उसने तो जो light आ रहे थी, उसी को क्या कर दिया? extend कर दिया पीछे की तरफ और उसको लगा कि कहां बन रही है image? इस particular point पे बन रही है. यानि कि sun कहां है? यहीं है. लेकिन sun actually पे नीचे जा चुका है. हमें sun थोड़ी देर से नीचे जाता हुआ मिलेगा. 6 बच के 2 मिनिट पे नीचे जाता हुआ मिलेगा. I hope यह चीज आपको समझ में आ गई होगी. यह होता है early sunrise and delayed sunset का concept और यह concept काफी similar है. किस से जो हम बोलते हैं कि stars हमें क्यूँ जादा height पे देखते हैं? Actually उतने height पे होते हैं लेकिन फिर भी जादा height पे देखते हैं. और साथी साथ हम बोलते हैं कि जो भी हम sun, moon और star देखते हैं वो सब क्या है? उनकी images है. Actual sun, star, moon तो क्या होते हैं? अलग position पे होते हैं. ठीक है? यह क्यों हो रहा है? यह हो रहा है सिर्फ और सिर्फ उनसे आने वाली light rays के reflection के कारण. Refraction क्यों हुआ? क्योंकि भाई, यह सभी जो light हैं चाहिए, वो sunlight है, वो moon की light है, चाहिए, वो star की light है, वो सब vacuum से आ रही थी. अलग अलग densities, तो medium change हो जाएगा, जैसे ही respective lights vacuum से आएंगी earth के atmosphere पे, medium change होगा, bending हो जाएगी, refraction हो जाएगा. लेकिन हमारे brain को तो पता नहीं है, जहां से light आ रही थी, उसी direction में क्या कर दिया, उसने light को extend कर दिया, और उसने बोला कि भाई, अच्छा मतलब यहां से आ रही है light, actual position हमारे brain को नहीं पता होती. तो I hope इस concept को आप समझ गए होंगे बच्चो, अब इस chapter में theory के नाम पे सिर्फ और सिर्फ एक ही topic बचा है, वो यह है कि हमारे stars twinkle कैसे करते हैं, और अगर करना ही है तो planets क्यों नहीं करते, तो उस topic को हम पढ़ेंगे हमारे next lecture में, और इस lecture के लिए इतना ही, मिलेंगे हम magnetbrains.com उसे विजिट कर लेना, जहां पर आपको सभी chapters के video lectures में रेंगे, arranged form में, playlist में, साथी साथ आपको सभी topics के महाँ पर आपको notes भी होंगे available, so do visit our official website magnetbrains.com, till then keep learning with magnetbrains, thank you for watching. Hello everyone, a very good morning to all. Students, इस lecture में हम पढ़ने वाले हैं, stars twinkle क्यों करते हैं? और अगर twinkling करनी ही है, तो फिर हमारे planets क्यों नहीं twinkle करते हैं? I know, आप लोग बोलोगे कि मैं DP क्यों सेशन कहां गया? DP की सेशन भी आने वाला है, don't worry, आपके इस chapter का एक last topic रह गया था, यही वाला कि stars twinkle क करते हैं और हमारे planets क्यों नहीं? तो पहले हम वो cover कर लेते हैं, इसके बाद में हम अराम से बैटके DP क्यों सेशन लेंगे, अराम से बैटके questions करेंगे, क्योंकि अब इस chapter में सिर्फ इस topic के बाद में सिर्फ questions ही बचेंगे, हमें index question करना है solve, हमें NCRT exercise questions करने है solve, तो एक last topic प target fix कर देती हूँ, कि इस session में हमें समझना है कि stars हमारे twinkle क्यों करते हैं और हमारे planets क्यों नहीं करते हैं, तो जब target fix हो गया है, तो देरी किस बात की, तो चलिए start करते हैं हम आज का lecture, so this is विभूती खरे, welcome to Magnet Brains, जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं, बिल्कुल free of cost यानि कि Magnet Brains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी भी तरह का payment करने की या package लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुचा रहा है, quality education बिल्कुल free of cost, तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज करी हमारा session, जहां पे हमें समझना है कि stars की tw twinkling कैसे होती है और planets की twinkling क्यों नहीं होती है, भी सबसे पहले तो आप मुझे यह बताओ कि twinkling word का मतलब क्या है, तारे चमकते हैं, है ना, लेकिन यह twinkling word क्या है, twinkling से हम ऐसा समझते हैं कि हमारे पास है क्या, एक star, अब यह जो star है, यह कहा है, sky पे है, हम कहा है, हम अर्थ प तो हम जब sky में देखते हैं star को, तो एक second में, हमको यह star है, वो कैसा देखता है, काफी bright देखता है, दूसरे ही second में, ठीक है, second second में क्या होता है, यह star हमको बहुत ही dim लगने लगता है, एक second में, आपको star बहुत bright लगेगा, दूसरे second में, आपको यह star बहुत ही dim लगेगा, यानि कि पहले second में, जब आपको लगना था कि आपका star कैसा है, बहुत ही bright है, उससे निकलने वाली जो star light है, जो light है, वो कैसी थी, जादा थी, दूसरे ही second में, जब आपको star कैसा लग काफी dim लगा तो आपने बोला कि भाई इससे आ रही ही जो light है वह कैसी है काफी कम है और जब यही pattern bright और dim का बहुत तेजी से होता है तो उसे हम क्या कह देते हैं stars की twinkling yes or no stars की twinkling होती है एक time पर हमको लगता है first second में कि अरे star स्टार तो बहुत ब्राइट है दूसरे सेकेंड में हमको लगता है कि स्टार तो बहुत डिम है जब स्टार हमें ब्राइट लगता है तो उस समय हम बोलते हैं कि उसकी लाइट कैसी है उसकी लाइट है काफी जादा और दूसरे सेकेंड में जब हमको लगता है कि हमारा जो इक का का पैटर्ण बहुत जल्दी करा का यम interacts कर रहे हैं और यह है स्टार की स्टार की जाधा है और दूसरे स्टवर्ण की लाइट अजानक से कम हो गई, ऐसा क्यों, क्या हमारे स्टार के पास कोई टॉर्च लाइट है, या कोई फ्लेश लाइट है, जो वैट के वहाँ पे वो ओन ओफ कर रहा है, तो एक सेकेंड में जब उसने ओन की अपनी लाइट, तो हमें लगा किस लाइट जादा आ रही है, दूसरे सेकेंड मे जब हमको लगा कि हमारा स्टार डिम हो गया, मतलब क्या, उसने बटन कर दिया ओफ, आखिर ये ब्राइट और डिम का पैटर्ण हमें देखने को क्यों मिलता है, मेरा सवाल आप से ये है, चलो, इस चीज को हम समझते हैं एक एक स्पेरिमेंट से, मेरे पास हैं आपे क्या, एक टॉर्च, ठीक, अब इस टॉर्च से आ रही है एक लाइट, आप सबको दिख रही होगी, अब अगर इस टॉर्च के आगे मैंने रख दी अपना पाम, अपना हाथ रख दिया, तो क्या आपको ये लाइट दिख रही है अब, नहीं दिख रही, ओवियसली हम चीजों को कब देख पाते हैं, हम किसी भी ऑबजेट को कब देख पाते हैं, जब उससे निकलने वाली जो इंसरेंट रेज हैं, वो हमारे आखों तक पहुंचे, अब अभी इस टॉर्च से लाइट आप तक आनी रही है, इसलिए आप बोलोगे कि टॉर्च बंद है, लेकिन तो अभी ओनी है, अब अगर इसी पैटर्न को मैं बहुत जल्दी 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 करूं, तो क्या आप बोलोगे कि मेरी टॉर्च भी ट्विंकल कर रही है, बिल्कुल कर रही है, यही तो है ट्विंकलिंग, ट्विंकलिंग का मतलब ये नहीं है, कि स्टार ने अपनी जो लाइट है, वो on-off, on-off कर दी, स्टार तो बच्चों constantly, continuously हम तक क्या कर रहा है, अपनी लाइट प्रोवाइट कर रहा है, लाइट भी क्या है, स्टार भी क्या है, एक लाइट का सोर्स है, तो स्टार भी क्या कर रहा है, continuously हम तक अपनी लाइट दे रहा है, बिखेर रहा है, फरक आ रहा है उस amount में किसकी light की जो हम तक पहुँच रही है। यानि कि उस एक second में जब हमको लग रहा था कि light जो star है वो बहुत bright है, उस समय क्या हो रहा था? जादा star की light हम तक पहुँच रही थी. और दूसरे ही second में जब हमको लगा कि जो हमारा star है वो कैसा हो गया, dim हो गया है तो हमने क्या conclude कि इस से निकलने वाली जो light है वो हम तक कम आ रही है। तो यह जो आपका concept था कि bright जब लग रहा है star तो उसकी light ज़्यादा है, dim जब लग रहा है आपका star उसकी light कम है, actually यह light कम और ज़्यादा क्यों हो रही है, यह light कम और ज़्यादा हो रही है हम तक आने में, star तो जितनी light है उसके पास पूरी उसी intensity के साथ हम तक जो है पहुँचा रहा है, continuously वो अपना button off नहीं करता, वो अपना button on नहीं करता, लेकिन फिर भी light की जो amount है, हम तक आते आते क्या हो गई, कम ज़्यादा हो गई, एक second में ज़्यादा हो गई, दूसरे second में कम हो गई, जिसके कारण हमें क्या दिखता है, कि हमारा star bright लग रहा है, फिर हम बोलते हैं कि दूसरे second में वो dim हो गया, और इसी को हम कहते हैं twinkling, तो twinkling का concept तो हमें यहीं समझ में आ गया, कि इस पूरे चीज़ को अगर मैं conclude करूं, तो यह मैं कह सकती हूँ, कि star के पास कोई भी on या off क के साथ हम तक पहुँचा रहा है, लेकिन क्या होता है, जो light की amount है, star light की amount है, जो हम तक पहुँच रही है, वो change हो जारी है, difference उसमें है, जिसके कारण हमें एक second में star bright दिखता है, तो दूसरे second में हमें star dim देखने लगता है, अब यह जो light में जो difference आ रहा है, कि कभी हम तक ज पहुंच रही है स्टार की लाइट ऐसा क्यों होता है तो ऐसा होता है भाई इस फिनामेना के कारण यानि कि atmospheric reflection के कारण मैंने आपको बताया था कि जो भी उपर objects होते हैं source है light के चाहे वो sun हो चाहे वो moon हो चाहे वो stars ही क्यों ना हो उन सबकी light जो है वो हम तक पहुंचती है earth तक पहुंचती है कैसे earth का जो atmosphere है earth के atmosphere में बहुत सारी layers आती है कौन कौन सी आती है वाई सबसे पहले तो आती है troposphere फिर आती है stratosphere फिर आएगी mesosphere फिर आएगी thermosphere फिर आएगी exosphere तो हमारी earth के atmosphere के पास इतनी सारी क्या होती है layers होती है और इन सभी layers की अपनी एक density होती है तो जब sun, moon या star में से किसी को भी light हमारी earth तक पहुचानी होगी न तो उनको क्या करना पड़ेगा इन सभी layers से cross करते हुए, travel करते हुए earth तक आना पड़ेगा अब हमारे stars, moon और जो sun है वो कहां present होते हैं वो तो भाई vacuum में present होते हैं याने कि उन से निकलने वाली जो उनके respective lights होंगी वो कहां से आ रही होंगी vacuum से आ रही होंगी और vacuum में तो हमें पता है कि light की speed कैसी होती है maximum होती है, कितनी होती है भाई, 3 into 10 to the power 8 meter per second होती है, yes or no atmosphere में जो atmospheric layers हैं उनमें घुसेंगी, क्या होगा, refraction हो जाएगा, क्यों, क्योंकि अब क्या हो रहा है light का medium change हो रहा है, वो आ रही थी vacuum से अपनी maximum speed के साथ, लेकिन जैसे ही सबसे पहले obviously बात ही किसमें आएगी, earth के atmosphere की जो outermost layer है, याने कि exosphere उसमें हम बोलते हैं कि light travel करके सबसे पहले इस exosphere में आएगी, तो जैसे ही वो vacuum से कहां आई, exosphere में आई, medium हो गया change medium हो गया change मतलब क्या होगा, अब light का जो path है, वो change हो जाएगा, bending हो जाएगी bending कहां होगी भाई, normal के तरफ होगी, क्यों, क्योंकि light आ कहां से रही है, एक rearer medium से denser medium में आ रही है ठीक, अब अगर मैं इन सभी atmospheric layers की density को compare करूँ, तो मैं बोलूँगी कि जो हमारा troposphere है इसकी density maximum होती है और जो exosphere है, इस layer की density minimum होती है, याने कि जैसे जैसे हम earth के surface से बाहर निकलेंगे towards the vacuum जो atmospheric layers की density है, वो क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, सबसे जादा denser corner भाई, वो है हमारी troposphere layer तो एक चीज तो हमने अच्छी तरीके से समझ ली, कि जब अभी हम बात कर रहे हैं stars की, तो stars से जो निकलने वाली उनकी star light है, जैसे ही vacuum से हमारी earth तक आएगी, उसको travel करके आना होगा, इन सभी earth की atmospheric layers को अब जो की medium बार-बार change हो रहा है, कभी denser, कभी rarer, इसके कारण क्या होगा, reflection होगा, star light में क्या होगा, reflection होगा, यानि कि जो star light हैं हम तक कैसे पहुचेगी, bend करके पहुचेगी, अपना path change करके पहुचेगी, ठीक, अब एक काम करते हैं, अब हम इन different layers की बात नहीं करते है हम अभी सिर्फ एक layer की बात करते हैं, कौनसी वाली Earth की सबसे पास कौनसी होती है भाई, troposphere, ठीक है, अभी हम बात करते हैं इस troposphere layer की, अब इस troposphere layer में भी बहुत सारी चीज़े होती हैं, बहुत सारे particles होते हैं, कैसे, कौन-कौन से, तो आप बोलोगे कि मैम, इनके पास dust particles हो यह हो गई कैसे, इसके अलावा, इसके अलावा क्या होता है हमारे atmosphere में, troposphere में, तो हो सकता है कि water vapors होंगी, ठीक है, water vapors होंगी, और air droplets भी हो सकते हैं, smoke particles भी हो सकते हैं, तो ले दे करके हमारी जो troposphere layer है, उसमें बहुत सारे अलग-अलग टाइप के particles होते हैं, अब हो सकता ह है कि इस troposphere layer में, इस particular part पे, इस particular position पे, point पे nitrogen और oxygen बहुत जादा हो, यानि कि इस point के density क्या हो जाएगी, जादा हो जाएगी, दूसरे point पे क्या होगा, दूसरे point पे हो सकता है कि हमारी water vapors बहुत जादा हो, तो वहाँ पे भी density क्या हो जाएगी, जादा हो जाएगी, हो सकता कि एक तीसरा पॉइंट और ट्रोपोस्वेयर में जहां पे नाइट्रोजन और ऑक्सिजन कैसी हो अलग-अलग हो दूर-दूर हो तो उस पॉइंट पे डेंसिटी क्या हो जाएगी कम हो जाएगी याने कि अभी तक हम क्या कर रहे थे बच्चों जितनी भी अर्थ के एट्मॉ से बाहर निक लेंगे जो अध्मॉस्वरिक लेंसिटी है वह क्या होती जाएगी कम होती जाएगी लेकिन अब मैं बात करर dije 기ुत सिर्फ और रिक लेयर की तो उस एक लेयर में भी हर एक पॉइंट पर जो डेंसिटी है पार्टिक इन्सिटी की वह वोई जीचेंग हो रही है कैसे किसी point नाइट्रोजन जदा हो रहा है तो उस point की density जादा हो गई में दूसरे point पे air particle जादा होगा है और molecule जादा हो गए है तो उस point मैंने दूर दूर है तो उस point पे density क्या हो गई कम हो गई अब आएगी कौन अब आएगी हमारी star की light याने की star लाइट अब जब वो इस ट्रॉपोस्वेयर में आएगी तो कभी वो कहां से आएगी एक रेयर से डेंसर मीडियम में आ जाएगी जहां पर नाइट्रोजन ऑक्सीजन क्या है जादा है वो पॉइंट क्या है वह डेंसर हो गया तो जैसे ही हमारी नाइट्रोजन ऑक्सीजन कैसे हो गए दूर दूर हो गए अब क्या होगा वो फिर से जो है ना नॉर्मल से दूर चली जाएगी क्यों क्योंकि अब वो रेयर मीडियम में आ गई थी तो बहुती मुश्किलों से डिफरेंट मीडियम से ट्रैवल करके डैंसर और रेयर मीडियम से ट्रैवल करके बड़े मुश्किलों से स्टार की लाइट कहां पहुंचती है भाई हम तक पहुंचती है और आप देख रहे होंगे कि किस तरह का पैटर्न फॉलो होता है एक जिग जैक लाइन का पैटर्न ठीक है अब ये जो एट्मोस्पेर की डेंसिटी है न डिफरेंट पॉइंट पे ये कॉंस्टेंट नहीं रहती है कैसे अगर हवा चल गई तो इस पॉइंट पे मैंने आपको बोला था कि डेंसिटी जादा थी क्यों क्योंकि नाइट्रोजन ऑक्सीजन जादा थे अब अग बहुत जादा वेरी करती है क्यों क्योंकि गैसिस टो खुदीफोर्ट करती रहती खुदीश्वर्ण करती रहती है कभी सात में आगें किसी पॉइंट पे तुम पे घंसीटी हो जाएगी कैसी कम और अगर टेंपरेचर की बात करें तो जिस पॉइंट पर तेंपरेचर पेज़ादा थी, वो सब change हो जाएगा, इस कारण स्टार से निकलने वाली जो light है, वो हम तक कैसे पहुंचती है, इस तरह के एक zigzag pattern में पहुंचती है, ये चीज आपको समझ में आई, चलो, अब एक काम करते हैं, यहां खड़े हो क्या आप, ठीक है, ये रही क्या आपकी ठीक, तो एक second में आपको लगा कि, अरे star तो बड़ा bright है, उससे क्यों, क्योंकि उससे निकलने वाली जो light है, वो आपकी आँखों तक जादा पहुंच रही थी, अब एक काम करते हैं, अब क्या हुआ, हमारे atmosphere का, जो density है, वो change हो गई, density change हो गई, मतलब क्या होगा, अब य दूसरे second में light आप तक पहुंची नहीं, वो क्या हो गई, reflect हो गई, तो अब ज़रा देखो, आपके पास दूसरे second में star से केवल दो ही light rays आप आ रही थी, तो दूसरे second में आपको क्या लगा, दूसरे second में आपको लगा, कि भाई star कैसा हो गया, डेम हो गया, पहले second में ती तीसरी वाली ray आ रही थी, star ray, इसने अपना path क्या कर लिया, change कर दिया, हो सकता है कि इसके रास्ते में जो है न, कोई, एक dancer medium आ गया हो, group आ गया हो, गैस इसका, जिसके कारण इसको अपना path change करना पड़ा, और यह हमारी आँखों तक नहीं आ पाई, तो अब हमारे पास star की क density की साथ light हमें दे रहा था, उसके star से तो केवल हमेशा तीन ही rays निकल के आ रही है, लेकिन हाँ, आपकी आखों तक आते आते वो हो सकता है कि तीनों की तीनों आ जाए, हो सकता है कि एवल दो ही आए, और यह भी हो सकता है कि सिर्फ कैसी आए, सिर्फ और सिर्फ एक ही आए, पहली वाली भी क्या हो जाए, रिफ्रेक्ट हो जाए, आई आपको बात समझ में कि किस तरह से stars हमारे twinkle करते हैं, stars की twinkling को हम यह सोच लेते हैं कि stars के पास है क्या भई, एक on और एक off का button, तो कभी star अपनी light जादा हम तक देता है, कभी star हमको light कम देता है, लेकिन star सच क्या ह सच यह है कि star तो हमेशा हमको एक constant intensity की light क्या कर रहा है, दे रहा है, supply कर रहा है, फरक का रहा है, उस light में, जो, उस light के amount में, जो हमारे आखो तक आ रही है, अब यह amount change क्यों हो रहा है, यह amount light का इसलिए change हो रहा है बच्चों, क्योंकि हमारे atmosphere की जो density है, वो बहुत जादा change ह होती है, कभी एक second में किसी point की density जादा, तो दूसरी second में क्या होगा density कम हो जाएगी, क्यों हो सकता है, हवा चल जाए, तो वहाँ की particles को वो उड़ा ले जाए, तो उस point की density क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, जिसके कारण हम बहुते हैं कि star से निकलने वाली जो lights है, वो क्य लग टाइम पे, ठीक है, I hope ये चीज आपको समझ में आई होगी, कि किस तरह से stars जो है, वो twinkle करते हैं, अब एक काम करते हैं, अब हम समझते हैं कि planets क्यों ने twinkle करते हैं, भाई planets के पास भी तो light होती है, planets भी क्या करते हैं, हमको light देते हैं, तो वो हमको twinkle करते हुए क्यों नहीं दिखते हैं, stars हमको twinkle करते हुए क्यों दिख रहे थे बच्चों, क्योंकि उन से निकलने, star से निकलने वाली जो star light है, उसकी amount जो हमारी आखो तक पहुंच रही थी, वो differ कर रही थी, तो क्या planet से निकलने वाली जो light है, उसकी amount differ नहीं करती, उसकी amount change नहीं होती, बिल planet मानते हो, अब एक जो planet है मेरे पास, उस planet को मैं क्या मानती हूँ, planet को मानती हूँ मैं बहुत सारे dots का एक group, star क्या है, एक dot है, planet क्या है, planet है different dots का, बहुत सारे dots का एक group, और planets का actual size जो होता है, वो star से कैसा होता है, काफी छोटा होता है, लेकिन planets हमारे अर्थ के जाधा पास होते हैं इसलिए वो हमें कैसे दिखते हैं बड़े दिखते हैं तो आपके दिमाग मी सवाल आना चाहिए था डाइगरांब देखते साहती कि मैं आपने star को point size क्यों लिया है एक dot क्यों लिया है और आपने planet को dots का group क्यों लिया है वो इसलिए क्योंकि planet हमारे earth के पास होते हैं तो वो हमको बड़े दिखाई देते हैं लेकिन actual में उनका जो size है star से वो काफी छोटा होता है वो तो हमारे earth के पास है इसलिए वो हमें कैसा दिखता है बड़ा दिखता है star से अब star से जो light rays आ रहीं थी हम तक उनका path क्या हो रहा था change हो रहा था जिसकी वज़ा से हमको जो star है वो कैसा दिख रहा था कभी bright कभी dim अब बात करते हम अपने planet की planet के पास भी क्या है बहुत सारे dots है इन dots से भी क्या निकलेगी light निकलेगी planets की light निकलेगी ठीक है अब suppose यहाँ पे आप खड़े हुए हो खड़े हुए हो और आप देख रहे हो planet को क्या हुआ इस dots से जो है तीन rays निकल के आई तीन light rays निकल के आई अब जैसे ही आपके आँखों पे यह पहुँचने वाली थी उसमें से क्या हुआ दो हो गई रिफ्रेट क्योंकि हमारे atmosphere की density चेंज हो गई और आपके आपकों तक क्या पहुची सिर्फ इस dots से निकलने वाली एक ही रे पहुची अब क्या हुआ जो बाकी dots है वो भी तो simultaneously अपनी rays निकालेंगे एक dot ने अपनी light rays निकाली है तो बाकी dots भी तो अपनी light rays निकालेंगे तो क्या होगा दूसरे dots ने भी क्या किया अपनी light rays निकालना शुरू किया अब हो सकता है कि दूसरे dots ने कितनी light rays निकाली थी पांच निकाली थी उन पांच में से कितनी पहुंची आप तक दो पहुंची बाकी की तीन क्या हो गई रिफ्रेक्ट हो गई ठीक है तो क्या हुआ देखो पहले वाले डॉट ने कितनी निकाली थी तीन निकाली थी लेकिन आप तक कितनी पहुंची एक पहुंची तो आपको क्या लगना चाहिए दूसरे डॉट ने क्या बोला कि पहले डॉट को अरे भाई कोई बात नी तुम्हारी अगर पूरी लाइट नहीं पहुँची है यो मन तग तो एक काम करते हैं मैं अपनी लाइट जो है ना निकाल देता हूं तो उसने क्या किया उसने पांच लाइट रेज निकाल दी उसमें से तीन क्या हो गई रिफ्रेक्ट हो गई अपना पात उनने चेंज कर लिया डेवेट हो गई लेकिन दो आपकी आँखों तक पहुँच गई पहले में क्या हो रहा था, पहले में हो रहा था कि सिर्फ एक ही रह पहुंच रही थी, अब मैं बोल रही हूँ कि दो रेस पहुंच रही हैं, ठीक, और यह जो दूसरा वाला डॉट था, इससे पहले कितनी पहुंच रही थी, दो पहुंच रही थी, अब एक काम करते हैं, आपकी आँखों को एक, दूसरे से कितनी मिल रही थी, दो, टोटल कितनी हुई, तीन, ठीक है, फिर सेकेंड केस में क्या हुआ, पहला जो डॉट था, उससे कितनी लाइट रेज मिल गई आपको, दो, और दूसरे वाले स्टार्ट से, दूसरे वाले डॉट से आपको कितनी ल आए बात आपको समझ में, कि planets क्यों twinkle कर रहे थे, क्योंकि stars twinkle क्यों कर रहे थे, क्योंकि stars से आने वारी जो star light है उसके amount में difference आ रहा था, कभी हमारी आखों तक ज्यादा amount की light आ रही थी, कभी हमारी आखों तक कम light की amount आ रही थी, और ये amount इसलिए change नहीं हो रहा था, क्यो क्योंकि हम कहां है, अर्थ पे हैं, हमारे अर्थ का अपना एक atmosphere है, एक density है, तो वो density change होने के कारण क्या हो रहा था, sufficient light, same amount की light हम तक हर second में same नहीं पहुंच रही थी, कहीं न कहीं वो भाग जा रही थी, कहीं न कहीं वो deviate हो जा रही थी, लेकिन planet के case में ऐसा क्यों नहीं हु पास होते हैं, जादा बड़े दिखते हैं, as compared to stars, यानि कि इन से जो निकलने वाली जो light है, वो भी कैसी होगी, जादा होगी, क्यों, पास है ना, जब light का source आप से दूर होता है, तो उसकी intensity कम हो जाती है, अगर मैं आपके चहरे पे एक torch light जो है ना, emit करूँ, तो आप क्यों, क्योंकि आप मैं दूर से फेक रही हूँ, light की intensity आप तक आते आते कम हो गई, ऐसा इसमें भी हो रहा है, planet हम से पास में है, जिसके कारण उन से जो निकलने वाली light है, वो कैसी है, वो है जादा, तो आपको दिख रहा होगा, इसलिए मैंने star को क्या बनाया था, एक dot बनाया था, और planet को क्या बनाया था, dots का एक group बनाया हुआ था, ठीक है, तो एक second में क्या हुआ, light हम तक कैसी पहुंची, तीन, तीन amount की पहुंची, और दूसरे second में क्या हुआ, दूसरे second में भी हम तक light तीन amount की पहुंची, कैसे, क्योंकि पहले second में, इस dot से केवल दो, ए एकी रे निकल के आ रही थी, तो उसको compensate करने के लिए दूसरे डॉट ने अपनी रे emit करवा दी, ठीक है? I hope ये चीज आपको समझ में आ गई होगी, इसी की तरह हमारे जो planets हैं वो twinkle नहीं करते हैं, एक बार मैं summarize कर देती हूं फटा फट, हमने क्या सीखा आज, हमने सीखा कि भाई, जो हमारे stars होते हैं, वो twinkle करते हैं, लेकिन हमारे planets twinkle नहीं करते हैं, stars हमारे twinkle क्यों करते हैं? क्योंकि उनसे निकलने वारी जो star light है, उसकी amount क्या करती है, बहुत differ करती है, वेरी करती है, याने कि वो तो सेम amount की light हम तक पहुचा ले थे, continuously, लेकिन हम तक क्या हुआ, एक second में कम पहुची, दूसरे second में जाधा पहुच गई, तो हमें लगा कि star क्या है, एक second में dim है, दूसरे second में bright है, और ये light के amount में difference क्यों आ रहा है, क्योंकि हमारा जो earth का atmosphere है, वो बहुत ही difficult है समझने के लिए, कहीं पे particles का group बन गया, gas molecules का group बन गया, तो उस point पे, उस particular location पे हो गई density जाधा, तो जैसे ही star light अपने rarer medium से उस denser location पे आएगी, denser point में आएगी, क्या होगा, normal के तरफ जुग जाएगी, normal के तरफ जुग गई मतलब क्या, अपना path वो deviate कर गई, अपने path से deviate कर गई, तो हम तक पहुँची नहीं पाई, तो earth की various densities के कारण, earth के atmosphere की various densities के कारण क्या होता है, star की light हम तक कम ज्याज़ा पहुच पाती है, planets की case में ऐसा क्यों नहीं होता, क्योंकि planets हमारे earth के काफी pass में है, तो उससे जो light rays निकल के आती है, वो बहुत ज्यादा होती है, तो एक दूसरे को क्या करती है, वो compensate करती हुई हमारी आखो तक आती है, यानि कि हर second में planet से हम पर equal amount की light आती है, क्यों? क्योंकि planet से निकलने वाली जो light rays है वो ज्यादा है, वो हमारे earth के पास है, जब light का source पास होता है हमारे, तो उससे निकलने वाली जो light है, वो ज्यादा हम तक पहुँचती है, ठीक है? और एक दूसरे जो rays, you know, refract हो रही है, अपने पास से deviate हो रही है, उसको compensate करने के लिए दूसरी rays आ जाती है, इसलिए light के amount में difference नहीं आता, तो I hope ये चीज़ आप समझ गए होंगे बच्चों, तो इस तरह से आज का हमारा ये जो session है, ये होता है complete, और इसी के साथ में हमारा जो theoretical portion है, स्टापर का वो होता है complete, अब next session में हम बात करेंगे DPQ की, जो भी हमें कल चीज़े पढ़ी थी, उसको हम करेंगे revise, तब तक आप क्या करेंगे, हमारी जो official website है magnetbrains.com, उसे visit कर लेना, जहाँ पे आपको सभी chapters के video lectures मिलेंगे, playlist में साथ ही साथ महाँ पे आपको topics के notes भी होंगे available, so do visit our official website magnetbrains.com, till then keep learning with magnetbrains, thank you for watching. Hello everyone, इस session में हम solve करने वाले हैं कुछ DPQs, DPQs का मतलब क्या daily practice questions, अब बच्चों हमने कल बहुत सारी चीज़े पढ़ी थी, उन सभी चीज़ों को करना होगा हमें revise, और revision ऐसे ही नहीं कि मैंने बोल दिया और आपने सुन लिया, विल्कुल भी नहीं, हम revision करते हैं हमेशा questions के form में, तो आज इस session में हम solve करेंगे कुछ DPQs, और कर हमने जो भी चीज़े पढ़ी थी, उनको हम करेंगे revise, तो आज के इस session का target हो गया है set, क्या है ये session, ये session है, एक DPQ session, जहां पे हमें करने होंगे बहुत सारे questions solve, तो भाई, जब target set हो गया है, तो देरी किस बात की, तो चल chapters पढ़ने के बाद किसी भी तरह का payment करने की या package लेने की जरुवत बिलकुल भी नहीं है, तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं, आज का हमारा DPQ session, question number one के साथ, question number one क्या है भाई, what is scattering of light, light की scattering क्या होती है, option A, dispersion of light into seven colors, भाई, ये जो option A है न, ये तो शुरवात से ही गलत ह क्यों? क्योंकि मैंने आपको हमेशा बताया है कि light की scattering और light का dispersion दोनों अलग-अलग phenomena होता है, light की scattering अलग होती है, light का dispersion बिलकुल अलग होता है, इसको हमने कैसे समझा था? एक बड़े अच्छे से example से हमने समझा था, कि एक काम करो, आप एक काच का glass लो, उसको floor पे जोर से फेक दो, फेकने के बाद क्या होगा? वो तूट जाएगा अपने छोटे-छोटे particles पे, पहला example, दूसरा example क्या था? कि आप और आपके कुछ दोस्त गए हैं mall में एक group बना करके, लेकिन mall के अंदर जैसी घुसे, आपके दोस्तों को अपने अलग-अलग काम याद आ गए, क mall में जाने के बाद क्या हुए? अलग-अलग directions में चले गए, split हो गए, जो पहला वाला case था अपना, काच के glass वाला, क्या तूटे हुए काच के particles से, कडों से आप दोबारा glass बना सकते हो? बिल्कुल possible नहीं है, एक बार काच का glass जो तूट गया, सो तूट गया, आप दोबा गये थे, तो क्या यह possible है कि वापस आप लोग एक group बना पाओ? बिल्कुल possible है, भाई एक बार आपके दोस्तों ने अपना काम खतम कर लिया, तो वापस क्या हो सकते हैं? वापस एक group बना सकते हैं, वापस भी तो आएंगे ना, तो आप लोग mall के अंदर गये थे, एक group बना भी निकाल आएं, तो यह जो हमारा glass टूटा था, कांज का glass जो हमारा टूटा था, वो किसका example है? वो example है भाई हमारी light की scattering का, और जो आप अपने दोस्तों के साथ group बना करके mall के अंदर गये हो, और बाहर आओगे, वो किसका example है? light के dispersion का example है, light का होता था भाई? कि हमारी जो white light होती थी, जैसे ही वो एक glass prism से pass होगी, तो अपने seven dominant, primary या constituent colors में split हो जाती थी, ठीक है? और यह जो splitting है, यह किसमे होती थी? seven constituent colors में, और जब इन seven constituent colors को आप उल्टे prism में pass कराओगे, तो यह वापस क्या हो जाएंगी? recombine हो जाएंगी किसमे? एक white light में, ठीक है इसलिए मैंने आपको example दिया था, कि जिस तरह से आप और आपके दोस्त group बना करके, mall के अंदर जाओगे, अपने अपने काम करने के लिए split हो जाओगे, split होने के बाद, काम खतम करने के बाद, वापस आप एक group बना लोगे, और mall के बाहर निकल आओगे, सेम चीज किसके सा आपने एक inverted क्या रख दिया, प्रिजम रख दिया, inverted प्रिजम रखने के बाद क्या हुआ, जैसे ही वो seven constituent colors उस inverted प्रिजम में गए, तो बाहर कैसे निकले, एक white light के form में निकले, यहने कि white light गई थी, अंदर, प्रिजम के अंदर, और एक inverted प्रिजम से white light ही बाहर आई, तो यह क्या हो गया, recombination भी तो हुआ है ना, seven constituent colors का, तो dispersion of white light कुछ यह होती है, अभी तक हमें इस question का जवाब नहीं मिला है, हमसे क्या पूचा गया था भई, light की scattering क्या होती है, तो हमारा जो first option है, यह तो शुरुवात से गलत है क्यों, तो option A ने क्या बोल दिया, light की scattering को बो scattering of light, तो splitting कहां से होगा, तो हमारा option B भी क्या है, बिलकुल गलत है, option C क्या बोलता है, change in the direction of light after striking a particular type of particle, हाँ, यही तो हमें चाहिए था, हमारा option C क्या है, बिलकुल सही है, scattering of light क्या होती है, जब हमारी एक light, एक particular particle से टकराने के बाग, बिखर जाए, scatter हो जाए, किस की तरह, जैसे ही आपने गलास, काँच का गलास आपने जो तोड़ा था, फ्लोर पे, वो कैसे तूट गया था, छोटे छोटे particles में तूट गया था, उस काँच के particles बिखर गये थे, सेम केस किसका होता है, जब एक light, एक particular particle से क्या होती है, टकराती है, टकराने के बाग, different directions में क्या हो जाती है, skitter हो जाती है, फैल जाती है, बिखर जाती है, और इसी को हम क्या कहते हैं, light की scattering कहते हैं, यानि कि light की जो बिखरने की process होती है, उसे हम क्या कहते हैं, light की scattering कहते है ठीक अब क्या होगा सभी केसिज में यह चीज पॉसिबल नहीं है यानि कि अगर आपने कोई भी रेंडम पार्टिकल यहाँ पे किसी भी रेंडम साइज का आपने यहाँ पे पार्टिकल लाकर के रख दिया है और आप सोचो कि आपकी लाइट इससे टकराने के बाद डिफरेंट डारेक्शन में स्कैटर हो जाए बिखर जाए तो यह बिल्कुल पॉसिबल नहीं है अगर आप चाहते हो कि आपकी एक light एक particular particle से टकराने के बाद बिखर जाए तो आपको क्या करना पड़ेगा इस particular particle को क्या लेना पड़ेगा आपको लेना पड़ेगा colloidal particle क्या होना पड़ेगा इस particle को? colloidal particle होना पड़ेगा, अगर आप चाहते हो कि इस particle से टकराने के बाद आपकी light scatter हो जाए, यह जो हमारा colloidal particle है, इसकी size range कितनी होती है, one to thousand nanometer, ठीक है, कितनी होती है, एक से thousand nanometer की size range होती है, याने कि वो particles जिनकी size किस range में आती है 1 से 1000 nanometer की range में आती है उन्हें हम क्या कहते है colloidal particles कहते है और उनी particles से टकराने के बाद उनी particles से सिर्फ टकराने के बाद हमारी जो light है वो कैसी हो जाती है विखर जाती है, scatter हो जाती है ठीक है और इस पूरी process को light की scattering को discover किस ने किया था इसको discover किया था John Tindle ने तो उनको respect देने के लिए respect देने के लिए हमने इस phenomena का नाम क्या रख दिया टिंडल effect नाम रख दिया ठीक है, टिंडल effect अगर आपको याद हो तो हमने एक बड़े अच्छे example से, experiment से समझा था कि आपने लिए थे क्या दो बीकर एक बीकर में आपने क्या रखा हुआ था पानी रखा हुआ था, दूसरे में आपने पानी के साथ थोड़ा सा क्या add कर दिया milk भी add कर दिया अब दोनों ही बीकर से आपने क्या करा, एक light pass कराई, आपने देखा अच्छा ये दोनों बीकर से कैसे ये दोनों बीकर से ग्लास के आपने दो ग्लास की बीकर लिए हैं एक मिडाला पानी, एक मिडाला पानी की सा थोड़ा सा milk भी, जैसे ही आपने दोनों ही बीकर से, कांच की बीकर से आपने light pass कराई आपने क्या देखा इस बीकर में तो आपको light पास करते हुए दिखी ही नहीं लेकिन हाँ ये वाला जो बीकर था जिसमें आपने क्या डाला हुआ था थोड़ा सा milk भी डाला हुआ था उस particular बीकर में आपको light पास करते हुए दिखी एसा नहीं है कि ये वाला बीकर जिसमें आपने सिर्फ पानी डाला हुआ था उस वाले बीकर से light past नहीं हुई Light तो यहां से भी बिल्गुल pass हुई थी लेकिन हाँ pass होते हुए हमें यहाँ पे दिखी नहीं लेकिन ये वाला जो बीकर था जिसमें आपने पानी और milk एड़ किया हुआ था इस वाले बीकर में आपको light pass होती हुई दिखी ऐसा क्यों हुआ क्योंकि भाई हमारा जो ये वाला बीकर था न इसके पास थे कौन से particles इसके पास थे colloidal particles अब milk ये वाला जो बीकर है इसमें colloidal particles कहां से आ गए क्योंकि इस बीकर में डला हुआ था क्या milk तो milk के जो particles होते हैं बच्चों उनकी size किस range में आती है उनकी size उनकी size जो है वो इस particular range में fall करती है इसलिए milk particles क्या बन जाते हैं हमारे colloidal particles बन जाते हैं तो जैसे ही light इस particular बीकर से पास हुई light क्या हो गई तकरा गई milk के जो particles थे उनके साथ तकरा गई अब जो की हमारे milk particles कैसे थे colloidal particles से तकराने के बाद क्या होगा बिखर जाएगी तो जैसे हमारे light गई इस beaker में milky particles से टकराई टकराने के बाद क्या हो गई वो बिखर गई scatter हो गई जिसके कारण उसका जो path है न हमें visible हो गया यानि कि हम साक्षात light को उस particular beaker से pass होते हुए हमने उसे देख लिया ऐसा नहीं है कि इस वाले beaker के पास particles नहीं थे बिलकुल थे इस beaker में पानी था ना तो पानी के भी तो उनके molecules होते हैं लेकिन फिर भी हमें इस particular beaker में light pass होते हुई नहीं दिखी क्योंकि भाई पानी के पास उसके particles तो थे लेकिन उनकी जो size थी न वो इस range में नहीं आती थी इस range में नहीं आई इसका मतलब पानी के जो particles हैं वो colloidal particles नहीं हुए नहीं हुए इससे क्या होगा कि जैसे ही light इनसे टकराई टकराने के बाद क्योंकि water particles जो थे वो colloidal नहीं थे nature के इसलिए टकरा करके light बिखरी नहीं scatter नहीं हुई इसलिए उसका path भी visible नहीं हो पाया टीक I hope यह चीज आपको आपने revise कर ली होगी हमने बहुत अच्छे से scattering of light को समझा था तो भाई इस सवाल का जवाब क्या है option C चलो एक काम करते हैं हम बढ़ते हैं अपने next सवाल पे next question क्या है when does the scattering of light occur light की scattering कब होगी मैंने आपको बताया था किसी भी random size के particle से टकराने के बा इसके लिए particle के size, particle को जो size है वो किस range में आना चाहिए 1 से लेकर के thousand nanometers की range में आना चाहिए particular particle का size तब ही उस particular particle से टकराने के बाद light बिखरेगी scatter होगी याने कि आपके particle को क्या होना पड़ेगा, colloidal होना पड़ेगा nature में, is that clear? देखो option 1 में particle की size कितनी बोल रहे हैं? 1 nanometer से कम की बोल रहे हैं लेकिन हमारी range क्या है? हमारी range तो 1 से 1000 nanometer की है, याने कि जो हमारे पास first option में particle है, वो कैसा है? इस range से बाहर जा रहा है, इस range से कैसा है? छोटा है तो क्या यहाँ पे light की scattering हो पाएगी? नहीं हो पाएगी क्यों? क्योंकि ये 1 nanometer से छोटा याने कि ये colloidal particle नहीं है तो इस से टकराने के बाद light scatter नहीं होगी, दूसरा option क्या है? दूसरा option में बोल रहा है कि particle का size है 1000 nanometer से जादा 1000 nanometer से जादा मतलब क्या? इस वाले particle की भी जो size है वो हमारे range के बाहर जा रही है range के बाहर जा रही है, जादा हो रही है, यानि कि ये वाला particle भी कैसा होगा? colloidal नहीं होगा, तो इस से टकराने के बाद हमारी light scatter नहीं होगी, तो option B भी incorrect है फिर option C क्या है? on striking a particle of size 50 nanometer हाँ, ये option कुछ सही लग रहा है, क्यों? क्योंकि इस option में जो particle लिया गया है, उसकी size कितनी है? 50 nanometer की है, और ये 50 nanometer हमारा ये जो colloidal particle का size की range है, उसमें गिर रहा है बिल्कुल रिगिर रहा है ना, फिर वन और 1000 की बीच में आ रहा है कहीं, तो बिल्कुल ये वाला particle कैसा है? colloidal है, यानि कि इस से टकराने के बाद हमारी light scatter हो सकती है, तो option C है बिल्कुल सही option D क्या है, both option B and C, नहीं, सिर्फ और सिफ option C, क्यों क्योंकि option B जो है, वो क्या हो रहा है, हमारी range के बाहर जा रहा है, size की range के बाहर जा रहा है ना कम होना चाहिए, ना जादा होना चाहिए, exact range में आना चाहिए ठीक है, तो इस सवाल का जबाब क्या है? Option C, चलो, अब हम बात करते हैं अपने third question की What is the relation between wavelength of light and its scattering? Light की wavelength और उसकी scattering के बीच में क्या relation होता है? इस चीज को हमने बढ़े ही अच्छे example से समझा था आपने अपने दोस्त को डिनर नहीं दिया और जब वो सुबह सो करके उठा तो उसे breakfast भी नहीं दिया मतलब कि आपका जो दोस्त है ना वो कल रात से भूका है और आप सुबह सुबह आप उसको जगाने में लगे हो कि सुनो, उठो जली से उठो, हमें morning walk पे जाना है और morning walk पे भी हमें क्या करना है, दो किलो मीटर morning walk पे हमें जाना है अब आपका दोस्त किसी तरह से बिचारा उठ तो गया, लेकिन उसमें energy बिल्कुल भी नहीं है, जाने की अब क्या होगा, जैसे ही आप लग morning walk पे निकलोगे न, आपका जो दोस्त है, वो दस कदम चलने के बात ही क्या हो जाएगा, ठक जाएगा, जिसके करण क्या हो जाएगा, फैल जाएगा आगे जाहिं नहीं पाएगा, अब क्या किया आपने, आपने सोचा कि ये तो बड़ी गडबड़ हो गई, फिर आपने क्या क्या उसको थोड़ा सा breakfast खिला दिया, नाश्ता करवा दिया, अब आपके दोस्त में थोड़ी सी energy आ गई, तो आपके दोस्त ने बोला, अरे दो कि किलो मीटर के बाद कहीं जाकर के फैल गया, याने की ठक गया, दोनों ही केसिज में क्या फरक है, फरक है डिस्टेंस का, पहले केस में जब आपके दोस्त के पास energy कैसी थी, काफी कम थी, तो क्या हुआ, वो बहुत जल्दी फैल गया, बहुत जल्दी ठक गया, बिल्कुल र जादा डिस्टेंस ट्रैवल नहीं कर पाया, और जैसे उसके अंदर थोड़ी सी energy आ गई, तो उसने क्या किया, कहीं दूर जाकर के वो फैला, है ना, कहीं दूर जाकर के वो ठक गया होगा, लेकिन तब तक उसने डिस्टेंस काफी जादा कवर कर लिया था, याने की scattering और ज light, जिसकी wavelength जादा होती है, उसकी scattering क्या होती है बच्चों, उतनी ही कम होती है, मैंने आपको बताया था कि चाहे वो आप ambulance ले लो, चाहे वो हमारे जो traffic signals होते हैं, जिसमें मतलब हम चाहते हैं कि गाड़ियां रुक जाए, एक particular point पे आकर के उसके लिए हम red light का use करते हैं, जि इसा है क्यों? वो इसलिए क्योंकि हमारे पास जो एक विवग्योर का pattern होता है न, विवग्योर का spectrum है हमारे पास, उसमें जो red light होती है बच्चों, उसकी जो wavelength है, वो क्या होती है, सबसे जादा होती है, ये जो आपको विवग्योर spectrum मिलता है, उसमें अगर मैं आपसे रेड कलर की जो light है, उसकी wavelength होती है सबसे जादा, जिसके कारण क्या होता है, कि वो scatter क्या होती है, थोड़ी सी कम होती है और जादा distance travel कर पाती है, आपके दोस्त ने जब energy कम थी, तो उसने distance कैसा किया था, कम travel किया था, दो किलो मेटर तो क्या, वो 10 कदम नहीं चल पाया था और तुरंत क्या हो गया, scatter हो गया, और जब उसमें energy आ गई, तो वो जादा distance क्या कर पाया, travel कर पाया, cover कर पाया, और आगे जाकर के scatter हो पाया, थीक है, आगे जाकर के scatter हो पाया, याने कि distance है अगर कम, तो scattering हो गई जादा, थीक है, और अगर मैं इसका ultra बोलूं कि कोई एक particular पर्टिकुलर लाइट है जिसकी स्केटरिंग बहुत जादा होती है यानि कि वो डिस्टेंस कम ट्रैवल करती है और एक पर्टिकुलर लाइट है जो की स्केटर क्या करती है थोड़ी सी कम करती है यानि क्या थोड़ी जादा डिस्टेंस ट्रैवल करके कहीं दूर जाकर के वो विखरती है. ठीक है, Red light के Case में भी ऐसा ही होता है Red light की wavelength क्या होती है? ज़्यादा होती है, जिसके कारण उसकी scattering क्या होती है बच्चों? कम होती है, इसलिए वो ज़्यादा distance travel करके हम तक पहुँच जाती है ठीक है, Ambulance में क्या जरुवत है रेड कलर के बत्ती की, आकेले सायरें से भी तो काम हो सकता है ना, रेड कलर की जो लाइट है क्यों जलाई जाती है, ताकि दूर दूर तक लोगों को पता चल जाए कि भाई, एम्बुलन्स आरी है, रास्ता खाली कर दो, ट्रैफिक मत करो, और एम्बुलन्स को जल्दी से जा आने दो, है ना, क्यों, क्योंकि वो जो रेड लाइट होती है ना, वो दूर तक पहुंचती है, क्यों पहुंचती है, क्योंकि उसकी स्केटरिंग क्या होती है, कम होती है, स्केटरिंग क्यों होती है, क्योंकि उसकी वेवलेंथ है, वो सबसे जादा होती है, अगर वेवले में हमको बताया जा रहा है कि light की scattering किसके inverse proportion में होती है light की wavelength के proportion में होती है किसी भी light की wavelength ज़ादा उसकी scattering है कम यानि कि वो ज़ादा distance तक travel कर पाएगी ठीक है, और अगर किसी light की ज़सी कि हमारा जो violet light है इसकी wavelength काफी कम होती है तो इसकी scattering क्या होगी? जादा होगी, यानि कि ये जादा distance तक travel नहीं कर पाएगी कौन? हमारी violet light ठीक है? I hope ये चीज आपको समझ में आई होगी बच्चों, तो इस सवाल का जवाब क्या था? अपना option B, scattering is inversely proportional to the wavelength of the light What is the relation between scattering of light and the distance covered it? अभी बताया है जितनी जादा वो किसी particular light की क्या होगी? scattering होगी, वो distance उतना ही cover करेगा यानि कि light की scattering ना सिर्फ wavelength के inverse proportional में होती है, बलकि distance proportion के भी distance के भी क्या होती है? inverse proportion में होती है तो इस सवाल का जवाब क्या होना चाहिए? option D, जितनी जादा light की scattering उतना ही कम distance वो travel कर पाएगी जैसे की violet light और जितना जादा क्या होगा? जितना कम light की scattering होगी, उतना जादा वो distance travel कर पाएगी just like the red light, ठीक है? तो इस सवाल का जवाब क्या होना चाहिए? option D, क्योंकि option D में हमें दिख रहा है कि जो scattering है, वो किस के proportion में है, inverse proportion में है, distance covered के ठीक है? I hope इस चीज को आपने समझा होगा, इस question को आपने समझा होगा अब एक काम करते हैं, हम बढ़ते हैं अपने next सवाल पे question number 5 क्या है? the size of air molecule is of the order मैंने आपको बताया था, कि light की जो scattering है, वो ना सिर्फ हमारे दूद वाले experiment में होती है, बलकि यह हमारे atmosphere में भी होती है atmosphere में क्यों होती है? क्योंकि हमारे atmosphere में भी कई सारे particles होते हैं, जैसे कि air molecules हो गए, gas molecules हो गए water wrappers हो गई, water droplets हो गई, smoke particles, dust particles है न, तब ही तो आपको मैंने एक example बताया था, कि आपके कमरों की खिडकी, सब्सक्राइब आप उठे हो और आपके कमरे में काफी अंधेरा है जैसे ही क्या करोगे, आप अपनी खिडकी खोलोगे, कमरों की खिडकी खोलोगे, आपको literally light जो है आती हुई दिखेगी light आते हुई क्यों दिख रही आपको भाई, light का path visible क्यों हुआ, क्योंकि sunlight जब आपके कमरे तक आ रही थी, तो वो किस particle के साथ टकराई है colloidal particle के साथ टकरा गई, मैंने आपको बताया है कि एक light का path कब visible होता है, जब उसकी scattering होती है light की scattering के बाद ही light का path क्या होता है, visible होता है, और light की scattering कब होती है, जब वो colloidal particle से टकराती है याने कि जब आपको अपने कमरों में sunlight आते हुए देखे, इसका मतलब क्या है, कि आपकी sunlight क्या हो रही है, scatter हो रही है, कैसी scatter हो रही है, क्योंकि वो इस तरह के colloidal particle के साथ टकरा रही है अब हमारे atmosphere में कहां से आ गए, इस type के particles, अभी अभी मैंने आपको बताया, different type के particles होते है, air molecules, gas molecules, dust particles, smoke particles, यह सब क्या होते हैं, यह सब भी हम बोलते हैं, कि colloidal particles होते हैं तो इन particles से टकराने के बाद हमारे sunlight क्या हो जाती है, scatter हो जाती है, और इस वज़े सो इसका path visible हो जाता है dense forest की जो canopies होती है, वहां भी हमें light की scattering, tindle effect देखने को मिलता है ठीक है, तो यहां पर जो हम से पूछा जा रहा है, कि air molecule का size क्या रहेगा, air molecule क्या है, air type का colloidal particle ही तो है यानि कि इसकी size की range भी क्या होगी, 1 से 1000 nanometers की range में ही आएगी तो इस option, इस सवाल का जवाब क्या होना चाहिए, option C, 10 to the power minus 10 meter ठीक है, हमारी जो air molecule है, उसका size कितना होना चाहिए, उसका size होना चाहिए, 10 to the power minus 10 meter क्यों, क्योंकि वो भी क्या है, एक type का colloidal particle ही तो है ठीक, I hope यह सवाल आपको समझ में आया होगा, अब हम बढ़ते हैं अपने 6th question की तरफ, 6th question क्या है apparent position of the star appear raised due to, भाई मैंना आपको बताया था कि जो हमारा अर्थ है, जो हमारी अर्थ होती है उसका एक atmosphere होता है, और उस atmosphere में different layers होती है, ठीक है? जैसे यह होई क्या हमारी अर्थ और इस अर्थ के around है, बहुत सारी क्या layers सबसे पहले आती है कौन? हमारी troposphere, फिर आती है हमारी stratosphere, फिर इसके बाद में आती है हमारी mesosphere, फिर आती है thermosphere, फिर आती है last में कौन? हमारी exosphere ठीक है? यह different layers आपको अर्थ की देखने को मिलती है, अर्थ के atmosphere की देखने को मिलती है और इन सभी layers की अपनी एक density होती है और जैसे ही हम Earth से बाहर की तरफ जाएंगे Earth से vacuum की तरफ जाएंगे देखो ये है क्या अपनी Earth और ये क्या है पूरा Earth का atmosphere Earth के atmosphere में different layers होती है और इन सभी layers की क्या होती है अपनी density होती है लेकिन जैसे आप Earth के atmosphere से बाहर निकलोगे न, आपको कौन मिलेगा भाई? आपको मिलेगा ये vacuum. ठीक है? और इसी vacuum में क्या present होते हैं? हमारे sun, हमारे stars और हमारा moon. ठीक है? अब क्या होगा? जैसे ही आप Earth के atmosphere से बाहर निकलोगे न, तो जो density होगी, वो क्या होती जाएगी? कम होती जाएगी. यानि कि सबसे जादा density किसकी होती है? अर्थ की जो सबसे पास वाली लेयर होती है, ट्रोपोस्फियर उसकी होती है. और सबसे कम density किसकी होती है? एक्जोस्फियर जो Earth के atmosphere की सबसे outermost लेयर होती है. अब क्या हुआ? अब हुआ कि star से जो है न, light आ रही थी. हम कहां खड़े थे भाई? हम कहां खड़े थे इस Earth पे, एक काम करती हुआ मैं इसको रब कर देती हूँ. हम कहां कहां खड़े थे भाई? हम खड़े थे यहां पे, कहीं Earth पे. हम क्या कर रहे थे? हम star को देख रहे थे. ठीक है? अब star से क्या हुआ? star से हम बोलते हैं कि light आई है यानि कि medium star की light का क्या हो जाएगा चेंज हो जाएगा तो obvious सी बात है हमारी जो star की जो light आ रही थी वो कहां से आ रही थी एक rare air से dancer medium में आएगी तो dancer medium में आने के करण क्या होगा normal की तरफ वो जुक जाएगी तो हमारे तरफ हम तक हम कहा खड़ेते अर्थ पर खड़ेते तो हम तक जो star की light आ रही है बच्चों वो कैसी आ रही है वो reflect हो करके आ रही है यानि कि अपना path change करके आ रही है लेकिन हमारे brain को तो नहीं पता था brain का क्या होता है आखों से जो भी information आई है object is related उसकी image बनाना image कैसे बनती है आपको हमेशा पता है कि जहां पर दो reflected या दो reflected rays मिलती है वहीं object की image बनती है अब क्या हुआ हमारी आखों से star से निकलने वाली कुछ reflected rays आ रही थी कहां पहुंची brain तक पहुंची brain ने क्या किया उसका image बनाने की कोशिश करी कैसे करी यह जो दोनों rays आ रही है न इनको उनकी original path के पर क्या कर दिया extend कर दिया ठीक है जो original path था इन दोनों ही reflected rays का उनको पीछे की तरफ क्या कर दिया extend कर दिया ब्रेन को नहीं पता था ना, कि ये दोनों जो rays निकल के आ रही हैं, वो कैसी आ रही है? अपना जो path है, वो bend करके आ रही है Brain को क्या पता था? कि ऊपर कहीं क्या हो रहा है? reflection हो रहा है, star की light आ रही है, कहां से? vacuum से Yes or no? brain को नहीं पता था, brain को क्या पता थी उनको पीछे की तरफ extend कर दिया क्यों क्योंकि उसे image बनानी थी object की और जहां पर यह दोनों ही refracted rays मिली वहां पर बन गई क्या एक star की image याने कि actual जो position होती है star की वो जो actually हम जो star देखते है sky में वो actual star नहीं होता है वो तो star की image होती है actual star तो उससे खोड़ा नीचे होता है तो यह आपए आपसे पूठा जा रहा है कि apparent position क्या है star की star क्यों हमें उठा उठा वुआ दिखता है थोड़ी height पर दिखता है तो इस atmospheric reflection के कारण हमारे atmosphere में क्या हो रहा है reflection हो रहा है जिसके कारण हमें star की height कैसी दिखती है जाधा दिख जाती है इतना clear है आप सबको चलिए अब हम वड़ते हैं अपने next सवाल पे On going from propose sphere to exosphere, the density of layer क्या होगी? Decrease होगी, अभी मैंने आपको बताया था कि जैसे हम earth की surface से बाहा जाएंगे तो density क्या होती जाएगी? कम होती जाएगी ठीक है? फिर last question क्या है भाई? If sunset is occurring at 6.6.50 pm पे in सूरग At what time people will see it? अब इस सवाल का जवाब क्या होना चाहिए? अब देखो, ये वाला case किस चीज का है भाई? ये वाला case है early sunrise का और delayed sunset का ठीक है? ये किस चीज का case है भाई? Early sunrise और delayed sunset ये क्या होता है? Early sunrise क्या होता है delayed sunset मैंने आपको बताया था कि अगर किसी जगा जो sunrise है, वो कितने बज़े हो रहा है? 6 बज़े हो रहा है? सुबह सुबह, sunrise तो हमें कितने बजे देखने को मिलता है हमें actually देखने को मिल जाता है यह 5.58 एम पे यानि कि 2 मिनिट पहले इसे हम कहते हैं early sunrise और अगर किसी जगा sunset हो रहा है कितने बजे शाम को 6 बजे तो हमें sunset देखने को कितने बजे मिलेगा हमें Sunset देखने को मिलेगा 6 बच के 2 मिनिट पे यानि कि 2 मिनिट देरी से हमें Sunset देखने को मिलेगा ऐसा क्यों होता है भई? इसकी में भी Atmospheric Refraction ही काम आता है क्यों? जरा देखो इदर हम बात कर रहे हैं Sunrise और Sunset की ये रहा क्या? हमारा? हमारी अर्थ ठीक है? ये क्या है? हमारी अर्थ है अब हम बनाते हैं क्या? एक Horizon Horizon क्या होता है भई? एक ऐसी लाइन होती है जहां पे हम बोलते हैं कि Sun जो Sky है हमारा Sky और अर्थ अपियर टू मीट ठीक है? ये मैंने क्या बनाई थी? अर्थ बनाई थी और फिर मैंने इस तरह की एक Horizontal Line बना दी ये Horizontal Line क्या है भई? इसे हम कहते है Horizon जहां पे हम बोलते हैं कि Sky और अर्थ मिलते हैं तो भई जब Sun Rise या जब Sun Set होता है उस टाइम पर क्या होता है बच्चों? उस टाइम पे basic अलिजो हमारा Sun है ये इसी Horizontal के ऊपर या नीचे जाता है अगर Sun Rise हो रहा है, Sun उगरा है तो कहां से उगरा है भई? इस Horizontal के ऊपर आ रहा है Sun और अगर Sun Set हो रहा है मतलब क्या? इस Horizontal के नीचे आ रहा है क्या? हमारा Sun सबसे पहले हम बात करते हैं सन्राइज की आगको सन्राइज समझ में आना क्या होता है सन्राइज मतलब क्या एक ऐसी situation जहाँ पर हमारा जो सन है वो horizon के उपर आ रहा है horizon क्या होता है भाई एक ऐसी line है जहाँ पर हमारी जो earth है और जो sky है they appear to meet हमें ऐसा लगता है कि इस line पर हमारा जो sky है और हमारी जो earth है वो मिलते हैं ठीक है अब क्या हुआ suppose कि कितने बज़ रहे थे यहाँ पर बज़ रहे थे sorry इसको आप ऐसे समझ सकते हो कि यह क्या horizon है और यह आपने क्या बना दिया sun बना दिया ठीक है अब sun क्या करेगा sun की sunlight आएगी कहां आएगी अर्थ पे आएगी लेकिन ऐसे कैसे आजाएगी बिना reflection के क्योंकि हमें पता है कि हमारा sun कहा है हमारा sun है हमारे vacuum में और earth कहा है earth के around क्या है earth का एक atmosphere है जिसमें की different atmospheric layers है और उन सभी atmospheric layers की क्या है अपनी एक density है तो जब sun से निकलने वाली sunlight कहां आएगी earth तक आएगी उसको earth के atmosphere से क्या करना पड़ेगा भिड़ना पड़ेगा उसके across आना पड़ेगा यानि कि अपने path को change करना पड़ेगा और क्यों करना पड़ेगा क्योंकि medium में change हो रहा है sunlight कहां से आएगी sunlight vacuum से कहां आएगी earth के atmosphere में आएगी जहां पर different densities है तो medium change हो गया medium change हुआ मतलब क्या medium change हुआ मतलब की atmospheric reflection होगा light जो है वो bend कर जाएगी ठीक है अब क्या होगा suppose यहां से हम बोल रहे हैं कि sunlight आ रही है ठीक है और वो क्या हो रहा है bend हो जारी है क्या हो गई bend हो गई इसको ध्यान से देखना red color की sunlight आ रही है sun से red color की sunlight आ रही है sun से और जैसे ही वो हम तक पहुँची हम का है obviously बात है हम का खड़े है हम खड़े है earth ठीक है अब यहां पे हम कड़े हुए है हम तो क्या हुआ sunlight आई आ गई sunlight लेकिन यह sunlight कहा गई हमारी आखों से हमारे brain पे गई भाई brain को तो नहीं पता था कि जो sun से light आ रही है वो reflect हो करके आ रही है उससे क्या पता कि उपर कही reflection चल रहा है brain तक जैसे ही sun से light आई reflected rays आई उसने क्या सोचा कि चलो sun की हम क्या बनाते है image बनाते है image बनाने के लिए उसने क्या किया यह जो दोनों reflected rays आ रही है उनको उसने उनके original path के along क्या कर दिया पीछे की तरफ extend कर दिया क्योंकि हमारे brain को यह तो पता ही है कि अगर उसे किसी भी object की image बनानी है तो क्या करना पड़ेगा reflected rays और reflected rays को मिलाना पड़ेगा तो sunlight जो आ रही थी हमारे पास हमारी आखों पे वो कहां से आ रही थी sun से आ रही थी लेकिन brain को नहीं पता था कि यह जो light आ रही है sunlight वो reflect हो करके आ रही है उसने क्या किया जो original basically जो reflected rays आ रही थी उस तक उनी rays को उनकी original path के along क्या कर दिया पीछे की तरफ extend कर दिया image बनाने के लिए तो हमारे brain को क्या लगा हमारे brain को लगा कि sun कहा है वो यहां कहीं है अभी तो sun हमारा horizon के उपर आया ही नहीं था sunrise हुआ ही नहीं था लेकिन फिर भी हमारे brain ने कैसी image बना दी हमारे brain ने image कहां बना दी sun की horizon के उपर बना दी यानि कि हमारे brain के साब से क्या हो गया sunrise हो चुका है लेकिन actual में sunrise अभी नहीं हुआ था इसी को हम क्या कहते हैं इसको हम कहते हैं early sunrise ठीके इसी को हम क्या कहते हैं early sunrise याने कि हमारे sun को 6 बजे horizon के उपर आना था लेकिन हमारे brain ने 5 बच के 58 minutes पे ही क्या हो गया sun की image बना दी horizon के उपर इसलिए मैंने आगको बताया था कि sun moon stars जो भी हम देखते हैं वो actually में क्या होती है images होती है sun moon और stars की actual sun moon star होते ही नहीं है वो कुछ अलग जगा होते हैं क्यों क्योंकि हमारी brain उनकी कुछ इस तरह की image बना देता है कि हमें लगता है कि star वहाँ है क्योंकि हमारे brain को नहीं पता होता कि इन celestial body से जो भी light निकल के आ रही है हम तक पहुँच रही है वो कैसी हो रही है reflect हो करके पहुँच रही है अपना path change करके पहुँच रही है brain का काम क्या है किसी भी object से rays आ रही है उन rays को उनकी original path के along extend कर देना ताकि क्या बन जाए उस object की image बन जाए और हमें वो object देखने को मिल जाए sun से भी क्या आ रही है थी rays आ रही हम तक हम कहा थे अर्थ पे थे लेकिन हम हमारा जो अर्थ है वो उसके atmosphere से घिरा हुआ रहता है तो जैसे ही sunlight vacuum से earth के atmosphere में आई reflect हो गई light की क्या हो गई bending हो गई bending के कारएं light sunlight हम तक जो है ना bend हो कर गये पहुँची लेकिन हमारे brain को नहीं पता था उसने क्या किया इन rays को उनके original path के along पीछे की तरफ extend कर दिया और जहां पे extend किया वहां पे क्या बन गई sun की image बन गई ठीक है sun को horizon की उपर आना था कितने बजे 6 बजे लेकिन हमारी brain ने 5 बचके 58 minutes पे ही क्या कर दिया sun की image बना दी और हो गया sunrise इसे हम क्या कहते हैं इसे हम कहते हैं early sunrise अब हम बात करते हैं delayed sunset की sunset मतलब क्या कि हमारा ये जो sun होगा ये horizon के क्या होगा नीचे चला जाएगा ठीक है अब जैसे ये नीचे गया तो भाई sun तो हमें हमेशा ही जाना sunlight देगा तो sun से क्या निकली? sun से निकली कुछ light लेकिन फिर से क्या हुआ हम तक कैसे पहुचेंगी? sunlight band होकर के पहुचेंगी तो ये लोग band होकर के पहुच गई एक और sunlight ये भी कैसे पहुची? band होकर के पहुची लेकिन हमारे ब्रीम को तो नहीं पता था ना कि sunlight कैसी हो रही है bend हो करके पहुँच रही है ठीक है? उसको नहीं पता था कि sunlight कैसे पहुँच रही है हम तक bend हो करके पहुँच रही है उसने क्या क्या? इस sunlight को उसके original path के along पीछे की तरफ क्या कर दिया? extend कर दिया और जहां extend किया वहाँ पे उसने sun की image बना ली क्यों? क्योंकि उस extended point में दोनों ही refracted rays मिल रही थी और उसी point पे sun की image बना ली sun already क्या हो चुका है? horizon के नीचे आ चुका है याने की sunset हो चुका है लेकिन हमारे brain को अभी भी क्या लग रहा है? हमारे brain को लग रहा है कि अभी भी sun का है horizon की उपर है याने की sunset अभी हुआ नहीं है लेकिन ये actually में हो चुका है ठीक है? इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं delayed sunset याने की sunset हो चुका रहता है लेकिन हमें 2 minute बाद sunset दिखता है क्यों? सिर्फ हमारे brain के कारण brain कुछ अलगी image बना लेता है कहीं और ही image बना लेता है sun की ठीक है? I hope आपको early sunrise और early sunset की sorry delayed sunset की story समझ में आई होगी सवाल क्या था? अगर सूरत में sunset कितने बज़े हो रहा है भाई? 6.58 pm पे हो रहा है sunset sunset कितने बज़े हो रहा है? 6.58 पे हो रहा है तो लोगों को कितने बज़े देखेगा? लोगों को 2 मिनिट की देरी से मिलेगा 2 मिनिट की देरी से देखेगा 2 मिनिट की देरी मतलग कितने बज़े? 7 बज़े ठीक है? तो इस option इस सवाल का जवाब क्या होना चाहिए? option A साथ बज़े लोगों को sunset देखने को मिलेगा क्यों? क्योंकि actual में तो वो 658 PM पे हो रहा था लेकिन brain image बाद में बनाएगा sunset की ठीक है? इसलिए delayed sunset हमें देखेगा horizon के नीचे sun already आ चुका है 658 पे लेकिन लोगों को कब देखेगा? 658 पे सूरत पे क्या हुआ? 658 पे already sun horizon के नीचे आ चुका है लेकिन 658 पे सूरत जो सूरत है जगा चीक है? वहाँ पे sun की image का बनी है अभी horizon के उपर ही बनी है दो मिनिट बाद image कहा बनेगी? नीचे बनेगी तो sunset दो मिनिट की देरी से लोगों को दिखाई देगा? इसलिए सवाल का जवाब होगा option A I hope आपको early sunrise और delayed sunset की story समझ में आ गई होगी और इसी के साथ हमारा ये chapter होता है खतम यानि कि इस DPQ session के साथ जितने भी theory portion थी आपके इस chapter की the human eye and the colorful world की वो होती है complete अब हम बात करेंगे इस chapter के questions की numericals की हैने की index questions की और exercise questions की I hope आपने आज के इस DPQ session को किया होगा enjoy अब हम आगे बात करेंगे index questions के बारे में तो हम मेरेंगे अपने next lecture में तब तक आप क्या करेंगे? हमारी जो official website है magnetbrains.com उसे visit कर लिए जाएगा जहाँ पर आपको सभी chapters के video lectures मिलेंगे arranged form में, playlist में साथी साथ आपको वहाँ पर सभी chapters, सभी topics के आपको वहाँ पर notes भी होंगे available So do visit our official website magnetbrains.com Till then keep learning with magnetbrains Thank you for watching Hello everyone, इस session में आज हम बात करेंगे leak से थोड़ा हट कर Leak से थोड़ा हट कर मतलब क्या आज हम बात करेंगे एक ऐसे topic की जो आपने पढ़ा होगा class 9 में और आप सीधे जाकर के पढ़ोगे class 11 में और वो भी ऐसा वैसा नहीं higher level का पढ़ोगे यानि कि class 10 में उस topic को कहीं भी mention नहीं किया गया है पूरे syllabus में कहीं वो topic है ही नहीं तो एक काम करते हैं इससे पहले कि आप उस topic को element में जाकर के completely भूल जाओ उसको हम कर लेते हैं आज revise तो भाई इस session में आज हम बात करेंगे scalar और vector quantities के बारे में जी हाँ class 9 में आप पढ़ते हो बहुत ही basic पढ़ते हो scalar और vector quantities का class 10 में तो आपकी syllabus में है ही नहीं कहीं mention नहीं है कोई भी ऐसा topic नहीं है जहां पे scalar और vector quantities को पढ़ाया गया हो और seed है जाकर के 11th class में बच्चों के उपर फोड़ देते हैं bomb scalar और vector quantities का तो भाई वो bomb ना फूटे इसके लिए काम करते हैं अभी से थोड़ा सा scalar और vector quantities के बारे में पढ़ते चलते हैं ताकि आगे जाकर के दिक्कत ना हो तो आज के इस session का मैंने target कर दिया है fix कि आज हम पढ़ेंगे scalar और vector quantities के बारे में पस तो भाई जब target हो गया है set तो भी देरी किस बात की तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये हमारा session जिसमें हमें बात करना है scalar और vector quantities के बारे में So this is विभूती खरे Welcome to Magnet Brains तहां पे आपको सभी chapters की video lectures मिलने वाले हैं बिल्कुल free of cost याने कि Magnet Brains में आपको दो chapters परने के बाद किसी भी तरह का payment करने की या package देने की ज़रूरा बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुचा रहा है quality education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं scalar and vector quantities का topic वहीं जब भी आप scalar और vector quantities की को आप जब Google सर्च करोगे न तो आपको एक बहुती classic और authentic definition दे देता है Google कि scalar quantities आ दोस quantities जिनके पास उनका magnitude होता है ठीके जिनके पास क्या होता है सिर्फ और सिर्फ उनका एक magnitude होता है and vector quantities आ दोस quantities which have direction as well as magnitude अब बच्चों को ये समझ में नहीं आता कि भाई यहां पे quantities हो कौनसी quantities है रही है भाई जब तक आपको quantities समझ में नहीं आएंगी तब तक आप उनके magnitude और उनके direction को कैसे समझोगे तो भाई यहां पे जो quantities है न ये quantities कौनसी है ये quantities है हमारी physical quantities कौनसी quantities है physical quantities जैसे कि time, mass, distance, work, temperature, displacement velocity, acceleration, momentum, force ये सब क्या है physical quantities है अब आप बोलोगे कि मैम आपने तो बस नाम पर दिया उठा करके आपने तो explain करा ही नहीं physical quantity को तो भाई physical quantities यूनो हमारे लिए चीजों को बहुत ही आसान कर देती है कैसे? अब जैसे कि imagine करो हो कि हमारे पास जो है ना कोई भी एक भी physical quantity नहीं है ठीक है? और मैंने आप से पूछा कि आप अपने homework को कितनी देर में complete करते हो यानि कि आपको जो भी time period लग रहा है time period में नहीं आपको कितनी देर में आप अपने homework को complete कर लेते हो तो अगर कि आपके पास कोई physical quantity होती जो कि आपको इस जो जिसकी help से आप इस duration को आप नाप सकते तो आपके लिए मुझे बताना बड़ा असान हो जाता कि मैं अपना homework एक दिन में एक घंटे में या आदा घंटे में या दो दिन में या दो मिनिट में खतम कर लेते हैं अपना homework लेकिन जो कि आपके पास physical quantity नहीं है याने कि आपको जो भी time लग रहा है अपना homework complete करने में जो भी duration लग रहा है आपको अपना homework complete करने में वो duration आप मुझे बताई नहीं पा रहे हो कि actually में आप कितनी देर में बैठके अपना homework complete कर लेते हो क्यों कि आपको मैंने बोला है कि एक भी physical quantity नहीं है हमारे पास याने कि आपको जो भी duration लग रहा है अपना homework complete करने के लिए उस duration को measure करने के लिए कोई नहीं है आपके पास ठीक है जो मैंने बोला था ना कि physical quantities हमारे लिए बहुत ही helpful होती है हमारे लिए चीज़ों को बहुत easy बना देती है easy कैसे बना देती है क्योंकि इन physical quantities की help से हम किसी भी चीज़ को measure कर सकते है मैंने आपको बोला कि आपके पास कोई भी physical quantity नहीं है याने कि आपके पास कोई time time की चीज़ ही नहीं आप भूल जाओ कि हमारे हाथों पे एक कोई wrist watches बंदी होती है या हमारे घर की दिवारों पे कोई भी wall clock होती है या आपके पास कोई भी alarm clock है आप सब कुछ बूल जाओ आप hours भूल जाओ, minutes भूल जाओ, seconds भूल जाओ आप duration, day, time, night सब भूल जाओ और फिर मुझे बताओ कि आपको अपना homework complete करने में कितना समय लगता है कितनी देर में आप अपना homework complete कर पाते हो तो आपके लिए बड़ा मुश्किल होने वाला है जब तक आपके पास यह time नहीं होगा तब तक आप अपने इस duration को measure नहीं कर सकते तीक है, दूसरा example मैंने आपको एक लोहे का बना बड़ा सा ब्लॉक आपको बोला है कि इसे उठाओ और इसे अपने biceps, triceps बनाओ ठीक है, अब यह जो block मैंने आपको दिया है आरेन का, लोहे का जो मैंने आपको डबबा दिया है वो बड़ा भारी है आपसे उठी नहीं रहा है ठीक है, अब आपको मुझे बताना है कि यह चीज बहुत भारी है यह box बहुत भारी है लोहे का और हमसे उठे नहीं रहा है और मैं आपको बोल रही हूँ खड़े हो करके अरे कैसे हो तुम्हें तो बिल्कुल स्टैमिना नहीं है बिल्कुल भी एनर्जी नहीं है बिल्कुल भी ताकत नहीं है उठाई नहीं पा रहे हो इस ब्लॉक को इसलिए मैं उठा नहीं पा रहा हूं आप ये तो मुझे दिख रहा है कि आप इसको उठा नहीं पा रहे हो लेकिन आप मुझे यह नहीं बता पा रहे कि आप इससे क्यों नहीं उठा पा रहे हो क्यों क्योंकि भै उस लोहे के डब्बे का मास बहुत जादा है यानि कि जब त बता है कि मैं सोच लूँ कि आपका मूडी नहीं है ठीक है आपका मूडी नहीं उठाने का इसलिए आप नहीं उठा रहे हो लेकिन दरसल क्या है आपका बिलकुल पूरा मूड है आपका पूरा मन है उस डब्बे को उठाने का लेकिन उसका मास इतना जादा है वो इतना भारी है कि आपसे उठी नहीं रहा है आप पूरी ताकत भी उस पे लगा रहे हो लेकिन वह उठ नहीं रहा है तो रीजन कि आपसे वह क्यों नहीं उठ रहा है इसे बताने के लिए आपको एक फिजिकल क्वांटिटी की जरुवत पड़ गई भही कि इसका माज बहुत जाद है जैसी आपने बोल दिया नहां कि मैं यह बहुत भारी का क्या है तो मैं समज्ज जाओंगी कि सकते हैं in fact हमसे और हमारा जो Sun है उसके बीच का जो distance है अर्थ और Sun से लेकर का जो distance है हम इन physical quantities की help से उसको भी measure कर सकते हैं light years में है ना Sun हमसे कितने light years जूर है इतना distance हम कैसे measure कर पाए है इनी physical quantities से measure कर पाए है तो I hope आपको physical quantities का significance समझ में आया होगा मतलब समझ में आया होगा कि यह वो physical quantities होती हैं जिससे हम चीजों को almost सभी चीजों को measure कर सकते हैं ठीक है अब इनी physical quantities को मैं दो categories में categorize करती हूँ एक है हमारी vector और दूसरी है हमारी scalar ऐसी physical quantities जहां पे हमें magnitude के साथ साथ direction भी पताना पड़ता है उनका उसे हम कहते हैं क्या vector quantities और वो physical quantities जिसमें केवल उनके magnitude से काम चल जाता है और किसी direction को mention करने की जरुवत नहीं होती उन्हें हम कहते हैं हमारी scalar quantities अब आप बोलोगे कि मैं तोड़ो और explain कीजिए समझ में नहीं आया ठीक है भाई आप देखो मैंने आपसे पूछा है कि आपका घर कितने दूरी पे है जिस भी point पे आप खड़े हो समझो आप खड़े हो point A पे ठीक है मैंने आपसे पूछा है कि इस point A से आपके घर का distance कितना है तो आपने बोल दिया क्या 5 किलो मीटर तो मुझे समझ में आ गया कि आप जहां भी खड़े हो वहाँ से आपका घर कितनी दूरी पे है आपने बोल दिया 5 किलो मीटर तो मैंने भी माल लिया 5 किलो मीटर क्या मैंने या आपने कहीं भी इस पांच किलो मीटर में direction mention किया है कि towards east है मेरा direction या towards west है मेरा direction या towards north है या towards south है बिल्कुल भी नहीं जरुवत ही नहीं है मैंने आपसे बस इतना पूछा था कि आपका आपकी जो भी location है आप point A पे खड़े हो उस point A से आपका घर कितनी दूरी पे है तो आपने बता दिया ना कि 5 km की दूरी पे है आप direction को इसमें बताने की जरुवत क्या पड़ गई ठीक है अब फिर मैंने आपसे दूसरा सवाल पूछा दूसरा सवाल क्या है किस दरह ये बताओ टाइम कितना हो रहा है तो आपने मुझे बोला दो बज़ रहे हैं दिन के दो बज़ रहे हैं 2 p.m तो मैंने आपसे बोला कि क्या इसका क्या मतलब तुमने एक physical quantity physical quantity कौनसी time है ना physical quantity तो आपने physical quantity का magnitude तो बता दिया लेकिन आपने direction तो बताएं नहीं तो आप बोलोगी कि मैं मैं ऐसे कैसे बतादू मैं direction time का भी कोई direction होता है क्या बिल्कुल भी नहीं होता वही physical quantity जो भी हमने पड़ी है ना वेक्टर चाहे scalar हमें पता है उनके बारे में लेकिन हम कहीं न कहीं उनको classify करने में गलती कर देते हैं आपको पता है कि जो time physical quantity उसमें direction नहीं लगता लेकिन जब सवाल पूछा जाता है कि time scalar quantity है वेक्टर quantity है उसमें आपकी हालत खराब हो जाती है भाई खुदी सोचो ना कभी भी आपसे कोई भी time पूछता है तो क्या आप उसके time के magnitude के साथ आप direction चिपका के देते हो direction को तो आप कहीं दूर दूर तक आप direction की बात आपके दिमाग में आती ही नहीं है कि अगर हम से कोई time पूछ रहा है तो हम साथ में direction भी चिपका दें कि दो बज़ रहे हैं towards north यह क्या बात हुई भाई अगर आपने किसी को बोल भी दिया ना कि दो बज़ रहे हैं towards south वो बोलेगा कि क्या चल रहा है इस दूनिया में time के साथ कौन direction लगा कब से लगाने लग कहां में तो पता ही नहीं चला ठीक है तो ऐसी physical quantities जहां पे सिर्फ हमें magnitude की बात करनी होती है उनके direction से हमें कोई लिना देना नहीं होता है in fact उनके direction को हम mention ही नहीं करते हैं उनके direction की बात हमारे दिमाग में दूर दूर तक नहीं आनी है नहीं आनी चाहिए है उन्हें हम क्या कहते है scalar quantities कहते है जैसे कि मैंने आपसे पूछाhorse from Point A ऐसे आपका घर किस कितने distance पे हैं तो आपने बोल दिया पांच किल metra के distance पर तो मुझे समझ में आ गया कि आपसे आपके घर की दूरी अभी कितनी है 5 km की है मैंने आपसे पूछा कि अभी टाइम कितना हो रहा है आपने मुझे बताया कि दिन के 2 बज़ रहे हैं तो मैंने मान लिया आपकी बात मैंने ये थोड़ी पूछोंगे आपसे कि भाई direction कहा है direction कैसा है क्यों क्योंकि कि मुझे पता है कि जो time है वो एक ऐसी physical quantity है जिससे हम magnitude जिसमें हम सिर्फ और सिर्फ magnitude को ही consider करते हैं direction से हमें कोई मतलब नहीं होता है आए आपको बात समझ में तो ये क्या है ये वो scalar quantities हैं जापे सिर्फ और सिर्फ magnitude होता है हमारे काम का बच्चों magnitude में तो आप confused नहीं होना magnitude मतलब क्या कोई भी number जैसे की time कितना हो रहा है दो बज़ रहे हैं तो 2 क्या हो गया magnitude हो गया मेरी physical quantity time का distance कितना है 5 km तो 5 क्या हो गया magnitude value किसकी distance की ठीक है I hope आपको समझ में आया होगा इसी के तरह कुछ और scalar quantities की बाले में हम बात करते हैं ये ball है ठीक है इस ball का mass अगर मैंने आपसे पूछा कि इस ball का mass कितना है तो आपने बोला कि मैं इस ball का mass है 5 kg क्या मैं इसका direction आपसे पूछूँगी बिलकुल भी नहीं क्योंकि मुझे पता है कि mass में direction का क्या roll mass क्या होता है अच्छा मुझे ये बताना mass और weight दोनों अलग-अलग होता है class 9 में आपने gravitation chapter के अंदर पढ़ा होगा कि mass और weight दोनों अलग-अलग होते है mass का क्या मतलब होता है भाई ये जो ball है मेरी suppose ही किसकी बनी हुई है ये बनी हुई है rubber की तो जितना amount of rubber लगा होगा इस ball को बनाने में इस ball का mass क्या होगा वही amount होगा यानि कि अगर मेरे ball का mass कितना है 5 kg है यानि कि 5 kg rubber लग गई होगी इस ball को बनाने में तो mass क्या होता है किसी भी object का जिस भी चीज से वो object बनी है, उस object का amount हो जाएगा, उस object का mass. ठीक है? और इसके बाद में बारी आती है किसकी? weight की? weight क्या होता है भाई? usually mass और weight क्या हो जाते हैं? आपस में combine हो जाते हैं और इसे combine कौन करता है? हम ही करते हैं. हम सोचते हैं कि mass भी एक चीज है और weight भी एक ही चीज है. आप class 9 पढ़के तो आई रहे हैं, उसमें आपको पता होगा कि हमारी जो mother earth है, वो हम भी क्या लगाती है? एक तरह का attractive force लगाती क्या होता है? ये वो weight, basically weight ये वो force होता है जो कि earth लगाती है किसी भी object पे. ठीक है? और इसे हम क्या कहते है? mass into g. ठीक है? mass into g क्या है बई? g होता है अपना acceleration due to gravity. gravity, gravitational force के कारेंड जो acceleration produce होता है हमारी body में, that is small g. तो mass अलग है बच्चों और जो weight है वो अलग है. mass क्या होता है? mass हम बोलते हैं कि एक particular object को बनाने में जो भी चीजे लगी हुई है और उन चीजों का जो amount है, वो ही amount हो जाता है उस particular object का mass. जैसे कि मेरे पास ये ball थी, इस ball का mass कितना था? 5 kg. ये ball बनी किस की थी? rubber की बनी थी, यानि कि total 5 kg rubber लगी होगी इस ball को बनाने के लिए इस लिए इस ball का mass का होगा? 5 kg. weight क्या होता है? weight अलग चीज होती है. weight क्या है? ये actually वो force होता है जो कि earth लगाती है किसी भी चीज पे, चाहे मुझ पे, चाहे इस pen पे, किसी living organism पे या किसी भी non living object पे. तो weight क्या है? ये वो force है, जो कि earth लगाती है किसी भी object पे कहा? towards its center. ठीक है? अपनी center की तरफ जो earth सभी objects को खीचती है, तो जिस force के साथ खीचती है, उसे हम क्या कहते है? weight कहते है, that is mg. ठीक है? तो हम कहा थे भाई? हम अपनी थे scalar quantities पे. तो mass क्या है, एक scalar quantities है. क्यों? क्योंकि अगर मैं आपसे पूछूँ कि भाई इस ball का mass बताओ, तो आप मुझे बोलोगे 5 kg. क्या आप direction बताओगे? बिल्कुल भी नहीं बताओगे. क्यों? इसमें direction लगेगा कहा? चलो, खुदी सोचो. अगर आपको इसमें direction लगाने का मन है भी, तो आप कहा लगाओगे? कैसे लगाओगे? direction, north, east, east, west, north, south. कैसे direction लगा पाओगे आप इसमें? कहीं से लेकी कहीं तब direction की बात आही नहीं सकती. फिर इसके बाद में दूसरी image आपको दिख रही है, वो क्या है, एक forest की है? forest कैसा है भाई? forest है अपना dense. dense से क्या मिला मुझे term density density क्या होती है भाई? mass by volume. ठीक है? density का formula क्या होता है? mass by volume, यानि कि given volume में कितना mass है? that is density. क्या density में भी? मैं direction use करती हूँ? बिल्कुल भी नहीं. अगर मुझे बताना है कि एक cube है मेरे पास, उस cube की density किती है भाई? उस cube की density है 6. ठीक है? किती है उसकी density 6? तो क्या मैं उसकी साथ direction भी लगा दूगी कि इसकी density है 6 towards north या उसकी density है 6 towards south? बिल्कुल भी नहीं. direction की तो कहीं जिकरी नहीं होता है. फिर आपने बोला कि मैम कल हमें बहुत तेज फीवर था. मैंने बोला अच्छा किता फीवर था? तो आपने बोला कि मैम हमको 102 degree Fahrenheit फीवर तो आपको इत्ता सारा फीवर था? चलो कोई बात नहीं. आपने फीवर की magnitude तो बता दिया आपने टेमप्रेचर का. तो आपने बताया ही नहीं. ऐसे किसे काम चलेगा? जब तक आप मुझे फीवर का direction नहीं बताओगे, तब तक मैं कैसे मानूंगी कि आपको सच में फीवर होगा ही नहीं. क्यों नहीं होगा? क्योंकि हमारा temperature क्या है? प्यारा सा, प्यारी सी एक scalar quantity है. ऐसी quantity जहां पे हमें सिर्फ और सिर्फ magnitude से मतलब होता है. direction तो हमारे दिमाग में दूर दूर तक नहीं आता. कहीं से लेकर कहीं तक हम direction को mention करते ही नहीं है. Scalar quantity में. ठीक है? I hope य basic examples के साथ मैं आपको समझा रही हूँ. अब क्या हुआ? आपने ली है एक brand new car, blue color की. ठीक है? अब इस blue color की car पे आप जा रहे हो travel करके. फिर मैंने आप से पूछा कि आपकी car की speed किती है. तो आपने बोला कि मैं हमारी car की speed किती है 20 meter per second. मैंने बोला very good. यानि कि आपकी जो car ह है वो एक second में कितना distance travel कर रही है? 20 meters distance travel कर रही है. ठीक है? ये क्या हो जाएगी? आपके car की speed हो जाएगी. अब अब आपने अब क्या किया? आपने अपने car की speed तो मुझसे दूसरे case में बोली. ठीक है? लेकिन आपने साथ में एक word जोड़ दिया. वो word क्या जोड़ दिया आपने वो जोड़ दिया आपने to the right. पहले case में मैंने आपसे पूछा था कि आपके car की speed कितनी? आपने बोला था 20 meter per second. मैंने माल लिया कि आपकी जो car है वो एक second में 20 meter distance travel करती है. दूसरे बार जब मैंने आपके car की speed पूछी तो आपने बोल दी क्या? 20 meter per second to the right. याने कि आ अपने car के traveling का direction बता दिया. तो क्या अब ये 20 meter per second towards right speed कहलाएगी? नहीं. अब ये क्या बन जाएगी भाई? एक vector quantity बन जाएगी याने कि ये बन गई क्या? एक velocity. velocity क्या होती किसी भी object की? speed plus direction. ठीक है? velocity क्या होती है? speed plus direction. speed क्या होगा? speed का formula होता है distance upon time. distance भी क्या है? अपना एक scalar quantity है. time भी क्या है? अपनी scalar quantity है. दोनों में ही distance हो चाए time हो. direction बताने की जरुबत नहीं पड़ती. तो speed भी क्या हो जाती है? एक scalar quantity हो जाती है. लेकिन जैसे ही आप इस speed के साथ क्या mention कर दो? एक direction मेंशन कर दो. direction अब वो आपकी physical quantity scalar नहीं रही. क्यों? क्योंकि वाँ बे direction आगया है. इसलिए वो क्या बन जाएगी? अब एक vector quantity बन जाएगी. इस direction से मुझे पता क्या चला? इस direction से मुझे ये पता चला कि भाई आपकी गाड़ी 20 meter per second speed के साथ तो जा रही है. लेकिन कहां जा रही है? तो towards right जा रही है. तो ये क्या हुआ? ये हुई एक vector quantity. अब ये जो speed है ना, ये speed नहीं क्या लाएगी. अब ये बन जाएगी velocity. velocity क्या होता है? velocity होता है speed plus direction. जब आप किसी भी moving object की speed mention कर दो उसके direction के साथ, कि वो जा तो रहा है speed के साथ, लेकिन किस direction में? East, West, North, South कहीं भी, तो व उसकी velocity बन जाती है. आए आपको बात समझ में, अब इस direction को, आप बोलोगे कि मैं direction क्यों लगाया फालतु में? अच्छा खासा scalar quantities चल रही थी, बेवज़ा आपने जो है ना, towards right word लगा करके चीजों को wrong बना दिया, complicated कर दिया, फालतु में आप vector quantities लेकर के आ गई. भाई, य यह जो vector quantities है ना, यह जो direction है ना, यह बहुत कमाल की चीज है. कैसे? बताती हूँ मैं आपको. अब देखो, मेरे पास है क्या? एक बड़ा सा block और यहाँ पे मेरे दो assistant है. ठीक है? अब मैंने क्या बोला है इन दोनों अपने assistant से कि मुझे यह जो block है ना, यह मैं चाहती हूँ कि towards right आप shift करो. पहले कि point A पे था, मैं चाहती हूँ कि आप इसे point B पे ले आओ, यानि कि आप इस block को towards B shift कर दो, towards right shift कर दो. ठीक है? मैं अपने दोनों ही assistant को instructions दे के चली गई कि मैं क्या चाहती हूँ? इस block को मैं चाहती हूँ कि यह shift हो जाए towards right, point A से point B पे आ जाएगे. ठ उनने क्या किया? उन्होंने अपनी जितना हो सकता उनके पास दिमाग, उतना उनने अपना दिमाग लगा लिया. ठीक है? और क्या किया? उन्होंने अप जोर लगाना शुरू किया. उन्होंने अप force लगाना शुरू किया. अब यह जो पहले assistant भाई साब थे, इन्होंने towards right force लगाया कितना फोर्स लगाया दस न्यूटन का फोर्स लगाया और यह जो मेरे दूसरे असिस्टेंट भाई साथ है इन्हों ने भी क्या कर रहा फोर्स लगाया कहां लगाया कितना लगाया दस न्यूटन का फोर्स लगाया लेकिन किस डारेक्शन में लगा दिया इन्हों ने असिस्टेंट को क्या समझ में आया कि भाई ये ब्लॉग काफी हैवी है ये तभी अपनी जगा से शिफ्ट होगा जब हम इस पर फोस लगाएंगे जब आप इन पर जोर लगाएंगे इन्हों ने अपनी की पैसिटिज के अकरॉडिंग फोस लगाना शुरू कर दिया इस एससिस्टेंट ने क्या करा टूवार्ड राइट फोस लगा दिया और यह वाले असिस्टेंट ने भी कितना फोस लगाया 10 निटन का लेकिन टूवर्ड लेफ्ट जला मुझे यह बताओ कि क्या इस जनम में म जैसा force लग रहा है force तो लग रहा है लेकिन direction गड़बड हो गई मैंने आपको क्या बताया था अभी कि direction और vector quantities का बहुत बड़ा खेल होता है उसको हलके में मत ले न यहाँ पे इस block को तो कायदे से move हो जाना चाहिए था आपके साबसे क्यों क्योंकि 10 newton का force लग रहा है इधर पे भी 10 newton का force लग रहा है लेकिन मेरा block तो move हो ही नहीं पारा क्यों नहीं हो पारा क्योंकि दोनों तरफ से एक जैसा force लग रहा है ठीक है चलो एक काम करते हैं एक जैसे force की बात है ना इस वाले assistant से लगवा देते हैं हम कितना force 20 newton का force अब क्या होगा यह लगा रहा है 10 newton का force यह लगा रहा है 20 newton का force इसने लादा force लगा दिया तो मेरा block जो है इधर की तरफ shift हो जाएगा लेकिन मैं ऐसा नहीं चाह रही थी मैं तो चाह रही थी मेरा block A से B आ जाए यह तो कहीं और ही चला गया C पर ही चला गया यानि कि सेम force से भी सेम magnitude के force से भी कोई फरक नहीं पड़ा different magnitude के force से भी कोई फरक नहीं पड़ा अब एक काम करते हैं अब इन भाई साब को बोलते हैं कि एक काम करो तुम जो है ना दूसरे साइड आ जाओ अब इनने लगाया है कितना पांच न्यूटन का force इनने भी लगा दिया दो न्यूटन का force अब मेरा जो block है ना वो बड़े ही smoothly shift हो जाएगा A से B में towards right क्यों हुआ क्योंकि अब force का direction सही लग रहा था दोनों ही cases में जो हमने अभी पहले देखे जब same magnitude का force लग रहा था जब अलग-अलग magnitude का force लग रहा था दोनों ही cases में मेरा block जो मैं चाहा रही थी जिस direction में चाहा रही थी उस direction में shift नहीं हो पाया क्यों? क्योंकि direction का खेल था direction गलत था force का और इस case में दोनों ने ही कम force लगाया है इसने 5 का, इसने 2 का पहले में तो ये 10, ये 10 फिर दूसरे में तो ये 10 और ये 20 newton का force लगा रहा था लेकिन अब क्या हुआ? force का magnitude कम होगा है लेकिन direction सही हो गई तो मेरा जो block है वो easily shift कर जाएगा point A से point B तक इसलिए जो direction है न ये बहुत बड़ी चीज होती है बच्चों बहुत बड़ी चीज होती है इसको कभी हलके में मत ले न इसी direction के कारण हमारी जो vector quantities है न वो 0 भी हो जाती है ठीक है? क्यों? क्योंकि आपको मैंने 9th class में भी पताया होगा कि अगर आप किसी 8 direction को positive लेते होना तो दूसरे direction को आपको negative लेना पड़ता है जैसे कि पहले case में इस direction में towards right direction में कितना force लगा था? 10 newton का और दूसरे तरफ कितना force लगा था? 10 newton का लगा था अगर मैं total या net force निकालने की कोशिश करू तो towards right अगर मैं जा रही हूँ तो towards right मुझे कौनसर direction लेना पड़ेगा? Positive अगर मैं एक direction को positive लेती हूँ तो दूसरे direction को मुझे negative लेना पड़ेगा तो net force कितना आ जाएगा? Plus 10 minus 10 is equal to 0 यानि कि ये system कैसा हो गया? Balanced force का system हो गया इस direction के कारण हमारी जो physical quantities होती है vector quantities वो क्या हो जाती है? 0 तक हो जाती है जैसे कि हमारा displacement distance कभी 0 नहीं हो सकता लेकिन displacement हो सकता है कैसे? मेरा ये जो object है ये O से start point से कहां तक जा रहा है? 6 meter तक के distance पे जा रहा है और फिर वापस भी जा रहा है अगर मैं distance की बात करूँ distance कितना होगा? एक बार में कितना travel किया? 6 meter दूसरे बार में क्या हुआ? वापस गया वापस कितना travel करके गया? 6 meter टोटल इसने distance कितना travel कर लिया? 12 meter लेकिन अगर मैं बात करूँ displacement की जहां पे आपको direction लेना पड़ेगा और जब वापस जाएगा start point पे तो कितना distance travel करके जाएगा? minus 6 तो हो जाएगा 0 यानि कि displacement हो गया आपका 0 आई आपको बात समझ में तो direction को कभी भी हलके में मत लेना direction का बहुत बड़ा significance होता है ये vector quantities को physical quantities को 0 in fact कभी-कभी the negative भी बना देता है अगर ये जादा distance travel कर लेता वापस lot the time suppose minus 7 तो आपका displacement कितना हो जाता? plus 6 minus 7 that is minus 1 meter या centimeter यहाँ पे displacement हो गया क्या? negative आई बात आपको समझ में I hope आप किसी भी तरह की कोई भी doubt नहीं होगा अब जब आप class 11th में जाओगे scalar और vector quantities के बारे में और depth में पढ़ोगे तो confused नहीं होगे scalar quantities में सिर्फ magnitude होता है vector quantities में direction plus magnitude होता है direction का बहुत बड़ा खेल होता है उसे avoid नहीं करते हैं ठीक है? अब इस lecture के लिए इतना ही मिले हैं हम अपने next lecture में जहाँ पे हम अपने class 10th के second chapter को करेंगे continue तब तक आप विजिट कर लेना हमारी official website magnetbrains.com जहाँ पे आपको सभी chapters के video lectures में लेंगे playlist में साथी साथ सभी topics के वहाँ पे होंगे आपको notes भी available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnetbrains thank you for watching hello everyone इस session में हम करने वाले हैं हमारे chapter the human eye and the colorful world के कुछ in-text questions solve actually इस chapter में केवल 4 in-text questions है तो फटा-फट से काम करते हैं इस session में हम उन सभी 4 in-text questions को कर लेते हैं solve तो इस session का target क्या है इस session का target है कि हमको class 10th physics के second chapter के in-text questions को करना होगा solve जब target set है तो फिर देरेगी इस बात की तो चलिए start करते हैं आज का ये हमारा session so this is विभूती खरे welcome to magnet brains जहाँ पे आपको सभी chapters की video lectures मिले वाले हैं बिल्कुल free of cost याने कि magnet brains में आपको 2 chapters पढ़ने के बाग किसी भी तरह का payment करनी की या package लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुँचा रहा है quality education बिल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज का ये session हमारे first in-text question के साथ क्या है वो भी question what is meant by power of accommodation of the eye अब देखो याद करो flashback में जाओ जब हमने human eye topic पढ़ा था ठीक है हमने human eye का बहुत अच्छी तरीके से structure देखा था जितने भी parts human eye के हमारे syllabus में हैं वो हमने देख लिये थे फिर इसके बार में हमने process समझी थी vision की किस तरह से हम चीजों को देख पाते हैं वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि देखने के लिए हम अपनी आँखें use नहीं करते हैं यानि कि किसी भी object को अगर हमें देखना है न तो उसके लिए हमारी आँखें काम नहीं आती है real and inverted diminished image बनाना और इतनी पूरी information कहां देदेना हमारे brain को देदेना फिर brain क्या करता है जो भी information उसके पास आई है उसको वो process करेगा और processing के बाद में उस object की हमारे सामने एक image बना देगा जिसके कारण हमें वो object दिखने लगता है ठीक है फिर इसके बार में मैंने आपको previous chapter में बताया था कि जो हमारा convex lens है हमारी आखों में कौन से lenses होते हैं भाई दो crystalline lens होते हैं left eye में एक crystalline lens और right eye में एक crystalline lens वो कौन सा lens होता है भाई वो होता है हमारा convex lens yes or no अब देखो क्या बोला जा रहा है यहां पे कि मैंने आखो बताया था previous chapter में हमने different cases पढ़े थे spherical mirrors के spherical lenses के spherical lenses के case में जो हमारा convex mirror convex lens था उसमें हमने total कितने cases पढ़े थे 6 cases पढ़े थे वो cases बन ही क्यों रहे थे क्योंकि आपने जो भी object रखा थाना बच्चों वो object आपने इस convex lens के सामने different positions पे रखा था कभी आपने रखा था object को infinity पे कहीं आपने 2F1 के पहले रखा था कभी आपने 2F1 पर ही रख दिया था कभी आपने 2F1 और F1 के बीच में रखता था फिर आपने F1 और हमारे lens का प्यारा सा जो optical center है उसके बीच में रख दिया भाई आप जो है ना continuously object की position change करते जा रहे थे lens के सामने जिसके वज़े से क्या हो रहा था जो ये image बना रहा था lens वो उस particular image की position भी क्या हो रही थी change होती जा रही थी है ना जब आपने रखा तो object को कहां infinity पे तो image का बनी थी image बनी थी 2F2 पे जब आपने object को कहां रखा था 2F1 पे तो image कहां बन गई थी 2F2 पे फिर जैसे जैसे आप object का distance change करते जा रहे थे position change करते जा रहे थे image की position और distance भी change होती जा रही थी लेकिन यार हमने ये चीज़ तो यहाँ पर पड़ी ही नहीं जब हम अपने बात कर रहे थे किसकी eye lens की, convex lens की object कहीं पे भी रखा हो image हमेशा retina पे ही बनेगी है ना? यानि कि हमारी आखों में जो crystalline lenses होते हैं वो हमेशा object की image का बनाते हैं retina पे बनाते हैं ऐसा कैसे possible है? अभी अभी हम भी देखा कि convex lens के सामने आप different positions पे object रखोगे तो different positions पे ही क्या बनेगी? image बनेगी कभी अगर आपने object को आगे रखा है तो image बनेगी दूर object को अगर आपने पीछे रखा है तो image बनेगी past में लेकिन हमारी आखों के case में ऐसा क्यों नहीं हो रहा? तो मैंने आपको दो चीज़े बताई थी एक चीज़ क्या है? कि image की मजबूरी है retina पे बनने की क्या मजबूरी है? क्योंकि retina के पास क्या होते है? दो light sensitive cells होते हैं दो sensor cells होते हैं जिसे हम क्या कहते है? rods कहेंगे और क्या कहेंगे? cones कहेंगे rods and cones का काम क्या होता है? rods बताता है कि कि intensity की कितने amount की light आ रही है और cones क्या बताते हैं? cones हमें बताते हैं कि कौन से color की light आ रही है और यही information यह हमारे brain को भेजते हैं optic nerves के through यह rods and cones retina के अलावा eye के किसी भी component ये किसी भी part में नहीं होते हैं यानि कि अगर ये दोनों light sensitive cells रटीना पे नहीं होंगे तो object से निकलने वाली जो light है उसकी information हमारे brain तक नहीं जा पाएगी और हम किसी भी object को नहीं देख पाएगे क्योंकि जब तक ये information optic nerves के तुरू brain को नहीं पहुँचाएगे वो information brain process नहीं कर पाएगा प्रोसेस नहीं कर पाएगा क्या मतलब object की image नहीं बन पाएगी हम उसे देख नहीं पाएगे आरी आपको बात समझ में तो image की क्या मजबूरी है retina पे बनने की कि भाई retina के पास ही होते हैं क्या दोनों light sensitive cells अगर नहीं कहीं और बनी image retina के अलावा कहीं image बनी तो क्या हम उस object को clearly देख पाएगे नहीं देख पाएगे blood image हमें देखने को मिलेगी तो एक चीज़ हमें क्या समझ में आई कि क्या मजबूरी है image की retina पे बनने की क्योंकि सिर्फ वो सिर्फ retina के पास ही होते हैं यह दोनों light sensitive cells दूसरी चीज़ क्या है कि हमेशा कैसे retina पर ही image बनती है क्योंकि भई हमारी जो eye lens होती है वो बहुत कमालकी होती है कैसे जो हमारी eye lens होती है वो अपना curvature change कर लेती है वो अपनी focal length क्या कर लेती है change कर लेती है जिसके कारण object कहीं भी रखा हो हमारी आखों के सामने image कहां बनेगी सिर्फ और सिर्फ retina पर ही बनेगी और यह जो ability होती है हमारी eye lens की अपना curvature change करने की या अपनी focal length change करने की उसी को हम क्या कहते हैं power of accommodation कहते हैं यह कहानी पूरी मैंने आपको क्यों सुनाई क्योंकि आपको question का answer मुझे बताना था कि power of accommodation क्या है यह वो ability होती है हमारी eye lenses की कि वो अपने curvature को या अपनी focal length को क्या कर सके change कर सके और इसमें कौन help करता है भाई इसमें वदद करती है ciliary muscles अगर आपको याद होगा तो मैंने आपको बताया था कि हमारी जो convex lens है उनको अपनी position पे कौन fix रखती है भाई उनको अपनी position पे fix रखती है इस तरह की कुछ muscles ठीक है वरना क्या होगा हमारे eye के पास तो दो-दो fluid compartments है पता चला यह eye lens जो है दोनों ही fluid compartments में chamber में बारी-बारी से जा करके swim करके आ गया ठीक है तो इनको swimming करने नहीं देना है eye lens को इसलिए क्या करती है यह ciliary muscles इनको पकड़के रखती है ना सिर्फ ciliary muscles lenses को अपनी positions पे intact रखती है बलकि इनके curvature को और इनकी focal length को change करने में भी help करती है कैसे help करती है भाई आपको मैंने बताया था कि जब हमें object को देखना हुआ कहां वो object जो की रखा हुआ आखो आपकी आखों से दूर ठीक है अगर कोई object है जो कि आपके आखों से कैसा रखा गया हो दूर रखा गया हो और उस दूर रखे object को अगर आपको देखना हो तो क्या होता है यह जो हमारी ciliary muscles है यह क्या करती है relax करती है जिसके कारण हमारा यह जो convex lens है यह कैसा हो जाता है भाई यह हो जाता है stretch या फिर elongate और इसका curvature क्या हो जाता है कम हो जाता है जिसके कारण इसकी जो focal length है वो क्या हो जाती है बढ़ जाती है तो ciliary muscles ने क्या किया अगर हमें दूर रखे हुए object को देखना है तो खुद कैसी हो जाएंगी relax हो जाएंगी और lens को कर देंगी क्या stretch, elongate जिसके कारण उसकी focal length increase हो जाती है ठीक, अब क्या होगा अब अगर हमें किसी object को देखना होगा जो कि हमसे pass में रखा गया है हमारी आँखों के pass में रखा गया है तो हम क्या करेंगे, हम कुछ नहीं करेंगे हमारी जो ciliary muscles होती है ये automatically क्या करती है ये contract हो जाती है क्या करती है, contract हो जाती है इसके कारण हमारा जो lens आता है, वो क्या हो जाता है, compress हो जाता है, ठीक है, हमारा lens क्या हो गया, compress हो गया, जिसके कारण इसका जो curvature है, वो तो बढ़ गया, लेकिन इसकी जो focal length है, वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है, जिसके कारण पास रख्य हुए object को हम क्या कर पाते हैं देख पाते हैं ठीक है I hope यह चीज आपको समझ में आ गई हो और इसी पूरी process को हम क्या कहते हैं power of accommodation कहते हैं इसके कारण क्या होता है भाई focal length increase or decrease करने के कारण क्या होता है object की image हमेशा कहां बनेगी बच्चो retina पे बनेगी retina पे अगर नहीं बनेगी तो क्या होगा image clear नहीं देखेगी किसी भी object की blurred vision हो जाएगा the ability of eye lens to adjust its focal length so as to clearly focus rays coming from distant as well as near objects on the retina is called power of accommodation of the eye अब एक काम करो अब अगर आपको इस answer का लेना है screenshot तो मैं हो जाती हूँ screen के बाहर आप इसका screenshot लेंगे on the count of 5 okay so 5, 4, 3, 2 and 1 I hope आपने ले लिया होगा इसका screenshot हम बढ़ते हैं अपने next question पे next question क्या है बई a person with a myopic eye cannot see objects beyond 1.2 meters distinctly what should be the type of the corrective lens used to measure proper vision आप देखो मैंने आपको eye defects पढ़ाए थे ठीक है eye defects क्यों होते हैं भाई eye defects जब भी होंगे न तो यह जो lens की ability होती है अपने curvature को change करने की या अपने focal length को change करने की वो कहीं न कहीं क्या हो जाती है सफर कर जाती है जिसके कारण vision कैसा हो जाता है गड़ बड़ा जाता है उन्हीं को हम क्या कहते हैं defects कहते हैं यहां पर हम बात कर रहें कि इसकी एक myopic eye की याने की उस person को क्या है उस patient को क्या है myopia है मैंने आपको तीन eye defects पढ़ाये थे vision defects पढ़ाये थे एक कौन सा था myopia एक था कौन सा hypermetropia और एक था presbyopia बच्चे myopia और hypermetropia में confused हो जाते हैं कि मैं समझ में नहीं आता कि किस में कहां क्या नहीं दिखता है तो एक काम करो इसकी मैंने आपको एक trick बताई थी myopia myopia क्या है भाई एक छोटा सा word है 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 ना एक छोटा सा word है cute सा word है तो छोटा सा word है मतलब क्या इसमें लोगों को क्या देखेगा छोटी चीज़े देखेंगी याने कि जो nearby objects होंगे जो past में रखे हुए objects होंगे वही दिखाई देंगे याने कि दूर की चीज़े नहीं देखेंगी ठीक है और दूसरी तरफ कौन आता है दूसरी तरफ आता है hypermetropia यह कैसा है यह तो काफी लंबा सा word है काफी बड़ा word है बड़ा मतलब क्या इस case में लोगों को क्या देखेंगा बड़ी चीज़े देखेंगे याने कि जो दूर रखी हुई चीज़े होंगी जो distant objects होंगे वो लोगों को दिखाई देंगे याने कि past वाली चीज़े लोगों को दिखाई नहीं देंगे तो I hope इस trick से आप समझेंगे कि myopia क्या है एक छोटा सा word है याने कि लोगों को छोटी चीज़े दिखाई देंगी जो nearby objects होंगे वो दिखाई देंगे दूर का नहीं देखेगा और जो hypermetropia वो एक बड़ा word है बड़ा word है मतलब क्या लोगों को जो बड़ी चीज़े हैं जो दूर की चीज़े हैं वो दिखाई देंगे distant objects दिखाई देंगे लेकिन past की चीज़े दिखाई नहीं देंगी यह जो अभी हमारे पास सवाल है इसमें बोला जा रहा है कि person की आँखे कैसी है भई myopic है myopic मतलब क्या कि उसको past का दिखता है लेकिन दूर का नहीं दिखता है ठीक है myopia की case में हमने बोला कि objects जो हैं कौन से objects दिखते हैं जो पास रखे हुए हैं दूर रखे हुए objects दिखाई नहीं देते जड़ा याद करो अभी अभी मैंने आपको बताया था कि कोई भी object जो कि हमसे दूर रखा गया है हमारी आँखों से दूर रखा गया है उसे देखने के लिए क्या करना पड़ता है सिलिरी muscles को relax करना पड़ता है आई लेंस को stretch होना पड़ता है elongate होना पड़ता है basically उसे कैसा होना पड़ता है thin होना पड़ता है जिसके कारण उसका नी हो पारी है बढ़ नहीं पारी है इसके दो एक्षायह के अयक किया ऑफ तो है हमारा एक्स्टा कर वेचर थी के हैं आये क्या हो जाता है एक्स्टा करवेचर हो जाता है मैं दूर कि चीज़ेंगे लिए क्या करना पटाивает लेंज को लंबा करना पड़ता है, थिन करना पड़ता है, उसका करवेचर कम करना पड़ता है लेकिन क्या हो अगर लेंज का करवेचर जादा रहे, कम ना हो उसकी वज़े से क्या होगा, फोकल लेंज उसकी कम की कम रहेगी है ना अगर आयलेंज का करवेचर कम ना हो जादा ही रहे जादा ही रहेगा मतलब उसकी फोकल लेंद कम रहेगी तो अगर फोकल लेंद कम है तो दूर रख्यों चीज़ों को कैसे देख पाएगा भई इंसान तो पहला कॉस तो यह हो गया दूसरा क्या होता है एक बर्थ डिफेक्ट होता है ठीक है बाइबर्थ होता है उसकेस में क्या होता है कि इमेज कहां बन जाती है, इमेज रेटीना के आगे बन जाती है तो birth defect कैसे होता है भाई, by birth ऐसा होता है कि आपकी आखों की eyeball की जो axial length है वो क्या हो जाती है, जाधा हो जाती है, image बननी होगी कहां यहाँ, sorry image कहां बननी होगी, suppose यहां बननी होगी ठीक है, लेकिन आपकी आखे by birth कैसी है, लंबी है, eyeball की जो axial length वो कैसी है, लंबी है तो आपकी आखों की actual length कैसी होती है, ऐसे, image की क्या गलती, वो तो यहीं के यहीं बन गई यहने रटीना के आगे बन गई, आए आपको बात समझ में, तो यह दो main causes होते हैं, एक तो extra curvature, दूसरा eyeball की जादा हो जाती है axial length, ठीक है, जिस वज़ा से दूर रख्य हुई चीजें लोगों को नहीं दिखाई देती सवाल यह पूछा गया था, कि हम ऐसा क्या करें, कि इस myopic eye का defect दूर कर सकें, तो भाई इसके लिए हमें लगाना पड़ता है क्या एक ऐसी device, बेसिकली हो क्या रहा है, यहाँ पे image जो है, रेटीना के आगे, बेसिकली जो raise आ रही है अबजेक्ट से, वो कहां converge हो रही है, वो रेटीना के आगे ही आकर के converge हो रही है, रेटीना तक converge हो के जाई नहीं पारी है तो एक काम करते हैं, हम इस आग के सामने एक ऐसी lens लेकर के आते हैं, एक ऐसा object लेकर के आते हैं, जो क्या करें? object से आ रहे ही rays को हमारी आखों तक क्या करे diverge करके पहुँचाए ठीक है हम क्या करते है हम एक ऐसा object या ऐसी lens ले करके आते है जो object से निकलने वाली incident rays है उनको हमारी आखों तक कैसे पहुँचाए diverge करके पहुचाए जिससे क्या होगा कि हमारे cornea और eye lens को उस diverging incident rays को converge करने के लिए क्या लगेगा जाधा time लगेगा जाधा time मतलब क्या जाधा distance पर जाकर कि उसको converge कर पाएंगी जाधा distance क्या retina retina आपकी पीछे हो गई image कहाँ बन रही है image बन रही है retina के आगे तो हम क्या करेंगी एक ऐसा lens लेकर के आएंगे जो क्या करें incident rays को object से निकल रही incident rays को क्या करें diverge करें जब ये diverging incident rays हमारे lens तक महुचेगी तो इन diverging incident rays को converge करने में जाधा distance लग जाएगा हमारे lens को और जाधा distance travel करके image जो है कौन सा होता है भाई diverging lens होता है हमारा concave lens ठीक है और हमसे बोला जा रहा है कि जो myopic person है न वो 1.2 meter के आगे देखी नहीं पाता ठीक है वो ये तो समझ में आगे कि उसको past का दिखता है दूर का नहीं देखता लेकिन कितना दूर का नहीं दिखता तो 1.2 meter के बाद का उसको दिखता ही नहीं है तो ये तो हमें समझ में आगे है कि हमें एक concave lens चाहिए है लेकिन कितने focal length का concave lens चाहिए भाई तो 1.2 meter की focal length का हमें एक concave lens चाहिए है क्यों? क्योंकि patient ने हमको बताया है अपनी problem share करी है कि भाई मुझे past के object चाहिए है लेकिन दूर के नहीं दिखते और कितने दूर के? 1.2 meter के distance पर जो भी object रखा होता है उसके बाद कि मुझे कोई भी चीज़े दिखाई नहीं देती है यानि कि हम इस myopic person को concave lens चाहिए diverging lens चाहिए लेकिन उसके focal lens कितनी होनी चाहिए 1.2 meters होनी चाहिए उस focal lens उस concave lens की focal lens तब ही तो उसे लगा गरके वो इस focal lens के बाहर जो object रखे होंगे उसको देख पाएगा आपको समझ में आ रही है बाद बच्चे confused हो जाते हैं कि मैं ये 1.2 meter focal lens कहां से आ गई भाई बिलकुल आ सकती है कैसे हमें बताया गया है myopic person 1.2 meters के आगे का जो distance होता है उसके आगे कहीं भी कुछ भी रख दो object वो नहीं देख पाएगा यानि कि हमें उसके लिए जो भी उसका जो defect है उसको दूर करने के लिए हमें एक ऐसा lens चाहिए है जिसकी focal lens कितनी हो 1.2 meter हो इससे क्या होगा एक ऐसी lens जिसकी खुद की focal lens कितनी है 1.2 meter इससे क्या होगा कि अब 1.2 meter पे रखा हुआ object या उससे दूर रखा हुआ object भी क्या होगा उस object की image जो है retina पे बन जाएगी ठीक है I hope यह चीज आपको समझ में आई होगी अब अगर आपको लेना है इसका एक screenshot तो आप बिलकुर ले सकते हैं on the count of 5 मैं हो जाती हूँ screen के बाहर so 5, 4, 3, 2, and 1 I hope आपने इसका screenshot लिया होगा अब हम बात करते हैं question number 3 की what is the far point and the near point of the human eye with normal vision अगर एक person की vision कैसी है normal है तो उसके आखों के लिए far point और near point क्या होगा तो भाई near point क्या होता है यह वो minimum distance होता है object और हमारी आखों के बीच में जिस distance पे रखे हुए object को हम clearly और comfortably देख सके clearly मतलब क्या उस object की blurred image हमें नहीं दिखनी चाहिए blurred नहीं दिखना चाहिए और comfortably मतलब क्या कि हमारी आखों पे strain नहीं आना चाहिए ठीक है कैसे जैसे कि मैंने बोला कि किसी भी पास रखे हुए object को अगर हमें देखना होता है तो हमारी ciliary muscles क्या करती है हमारी ciliary muscles जो हमारी eye lens होते है उनको compress करती है compress करने की कारण क्या होता है हमारी eye lens का curvature बढ़ जाता है और उसकी focal length क्या हो जाती है कम हो जाती है है ना अब क्या हुआ आपने और पास में basically जो किसी भी normal adult vision के लिए जो near point होता है वो कितना होता है वो हता है 25 cm यानि कि लोग ये समझ लेते हैं कि 25 cm के distance पे रखा हुआ object हमें दिखेगा हमारी eye lens से और जैसे ही आपने object और eye lens की बीच का distance है वो 25 cm से कम किया तो वो object हमें दिखना ही बंद हो जाएगा बिल्कुल ऐसा नहीं है करके देख लिए अगर ये मैंने हाथ अपना अपने मूपे भी रख लिया तो भी मुझे ही मेरा ये हाथ दिखेगा बिल्कुल दिखेगा तो फिर क्या हमारे near point की थियोरी गलत है बिल्कुल गलत नहीं है वो अपनी जगा सही है लोग उसे गलत समझ लेते हैं एक्चली क्या होता है ये 25 cm ये वो डिस्टेंस होता है जहां पर हमारी जो सिलेरी मसल्स है वो आई लेंस को कम्प्रेस करती है maximum extent तक ठीक है 25 cm क्या है अगर कोई object हमारी आखों से 25 cm के distance पर रखा गया है इसका मतलब क्या कि हमारी सिलेरी मसल्स ने आई लेंस को क्या किया है कम्प्रेस किया है to the maximum extent अब अगर क्या करोगे आप अपने object को 25 cm के और पास लेकर के आओगे सबोस्थ 20 cm पर या 15 cm पर तो आपकी सिलेरी मसल्स को और जादा महनत करनी पड़ेगी और जादा ताकत लगानी पड़ेगी आई लेंस के करवेचर को कम करने के लिए उसके फोकल लेंस को कम करने के लिए ताकि हम उस पास रखे हुए object को देख पाएं यानि कि हमारी सिलेरी मसल्स और लेंस पर बहुत strain पढ़ने वाला है बहुत जोर पढ़ने वाला है ऐसा थोड़ी है कि सिलेरी मसल्स को गोल-गोल जो है न आई लेंस दिख गई है तो उसकी वह रोटी बना दे पिछका ही दे उसको बिलकुल भाई पिछकाने की भी तो कोई extent होनी चाहिए और यह extent हमें कहां मिलती है पच्चिस सेंटीमीटर पी मिलती है तो नियर पॉइंट क्या है नियर पॉइंट एक ऐसा distance है हमारी आखो और object के बीच का यह basically minimum distance होता है जहां पे उस object को रखा जाएगा तो हमारी आखे उसे clearly और comfortably देखे clearly मतलग क्या कोई blurred image ना बने उस object की प्लस हमारी आखो पे हमारी lenses पे कोई जोर ना पड़ें तो वो distance कितना होता है 25 cm होता है यानि कि 25 cm कि अगर पहले आपने कोई object रखा हुआ है तो उसे देखने के लिए strain पड़ेगा eyes पे हम उसे comfortably नहीं देख पाएंगे तो near point आपको समझ में आया far point क्या होता है far point हम बोलते है basically maximum distance होता है हमारी आखों से object तक का to which the eye can see the objects clearly अब कुछ बच्चे बोलते हैं कि मैं हमें तो 2 km के बाद दिखता ही नहीं है तो हमारा far point क्या हो गया 2 km यानि कि 2 km के आगे कोई भी object रखा होगा वो हमें दिखाई नहीं देगा अच्छा जबाएक काम करो अपना चैरा उपर करके sky में देखो क्या आपको sun star or moon देखने को नहीं मिलते हैं विल्कुल देखने को मिलते हैं तो भाई वो तो millions of flight year हमसे दूर है लेकिन फिर भी हमें देखने को तो मिल रहा है भले ही point size लेकिन दिखतो रहे हैं तो इसलिए एक normal adult human being के लिए उसकी आखों का far point क्या होगा वो होता है infinity तो कभी ये मत बोलना कि हमारी आख के लिए far point क्या होता है infinity होता है अब अगर आपको इस answer का चाहिए है screenshot तो मैं हुचाती हूँ screen से बाहर आप on the count of 5 इसका ले लेंगे screenshot So 5, 4, 3, 2 and 1 I hope आपने इसका screenshot ले लिया होगा अब हम बढ़ते हैं अपने next सवाल पे and I guess ये आज की session का आखरी सवाल है A student has difficulty reading the blackboard while sitting in the last row what could be the defect the child is suffering from how can it be corrected यानि कि एक classroom है और उस classroom के बिलकुल end में last row में एक बच्चा बैठा हुआ है और उस बच्चे को blackboard पे जो भी चीजे लिखी हुई है वो दिखाई नहीं दे रही है इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह है कि उस बच्चे को दूर की चीजे नहीं दिख रही है दूर की चीजे नहीं दिखती मतलब क्या पास की तो दिख रही है पास की दिख रही है मतलब क्या छोटी चीजे दिख रही है छोटी चीजे मतलब क्या छोटा word छोटा word क्या ह पाइ मायोपिया याने कि उस बच्चे को definitely क्या है मायोपिया है ठीक है और उसको correct कैसे कर सकते हैं भई उसको हम correct कर सकते हैं एक diverging lens से याने कि एक concave lens है एक concave lens दे दो उसको है ना तो क्या होगा basically उसकी जो eye lens है उसकी focal length क्या हो जाएगी बढ़ जाएगी तो दूर रखे हुए object को दूर रखे हुए blackboard पे जो भी लिखा होगा वो उसे असानी से दिखाई देने लगेगा ठीक है तो इसी के साथ हमारा आज का ये session होता है complete और हाँ अगर आपको इसका screenshot लेना है तो आप ले लो जल्दी से on the count of 5 आप screenshot लेंगे तो 5, 4, 3, 2 and 1 I hope आपने इसका screenshot ले लिया होगा और इस session के लिए इतना ही छोटा सा chapter है इसलिए इसके जो in-text question है वो भी काफी कम है छोटे से हैं है ना बस चारी थे तो in-text questions हम यहीं cover करते हैं कतम करते हैं अब हम बात करेंगे हमारे next session में next session में हम discuss करने वाले हैं इस chapter की NCRT exercise और हर एक question को बड़े ही patients के साथ बड़े ही detail में हम पढ़ेंगे क्यों क्योंकि इस से हमारा पूरे chapter का revision होता जाएगा ना अभी तक तो हम जो भी DPQs पढ़ते हैं उसमें क्या होता है कि एक दिन पहले जो चीजे पढ़ी है उसको हम revise कर लेते हैं लेकिन NCRT exercise से क्या होता है कि पूरा का पूरा chapter ही एक बार में revise हो जाता है तो आज की session के लिए इतना ही मिलेंगे हम अपने next session में याने की कल जहाँ पे हम discuss करेंगे NCRT exercise तक तक आप क्या करेंगे हमारी जो official website magnetbrains.com उसे visit कर लेना जहाँ पे आपको सभी chapters के video lectures मिलेंगे प्लेलिस में साथी साथ सभी topics के होंगे वहाँ पे आपको notes भी available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnetbrains thank you for watching Hello everyone, इस session में हम solve करने वाले हैं NCRT exercise हमारे chapter the human eye and the colorful world की previous lecture में हमने बात करी थी उस chapter के in text questions के बारे में जादा नहीं थे, थोड़े से ही थे और आज उसी को continue करते हुए हम करेंगे इस chapter के कुछ exercise questions को solve तो भई इस lecture का, इस session का मैंने target कर दिया है fix कि आज हमें पढ़ना होगा क्या हमारी NCRT exercise के कुछ questions और जब target हमारा fix है तो फिर देरी किस बात की, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा ये session इस विभूती खरे, welcome to magnet brains जहां पे आपको सभी chapters के video lectures मिलने वाले हैं बिल्कुल free of cost याने कि magnet brains में आपको दो chapters पढ़ने के बाद किसी पी तरह का payment करने की या package लेने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुंच आ रहा है quality education विल्कुल free of cost तो इसी अच्छी बात से हम start करते हैं आज के इस session का first question वो क्या है The human eye forms a image of an object at its भाई, human eye का जो structure है वो हमारे इस chapter का सबसे पहला topic था और बड़े ही अच्छे से बहुत ही detail में जो जो भी parts आएके आपके syllabus में है उन parts को हमने ही बड़ी ही detail में depth में जा करके समझा था ठीक है? और उन ही में से एक part होता है eye का जहां पे eye क्या करती है? object की image बनाती है भाई, हमारी आखों के सामने कोई भी object रखा हो ठीक है? हमारी आखों के सामने कोई भी object रखा हो तो इस object से निकलने वाली जो raise होती है वो सबसे पहले कहां जाती है? सबसे पहले जाती है हमारी आखों के first part पे first part क्या होता है भाई? first part होता है एक burst out shape का या एक convex shape का एक structure जिसे हम क्या कहते हैं? जिसे हम कहते हैं हमारी cornea यह जो cornea होती है यह कैसी होती है? भाई color में transparent होती है shape कैसा होता है? यह बाहर की तरफ curved होती है ठीक है? इसलिए इस shape को हम convex shape भी कहते हैं ठीक? और इसका काम क्या होता है? इसका काम, actually दो काम होते हैं पहली चीज़ तो क्या? हमारी आखों के अंदर की चीज़े बहुत साथ sensitive होती है ठीक है? तो उन sensitive चीज़ों को protect करने के लिए एक outer covering भी होनी चाहिए मैं आपको बताया था कि cornea को आप कैसे समझ सकते हो? आप अपनी note books में जो cover page होता है उसके उपर जो आप gelatin चढ़ाते हो उसी तरह हमारी जो cornea है ना वो बिलकुल उस gelatin की तरह ही काम करती है gelatin आप क्यों चढ़ाते हो? gelatin cover ताकि अंदर का जा आपका brown cover होता है paper होता है वो गंदा ना हो जल्दी से उसको long lasting बनाने के लिए आप क्या करते हो? उसके उपर gelatin चढ़ा लेते हो similarly यह जो हमारी cornea होती है इसका क्या काम होता है? आखों के अंदर की चीज़े बहुत sensitive है तो उसको protect करने के लिए किसी तरह के dust particle से और किसी तरह के foreign particle से और किसी तरह के injury वगेरा से यह क्या करती है? आखों के अंदर की चीज़ों को content को protect करेगी चीक? तो पहली चीज़ क्या हो गई? protection का काम हो गया हमारी eye के जो अंदर के contents है inner contents है दूसरा जो इसका काम है वो इसके shape पे depend करता है इसका shape कैसा है? इसका shape है कैसा? convex तो जाहर सी बात है जब इसका shape convex है और यह खुद कैसी है? transparent है यानि कि अपने आप से light को जाने दे रही है तो यह क्या करेगी? ऐसे भूड़ी न जाने देगी light को चोकि इसका shape कैसा है? convex है तो यह क्या करेगी? object से निकलने वाली जो raise होगी न उसको converge करके आँखों के अंदर ले करके जाएगी cornea जो है वो light को अपने अंदर से pass होने के लिए allow कर देती है कि हाँ भई ठीक है हमारे अंदर से तुम pass हो जाओ आई के अंदर चली जाओ लेकिन कैसे जाओगी? क्योंकि हमारा shape कैसा है? convex है तो हम तुम्हें अंदर कैसे भेजेंगे? हम तुम्हें थोड़ा सा converge करके भेजेंगे ठीक है? तो यह क्या करती है? इसके दो काम है पहली चीज तो इसने क्या किया? हमारी eyeball को protect किया दूसरी चीज क्या है? जो भी object से incident rays निकल के आ रही है उनको converge करके आँखों के अंदर पहुँचाना फिर इसके बाद में cornea के बाद जो object से निकलने वाली incident rays है वो कहां पहुचेंगी? वो पहुचती है हमारी आँखों के एक colored part में colored part क्या होता है? colored part होता है iris जब मैंने आपको बताया था कि जब भी हम किसी की आँखे देखते हैं तो उसमें सबसे पहली चीज हमें क्या देखने को मिलती है? सबसे पहली चीज देखने को मिलती है उसके आँखों का color आँखों का color क्यों होता है भाई? क्योंकि ये जो part होता है ना हमारी आखों का आईरिस इसके पास क्या होता है एक pigment होता है melanin pigment और इसे कौन produce करता है specialized cells होते हैं जिनने हम क्या कहते हैं melanocytes कहेंगे यह melanocytes क्या करते हैं यह pigment melanin pigment secrete करते हैं प्रड्यूस करते हैं अब अलग-अलग ratio में प्रड्यूस करते हैं अगर कि melanin का जो amount है वो जादा हो गया melanocytes ने जादा melanin प्रड्यूस कर दिया तो क्या होगा इस आईरिस का color हो जाएगा dark dark brown और अगर melanin कैसा हुआ है कम secret हुआ है कम produce हुआ है तो आईरिस का color क्या हो जाएगा blue यानि कि अगर हम बात करें हमारी आखों का color part क्या होता है तो आप बोलोगे यह होता है आईरिस और इस आईरिस में color कहां से आता है इस आईरिस में color कहां से melanin pigment से जो कि कौन produce करते हैं melanocytes produce करते हैं ठीक अब इस आईरिस के beach ओ beach बिल्कुल beach आपको क्या देखेगा एक black color का spot देखेगा actually वो black color का spot नहीं होता है वो black color की opening होती है और उस opening को हम कहते हैं उस opening को हम कहते हैं pupil क्या कहेंगे उसे हम कहेंगे pupil ठीक है यह आपको दिख रहा होगा यह blue color का क्या है आईरिस है और इसके मैं उसको highlight कर देती हूँ आपको यह blue color की आईरिस दिखरी होगी और इसके अंदर आपको यह बिल्कुल जारा सा छोटी सी black color की opening दिखरी होगी और इसी opening को हम क्या कहते हैं बच्चो प्योपिल कहते हैं खिड़की है यह ना मैं आपको पताया था कि यह हमारी आखों की क्या होती है खिड़की होती है जिस तरह से हमारे rooms और हमारे घरों की जो windows होती है वो क्या करती है sunlight को अंदर आने देती है उसी की तरह यह जो प्योपिल है छोटी सी जो opening है आईरस के center में यह क्या करेगी object से निकल रही incident trace को कहा जाने देगी आखों के अंदर जाने देगी ठीक है अब क्या होता है जिस तरह से आप अपने घरों की खिड़कियों को कभी बन करते हो तो कभी खोलते हो जब बहुत दूपारी होती है तो आप क्या कर दोगे खिड़किया बन कर दोगे और ज्यादा प्यूपिल के साथ भी तो कुछ हमें ऐसे करना पड़ेगा क्योंकि भाई जो हमें light मिल रही है अगर आप घर के अंदर हो तो आपको ट्यूब लाइट वगेर से light मिल जाएगी अगर आप घर के बाहर जा रहे हो तो आपको sunlight वगेर से light मिल जाएगी लेकिन क्या होता है ना क्या करना पड़ेगा उसकी entry को regulate करना पड़ेगा और उस regulation में कौन है करता है भाई हमारी यह आयरेस इसका मतलब क्या हुआ ना सिर्फ आयरेस हमारी आखों को सुन्दब बनाने के लिए color provide करती है melanin के तुरू साथी साथ यह क्या करेगी इस pupil को क्या करेगी छोटा और बड क्या है आपके कमरे में आपके घर में जो भी चीजे रखी हुई है furniture रखा है electrical appliances रखें जो भी चीजें है वो आपको दिख रही है तो इतनी sufficient light आपको कहा मिल रही है ड्यूब लाइट से मिल रही है लेकिन जैसी क्या होगा आप दिन के time पे जाओगे घर से बाहर दिन के time प बहुत sensitive है तो क्या करना पड़ेगा तो हमें इस खिड़की को छोटा करना पड़ेगा और यह छोटा कौन करता है यह आईरिस करती है ठीक है जैसी हम दूप में जाता है तो आपने notice किया होगा हमारी आँखे बिल्कुर ऐसी छोटी छोटी सी हो जाती है क्यों हो जाती है क् क्या कि आईरिस जो है ट्यूपिल को छोटा कर देती है ताकि कम लाइट अंदर जाए हमारी आँखों के अंदर और झैसे है आप घर से घर के बाहर से घर के अंदर कि तरफ आते हो लाइट क्या हो जाती है थोड़ी कम हो जाती है तो Nikki Сам चीजें जो नहीं देती आप नोटिस करके देखो तेज धूप के बाद आप घर के अंदर आओगे तो आपको एकदम से चीज़े दिखाई देंगी, काली-काली दिखाई देंगी, क्यों? क्योंकि सफिश्चेंट लाइट आपकी आँखों तक नहीं पड़ रही होती है, तो आप क्या करते हो? अपनी आँ आइरिस, ठीक है? तो यह आइरिस ना सिफ हमारी आँखों को सुन्दा करने के लिए कलर प्रोवाइट करती है, आँखों को साथ ही साथ यह क्या करेगी? प्यूपिल का जो साइज है उसको भी रेगूलेट करेगी. टाइम टाइम पे जब प्यूपिल को बड़ा होना और आइरिस पे पहुंच गई? अब हो सकता है कि कुछ इंसिदेन ट्रेज जो है, एक चीज़ और हे, सभी की सभी इंसिदेन ट्रेज ओplet है आखों के अंदर नहीं जाती है. जो इंसिदेन ट्रेज कहा पढ़ रही है? आइरिस पर पढ़ रही है, वो हो सकता है या तो रिफ से निकलने वाली सभी incident rays आखों के अंदर नहीं जाएंगी सिर्फ वो incident rays जो कि pupil पर पढ़ रही है प्यूपिल पर स्ट्राइक कर रही है वही आखों के अंदर जा पाएंगी क्यों क्यों कि भई प्यूपिल तो हमारी क्या है प्यूपिल तो हमारी एक खिड़की है जैसे कि आपके घरों में जो दिवारे होती है दिवारों में खिड़किया लगी होती है सनलाइट कहां से आती है सनलाइट वहीं से आती है जहां से उसको जगा मिलती आने की याने की खिड़कियों से जगा मतलब क्या? खेड़किया. तो हमारी आखों की जो खेड़किया है, प्योपिल है, उसी से object से निकलने वाली जो raise होगी, light raise होगी वो आखों के अंदर जाएगी. आखों के अंदर उसको क्या मिलेगा भाई? आखों के अंदर उसको मिलता है एक white crystalline lens. हमारी आखों के पास भी क् convex lens होता है, white crystalline होता है और ये lens किसी कांच का नहीं बना होता है, ग्लास का नहीं बना होता है, ये protein का बना होता है, jelly like material होता है. ठीक है? फिर इसके बाद में, lens के बाद में, क्या मिलेगा? एक बड़ा सा fluid chamber मिलेगा. एक बड़ा सा fluid chamber मिलेगा. फ्लूइड chamber में क्यों मिलेगी, एक बड़ी सी screen देखने को मिलीगी. Actually, ये क्या होती है? ये हम बोलते हैं कि, basically ये एक type की screen तो होती है, ये बहुती पतली सी membrane होती है. जो कहां मिलती है आपको? आँखों की जो eyeball होती है, basically हमारी जो eyeball होती है, उसके पीछे की तरफ एक पतली सी membrane होती है. और उस पत प्रजेंट होती है. ये रेटीना खास क्यों है? क्योंकि इसके पास प्रजेंट होते हैं भाई, दो light sensitive cells, जिसे हम क्या कहते हैं? rods and cones कहते हैं. अगर ये rods and cones ना हो ना रेटीना पे, तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी. क्यों? क्योंकि object से निकलने वाली जो incident rays थी, वो कहां प पहुँच गई है. लेंस क्या करेगा? क्योंकि हमारा लेंस कैसा है? convex है. तो ये क्या करेगा? incident rays को converge करेगा. ठीक है? कन्वर्ज करने के बाद में ये जो refracted, अब obviously बाते lens तक आ गई है incident rays. तो lens से जब निकलेंगी तो क्या होगा? अब वो refracted rays कहलाएंगी. तो ये जो refracted rays होती हैं बच्चों, ये क्या होती है? ये आकर के converge होती है. कहां converge होती है ये? रेटीना पर ही converge होगी. और मैंने आपको है था कि जहां पर दो reflected या दो refracted rays मिलती है, वहाँ पर क्या हो जाता है? object की image बन जाती है. याने कि lens से refract होने के बाद में ये refracted rays कहां चाके converge होती है? इस रेटीना पर converge होती है. याने कि object की image भी कहां बनेगी? इसी रेटीना पर बनेगी. रेटीना पर होते है rods and cone cells. जो क्य करते हैं? ये जो refracted ray आ रही है ना? इसको ये लोग क्या करते हैं? एक्जामेन करते हैं. rods का क्या काम होता है? rods ये पता लगाता है कि कितने amount की कितनी intensity की light आई है और कौन क्या पता लगाएगा? कौन पता लगाएंगे कि भई कौन से color की light आई है? फिर क्या होगा? इनने ये तमाम सारी information जो है ना? अब क्या करेंगे? अचा थोड़ी ना डालेंगे. इस information को ये कहां पहुचाएंगे? हमारे brain तक पहुचाएंगे. किस के form में? तो भई electrical signals के form में. ये हमारे brain तक information को पहुचाएंगे. ठीक है? और किस के तरूप पहुचाएंगे? तो होती है optic nerves. क्य क्या होती हैं बाई optic nerves होती हैं यह optic nerves क्या करेंगी information को जो भी rolls and cones ने खटा करेंगे उन information को electrical signal के form में कहां लेके जाएंगी brain तक लेके जाएंगी यानि कि यह जो optic nerve है यह हमारी आखों से लेकर के कहां तक जाती है हमारे brain तक जाती है लेकिन अभी तो मैंने आपको बताया कि हमारी eyeball को जो पीछे का portion होता है उसके उपर एक पत्ली सी membrane होती है तो इसका मतलब यह है कि यह जो optic nerve है यह इस membrane को retina को चीर्कते हुए हमारी eyeball के अंदर enter करती है बिलकुल सही बात है actually यह जो हमारी retina होती है न यह incomplete होती है complete नहीं होती है एक particular point पे retina 40 हुई रहती है और उस point को हम क्या कहते है उस point को हम कहते है blind spot यह आप कुछ दिखरी होगी जगा जहां से optic nerve एंटर कर रही है इसे हम क्या कहते है blind spot कहते है blind spot क्यों कह रहे है भई क्योंकि इस spot पे कोई भी rods and cones नहीं है retina वहाँ से 40 हुई है और इसी spot से optic nerves हमारी eyeball के अंदर आती है ठीक है यह पूरा structure हो गया किसका हमारी eyeball का एक चीज़ और है हमारी आखों के पास दो fluid compartment होता है एक तो मैंने आपको बता दिया यह वाला होता है ठीक है lens और retina के बीच में जिसे हम क्या कहते है vitreous humor कहते है जो कि किस से filled होता है vitreous humor से और एक और होता है जो कि हमारी basically जो cornea है cornea और जो iris है उसके बीच में present होता है एक और fluid compartment है जो कि कहा होता है हमारी cornea और iris के बीच में होता है और वो किस से भरा हुआ होता है वो होता है aqueous humor से filled ठीक अब यह जो दोनों ही fluid compartments होते है इनका क्या काम होता है पहली चीज़ तो यह क्या करेंगे हमारी आखों को थोड़ा सा moisture provide करेंगे वरना हमारी आखे तो बिलकुल सूख जाएंगी और दूसरी चीज़ क्या होता है जो object से निकलने वाली जो incident rays है ना उनको उनके refraction को उनके convergence को help करती है क्यों? क्योंकि एक तरह से ये medium को change कर रही है ना incident ray कहां से आ रही है हवा से आ रही है कहां जा रही है? eyeball के अंदर जा रही है ये तो हमें पता है कि eyeball के अंदर उसे क्या मिलेगा? lens मिलेगा ठीक है? lens क्या करेगा? जो कि हमारे पास कैसा lens है? convex lens है तो वो convex lens incident rays को converge कर देगा लेकिन साथी साथ वो क्या करवाएगा? जो दोनों fluid compartments होते हैं ये eyeball के अंदर का medium चेंज कर देते हैं जिसके कारण जो incident rays है उनका refraction हो पाता है हमारी आखों के अंदर और image प्रॉपरली बन जाती है रेटीना पे अब ये जो image है बच्चों वो कैसी होगी? convex lens है मतलब कैसी image बनाएगा? क्यों? क्योंकि आखों का काम क्या है information लेकर के brain तक पहुँचाना brain उस information को process करता है और हमें object सीधा दिखाई देता है और जिस size का होता है उसी size का दिखाई देता है ठीक? I hope ये चीज आपको समझ में आई होगी अब सवाल क्या पूछा था यार हमसे सवाल हमसी पूछा गया था कि human eye पे image कौन से पार्ट पे बनती है तो अभी अभी मैंने आपको बताया कि retina एक पतली सी membrane होती है eyeball के पीछे की तरफ उस पे image बनती है इमेज की retina पे बनने की मजबूरी होती है क्या मजबूरी होती है कि इस retina पे present होते है rods and cones अगर की refracted rays converge होकर के retina पे नहीं पहुची अगर retina पे नहीं पहुचेंगी तो rods and cones कैसे पता कर पाएंगे कि जो refracted rays आ रही है उसकी intensity कितनी है amount कितनी है या हम बोल सकते हैं कि उसका color कैसा है जब ये तमाम सारी information rods and cones brain तक पहुचाएंगे ही नहीं तो brain process क्या करेगा कौन सी information process करेगा और फिर कैसे हम उस object को देख पाएंगे कैसे brain उस object की एक erect image बना पाएगा तो image की मजबूरी होती है कि उसे retina पे ही बनना पड़ता है क्यों क्योंकि retina के पास present होते हैं दो light sensitive cells या आप इनको दो sensor cells भी बोलते हो ये rods and cones eye के किसी भी और पार्ट में present नहीं होते हैं इसलिए image की मजबूरी है कि उसे कहां बनना है retina पे ही बनना है ठीक? I hope या कुछी समझ में आई होगी चलो अब हम बात करते हैं हमारे next question की next question क्या है भई? question number 2 the human eye can focus an object at different distances by adjusting the focal length of the eye lens this is due to अब मैंने आपको बताया था पहले से हम काफी चर्चा करते आ रहे हैं इस topic पे इस विशय पे कि जो convex lens है आप कोई भी spherical lens या कोई भी mirror ले लो spherical mirror ले लो अगर आप अपने object की position change करते जाते हो उस lens या उस mirror के सामने वो जो image बनाएगा respective images जो बनेगी उनकी भी position क्या होती जाएगी change होती जाएगी लेकिन अभी हमने सवाल में देखा कि हमारी आखों के अंदर जो convex lens होता है वो हमेशा image कहां बनाता है? रटीना पे बनाता है image की मजबूरी होती रटीना पे बनने की क्योंकि उसके पास क्या present होते है? रटीना पे rods and cones, light sensitive cells जो की जो भी incident rays आ रही है reflected rays आ रही है उससे related information हमारे brain को पहुँचाएंगे brain क्या करेगा? उसकी image बनाएगा उस object की है ना? तो image की मजबूरी है क्या होने की रटीना पे बनने की लेकिन ऐसा कैसे possible है कि हमारी आखों का जो convex lens है वो हमेशा ही image कहां बनाए रटीना पे बनाए? convex lens के तो हमने 6 cases देखे थे कि object की अलग-अलग position है और image भी जो है अलग-अलग position पे बन रही है अगर object को रखा हुआ है आपने convex lens के सामने कहां infinity पे तो उसकी image कहां बनेगी? F2 पे बनेगी अगर आपने 2F1 पे object रखा हुआ है तो image कहां बनेगी? 2F2 पे बनेगी लेकिन भाई आखों के अंदर ऐसा क्या है? कि convex lens तो present है यहां पे लेकिन object कहीं भी रखा गया हो infinity पे क्यों ना रखा गया हो? image कहां बनेगी हमेशा retina पे? तो भाई इसका बड़ा ही simple सा जवाब है क्या जवाब है वो? कि हमारा जो eye lens होता है वो क्या करता है? अपनी जो focal length है उसे change करता रहता है क्या करता रहता है हमारा eye lens? हमारा eye lens अपनी focal length को change करता रहता है अगर object कहां रखा गया है? दोरी पे रखा गया है तो वो क्या करेगा? अपनी focal length बढ़ा लेगा और अगर object कहां रखा गया है? आँखों के पास रखा गया है तो वो क्या करेगा अपनी focal length कम कर लेगा लेकिन क्या हमारा lens इतना smart होता है कि वो अपनी focal length हो खुदी बढ़ा ले या खुदी कम कर ले बिल्कुल भी नहीं इस lens को भी क्या चाहिए होते हैं? कुछ supporters चाहिए होते हैं वो supporters कौन होते हैं? वो supporters होते हैं हमारी ciliary muscles ये ciliary muscles क्या करती है? ये ही actually में eye lens का जो focal length है उसको change कराती रहती है क्या हम बोल सकते हैं कि हमारी eye lens के curvature को change करती रहती है कैसे? जब हमें दूर की चीज़े देखनी होती है जब हमें कोई object है जो कि हमारी आँखों से दूर रखा हुआ है उस दूर रखे हुए object को अगर हमें देखना होता है तो क्या होता है? ये ciliary muscles क्या करेंगी? रिलैक्स करेंगी जिसके कारण क्या होगा? हमारा जो eye lens होगा वो क्या हो जाएगा? पतला हो जाएगा? थिन हो जाएगा थिन हो जाएगा मतलब क्या? इसका जो curvature है वो हो गया कैसा? काफी कम यानि कि इसकी focal length क्या हो गई? बढ़ गई तो दूर रखा हुआ object भी दिख जाएगा अब अगर कोई object रखा होगा pass में तो उसके लिए क्या होगा? यह जो हमारी celery muscles है यह क्या करेंगी? contract करेंगी contract करने के कारण क्या होगा? हमारा जो eye lens है न वो क्या हो जाएगा? compress हो जाएगा, पिचक जाएगा पिचकने के कारण क्या हुआ? यह इस तरह से थोड़ा सा गोल हो जाएगा जिसके कारण इसका जो curvature है वो बढ़ जाएगा और focal length क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी जब pass रखे हुए object को हमें देखना होता है तो उसे celery muscles क्या करती है? contract करती है जिसके कारण हमारा जो eye lens है वो compress होता है compress होने के कारण उसका curvature जो है बढ़ जाता है और उसकी focal length कम हो जाती है जिसके कारण pass रखे हुए object को भी हम clearly देख पाते हैं यानि कि उसकी जो image है वो कहां बनती है? retina पे ही बन जाती है इतना clear है आप सबको इससे क्या होता है? कि चाहे object दूर रखा हो, चाहे object पास रखा हो image कहां बनेगी? हमेशा retina पे ही बनेगी और इस power को हम क्या कहते हैं? अपने eye lens के focal length को change करने की इसे हम कहते हैं power of accommodation और इसमें help कौन करता है? उसमें help करती हैं ये हमारी ciliary muscles ciliary muscles की दो काम होते हैं एक तो आपने देख लिया power of accommodation दूसरा काम क्या होता है? ये हमारी eye lens को जो है न अपनी positions पे intact रखता है वरना क्या हो? हमारा जो eye lens है न बड़िया हमारी eyeball के पास दो-दो fluid compartments है तो बारी बारी जाकर के वो क्या कर ले? उनमें swim करके आ जाए लेकिन ऐसा होता नहीं है क्यों? क्योंकि ciliary muscles उनको पकड़ के रखते हैं अपनी position पे आए आपको बात समझ में तो अपनी positions पे eye lens को fix रखते हैं प्लस क्या करेंगे? उनका focal length भी काम और जादा करवा देंगे तो सवाल कि हमसे पूछा गया था कि यह जो ability होती है eye lens की अपने focal length को adjust करने की दूर रखे हुए object को देखने के लिए या past रखे हुए object को देखने के लिए इसे हम क्या कहते हैं? Option B, power of accommodation ठीक है? और इसमें कौन help करता है eye lens को? इसमें करती है help ciliary muscles अपने focal length को change करने के लिए अपने curvature को change करने के लिए I hope यह सवाल आपको clear हो गया होगा बच्चों अब हम बात करते हैं हमारे next question की next question क्या है? The change in focal length of an eye lens is caused by the action of अभी-अभी हम में discuss किया है कौन करता है भाई? Eye lens के curvature को या उसके focal length को change ciliary muscles ciliary muscles के दो काम है एक तो वो lens को पकड़ के रखेंगी अपनी जगा और दूसरी चीज़ जो eye lens का focal length है उसको वो क्या करती रहेंगी? चेंज करती रहेंगी ठीक है? I hope यह सवाल आपको समझ में आया होगा अब हम बात करते हैं question number 4 The least distance of distinct vision for a young adult with normal vision is about अब देखो दो theory होती है एक होती है near point की theory और एक होती है far point की theory एक होता है कौन सा? Near point और एक होता है अपना far point Near point क्या बोलता है? सबसे पहले near point देखो Near point हम बोलते हैं कि वो minimum distance होता है object का हमारी आखों से जिस distance पे रखा हुआ जो object है वो हमें clearly और comfortably दिखाई देगा Near point क्या है भाई? ये वो minimum distance है हमारी आखों का और हमारी आखों से लेकर कि किसी भी object का कि भाई उस distance पे जो भी object रखा होगा वो object हमें clearly दिखाई देगा और comfortably दिखाई देगा Clearly का क्या मतलब है? वो हमें blurred नहीं दिखेगा वो हमें बिल्कुल जैसा है object वैसा का वैसा उसकी बहुती clear image हमें देखेगी blurred image नहीं मिलेगी तो clear का मतलब तो समझ में आ गया लेकिन ये comfortable का मतलब क्या होता है? कि हम उस object को उस particular distance पे comfortably देख सकते हैं comfortably देख सकते हैं मतलब क्या? कि अपनी आखों पर किसी भी तरह का pressure या strain दिये बगेर है ना? अपनी आखों पर किसी भी तरह का strain दिये बगेर हम comfortably उस object को देख पाते हैं कैसे? तो मैंने आपको बताया था अभी अभी कि किसी भी past में रखे हुए object को देखने के लिए हमें क्या करना पड़ता है? हमें अपनी जो basically जो हमाई ciliary muscles होती है वो क्या करती है? contract करती है contract करने के कारण क्या होता है? हमारा जो eye lens है वो ऐसा goal मटोल सा हो जाता है यानि कि ठिक हो जाता है उसका curvature बढ़ जाता है और उसकी focal length क्या हो जाती है? कम हो जाती है हमारा eyeball क्या होता है? हमारी eye lens क्या होती है? compress हो जाती है लेकिन compression की भी तो कोई हद होनी चाहिए ना compression की भी तो कोई limit होनी चाहिए ऐसा थोड़ी है कि हमारा जो eye lens है वो goal होता जा रहा है, थिक होता जा रहा है कहा हो जाएगा हमारा डैमेज हो जाएगा और यह डैमेज कैसा होगा? यह रिवर्शिबल होगा। आप इसे ठीक नहीं कर सकते हो। तो अगर से लेरी मसल्स पास में रखते हुए औबजेट को देखने के लिए contract होती है और eye lens को क्या करती है compress करती है तो इस compression की भी क्या होनी चाहिए कोई limit होनी चाहिए और maximum limit आपको कहा देखने को मिलेगी maximum limit आपको देखने को मिलेगी 25 cm पे याने कि कोई object अब्जेक्ट रखा गया काहां हमारी आँखों से 25 cm के distance पे तो इस distance पे क्या होगा इस distance पे हमारी जो celery muscles होंगी वो maximum compress कर देंगी हमारे eye lens को अब अगर कि आपने object कहां रखा है इस 25 cm के अंदर रखा है यानि कि suppose आपने object को अपनी आँखों से 20 cm के distance पे रखा गया है तो क्या होगा? मजबूरी में अब भई celery muscles का तो काम है क्या करना? कॉंट्रेक्ट करना पास में रखे हुए object को देखने के लिए ठीक है? और eye lens का भी का क्या काम हो जाएगा जो भी object से incident trace आ रही है उनको converge करने का तो अगर आपने object को रखा गया है आपने object को रखा है 20 cm के distance पे तो मजबूरी में ciliary muscles को eye lens को क्या करना पड़ेगा? और compress करना पड़ेगा ठीक है? जिससे क्या होगा? आँखों पे बहुत strain पहुँचेगा तो 25 cm क्या है भई? 25 cm वो minimum distance है जिस पे रखे हुए object को आप clearly देख सकते हैं और comfortably देख सकते हो comfortably मतलब क्या? कि आँखों पे किसी भी तरह का strain नहीं पहुचेगा क्योंकि 25 cm पे हमें पता है कि हमारे जो ciliary muscles है वो maximum compression कर देती है eye lens का और अगर इससे कम distance पे आपने object को रखा है तो भई eye lens पे बड़ा ही strain पढ़ने वाला है क्योंकि ciliary muscles उसे और compress करेंगी उसके maximum extent से भी जादा compress कर देंगी उसे हम क्या कहते है near point कहते है सवाल क्या पूछा गया था? कि एक normal vision के लिए जो least distant है और distinct vision वो क्या होना चाहिए? तो आपका answer होना चाहिए option c 25 cm और यही 25 cm क्या कहलाता है? कहलाता है near point अब जैसी एक near point है उसी की जैसा एक far point भी होगा near point में हम minimum distance ले रहे थे object और अपनी आखों के बीच में far point में हम क्या लेते है far point में हम लेते है हमारी आखों से लेकर के object तक का एक maximum distance ठीक है? far point में हम क्या लेते है far point में हम लेते है maximum distance कौनसा maximum distance भई? तो हमारी आखों से लेकर के object तक का अब आप बोलोगे कि मैम हमें तो 2 km के आगे दिखता ही नहीं है यानि कि हमारे लिए far point क्या हो गया maximum distance क्या हो गया जहां तब हम अपने object को देख सकते हैं अपनी आखों से आप बोलोगे 2 km जबकि ऐसा बिलकुल भी नहीं है एक normal vision के लिए जो far point है वो कितना होता है वो होता है infinity किस के बराबर होता है भई वो infinity के बराबर होता है यानि कि हम किसी भी object को जो कि कहां रखा गया है infinity पे रखा गया है हमसे बहुत दूर रखा गया है उस object को भी हम अपनी आखों से देख सकते हैं comfortably देख सकते हैं और बहुत ही clear image के साथ देख सकते हैं यानि कि हमें object infinity पर रखा हुआ object blur नहीं देखेगा साथ हमारी आखों पे किसी पिदा का strain नहीं पड़ेगा उस infinity पर रखे हुए object को देखने के लिए अब सवाल यह आता है कि मैं हमें तो केवल 2 km के बाद देखी नहीं रहा था और आप बात कर रहे हूँ infinity की अच्छा एक काम करो अपने चहरे को वड़ा सा उपर की तरफ गुमाओ और sky में देखो क्या आपको sun नहीं दिखता या आपको moon नहीं दिखता या आपको stars नहीं यह सब चीजें दिखाई देती है ना इसका मतलब क्या है कि far point आपका क्या है infinity ही है क्यूं क्योंकि यह जो stars moon and sun है ना यह हमसे millions of light year दूर है बहुत जादा दूर है आप बात कर रहे थे 2 km की मैंने आपको millions of light year दूर भी रखे हुए object दिखा दिये ठीक है तो वो इतने millions of light year ह हमसे दूर है इसलिए हम उन चीजों की sun, moon या stars की या कोई भी celestial object की position हम क्या बताते है infinity इसलिए मैंने का था कि normal vision के लिए far point क्या है वो maximum distance क्या है जहां पे रखे हुए object को आप देख सकते हो तो वो है infinity यानि कि object जो की हमसे कैसा रखा गया है हमारी आखों से infinity पे रखा गया अब हम बात करते हैं हमारे next question की next question क्या है a person needs a lens of power minus 5.5 diopters for correcting his distant vision for correcting his near vision he needs a lens of power plus 1.5 diopters what is the focal length of the lens required for correcting distant vision and near vision यानि कि यहां पे एक बंदा है जिसको ना ही दूर का clearly दिखता है और ना ही पास का दिखता है ठीक है यानि कि उसको pressed biopia भी है और इसके बार में उसको myopia भी है ठीक है तो अब यहां पे हमको क्या वोहला जा रहा है? करें कि मायोपिया में क्या दिखता है क्या नहीं दिखता है हाइपर्मेटिखता है क्या नहीं दिखता इंफ्क्राइफ करो मायोटिया क्या फ्रेश देड खौरला्य है're a my wife pieces Ben 이거는 चोटी चीज देखेगी याने की ओब्जेट्ट amb कम डिस्टेंस पर रखा गया होगा, छोटे डिस्टेंस पर रखा गया होगा, पास रखा गया होगा, वो दिखाई देगा, दूर का नहीं दिखाई देगा, और हाइपर मेट्रोपिया, हाइपर मेट्रोपिया, अब ये वाला वर्ड कुछ बहुत जादा लंबा नहीं हो गया बहुत बड़ा नहीं हो गया तो बिल्कुल सही बात है ये word कैसा है? बहुत बड़ा है है ना? बहुत लंबा है तो लंबी distance पे रख्या गया जो object होगा यानि जो दूर रख्या गया object होगा वो इस case में person को दिखाई देगा इसका मतलब क्या? पास रख्य हुई चीज दिखाई नहीं देगी ठीक? आप इस trick से myopia में क्या दिखता है क्या नहीं और hypermetropia में क्या दिखता है क्या नहीं वो आप हमेशा याद रख सकते हो अब यहाँ पे क्या बोला गया है भाई? ये एक person है जिसको lens लगा हुआ है कितने power का minus 5.5 diopters का अब जरा flashback में जो previous chapter में जब हमने power का concept पड़ा था power के लिए मैंने आपको क्या बताया था? power का अच्छा सा formula होता है छोटा सा formula होता है power is equals to 1 upon f ये 1 upon small f क्या है भाई? ये है किसी भी lens की focal length अगर आपको एक particular lens की क्या निकालनी है power निकालनी है तो आपको सबसे पहले उसकी focal length बता होनी चाहिए 1 upon focal length कर देना तो power आ जाएगी power किस में आएगी? ऐसा unit diopters में आएगी कब आएगी? जब आप अपनी focal length को किस में लोगे? meters में लोगे और अगर आपको सबाल में focal length किस में दी गई है? centimeter में दी गई है आप उसको initially meters में convert करना नहीं चाहते हो तो एक काम करना ये वाला formula लगा देना 100 upon F और यहाँ पे F कैसा है भई? F लिया है हमने centimeter में ये चीज हमने अपने previous chapter में पढ़ी थी जब हम concave या convex lens की power निकालना सीख रहे थे अब ज़रा याद करो convex lens के case में मैंने आपको बताया था कि convex lens का जो focus होता है वो कैसा होता है? एक real point होता है यानि कि convex lens के case में जो भी incident rays convex lens के अंदर जाती है वो जैसी उस lens के बाहर निकलेंगी वो actually में हमें किसी एक real point पे क्या होती होगी converge होते होगी कोई parallel incident rays आ रही है convex lens के principal axis के along वो क्या होगी? जैसे ही convex lens के अंदर जाएंगी refract होगी refract होने के बाद में क्या होगा? वो converge होगी कहा converge होगी? principal axis के particular point पे जैसे हम कहते हैं focus तो focus convex lens का कैसा होता है? रियल होता है क्योंकि हमें वाकई में जो incident rays है जो refracted rays है वो हमें converge होती हुई दिखती है और उसका opposite concave lens concave lens के case में क्या होता है? यह रहा हमारा concave lens अगर आप structure भूल गए हो तो concave lens में क्या होता है? कि हमें refracted rays को मिलाना पड़ता है पीछे की तरफ extend करके क्यों? क्योंकि भाई जो हमारा concave lens है यह क्या करता है? जो incident rays आ रही होंगी इसके उपर parallel incident rays इनको क्या कर देगा? यह diverge कर देगा क्योंकि हमारा concave lens है ही कैसा? diverging है nature में तो उस पे जितने भी incident rays पड़ रही होंगी उनको वो refract कैसे करेगा? diverge कर देगा फैला देगा अब हमें पता ही कि parallel rays तो भाई कई ना कई जाकर तो फिर भी मिल जाती है infinity पे मिल जाती है लेकिन diverging rays तो कभी भी converge नहीं होंगी तो क्या करते हैं? इन diverging rays को पीछे की तरह हम extend करते हैं तो जब हम extend करते हैं हमें दिखाई देता है कि भाई ये जो diverging rays है ना ये पीछे किसी particular point पे मिलेंगी और उस point को हम क्या कहते हैं? focus कहते हैं किसका? concave lens का लेकिन ये focus कैसा होता है भाई? ये not real होता यानि कि एक virtual point होता है है ना? यहाँ पे actually में हमें refracted rays converge होती हुई नहीं दिखती हैं हम उनको converge करके लेके आते हैं और ऐसा assume करते हैं कि अगर diverging refracted rays पीछे कहीं आकर के मिलेंगी तो इस point पे मिलेंगी focus पे मिलेंगी इसलिए जो हमारा convex lens है उसकी focal lens कैसी होती है बच्चों positive होती है और concave lens की कैसी होगी negative होगी तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इसको मैं रख कर देती हूँ यहाँ पे आपको दिख रहा होगा a person needs a lens of power minus 5.5 diopters मतलब क्या lens की power किस में आ रही है minus में आ रही है तो definitely lens power के formula में जो focal lens रखी गई होगी जो focal lens रखी गई होगी वो भी क्या होगी negative होगी और हमें पता है अभी हमने पढ़ा कि negative focal lens किसकी होती है negative focal lens होती है concave lens की तो भई यहाँ पे यह person अपने जो distant vision है यानि कि जो दूर की जो vision है दूर की जो नजर है उसे correct करने के लिए definitely कौन सा lens यूज़ कर रहा होगा भई वो यूज़ कर रहा होगा concave lens yes or no distant vision मतलब क्या दूर की नजर दूर की चीज़े उसको clearly नहीं देख रही है तो उसको देखने के लिए वो क्या करेगा वो यूज़ करेगा एक type का diverging lens ऐसा lens जिसकी focal lens कैसी है negative है तभी उसकी power भी कैसी आई है negative आई है दूसरा क्या है for correcting his near vision यानि की past की नजर को correct करने के लिए वो एक lens यूज़ कर रहा है जिसकी power कैसी है plus 1.5 meter है plus मतलब क्या कि जो lens वो यूज़ कर रहा है उसकी power positive है यानि कि उस lens की focal lens भी कैसी होगी positive होगी तभी तो उसकी power कैसी आ रही है positive आ रही है है ना तो यहाँ पे past की नजर को correct करने के लिए वो कौन से lens यूज़ कर रहा है भाई एक तरह का converging lens जिसे हम क्या कहते है convex lens क्योंकि हमने अभी अभी पढ़ा है हमारे convex lens की focal lens कैसी होती है positive होती है इसमें उसकी power भी कैसी होगी positive होगी अब हम से क्या पूछा गया है what is the focal length of the lens required for correcting distant and distinct near vision यानि कि दोनों ही type के जो lenses की यहाँ पे परचा हो रही है correction के लिए जो use करे जा रहे है उनकी power दी गई है respective powers दी गई है और हमें उनकी क्या निकालनी है focal length निकालनी है तो भाई हमें पता है कि power और focal length के बीच में क्या relation होता है power is equals to 1 upon f अगर focal length आप ले रहे हो meters में तो ये वाला formula नहीं तो आप 100 upon f ये मैंने आपको previous chapter में बढ़े अच्छे से समझाए था in fact मैंने आपको अभी भी काफी कुछ बता दिया है power के बारे में ठीक है ये वाला formula आप use करेंगे तो सबसे पहले हम बात करते हैं अपने distant vision को correct करने के लिए geral eli lens ती něकालना आजान है क्या करेंगे तो focal length is equal to क्या कर देंगे आपको क्या पोकल निकालना है तो focal length को आप आप लिस आओगे कहा left में यानि कि lhs में denominator में पावर ले आओगे अपने माइनस 3.5 कर दिया तो focal length कितनी आ गई, concave lens की, minus 0.181 meters, क्या आ गई, minus 0.181 meters आ गई, concave lens की focal length, वो lens जिसको की person use कर रहा है, अपनी दूर की नजर को correct करने के लिए, दूर की नजर को सुधारने के लिए, I hope यह चीज़ आपको समझ में आई होगी, same formula से हम जो pass की नजर correct करने के लिए, जो lens use कर रहा है person, यानि की convex lens, उसकी focal length हम निकाल सकते हैं, कैसे निकाल सकते हैं, focal length को आप ले जाओ LHS में, RHS में क्या आ जाएगा, 1 upon P आ जाएगा, 1 upon P की value रग दी, आपने क्या, plus 1.5, तो focal length क इतनी आ गई, plus 0.667 meter, ठीक, यह क्या आई है, focal length आई है, convex lens की, जो की person use कर रहा है, अपने pass की नजर को correct करने के लिए, I hope यह सवाल आपको समझ में आया होगा, अब हम बात करते हैं, हमारे next question की, next question क्या है भाई, the far point of a myopic person, कितना है वो, 80 cm है, in front of the eye, what is the nature and the power of the lens required to correct the problem, हमसे बोला गया है, कि जो far point है किसी myopic person का, myopic मतलब क्या है, myopic मतलब क्या होता है, myopia, यानि कि छोटा word है, छोटा word मतलब क्या, कि past का दिखेगा, दूर का नहीं दिखेगा, तो दूर का नहीं दिखेगा, इसके current, person का, जो far point है, वो कितना है, वो है 80 cm, यानि कि person 80 cm के आगे कोई भी object रखा हो, कितना भी बड़ा क्यों नहीं दिख रहा, maximum distance क्या है, किस distance तक वो object को देख पा रहा है, 80 cm तक, ठीक है, क्यों, क्योंकि हमें पता है कि myopic person है, उसको क्या हो गया है, myopia हो गया है, पास की चीज़ेंगी, दूर की नहीं दिखने वाली, और कितने दूर की नहीं दिखने वाली, 80 cm से जादा दूर की चीज़ें नहीं दिखने वाली, अब कौन सा ऐसा लेंस लगा है, कि कौन सा ऐसा lens लगाए जिसके कारण उसके जो दूर की जो नजर है वो ठीक हो जाए तो आपको पता है अभी अभी हम question solve करके आ रहे है कि myopia जो अब होता है myopia में क्या होता है भाई कि जो image होती है वो कहां बन जाती है retina के आगे बन जाती है image को कहां बनना होता है भाई जैसे ये रही क्या अपनी eyeball ठीक है ये क्या है अपनी eyeball है image कहां बननी चाहिए retina पर बननी चाहिए लेकिन unfortunately image कहां बन जाती है retina के आगे बन जाती है इस case को आप ऐसे समझ सकते हो आप गए हो कोई movie देखने theater theater में क्या होता है आपकी chairs लगी होती है जहां पर audience बैटती है सामने लगी होती है क्या एक बड़ी सी white screen और पीछे की तरफ क्या चलता है एक projector चलता है projector क्या करता है raise को जो picture की raise है उसको screen पर क्या करता है fake ता है picture की image तो बनी कहां बनी screen पर नी बनी screen के आगई बन गई तो क्या आपको वो picture clearly दिखाई देगी नहीं दिखाई देगी क्यों क्योंकि जहां पर बनना चाहिए था जो screen थी वो तो पीछे चली गई ऐसा ही तो यहां पर हो रहा है रेटीना भी क्या हो गया है पीछे हो गया है image कहां बनी है इस point पर बनी है तो क्या चीजे clearly दिखाई देगी नहीं दिखाई देगी तो इसको correct करने के लिए क्या करना पड़ता है भाई हां correct करने के लिए हमें एक lens चाहिए होता है यहां पर हमसे क्या पूछा जा रहा है the far point of a myopic person is 80 cm याने कि 80 cm से जादा उसको दिखाई नहीं देता है कौन सा ऐसा lens यूज कर ले कि उसकी problem जो है वो क्या हो जाए solve हो जाए तो आपको पता है कि जब कुछ इस तरह का case होता है तो हमें एक ऐसा lens यूज करना पड़ता है कि जो क्या करे हमारी आखों का जो lens है न उस आखों के lens तक incident rays पहुँचाए कैसे diverge करके है न क्यूँ क्योंकि eye lens eye lens थो अपना काम यहाँ पे कर रहा है बच्चो eye lens क्या कर रहा है अपना काम यहाँ पे कर रहा है उसका काम क्या है जो rays आ रही है उब्जेक्ट से उनको diverge करना लेकिन unfortunately क्या हो रहा है ये जो diverge उनको converge करना object से निकलने वाली incident rays है उनको क्या करना converge करना बद unfortunately ये जो convergence है वो कहा हो रही है ये रेटीना के आगे ही हो जा रही है तो हम क्या करते हैं? एक ऐसा lens लेकर के आते हैं जो कि क्या करें? object से निकलने वाली जो incident rays है ना उसको हमारी आखो तक कैसे पहुँचा है? उसको हमारी आखो तक थोड़ा सा diverge करके पहुँचा है ठीके? फैला के पहुचा है जिसके कारण क्या होगा? हमारी आईलेंस को थोड़ी ज़ादा महनत करनी पड़ेगी उन diverging rays को converge करने में जिसके कारण जो convergence होगा ना वो थोड़ा दूर जाकर के होगा दूर जाकर के होगा मतलब कहा होगा? रेटीना पे होगा पही किसी फैली हुई चीज को समेठने में हमें जाधा टाइम लग जाता है कोई आल्रेडी चीज जमी होगी और उसको एक जगा से दूसरे जगा ले जाने में जल्दी पहुंचा दोगी आप लेकिन अगर और कोई चीज फैली हुई है तो उस value ही चीज़ को पहले आपको समेटना पड़ेगा, फिर समेट के आपको दूसरी जगा पे उसको लिजाना पड़ेगा, जादा time लग जाएगा, हमारे जो आखों का जो convex lens है, उसके साथ भी कुछ ऐसे ही हो रहा है, आखों के convex lens की गलती नहीं है, वो क्या कर रहा है, object से problem आ गई, उसका curvature क्या हो गया, curvature हो गया, उसका थोड़ा सा जादा, यानि की focal length कम हो गई, भई myopia है ना इस person को, myopia में क्या होता है, दूर की चीज़े नहीं देखती है, दूर की चीज़े देखने के लिए क्लिए क्या करना पड़ता है, अपने eye lens को थोड़ा सा thin करना होता है, focal length बढ़ानी पड़ती है, लेकिन यहां पर क्या हो रहा है, eye lens के साथ थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, वो अपना curvature कम नहीं कर पा रहा है, इनफेक्ट बढ़ रहा है, जिसके कारण उसकी focal length बढ़ नहीं रही है, कम हो रही है, इसलिए वो दूर की चीज़े नहीं द पहुचाए, तो क्या होगा, lens को उन diverging rays को converge करने में थोड़ा ज्यादा समय लग जाएगा, और convergence कहा होगी, थोड़ा ज्यादा दूर होगी, ज्यादा दूर मतलब कहा, अब बन जाएगी image retina पे, तो भाई, diverging lens तो हमने एक ही पढ़ा है, कौन है हमारा प्यारा, concave lens, तो हम क्या करेंगे, myopia को treat करने के लिए concave lens use करेंगे, अब nature तो ठीक है, लेकिन हम से power भी पूछी गई है, power कैसे निकालेंगी भाई, focal length क्या होगी, हमको पता है कि object जो person है, वो 80 cm से जाधा का distance नहीं देख सकता, यानि कि 80 cm के आगे जो भी object रखाया है, उसको दिखाई नहीं द कर रहे हैं, उस concave lens की focal length हम कितनी रख देते हैं, 80 cm कर देते हैं, ठीक है, जो हम concave lens use कर रहे हैं, उसके myopia को correct करने के लिए, उस lens की focal length है, वो हम कर देते हैं 80 cm, जिसके कारण क्या होगा, कि अब 80 cm के आगे जो भी चीजे रखी गई होंगी न, वो उसको दिखाई देने लग तो हम क्या करते हैं, focal length ले लेते हैं, अपने concave lens की 80 cm, और कौन सी लेंगे, minus 80 cm Q, क्योंकि हमने पता है, जो concave lens है, उसकी focal length कैसी होती, negative होती है, फिर क्या किया हमने, हमने formula लगा दिया कौन सा, P is equals to 1 upon F, हमारा F किस में है भई, cm में है, तो हमने कौन सा formula लगाया, 100 upon F, जहा तो 100 upon, यह कितना हो जाएगा, minus 80, यह 0 से 0 cancel out हो गया, यह हो जाएगा कितना, 5 यह हो जाएगा, 4, तो 5 divided by 4 कितना हो जाएगा, minus 1.25 D, याने कि person की myopia को treat करने के लिए, हमने उसे concave lens दिया है, ठीके, किस तरह का lens दिया है, बहीं, कौन से nature का, तो concave lens दिया है, और उस lens की power कि minus 1.25 diopters है, I hope यह चीज आपको समझ में आ गई होगी, अब एक काम करते हैं, अब हम बढ़ते हैं हमारे next सवाल पर, next सवाल क्या है भाई, make a diagram to show how hypermetropia is corrected, the near point of a hypermetropic eye is 1 meter, what is the power of lens required to correct this defect, assume the near point of the normal eye is 25 cm, अब देखो, यहाँ पर बात हो रही है किसकी hypermetropia की बात हो रही है, hypermetropia में क्या होता है, person को क्या दिता है, क्या नहीं, तो मैंने आपको बताया है, hypermetropia मतलब क्या, एक बड़ा word, बड़ा word मतलब क्या, कि लंबा, लंबा word है ना, तो जो लंबे distances पे object रखे गए होगे, वो person को दिख जाएगा, याने कि person की past की नजर जो होगी, वो कमजोर होगी, दूर की नजर उसकी बिल्कुल perfect होगी, तो अगर hypermetropia है किसी person को, याने कि उसकी जो eye lens है, वो object से निकलने वाली incident rays को converge तो कर रही है, लेकिन कहा converge कर रही है, वो converge कर रही है, रटीना के प कि eyeball रही, अब हमारा जो eye lens है, वो क्या करेगा, object से निकलने वाली incident rays है, उसको converge करेगा, लेकिन कहा converge करेगा, रटीना के पीछे converge करेगा, करना का ज़िए था, रटीना पे, हुई कहां, रटीना के पीछे, बही रटीना के पीछे, बही रटीना के पीछे तो रोजन कोंस है तो क्या उस person को जो भी object है, वो clearly दिखाई देगा, नहीं दिखाई देगा, है ना, बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा, blurred image होगी, इसलिए इस चीज़ को करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, कैसे करना पड़ेगा, तो भही हमें काम करते हैं, हम एक ऐसा lens लेकर के आ आगे, जो क्या करे, object से निकलने वाली जो incident rays है ना, उनको क्या करे, already converge करके आँखों के अंदर भेजे, जिससे क्या होगा, हमारे जो आँखों का जो lens होगा, eye lens होगा, उसको already जो incident rays आ रही हैं, वो कैसी होगी, converge होगी, तो और जाधा converge करने की, उसको जाधा महनत ना करनी पड़े, ठीके, जाधा महनत नहीं करेगा, तो क्या होगा, convergence कहां हो जाएगा, retina पे हो जाएगा, और यही तो हमें चाहिए है, अभी convergence कहां हो रहा है, retina के पीछे हो रहा है, इसलिए चीजे दिखाई नहीं दे रही है, पास की चीजे ठीक से दिखाई नहीं दे रही है, दूर की दिख रही है हम क्या चाहते हैं कि यह convergence कहा हो रेटीना पे हो इसके लिए हम क्या करते हैं एक ऐसा lens ले करके आते हैं जो कि already क्या करें आखों के अंदर object से निकलने वाली जो incident rays है उसको already converge करके थोड़ा सा आखों के अंदर पहुंचा है जिसके कारण क्या होगा हमारी जो eye lens होगी उसको जादा already converge rays को बहुत जादा converge करने की महनत नहीं पड़ेगी और convergence कहा हो जाएगा रेटीना पे ही हो जाएगा और ऐसा lens कौन सा होता है भई ये वाला lens होता है हमारा कौन सा concave lens sorry convex lens है ना क्या होता है एक convex lens यहाँ पर हम convex lens लेंगे क्यों कि हमें पता है कि हमारा convex lens क्या होता है एक तरह का converging lens होता है ये क्या करता है incident rays जो इसके अंदर आती है उसको converge कर देता है तो यह जो हमारा सवाल था इसमें हमसे पूछा गया था कि एक हमें diagram बनाना है to show how hypermetropia is corrected तो भाई कुछ इस तरह से उसको correct कर दिया जाता है एक convex lens लगा देते हैं जिसके current क्या हो image कहां बन जाए? retina पे बन जाए the near point of a hypermetropic eye is 1 meter यानि कि 1 meter के distance पे रखा हुआ कोई भी object है एक hypermetropic person को वो दिखाई देगा near point उसका कितना है? 1 meter है what is the power of the lens required to correct this defect? हमने ये तो बता दिया कि convex lens लगेगा लेकिन किस power कर लगेगा? वो तो अभी बताये नहीं है और हमें assume क्या करना है? कि near point क्या होता है? normal eye का होता है 25 cm और hypermetropic person का कितना है near point? 1 meter है और होता कितना है? 25 cm है ठीक है? अब क्या करेंगे? a person suffering from hypermetropia can see distinct objects clearly but faces difficulty in seeing nearby objects यानि कि जो दूर रखा हुआ object है जो distant objects होते हैं उसको वो देख पाता है nearby objects को नहीं देख पाता it happens because the eye lens focuses the incoming divergent rays beyond the retina retina के पीछे जो है इमेज बन जाती है this defect of vision is corrected by using a convex lens convex lens use करेंगे a convex lens of suitable power converges the incoming light in such a way that image is formed on the retina क्या करेगा convex lens? converge करके object से निकलने वाली incident rays को आखों तक पहुचाएगा बहुत जादा converge नहीं करेगा लेकिन हाँ थोड़ा बहुत converge कर देगा ठीक है? next question है make a diagram to show how hypermetropia is corrected the near point of a hypermetropic eye is 1 meter what is the power of the lens required to correct this defect? assume that the near point of the normal eye is 25 centimeter इस सवाल में हम से कई सारी चीज़े पूची गई है उनका हम एक एक करके उनका answer निकालने की कोशिश करते हैं सबसे पहले तो भाई hypermetropia word आया है hypermetropia का मतलब क्या होता है? ये कौन सा vision defect है? ये एक ऐसा defect है hypermetropia बड़ा word है याने कि लंबा word है याने कि जो लंबे distances उस पर रखे गए होंगे object वो दिखाई देंगे और जो कम distance पर रखे गए है object याने कि nearby object वो दिखाई नहीं देंगे याने कि दूर की नजर बढ़िया है लेकिन पास की नजर थोड़ी सी हो गई है कमजोर कैसे हो जाती है भाई कमजोर? ये देखो जैसे कि हमने बनाई है क्या? एक अपनी eyeball ठीक है? ये रही क्या हमारी eyeball इस eyeball के अंदर क्या होगा भाई? एक lens होगा lens का क्या काम होता है? object से जो भी incident rays आ रही है निकलके उनको कहां converge कर देना लाकर के retina पे converge कर देना लेकिन hypermetropia के case में क्या होता है? कि दूर अख्यू चीज़े तो देख जाती है image retina के पीछे कहां बना देती है? retina के पीछे, eyeball के पीछे जहां बननी चाहिए वहां नहीं बनेगी retina के पीछे जाकर के बन जाती है जरब क्यूं? वो इसलिए क्योंकि भाई आपको मैंने पहले भी बताया है कि पास में रखे हुए object को देखने के लिए क्या करना पड़ता है हमारी eye lens को अपना curvature बढ़ाना पड़ता है अपनी focal length कम करनी पड़ती है लेकिन अगर कोई अगर कोई ऐसा defect हो रहा है जहां पे हमें पास की चीज़े दिखाई नहीं दे रही है इसका मतलब क्या है कि हमारा जो eye lens है जितना sufficient focal length कम करना चाहिए उसको दूर पास रखे हुए objects को देखने के लिए उतनी sufficient focal length वो कम नहीं कर पा रहा है जिसके कारण image कहां बन जाती है जाकर के retina के पीछे बन जाती है अब क्या करें अब हमको इस defect को correct करना पड़ेगा कैसे correct करेंगे हम लेकर के आते हैं एक lens ठीक है हम लेकर के आते हैं lens वो lens कैसी होगी भाई वो lens कुछ इस तरहीके की होनी चाहिए कि वो क्या करे object से निकलने वारी जो incident raise है न उसको क्या करे already थोड़ा सा converge करके आखों के अंदर भेजे जिसके कारण क्या होगा कि हमारी जो eye lens होगी न उसको already converged rays को further converge करने में जादा time ना लगे जादा महनत ना करनी पड़े जिसके कारण क्या होगा convergence कहां हो जाएगा retina पे ही हो जाएगा तो एक ऐसी lens लेकर के हम आते हैं जो कि object से निकलने वाली incident ray को हमारी eyeball के अंदर eye lens तक कैसे पहुँचे थोड़ी सी converge करा करके पहुँचे ताकि हमारे eye lens को जादा महनत ना करनी पड़े उन rays को further converge करने के लिए और वो जल्दी से retina पर ही क्या कर दे rays को converge कर दे इसके लिए तो हमें एक converging type का lens यूज़ करना पड़ेगा और converging type का lens कौन सा होता है भाई converging type का lens होता है हमारा convex lens हैने कि hypermetropia को correct करने के लिए हमें कौन सा lens चाहिए है हमें चाहिए है एक convex lens अब देखो एक चीज़ यहाँ पे देखने वाली बात है एक normal eye की अगर मैं बात करूँ जिसमें किसी भी तरह का defect नहीं है उस normal eye के लिए near point क्या होता है हैने कि वो minimum distance object और आँखों के बीच का जहां पे रख्य हुए object को clearly देखा जा सकता है वो होता है 25 cm ठीक लेकिन हम बोल रहे हैं कि जो हाइपरमेट्रोपिया का case होता है जो हाइपरमेट्रोपिक eye होती है उसमें हम बोलते हैं कि जो पास रखा हुँ object है वो clearly दिखाई नहीं देता है याने कि इस diagram से समझो आप इस diagram से समझने की कोशिश करो ठीक है नियर पॉइंट नॉर्मल आई के लिए कितना होता है 25 होता है कितना होता है 25 होता है ये देखो लेकिन इस 25 cm पे अगर आपने कोई object रख दिया हाइपरमेट्रोपिक eye के सामने तो उसकी image का बन जाएगी भाई उसकी image बनेगी retina पे याने कि नॉर्मल नियर पॉइंट है अगर किसी आग का 25 cm और इसी 25 cm के डिस्टेंस पे आपने कोई object रखा है हाइपरमेट्रोपिक eye के सामने तो उसकी image का बनेगी उसकी image बन जाएगी retina के पीछे आप क्या करें एक काम करते हैं यह जो नियर पॉइंट है न इसको थोड़ा सा बढ़ाने की कोशिश करते हैं क्या करते हैं इस हाइपरमेट्रोपिक eye की जो नियर पॉइंट है उसको हम बढ़ाने का कोशिश करते हैं आभी तक तो हम क्या कर रहे थे हमें पता है कि normal vision के लिए एक normal eye के लिए नियर point कितना हो था, 25 cm है हम उस hypermetropic eye के लिए भी नियर point 25 cm का ले करके चल रहे थे, जब हमने उस 25 cm के distance पर object को रखा hypermetropic eye के सामने तो हम ने देखा कि इमेज तो retina के पीछे बन गई, अब क्या करें, अब एक हम इस ch understood hypermetropic eye का जो near point है उसको हम थोड़ा सा पीछे की तरफ लेकि जाते हैं थोड़ा सा बढ़ा देते हैं जब हम इसका near point पढ़ा देते हैं तो हम क्या observe करते हैं कि इमेज कहां बन गई रेटीना पे बन गई याने कि हम ये conclude कर सकते हैं कि hypermetropic eye का जो near point होता है वो कैसा होता है 25 cm से त जब near point 25 cm का लेकर के चलते हैं hypermetropic eye के लिए तो देखो image का बन रही है रेटीना पे बन रही है और जैसे हमने क्या किया हमने near point बढ़ा दिया 25 cm से जाधा कर दिया तो image कहां बन गई भाई रेटीना पे बन गई याने कि एक point तो clear है कि hypermetropic eye का जो near point हो कितना होता है 25 cm से जाधा ही होता है तीक अब क्या करते हैं अब देखो सवाल में हमको दिया गया है क्या कि near point of hypermetropic eye is 1 meter 1 meter मतलब कितना भाई 1 meter मतलब की 100 cm ये तो हमने पहले ही पता कर लिया था हमें पता चल गया करता है था के hypermetropic eye का near point क्या होता है 25 cm से जाधा होता है अब वो कितना भी जाधा हो सकता है तो सवाल में देखो सवाल में दिया गया है कितना है near PO 100 cm है अब हमें assume क्या करना है हमें assume करना है कि normal eye का near point कितना होता है 25 cm होता है what is the power of the lens required to correct this defect और और किस पावर की lens हम प्रिस्क्राइब करें इस परसन को, hypermetropic eye को, कि उसका जो defect है hypermetropia वो हो जाए, correct. ठीक, तो lens का type तो हमें पता चल गया, कौन सा lens चाहिए है हमें? क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारी जो hypermetropic eye है, उसकी आँखों तक object से निकलने वाली जो incident ट्रे है, वो कैसे पहुँचे? थोड़ी सी converge हो करके पहुँचे, ताकि क्या हो? आई lens को further उन rays को converge करने में जादा महनत ना करनी पड़े, जादा दूर जाकर के converge न करे, थोड़ा पास ही कर दे, यानि कि retina पे ही कर दे. तो कौन सा lens यूज होगा भई? हमारा convex lens यूज होगा, यानि कि एक converging lens यूज होगा. अब हम क्या निकालते हैं? सबसे पहले तो हमें इसकी power निकालने के लिए हमें किसी भी lens के लिए क्या जरुवत होती है? focal lens की जरुवत होती है. अब ये focal lens कहां से आएगी भई? एक काम करते हैं. हमें hypermetropic eye का near point दिया गया है और हमसे बोला गया है कि normal eye का जो near point है उसको आप अज्यूम करो कितना है? 25 cm है. ये दोनों जो चीजें हैं, जो information given हैं, इसी से हम क्या करते हैं? Convex lens की focal length निकालने की कोशिश करते हैं. कैसे कोशिश करते हैं भई? कुछ इस तरीके से हम अपने convex lens की एक ऐसी focal length लेंगे, जिसके कारण क्या होगा? कि 25 cm पे रखा हुआ जो object है, जैसे ही hypermetropic eye के सामने उसको रखा जाएगा, जिस पे हमने क्या लगाया? कर्रेक्शन के लिए convex lens लगाया है, उसकी image कहां बने? उसकी image बने उसके near point पे. बाई hypermetropic person किसी भी object को देख का पाता है, पास रखे हुए object को देख का पाता है, जब उसकी image कहां बनती है? उसके खुद के near point पे बनती है. ऐसा नहीं है कि normal eye के लिए 25 cm क्या है? नियर point है, तो hypermetropic person के लिए भी near point किता हो जब 25 हो जाए. अभी अभी हमने देखा है, कि अगर आपने hypermetropic person के लिए भी near point अगर 25 लिया है, तो उसकी image रटीना के पीछे बनेगी. और अगर हम near point बढ़ा देंगे, 25 cm से जाधा करेंगे, तो image कहां बनेगी? उसकी properly retina पे ही बनेगी. तो अगर हम चाहते हैं, कि हमारा hypermetropic person किसी भी image को देखे, तो उस, किसी भी object को देखे, तो brain को उसकी image कहां बनानी पड़ेगी? उसके near point पे, उसके खुद के near point पे बनानी पड़ेगी. ठीक है? तो हम क्या करते हैं? हमने hypermetropia को correct करने के लिए एक ऐसा lens लिया है, जिसकी focal length, basically हम इसकी focal length निकाल नहीं है, इस convex lens की. तो हम एक ऐसी focal length लेते हैं, हमारे convex lens की, जिससे क्या हो? कि जब हम अपने object को कहां रखे, 25 cm पे रखे, तो brain उस particular object की image का बना दे, image बना दे, hypermetropic eye की जो near point है, उस पे image बना दे. क्योंकि हमें पता है कि image कोई भी hypermetropic person है, उसकी आँख image कब देख पाएगी, वो कब किसी भी object को देख पाएगा, जब उसकी image बनाएगा brain कहां, उसके near point पे. ठीक है, तो object distance हम क्या लेते हैं, object distance हम ले लेते हैं, कितना 25 cm क्यों, क्योंकि हम object कहां रख रहे हैं भई, 25 cm पे रख रहे हैं, normal जो near point होता है, उस पे रख रहे हैं, image कहां बनेगी, image बनेगी, उस hypermetropic eye के near point पे, और इस case में hypermetropic eye के near point क्या है, end dash क्या है, end dash हम ले ले लेते हैं, कितना 1 meter है, तो उसको हम ले ले लेते हैं, कितना 100 cm, अब आपके पास U है, V है, तो क्या आप lens formula नहीं लगा सकते हैं, फटा फट से lens formula लगा दो, और इस convex lens की आप एक focal lens निकालो, बढ़िय ठीक है, और हाँ, ध्यान रखना कि बिना sign conventions के use करे, formulas में value put मत करना, ठीक है, क्या है यहाँ पर, यू आप क्या लोगे, हमें तो पता है, object distance आप हमेशा negative x-axis पे ही लेते हो, तो यू क्या आएगा, हमेशा negative आएगा, minus 25 cm, अब image क्या आएगी, image का जो distance है, वो भी किसमें virtual image बना रहा है, है ना, कैसी image बना रहा है, एक virtual image, और convex lens virtual image का बनाता है, जब वो image कहां बने, object के ही same side पे बने, यानि की negative x-axis पे बने, इसलिए image distance भी कैसा हो जाएगा, minus 1 meter या minus 100 cm, focal length हमें निकाल नी है, फटा फट से हमने क्या किया, मेरा formula, sorry, lens formula हमने लगा दिया, कितना हो 1 upon v minus 1 upon u is equals to 1 upon f, simple क्या करना है, values put करनी है, 1 upon v की चगा क्या आजाएगा, minus 1 upon 100 minus, ये वाला minus कौन सा है, formula का minus है, bracket में आप क्या लिख दोगे, 1 upon minus 25, minus 25 ये वाली कौन सी value है, बही, 1 upon u की value है, अब bracket खोल देना, bracket खोलोगे तो क्या हो जाएगा, minus 1 upon 100 plus, ये वाला minus, ये वाला minus क्या हो जाएगा, plus हो जाएगा, minus minus plus होता है योगी, तो ये कितना हो जाएगा, minus 1 upon 100 plus 1 upon 25, ठीक है, ये कितना हो जाएगा, 1 upon 25 हो जाएगा, अब common factor लेकर कि जब आप solve करोगे, तो आपके पास focal length, 1 upon f कितनी आजाएगी बई, 1 upon f आजाएगी, आपके पास 100 upon 3, कितनी तो आप बोलोगे 0.033 meter, तो focal length कितनी आ गई, convex lens की, आप बोलोगे 0.33 meters, हमें निकालना क्या था, उस convex lens की focal length, हमें power निकालनी थी, अब आपके पास focal length आ चुकी है, तो फटा-फट से आप क्या करो, फटा-फट से आप जो है, इसकी power निकालो, पावर कैसे निकालोगे, पावर is equals to 1 upon f कर देना, तो कितना आ जाएगा, 1 upon 0.33, तो यह पावर कितनी आ जाएगी, plus 3.0 diopters, easy था न, थोड़ा सा tricky था, बहुत जादा भी नहीं, थोड़ा सा difficulty level थोड़ा सा जादा था, लेकिन बहुत जादा भी नहीं था, ठीक है, हमसे क्या पूचा गया था, अभी तक हमें जितने भी numericals देखे हैं, वो कैसे थे, वो कुछ इस तरह के थे, कि simply आपको lens की जो है, या तो power दी गई थी, उसके आपको focal length निकालनी थी, या focal length गिवन थी, उसकी power निकालनी थी, यहाँ पे आपको power निभी निकाला था, और focal length भी निकाल ही होता है, क्यों? क्योंकि अगर हमने hypermetropia में होता क्या है, पास रखा हुऊ object दिखेगा नहीं, दूर रखा हुऊ object हमें देख जाएगा, तो अगर आपने एक normal, जो near point होता है, normal vision के लिए, वो कितना होता है, 25 cm, उस 25 cm पर आपने hypermetropic eye के सामने कोई object रखा है, तो उसकी बनेगी, retina के पीछे बनेगी, हम क्या करते हैं, इस normal जो हमारा near point है, hypermetropic eye का, उसको दोड़ा सा बढ़ा देते हैं, 25 cm से जाधा कर देते हैं, जब हमने 25 cm से जाधा किया, near point hypermetropic eye का, हमने क्या देखा, image बन गई retina पे, ठीक है, अब क्या करेंगे हम, हम एक काम करते हैं, object को रखते हैं, कहां, हम रखते हैं, 25 cm पे, ठीक है, और उसके सामने, hypermetropic eye के सामने हम लगा देते हैं, एक lens, उस lens की हमें क्या निकालनी थी, focal length निकालनी थी, सबसे पहले, power तो आप तब निकालोगे, जब आपको focal length पता होगी, तो आप कुछ इस तरहीय के का lens लोगे, जिसकी focal length कितनी होगी, x होगी, इस focal length के x होने के कारण क्या होगा, कि अपने object को कहां रखोगे, 25 cm पे रखोगे, जिसके कारण क्या होगा, image कहां बन जाएगी, brain image कहां बनाएगा, उस hypermetropic eye की near point पे बन जाएगा, near point किती थी इस case में hypermetropic eye की, आपने बोला 1 meter, 1 meter कितना होथा है, 100 cm यानि कि object distance क्या हो गया, u is equal to minus 25 cm, v क्या हो गया, minus 100 cm, focal length निकालो, focal length अपनी कितनी आई थी, focal length अपनी, actually focal length आगई हमारी 33.3 cm, ठीक है, कितनी आई, 33.3 cm है, actually ये गलत लिखा है, देखो इधर पे, ये 1 upon f नहीं है, ठीक है, ये 100 upon 3 क्या आया है भई, ये 100 upon 3 आया है आपका f, focal length कितनी आई है, 100 upon 3 आई है, और इसको further calculate करोगे, तो 33.3 cm हो जाएगा, और meters में 0.33 meters, अब focal length आगई है, तो power की formula में पुट कर दो, power कितनी आजाएगी, plus 3 diopters आजाएगी, I hope आपको ये सवाल समझ में आया होगा, अब हम बात करते हैं हमारे next question की, next question क्या है भई, why is a normal eye not able to see clearly the objects placed closer than 25 cm, ये तो बहुत ही पुराना question हो गया है, अब तो हम higher level के भी question solve कर चुके हैं, हम से पूछा गया है कि, एक normal vision के अगर हम बात करें, तो क्यूं हम किसी भी object को, जो कि 25 cm से कहां रखा गया है, पास में रखा गया है, आखों के, हम क्यूं उस object को clearly नहीं दे पाते हैं, क्योंकि हमें पता है, कि पास रखे हुए object को देखने के लिए, सिलेरी मसल्स क्या करती है, सिलेरी मसल्स हमारी eye lens को क्या करेंगी, वो खुद भी contract होँगी, और eye lens को क्या करेंगी, compress करेंगी, compress करने की कारण क्या होगा, जो eye lens का curvature होगा, वो कैसा हो जाएगा, और इसकी focal length क्या हो जाएगी कम हो जाएगी तो पास रखे हुए object को देखने के लिए हमारे islands की focal length होनी चाहिए कम curvature होना चाहिए जाधा और यह maximum जो compression है islands का जिसको कि हमारी celery muscles करेंगी वो कब होता है वो होता है 25 cm के distance में यानि कि जाब object रखा गया हो हमारी आखों से 25 cm के distance पे उस समय हमारी जो celery muscles हैं हमारी islands को maximum compress करेंगी वह compression की भी तो कोई limit होती है ऐसा थोड़ी ना कि गोल-गोल islands की रोटियां ही बना दो आप बैठके तो 25 cm पे islands का maximum compression आपको देखने को मेलेगा अब अगर आपने क्या किया है इस 25 cm के भी अंदर आप अपने object को लेकर आ गए हो आखों के यानि कि आपने सपोज अब्जेक को कहां रख दिया है अपनी आखों से 20 cm के distance पे रखा गया है तो आप क्या होगा सिलीरी मसल्स और जादा क्या करेंगी islands को compress करेंगी इस compression से क्या होगा इसकी focal length तो कम हो जाएगी और आप किसी तरह से object देख भी लोगे लेकिन क्या होगा आखों पे बहुत strain पड़ेगा और आप एक या दो सेकेंड से जादा उस object को clearly नहीं देख पाऊगे है ना क्यों क्य इसलिए हम क्या कहते हैं नियर पॉइंट कहते हैं यह minimum distance होता है आखों से किसी भी object के बीच का जहां पर रखे हुए object को आख clearly और comfortably देख सकते हों तो 25 cm से अगर कम distance किया है तो क्या होगा बहुत जादा strain पड़ जाएगा हमारे eye lenses पे क्योंकि वो बहुत जादा compress हो जाएग ठीक I hope यह चीज आपको समझ में आ गई होगी बच्चो अब हम बात करते हैं किसकी अपने next question की what happens to the image distance in the eye when we increase the distance of an object from the eye अगर आपने object का distance हमारी आँखों से क्या कर दिया है थोड़ा सा बढ़ा दिया है यानि कि आप अपने object को आँखों से दूर लेकर के चले गए हो तो image distance पे क्या फरक पड़ेगा कोई फरक नहीं पड़ेगा है ना अभी अभी हम previous questions में पढ़के आ रहे हैं कि object को आप कहीं भी रख दो आखों के सामने image की मजबूरी है retina पे बनने की और यह कैसे हो पाता है यह हो पाता है lenses के focal length के increase और decrease होने के कारण Celery muscles क्या करती है lenses का हमारी eye lenses का जो curvature होता है उसको change करती जाएंगी और focal length change करती जाएंगी बढ़ा देंगी object को अगर दूर रखा है तो focal length क्या हो जाएगी eye lens की बढ़ जाएगी कैसे क्योंकि वो खुद पतला हो जाएगा stretch हो जाएगा elongate हो जाएगा और अगर object पास रखा है तो islands क्या हो जाएगा compress हो जाएगा अच्छा सा गोल मटोल सा हो जाएगा उसकी focal length कम हो जाएगी ठीक तो object को कहीं भी रख लो आप आखों से image distance पे कोई फरक नहीं पढ़ने वाला ठीक है और image कहां बनेगी image हम बोते हैं हमेशा ही retina पे बनेगी the image is formed on the retina even on increasing the distance of an object from the eye for this the lens becomes thinner and its focal length increases as the object is moved away from the eye दूर जाएगा तो focal length increase हो जाएगी पास आएगा तो focal length कम हो जाएगी आए lens की I hope यह वाला सवार भी आपको आया होगा समझ अब question number 10 question number 10 क्या है भाई why do stars twinkle star twinkle क्यों करते हैं भाई यह हमने कल पढ़ा है फटा फट से करते हैं इस चीज़ को revise भाई star कहा है star होते हैं हमारे vacuum में है ना star earth से बहुत दूर होते हैं ठीक है और कहा होते हैं vacuum में होते हैं star से निकलने वाली light को हम क्या कहते हैं star light कहते हैं और यह star light कहा पहुंशती है हम तक पहुंशती हैं हम कहां हैं हमारी अर्थ पे, ये स्टार लाइट कहां पहुचती है, हम तक पहुचती है, हम कहां खड़े हैं, अर्थ के पास क्या होता है, अर्थ के पास होता है, एक बढ़ी असा क्या, एट्मॉस्फियर, एक बहुत बढ़ी असा एट्मॉस्फियर होता है, और इस एट्मॉस्फियर में होती है, अपनी अपनी एक density होती है, ट्रोपोस्फियर लेयर की density सबसे जादा होती है और एक्जोस्फियर की जो एक्जोस्फियर लेयर जो है उसकी density सबसे कम होती है यानि कि जैसे जैसे हम क्या करेंगे, अर्थ के स्टार से निकलने वाली जो स्टार लाइट है, वो हम तक आती है, वो कहां से आ रही है, वेक्यूम से आ रही है, और कहां आ रही है, अर्थ पे आ रही है, तो जाहिर है, वो वेक्यूम से जब अर्थ पे आएगी, तो अर्थ की जो एट्मॉस्फेरिक लेयर्स हैं, अर्थ का जो atmosphere है उससे travel करते हुए आएगी, है ना, अब star light जो कि खुद कहां से आ रही थी, vacuum से आ रही थी, उस से हमें क्या हो रहा था, कि हमें पता ही कि vacuum में तो जो light है वो अपनी maximum speed के साथ travel करती है, तो star की भी जो light होगी star light वो अपनी maximum speed के साथ आ रही होगी कितनी आ रही होगी भाई कितने speed के साथ तो 3 into 10 to the power 8 meter per second इस speed के साथ आ रही होगी है ना अब क्या होगा जैसे ही वो earth के atmosphere में आएगी जैसे ही क्या होगा वो earth के atmosphere में आएगी vacuum से vacuum से वो कहां घुसेगी ? trait khi start light कहां से आ रही है? एक रहर से denser medium में आ रही हैů और हमें पता है कि जब एक light rareर से denser medium में जाती है तो क्या होता है उसकी speed काम हो जाती है जिसकी वज़े से उसको shortkład लेना पड़ता है शौन्य शॉर्टकट दिने की वज़े से क्या होगा? वो नॉर्मल के तरफ बैंड हो जाएगी. तो क्या होगा? जैसे ही स्टार लाइट वैक्यूम से पहुची कहां? एक्जोस्फियर में, उसे करना पड़ेगा अपना रास्ता चेंज. अब क्या हुआ? एक्जोस्फियर से वो कहां आएगी, फिर थर्मोस्फियर में आएगी. थर्मोस्फियर में तो डेंसिटी और जादा है. अब ही तो वैक्यूम से आ रही थी, कहां आ रही थी? एक्जोस्फियर में. अब मैंने जैसे कि आपको पताया है, कि जैसे जैसे हम earth के atmosphere के बाहर जाएंगे layers की density कम होती जाएगी exosphere सबसे कम dense होती है exosphere से star light जाएगी वो जाएगी कहा थर्मosphere में ठीक है thermosphere layer की density है वो exosphere से जादा है यानि कि फिर से light कहा से कहा जारी है एक rare earth से dancer medium में जारी है फिर से वो normal की तरफ bend हो जाएगी और इसी तरह normal की तरफ bend होते होते वो कहां पहुँचेगी? Earth पे पहुँचेगी Mesosphere, Troposphere और Stratosphere को पास करते हुए यानि कि जब star light हम तक पहुँचती है न तो वो क्या होती है? अपना काफी रास्ता bend करके पहुँचती है अपना रास्ता काफी bend करके पहुचती है वो अपने original path जिस path से वो आरी होती है उस path को follow नहीं कर पाती क्यों? क्योंकि density change हो रही है medium change हो रहा है उसका medium change हो रहा है rarer से dancer medium में वो continuously आती जाती है तो normal की तरफ bend होती जाएगी अपना रास्ता bend करते हुए हम तक पहुचेगी अर्थ तक पहुचेगी अब अर्थ पे कौन खड़ा है? हम खड़े है ठीक है? हमने क्या किया? इन star lights को हम अपनी आखों के अंदर लेकर गए गए और आखों के बाद कहा पहुचा दिया? ब्रेन को पहुचा दिया ब्रेन क्या करता है? ब्रेन जैसी object से निकलने वाली incident rays पहुचती है उसके उस तक वो क्या करेगा? उस information को process करेगा और वो कोशिश करेगा उस object की image बनाने की image का बनती है? जब दो refracted rays या reflected rays मिलती है तो ब्रेन तक कौन सी rays पहुच रही है? ब्रेन तक पहुच रही है? refracted rays ब्रेन तक कौन सी rays पहुच रही है? refracted rays पहुच रही है तो ब्रेन क्या करेगा? इन refracted rays को उनके original path के along extend करेगा लेकिन actually क्या है न? ब्रेन को तो पता ही नहीं है कि जो star light आ रही है उस तक वो refract हो करके आ रही है अपना रास्ता change करती आ रही है उसको क्या लगेगा कि जिस direction से raise आ रही है वही उनका क्या है original path है तो brain ने क्या किया उन refracted raise को उनके original path के along कर दिया क्या extend कर दिया extend और जिस point पे दोनों raise मिली उस point पे brain ने बोला कि भई ये है star हमारा क्या है star ये रहा हमारा star तो actual star था कहां वो यहां था लेकिन brain ने star की image कहां बना दी कहीं और बना दी ये क्या उनसा था ये original star था ये कौन सा बन गया भई ये बन गया अपना apparent star और इसलिए जो हम बोलते हैं कि sun, moon या stars जो हमें sky में देखने कर बिलते हैं वो actually original sun, star, moon नहीं होते हैं वो क्या होते हैं उनकी images होती हैं और ये image कौन बनाता है हमारा brain बनाता है actual position तो कुछ उनकी और होती है लेकिन brain उनकी image कहीं और बना देता है क्यों बनाता है? क्योंकि उसने नहीं पता कि उस तक जो star light पहुँच रही है वो अपना path deviate करके पहुँच रही है या change करके पहुँच रही है उसे बिल्कुल भी नहीं पता उसे तो क्या समझ में आ रहा है कि अच्छा तुम यहां से आई हो यानि कि तुम्हारा original path क्या है वो यही वाला है उसे क्या पता कि atmosphere में reflection हो गया atmospheric reflection हो गया उसने क्या किया कि जो rays आ रही थी उन rays को उनके original path के along क्या कर दिया पीछे की तरफ extend कर दिया और जहां वो मिली वहां पे बन गई क्या star की image इसे लिए star, moon या sun हमें चो देखने को मिलता है वो original नहीं होता है वो उनकी images होती है यह पहला concept था क्या atmospheric reflection का अब आ जाओ ज़रा कि star हमें twinkle करते हुए दिखाई क्यों देते हैं by twinkling का मतलब क्या होता है twinkling का मतलब होता है कि क्या आप मानके चलते हो कि star के पास क्या है एक torch light है और वो एक second में अपनी light जो है वो off कर दा है और दूसरे second में अपनी light on कर रहा है क्या वो on off on off खेल रहा है हमारे साथ इसलिए तो वो हमें twinkle करते हुए दिखाई दे रहे है स्टार के पास कोई भी इस तरह का button नहीं है कोई भी इस तरह का switch नहीं है जिसको वो on off on off करे और अपनी light को क्या करे कभी you know कभी fake है कभी नहीं fake है लेकिन फिर भी हमें stars twinkle करते हुए दिखाई देते है यानि कि एक second में हमें लगता है कि star क्या हो रहे है जल रहे है उनसे रोशनी आ रही है और दूसरे second में हमको लगता है कि star बुझ गए है उनसे रोशनी नहीं आ रही है दर असल problem क्या हो रही है problem यह हो रही है कि star उसकी कोई गल्दी नहीं है star तो continuously हम तक अपनी जितनी possible हो सकती है light उतनी continuously हमें देख रहा है non-stop दे रहा है उसके पास कोई switch नहीं है कोई button नहीं है जिसको वो on करे तो आप तक light पहुँचे और off करे तो आप तक light ना पहुँचे वो तो constant intensity के साथ continuously हम तक light पहुँचा रहा है star light हम तक पहुँचाने की कोशिश कर रहा है star light में हमें लगता है कि star कैसा है bright है star चमक रहा है उस समय क्या होता है कि उस से निकलने वाज़े जो star light है ना जादा star light हमारी आखों तक पहुँच रही है और जिस second हमें लगता है कि star जो है ना जलना बंद हो गया है बुझ गया है उस समय क्या होता है कि कम से कम स्टार लाइट हमारी आखो तक पहुँचती है जिसकी वज़ा से हमें लगता है कि स्टार कैसा हो अब क्या होगा यही जो स्टार का जलना और बुझना है न ये क्यों हो रहा है क्योंकि difference है उस star की light में जो हमारी आखों तक पहुँच रही है अब सवाल ये उठता है कि आखिर क्यूं कभी star की light हम तक ज़ादा पहुच रही है और क्यूं कभी star की light हम तक कम पहुच रही है इस चीज़ को ऐसे समझते हैं अभी तक हमने क्या समझा अभी तक हमने Earth के Atmospheric layers जो हैं उनके बारे में समझा था कि किस तरह से Atmospheric layers की density किसी layer की ज़ादा होती है, किसी की कम होती है यानि कि अभी तक हम Atmospheric layers को आपस में ही compare कर रहे थे उनकी density के basis पे अब एक काम करते हैं, अब हम जो है सिर्फ और सिर्फ क्या करते हैं एक layer की बात करते हैं Earth की, जो कि क्या है हमारी Troposphere ठीक है, यह क्या है हमारी Earth है और उसके सबसे पास वाली layer कौन सी है, Troposphere है और इसी Troposphere की अब हम बात करते हैं इस Troposphere में क्या है, इस Troposphere में हैं बहुत सारे तरह तरह के particles हैं जैसे कि हमने बोला कि इसके पास है dust particles फिर इसके पास है क्या water droplets कुछ water vapors भी है फिर इसके बाद में इसके पास gases भी है वही हमारे atmosphere में सबसे abundant gas कौन सी होती है nitrogen होती है फिर oxygen होती है तो इस troposphere के पास dust particles है water droplets है water vapors है gas particles है smoke particles है तरह तरह के particles है इस troposphere के पास अब क्या होता है हो सकता है इस troposphere में यह एक particular location है यहाँ पे gases इखटा हो गई है तो इस location पे density क्या हो जाएगी जादा हो जाएगी फिर अगर हम बात करें दूसरी location की location B की इस location पे क्या है यहाँ पे particles दूर दूर है यहाँ पे बहुत सदा dust particles भी नहीं है बहुत सदा water droplets भी नहीं है तो इस location पे क्या होगा density हो जाएगी कम और इसी तरह के से जो पूरी हमारी troposphere layer है उसमें अलग अलग positions पे अलग अलग locations पे density कभी जादा हो रही है density कभी कम हो रही है कभी gas particles water droplets एक खटा हो गए है जिसकी वज़े से उस location की density बढ़ गई है और कभी वो लोग एक दूसर से दूर दूर है तो उस location पे density हो गई है कम ठीक अब क्या हो गया अब suppose हवा चल गई हवा चलने से क्या होगा जो अभी तक हमने density decide करी थी कि हाँ location A पे density जादा है location B पे density कम है हवा चल गई particles फिर क्या हुए इदर उदर हो गए अपनी अपनी position उनने change कर ली तो density क्या हुई फिर से change हो गई यानि कि जो troposphere layer है ना इसकी density बह बिल्कुल भी constant नहीं होती है continuously change होती जाती है तो density continuously change हो रही है जिसके कारण क्या होता है स्टार से आने वाली जो starlight है उसकी बड़ी मुसीबत हो जाती है क्यों क्योंकि अगर वो पहुंची है कहा इसको अगर मैं रप करके आपको दिखाऊं ये थी हमारी earth और ये है क्या हम यहां से समझो starlight आ रही है ठीक है starlight यहां से आई vacuum से आई अब उसको अपना medium change करना पड़ेगा ठीक है medium change हो रहा है उसका path change होगा तो क्या होगा अब वो ऐसी location पर आई है troposphere की जहां पर density क्या थी जादा थी gas particles कैसे थे एकटा हो थे तो वहां पर density जादा हो गई फिर से उसे अपना path change करना पड़ेगा ठीक है सलो उसने कर लिया अपना path change अब क्या होगा वो ऐसे location पर पहुंची जहां पर density क्या हो गई थी chamber layer में कम हो गई थी एस अपना path change करना पड़ेगा यहँ फिर से कर दिया अपना path change फिर क्या होगा फिर से वह ऐसी location पर पहुंची जहांपर density कैसी ज्यादा थी फिर क्या हुआ फिर से वह ऐसी location पर पहुंची जहांप देंशिटी कंती तो बहुय यह zigzag zigzag करती हुई कहां पहुँचेगे star light हम तक पहुँचेगी ठीक है तो star light हम तक कैसे पहुँचती है एक zigzag manner में हम तक travel करके पहुँचती है क्यों कि हमारी जो atmospheric जो density है वो continuously change हो जाती है अब इस diagram को मैं मिटाती हूँ फिर से एक और नया diagram suppose यहां खड़े हो आप और क्या कर रहे हो star light को देख रहे हो अब इस star से star को मैंने क्या समझा हुआ है star हमको कैसा दिखता है sky में एक point जैसा दिखता है point size दिखता है तो यह मैंने माना है क्या star अब इस star से आ रही है क्या suppose तीन star light आ रही है अब एक second में क्या हुआ जितनी भी star light आ रही है चार star light से निकलके आखों तक हमारी आखों तक यह सभी कि सभी star light हम तक पहुँच गई तो हमें star कैसा दिखने लगा bright दिखने लगा अब क्या हुआ दूसरे ही second में जैसे यह star light आ रही थी न इनके location पे आ गए क्या इनके path में आ गए क्या कुछ dense particles dense locations आ गई हवा चल गई जिसके कारण क्या हुआ यह जो पहली वाली star light थी न इसको अपनी path change करनी पड़ी और यह तक कितनी star light पहुँची सिरफ दो पहले में चारो की चारो star light आप तक पहुच रही थी maximum star light पहुच रही थी देकि दूसरे second में क्या हुआ इन star light के path में कोई dense particles आ गए medium change हो गया उनका जिसके करन उनका path change हो गया तो अब दूसरे second में आप तक कितनी light पहुची सिर्फ दो ही light पहुची तो उस दूसरे second में आपको star light कैसा अचको की देखा तो आपने सोचा कि एक second में तो star काफी bright है और दूसरे second में star काफी dim है याने कि एक सेकंड में आपको स्टार दिखा जलता हुआ और दूसरे सेकंड में स्टार आपको दिखा कैसा बुजा हुआ और इस बुजने को जलने को हम क्या कहते हैं ट्विंकलिंग कहते हैं और इसलिए स्टार हमें क्या करते हुए दिखाई देते हैं, ट्विंकल ट्विंकल करते हुए दिखाई देते हैं, स्टार्स की गलती नहीं होती है, वो तो continuously constant amount की light हम तक पहुंचाती है, problem कहा होती है, उस star light के amount में होती है, जो हमारी आखों तक पहुंच रही है, कभी maximum star light पहुंचती है, तो उस समय लगता है कि star कैसा है, जल रहा है, bright है, दूसरे सेकेंड में क्या होता है, इन star light के रास्ते में कोई नो कोई particles या जो भी इनका path है, उस path में, suppose, you know, medium change हो गया, कभी realer medium आगया, कभी denser medium आगया, जिसके current इन lights को अपना path change करना पड़ता है, और हम तक नहीं पहुंच पाती, तो दूसरे सेकेंड में क्या हुआ, कम star light पहुंची, तो हमें लगा कि star कैसा है, dim हो गया है, जबकि वो dim नहीं हुआ है, वो तो अभी भी उतनी star light fake रहा था, देखो न, दोनोई cases में हमारे star से 4 star light निकल रही थी, लेकिन पहले में हम तक पहुंची कितनी 4 और दूसरे में पहुंची 2, यह सब क्यूं हुआ है, यह पूरा नाटक हुआ है, atmospheric reflection के कारण, हमारे atmosphere की जो density है, वो काफी change होती रहती है, काफी non uniform है, continuously change होगी, हवा चल जाएगी, temperature का भी असर होता है, अगर किसी location पे temperature है जादा, तो वहां की density होगी जादा, और किसी location पे temperature है कम, तो वहां की density होगी जादा, तो बहुत सारे factors होते हैं, जो कि हमारे atmosphere की, अर्थ के atmosphere की density पे affect डालते हैं अपना, उसको influence करते हैं, जिसके कारण, atmosphere की density काफी जादा non uniform होती है, और फिर जो हमारा star है, उस से निकलने वाले जो star light है, इसी density के कारण क्या होता है, अपना path time time पर हर second पे change करती जाती है, और हम तक एक enough quantity में, constant quantity में हम तक नहीं पहुँच पाती, I hope यह चीज़ आपको समझ में आई होगी, इसी से मिलता जोलता है क्या हमारा next question, next question क्या है भाई, कि stars तो twinkle करते हैं, लेकिन planets हमारे twinkle क्यों नहीं करते हैं, planets इसलिए twinkle नहीं करते हैं बच्चों, क्योंकि इस चीज़ को मैंसे समझते हैं, जैसे अभी मैंने आपको बोला था कि हमारा star क्या है, star हमको sky में एकदम point के बराबर दिखता है, यानि कि point size दिखता है, वहीं अगर हम बात करें planet की, तो planet हमें थोड़ा सा बड़ा दिखता है, actually में planets तो हमारे star से कैसे होता हैं, बहुत सारे points का, point sources का एक group मानती हूँ stars कैसे थे? दूर थे इसलिए वो मुझे कैसे दिखते है? point size दिखते है star कैसे दिखते है? point size दिखते है याने कि जो मेरा star है, वो क्या है? एक point source है, light का लेकिन जो हमारे planets होते हैं उनकी size कैसी होती है? बड़ी होती है बड़ी क्यों दिख रहे हैं हमको? क्योंकि वो हमारे Earth के करीब होते हैं पास होते हैं तो उन planets को मैं क्या consider करती हूँ? बहुत सारे point sources का एक group consider करती हूँ ठीक? अब क्या हुआ? आप खड़े हो यहाँ पे और इस planet को देख रहे हो अब क्या हुआ? इस planet का जो एक point source है उससे कितनी light निकल के आ रही हैं? suppose तीन light निकल के आ रही हैं ठीक है? अब क्या हुआ? फिर से atmospheric reflection हो गया अगर इस planet से निकलने वाली light को हम तक पहुँचना है तो हम तक कैसे पहुचना होगा? अर्थ के atmosphere को cross करके पहुचना होगा और अभी अभी मैंने आपको बताया कि अर्थ का atmosphere कैसा है? बहुत जादा non uniform है continuously change होता रहता है तो जैसे ही planet के इस point source से light निकल के आएगी हम तक तो atmosphere जो होगा अर्थ का उसको cross करती आएगी ठीक है? अब हो सकता है कि atmospheric reflection के कारण ये वाली जो light है ये अपना path change कर दे और ये वाली जो light है वो अपना path change कर दे और हम तक कौन सी light आए? हम तक सिर्फ और सिर्फ ये वाली light आए अब क्या होगा? light तो हम तक कम पहुँच रही है तो क्या हुआ? जो दूसरा वाला point source था हमारे planet का वहाँ से भी क्या होता है? light rays निकल के आती है light rays कैसे आएंगी हम तक? हम तक आएंगी atmosphere को cross करते हुए और जैसे ही atmosphere को cross करेंगी हो सकता है कि इनकी भी light क्या हो जाएं? अपने path से deviate हो जाएं और हम तक ना पहुँचें लेकिन कुछ light हम तक definitely पहुँचेगी तो ये देखो इसकी जो दूसरा वाला point source था planet का उससे हमारी आखो तक कितनी rays आ गई? दो rays आ गई तो हमारी आखो तक total कितनी rays पहुच गई? light की तीन rays पहुच गई दो पहुच गई blue वाली और एक पहुच गई red वाली initially क्या हुआ था? planet का जो एक point source था red वाला उससे तीन red light निकल के आ रही थी लेकिन तीन में से सिरफ एक ही पहुची उसको compensate करने के लिए क्या हुआ? जो दूसरा point source था हमारे planet का उससे क्या निकली? चार rays निकली, दो deviate हो गई और दो हमारी आखों तक पहुची हैने कि total कितनी पहुची हमारे पास? तीन पहुच गई ठीक है? ये कहानी थी किसकी? पहले second की अब क्या हुआ? दूसरा second हुआ ये भी क्या हो गई? डेवियेट हो गई अपने पास से ठीक है? ये भी क्या हो गई? डेवियेट हो गई पास से हो सकता है कि जब ये हमारे atmosphere में आ रही होगी तो इसके रास्ते में कोई particles आ गए होंगे इसका medium चेंज हो गई होगा हो सकता है dancer region में आ गई हो हो सकता है raral medium में आ गई हो जिसके कारण इसको अपना path चेंज करना पड़े अब क्या हुआ? जो तीसरा वाला point source था ना मेरे planet का उससे light निकलके आ रही थी उससे light ray निकलके आई और इसने क्या किया? light ray ने जो एक blue वाली light जो नहीं आपाई दूसरे second में उसकी जगा क्या हुआ? खोद आ गई अब मेरी आखों के पास कितनी light आ रही है अभी भी तीन आ रही है एक blue वाली एक red वाली और एक green वाली तो दूसरे second में भी क्या हुआ? मुझ तक कितनी light पहुँची? तीन light पहुची स्टार के case में क्या हो रहा था? पहले case में पहुची 4 light दूसरे case में पहुची 2 light इसलिए वो हमको ऐसा लग रहा था कि कभी bright लग रहे हैं, कभी dim लग रहे हैं लेकिन planet के case में क्या हो रहा है? planet के पास इतने सारे light के sources हैं point sources हैं जिसके current क्या हो रहा है कि हर second अगर कोई light नहीं भी पहुच रही है हमारी आखो तक तो दूसरा point source क्या कर रहा है light का? अपनी light हम तक पहुचा दे रहा है इसलिए हमारी आखो पर constantly same amount की light पहुच रही है और इसलिए planets हमें twinkle करते हुए नहीं दिखाए देते pitch-off नहीं खेल रहे थे हमारे साथ लेकिन क्या रहा था? हमारी Earth के atmosphere के कारण उन star light का refraction हो रहा था अपने path को वो change करती जा रही थी और इसलिए कभी कम light पहुच रही है कभी जादा light पहुच रही है लेकिन planets के case में क्या हुआ? पहली बात तो क्या है? distance कम है planet का हमारी Earth से इसलिए वो हमको बड़े देख रहे है और इसलिए planets को हम बहुत सारे एक group मान रहे हैं किस चीज का जो point जो होते हैं जो source है point का उसका हम एक बहुत बढ़ा सा group मान रहे हैं इसको यानि कि इस planet के पास बहुत सारे क्या है? point sources है light के अब अगर पहले second में एक source से क्या आ रहा है? एक point source से तीन light आ रही है और दूसरे second में केवल एक ही light पहुंची उस point source से तो क्या हुआ दूसरा वाला point source आ गया? उसको compensate करने के लिए और दोनों ही case में हम तक कितनी light पहुंची? तीन light पहुंची इसलिए planets हमको twinkle करते हुए नहीं देखे क्यों क्योंकि पूरे समय constantly हम तक planet से same amount के light हम तक पहुंच रही है reflection होने के बावजूद ऐसा नहीं कि planets के light का reflection नहीं हो रहा है अर्थ के atmosphere में बिलकुल हो रहा है लेकिन planets के पास light के इतने सारे point sources थे कि वो क्या कर रहे है एक दूसरे की कमी को compensate कर रहे है पहला point source दूसरे point source की कमी को compensate कर रहा है दूसरा वाला तीसरे को तीसरे वाला चौते को और इस तरह से planets continuously हम तक अपनी रौशनी पहुंचा रहा है और इसलिए planets हमें blink करते हुए या twinkle करते हुए नहीं दिखेंगे I hope यह चीज़ आपको समझ में आ गई होगी तो यह वाला सवाल भी हो गया है अपना complete खतम अब हम बढ़ते हैं हमारे next question पे next question क्या है why does the sky appear reddish early in the morning हमको sunrise के time पे या sunset के time पे sky से लेकर के sun तक सब कुछ हमेशा red color का क्यों दिखता है अभी इस चीज़ को समझने के लिए यह चीज हमने actually बहुत अच्छे से समझी थी ठीक है और इसी डाइग्राम से हमने समझी थी जब sunrise और sunset की बात होती है तो sun आता कहा है भाई sun आता है earth के कहाँ equators ठीक है sun कहाँ आता है earth के equators पे आ जाता है और उस समय sun का जो distance है हमारे earth से वो काफी जादा हो जाता है किसके comparison में तो भाई दिन के time पे जब sun कहाँ होता है earth के विलकुल pole पे होता है तो उस time पे sun और earth का जो distance है वो काफी कम होता है याने कि sunrise और sunset के time पे earth और sun के बीच में distance हुआ क्या काफी जादा और दिन के time पे sun और earth के बीच का जो distance है वो हो जाता है क्या काफी कम यह जीज़ आपको समझ में आई अब दूसरी चीज़ क्या है दूसरी चीज़ यह है कि sun से क्या मिलता है हमें sunlight मिलती है sunlight होती है एक type की white light और हमें पता है कि white light किसकी बनी होती है एक white light बनी होती है बहुत सारे colors की और जब scatter होती है यह disperse होती है तो वह अपने seven constituent colors में scatter हो जाती है या फिर split हो जाती है ठीक है उसी समान जो अमारी sunlight है वो भी क्या होगी बहुत सारे colors की बनी होती है और scatter क्या होगी है scatter अपने actually बहुत सारे colors में होती है कि हमारी आखिं शिर्फ और सिर्फ जो seven primary colors होती है जो seven dominant colors होते है उन्हीं कु क्या कर पाती है देख पाती है इसलिए हमें लगता है कि जो white light है या जो sunlight है वो सिरफ अपने seven primary colors में scatter हो रहे हैं जब कि ऐसा नहीं है white light बनी भी बहुत colors की होती है और जब वो scatter या split होने की बारी आती है तो वो उन्हीं colors में क्या हो जाएगी scatter हो जाएगी है split हो जाएगी लेकिन हमारी आखें सिर्फ और सिर्फ यह साथ primary colors को देख पाते हैं seven constituents से dominant colors को देख पाते हैं तो हमें लगता है कि हमारी sunlight किस से बनी हुई है और किस में scatter हुई है इन seven primary colors में कौन-कौन से होते हैं भाई वो होते हैं विब ग्योर वी आई बी जी वाई ओ आर याने की वॉयलेड इंडिको ब्लू ग्रीन येलो ग्रीन है ये ग्रीन और सॉरी विब ग्योर ये बीज वाला हटा देना ठीक है विब ग्योर येलो औरेंज और रेड इसको हम क्या कहते हैं ये होता है पूरा spectrum white light का spectrum ठीक है अब हमारी sunlight कैसी है एक white light है जो की कैसे scatter होगी अपने seven primary या dominant colors में constituent colors में scatter होगी लेकिन इस scattering possible कब है ये scattering possible है तब जब हमारी sunlight किस से आकर के टकर आए special type के particles से आकर के टकर आए जिने हम क्या कहते हैं जिने हम कहते हैं colloidal particles सिखाया था मैंने आपको बताया था कि light की scattering white light की scattering कब possible है जब वह special type की particles से आकर के टकराती है और उस particle को हम क्या कहते हैं colloidal particles कहते है इतना clear है आप सब को अब क्या हमारे atmosphere में इस तरह के colloidal particles present है बेकुल present है हमारे अप्टे तरह की पार्टिकल्स होते हैं, 10 पार्टिकल्स होते हैं, एया पार्टिकल्स होते हैं, वाटर वैपर्स, वाटर डॉप प्लेट्स, स्मोक पार्टिकल्स, है ना, तमाम तरह की पार्टिकल्स होते हैं, और वो सारे कैसे होते हैं, colloidal particles होते हैं, जिसके कारेंट जैसे ही sun से निकलने वाली sunlight हमारे earth के atmosphere पे आएगी, scatter हो जाएगी, किस में scatter हो जाएगी, इस विवग्योड spectrum में scatter हो जाएगी, अब मैंने आपको बताया था, कि ये जो seven color की different lights निकल के आती हैं, इनकी क्या होती है, अ और अगर मैं wavelength का sequence पूछूँ, तो आप बोलोगे क्या, कि सबसे जादा wavelength किसकी होती है, red color के light की होती है, और सबसे कम किसकी होती है, violet color की जो light है, सबसे कम wavelength होती है, इस color के light की, फिर मैंने आपको एक relation समझाया था, क्या बताया था, कि भई, जिस light की wavelength होगी क्या, जादा, उसकी scattering होगी उतनी ही कम एक light जिसकी wavelength बहुत ज़ादा है उसकी scattering होगी कम यानि कि light की scattering और उसकी wavelength की बीच में relation कैसा होता है inverse proportion का होता है wavelength ज़ादा तो scattering कम wavelength कम तो scattering ज़ादा और अगर कम scattering है इसका मतलब क्या कि क्या मेरी light वो ज़ादा distance travel कर पाई क्या अगर आप बीच रास्ते में ही फैल जाओगे तो क्या जादा distance travel कर पाओगे? नहीं कर पाओगे light के साथ भी तो ऐसा ही हो रहा है इसकी wavelength, particular light की wavelength क्या है? जादा है तो ये फैल थोड़ी कम रही है कम फैलेगी मतलब क्या होगा? distance ये कर लेगी, जादा travel ये कि light की wavelength और उसके distance की बीच में होता है direct proportional का ratio ये कि अगर किसी light की wavelength जादा वो distance जादा travel करेगी क्यों? क्योंकि इसकी scattering कम होती है red light, ये जो आपके पास spectrum आया है sun light से, red light का जो wavelength है वो कैसा है? काफी जादा है ये कि इसकी scattering क्या होगी? कम होगी और वो distance कैसा travel करेगी, जादा करेगी इसलिए ambulance और जितने भी danger signs वगेरा जो होते हैं वो सब red color से बने होते हैं क्यों? क्योंकि red color हम तक जादा distance travel करके पहुंच जाता है इसलिए क्योंकि इसकी scattering क्या होती है? क्यों होती है? क्यों होती है? क्योंकि इसकी wavelength जादा होती है अगर हम बात करें violet light की तो सब कुछ उल्टा हो जाएगा violet के case में क्या होता है? इसकी wavelength, violet light की कैसी होती है काफी कम होती है, जिसके कारण ये फैले का जादा, अगर जादा फैल जाएगा तो क्या ये distance ज़ादा travel कर पाएगा? नहीं travel कर पाएगा ठीक है? अब ये जो चीज मैंने आपको पताई है ना ये हम apply कर देते हैं कहां? अपने इस question पे कैसे apply करेंगे? Sunrise का time हो रहा है Sunrise से क्या निकला है भाई? Sunlight आई है अब Sunlight जैसे ही हमारे Earth के atmosphere पे आएगी अपने इस spectrum में हो जाएगी क्या scatter सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसका? Voilet light की हम बात करते हैं ठीके? अब देखो जो कि Voilet light की wavelength कैसी है? काफी कम है तो इसकी scattering क्या होगी? जादा हो जाएगी वो जादा distance तक travel नहीं कर पाएगी तो हो सकता है कि मेरी जो Voilet light है न वो यहाँ कहीं आकर के हो जाए scatter तो देखो इसने distance तो काफी कम किया है travel फिर इसके बार में आई Indigo Indigo का जो wavelength है वो हमारी Voilet light से थोड़ी सी जादा होती लेकिन बहुत जादा भी नहीं है जिसके कारण उसकी जो scattering है वो थोड़ी कम होगी अगर हम Voilet से compare करें तो थोड़ी कम होगी लेकिन होगी तो तब भी जादा ही यानि कि ये भी जादा distance travel नहीं कर पाएगी लेकिन हाँ Voilet से थोड़ा जादा distance travel करेंगी तो हो सकता है कि मेरी जो indigo है वो कहीं यहाँ आकर के scatter हो जाए light फिर इसके बाद में आया कॉन Blue Blue color क्या करता है Blue color की wavelength Voilet और indigo से जादा होती है तो जाहिर है इसकी जो scattering होगी वो Voilet और indigo से थोड़ी सी कम होगी यानि की थोड़ा जादा distance travel कर लेगा तो यह देखो मेरी जो blue light है वो कहीं यहाँ पर आकर के scatter हो गई जादा distance इसने travel किया है Voilet और indigo की comparison में इसी तरह से क्या आएगी Green light आएगी Green क्या करेगी Green आकर के कहीं यहाँ scatter होगी क्यों? क्योंकि इसकी wavelength blue से भी जादा है इसकी scattering कम होगी तो distance जादा travel करेगी फिर आया कौन? फिर आया yellow Yellow जो है कहीं यहाँ पर आके scatter करेगी और जादा इसने distance travel कर लिया क्योंकि इसकी wavelength कैसी थी? जादा थी फिर आई कौन? Orange light Orange light कहीं यहाँ पर आकर के scatter हो जाएगी फिर फिर फाइनली कौन आई भाई? फाइनली आई हमारी red light तो भाई red light का जो wavelength है वो कैसी है? सबसे जादा है यानि उसकी scattering क्या होगी? सबसे कम होगी और वो सबसे जादा distance travel कर लेगी distance कौन से वाला distance? Sun और अर्थ के बीच वाला ठीक है? Sunrise और Sunset के केस में क्या होता है? कि Sun और अर्थ के बीच का distance काफी जादा होता है तो इससे पहले कि red light जो है ना जो violet, indigo और जो blue light होती है क्योंकि इनकी wavelength काफी कम होती है ये इससे पहले कि हम तक पहुँचे Sunlight से ये क्या हो जाती है? Scatter हो जाती है, फैल जाती है जादा distance travel नहीं कर पाती है और सिर्फ और सिर्फ Sun की जो red light होती है वही हम तक जादा distance travel करके पहुँच पाती है क्यों? क्योंकि उनकी wavelength जादा Scattering है कैसी? उनकी कम ठीक है? इसी लिए Sunrise और Sunset के टाइम पे हमें चाहे Sky हो चाहे वो Sun हो क्या दिखता है? Red color का ही दिखता है और अगर हम बात करें दिन के टाइम की दिन के टाइम पे हमें Sky Blue color का क्यों दिखेगा भाई? Blue color का इसलिए दिखता है क्योंकि उस समय जो Sun है और Earth के बीच का जो distance है पर प्रेजंट होते हैं क्या? Colloidal Particles तो सबसे पहले Voilet Light निकल की आई Voilet Light suppose यहां कहीं scatter हो गई फिर इसके बार में कौन आई? Indigo आई Indigo Light हो सकता है कहीं यहां scatter हो जाए फिर Icon I finally Blue Light तो Blue Light हो गई कहां? यहां scatter हम कहां खड़े? Earth पे खड़े हैं सकेटर नहीं होंगी यह बिल्कुल सकेटर होंगी लेकिन क्या है न? कि Sun और Earth के बीच का distance कैसा है? काफी कम है दिन के टाइम पे जिसके कारेंट क्या होगा? कि अभी तक Green, Yellow और Red Light ने sufficient distance travel नहीं किया है कि इससे पहले वह scatter हो जाए सकेटर कब होंगी वह? एक particular distance travel करके उनकी wavelength के according जो उने distance travel करना होगा उत्तर distance पे जाकर के वह क्या कर जाएंगी? फैल जाएंगी लेकिन अभी तक वह distance आया ही नहीं है इससे पहले कि वह distance travel करके scatter हो जो Blue Light है वह scatter हो गई और हमें Earth से Sky का Color कैसा देखा? यह सवाल आपको समझ में आ गया होगा अब अगर आपको इसके answer का screenshot चाहिए है तो आप यह ले सकते हो मैं हो जाती हूँ screen के बाहर ठीके on the count of five आप इसका ले लेंगे screenshot so five four three two and one I hope आपने इसका screenshot ले लिया होगा अब यह सवाल है आज के सेशन का आखरी सवाल जहां पे हमसे पूछा जा रहा है कि क्यूं astronauts को outer space में जाकर के sky कैसा दिखता है dark color का दिखता है भाई अभी अभी हमने पढ़ा कि sunrise sunset के time पे बढ़िया सुन्दर सा जो है ना reddish color का दिख रहा है sun or sky और दिन के time पे sky हमें blue color का दिखने लगता है तो astronauts यह शिकायद हमसे क्यूं कर रहे हैं कि उन्हें जो sky है वो dark color का दिखता है भाई याद करो कि हमें जो sunlight हम तक आ रही है वो हमें different colors की cup देख पाती है जब उसकी scattering होती है sunlight की sunlight की scattering cup particles है जब वो हमारे atmosphere में present जो colloidal particles है उन से जाकर के टकर आए astronaut अभी कहा है astronaut है outer space पे क्या space में किसी तरह का atmosphere होता है बिलकुल भी नहीं होता space तो क्या है एक vacuum portion है vacuum area है वहाँ पे तो किसी तरह के air particles होते ही नहीं है तो वहाँ atmosphere कहां से आएगा atmosphere नहीं आएगा मतलब क्या वहाँ पे colloidal particles नहीं होंगे जब colloidal particles है ही नहीं तो हमारी sunlight है वह जाकर के टकरा कर की किस में विखरेगी sunlight कब विखरती है जब वह colloidal particles से जाकर के टकराती है जब atmosphere में यह particles है ही नहीं तो sunlight किस से जाकर के टकरा की विखरेगी बिखर ही नहीं पाएगी क्योंकि टकराने के लिए बिखरने के लिए ये चाहिए होते हैं तो जब वो बिखरेगी नहीं तो फिर हमें sky का जो astronaut है उनको sky का different color red या blue color कैसे दिखाए देगा The sky appears dark instead of blue to an astronaut because there is no atmosphere in the outer space that can scatter the sunlight as the sunlight is not scattered no scattered light reach the eyes of the astronauts and the sky appears black to them इसलिए sky उनको कैसे दिखता है black color का दिखता है वो हमसे complain करते हैं धर्ती वालों से कि भाई तो में तो जाना बढ़िया sky का color blue दिख रहा है red दिख रहा है sunrise sunset के टाइम पे लेकिन उपर आओ उपर से तो black दिख रहा है क्यों दिख रहा है क्योंकि वहाँ पे atmosphere नहीं है हमारी गलती नहीं है atmosphere नहीं है इसलिए scattering नहीं हो रही है sunlight की इसलिए हम बोलते हैं कि light जो है scatter नहीं हो रही है different colors में अपने और sky dark color का दिख रहा है ठीक है? I hope यह question भी आपको हो गया होगा clear और इसी question के साथ में हमारा आज कर यह session होता है complete याने कि हमारा जो chapter है the human eye and the colorful world वो होता है complete इस chapter के हमने बहुत सारे theoretical topics देखे हैं concepts देखे हैं और जितने भी possible numericals हैं questions हैं वो भी हमने solve कर लिये हैं in text भी और exercise questions भी question को करेंगे enjoy अब हम मेलेंगे अपने next session में next lecture में जहां पर हम class 10th physics का third chapter start करने वाले हैं electricity वाला chapter तब तक आप क्या करेंगे हमारी जो official website magnetbrains.com उसे visit कर लेना जहां पर आपको सभी chapters के video lectures मेलेंगे playlist में साथ ही साथ सभी topics के वहां पर आपको होंगे notes भी available so do visit our official website magnetbrains.com till then keep learning with magnet brains thank you for watching